प्रिछले वीडियो पर एक इन्वार्मेंट की वीडियो दी थी हमने बारा गंटे की और उसमें हमने आप से पूछा था कि भी बताओ कौन सी नेक्स्ट वीडियो चाहिए जो कि इसी तरीके से बिलकुल कम्प्लीट हो और आपके प्रिलिम्स ओरिंटेड वन सिंगल शौट सबी के majority of the comments में economy, geography, कुछ लोगों के quality, कुछ लोगों को ने ये भी बोला कि sir, आंट दो, कुछ भी हो, चलेगा सब चलेगा, तो एक priority list set करते हैं, बट क्योंकि majority of the लोगों ने economy को priority दी था, कि वह economy उनका छूटा हुआ है, तो हम ये वापस से वीडियो लेके आ रहे हैं, जि economy की वीडियो भी अपने आप में बिल्गुल complete है, पूरा पढ़ सकते हो, economy के basic concept, सारे revise कर सकते हो, एक single shot में, बिना कहीं दाएं बाएं देखे हुए, इसकी BPPT आपको at the same time, हमारे telegram channel only eyes nothing else पे मिल जाएगी, तो इसको यहां से देखो, इस video को completely, और इसकी अगर PDF चाहिए, तो telegram channel पर आके वो PDF भी ले लो, और पिछली बारे आप लोग भूल गहे थे, कि आप लोग competition फील करते हो, क्या कि कि किसी को बताना नहीं है, कि ऐससे अच्छी वीडियो आई है, हम अपने अकेले अकेले में देख लेंगे, spread करो थोड़ा इसको, बताओ अपने दोस्तों को इर ग्रूप में जो UPSC aspirant हैं, कि ऐसी वीडियो आ रही है, और उनको देखो, और थोड़े views के response में, हमें भी थोड़ा सा response मिलना चाहिए, तो हमारी energy maintain रहती है उस level पर, ठीक है, तो चलो बिना देरी किये हुए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, और economy बिल्कुल अंध तक wind up करके खत्म कर देते हैं, तो आज की class में हम लोग यह देखेंगे कि economy का introduction part, कि economy होती क्या है, कितनी तरह के economy होती है, उसके अलावा green GDP का concept क्या है, यह सब हम लोग आज देखेंगे, तो सबसे पहले आप से एक basic सवाल पूछा जा सकता है, कई बच्चे economy और economics दोनों को स बात में इस्तेमाल करते हैं, क्यार मुझे economics पढ़नी है, या मुझे economy पढ़नी है, आपके exam में the most important thing is, आपके exam में economy पूछी जाती है, जो UPSC का exam में, उसमें economy पूछी जाती है, ना कि economics, तो economy और economics में difference क्या है, पहले हमें यही पता होना चाहिए, ठीक है, economics क्या होती है, economics क का मतलब होता है, जब आपको decision लेते हो, in presence of scarcity of resources में, जैसे माल लीजिए, आपके पास 100 rupees है, ठीक है, अब आपके पास 100 rupees है, और आपको 100 rupees आपके पास है, और 100 rupees में, आपको को decision लेना है, in context of, कि आपको क्या क्या चीज़ा खरीदना है, आपको pen खरीदना है, pencil खरीदनी है, बॉक्स खरीद ना है रेजिस्टर करीद न है तो उस हशाब साब 100 रुपीज में इस तरह से इन्वेस्ट करूं ताकि मैं मैं मैक्सिमम में चीज़ खरीद पाऊं इस ऐसरेब्श देसरेब्श देस्सेज़न लेना इनपरेजेंस आपको इसको थोड़ा सब्सक्राइब करके समझाऊंगा कि एकॉनमिक अक्टिविटी और नौन एकॉनमिक अक्टिविटी में अंतर क्या तो देखो यह आपकी आपके एकॉनमिक अक्टिविटी और यह आपकी नौन एकॉनमिक अक्टिविटी के अब इन दोनों में फरक्विट है dealing तो इकॉनमिक अक्टिविटी मतलब डाटव वी डैक्टिविटी विज परफаг में एक्टेंज अफ मनी यहां पर इनwrिंलेगा मनीा मानी ओङ्टा ठीक है पहली बात दूसरी बात यहां पर गुद्स एंद सर्विसेस का एक्षेंज होता है तीसरी important बात यह GDP में एड जो भारत के GDP है उसमें एड होगा अब GDP क्या होता है इसको हम बात में देखेंगे GDP में एड होता है उसके अलावा यह एक तरह की professional activity होती है professional activity होती है जैसे एक doctor hospital में काम कर रहा है doctor working in hospital doctor working in hospital उसी तरह से एक teacher school में पढ़ा रही है example है एक teacher school में पढ़ा रही है this is all considered as economic activity इसको economic activity consider करते है वही non-economic activity क्या होती है in exchange of in exchange of love satisfaction in exchange of love satisfaction care concern यह हम perform करते हैं यहां पर कोई goods and services exchange नहीं होता no goods and services का exchange नहीं होता simple सी बात है कि यहां पर out of love काम क्यादा है यह GDP में एड नहीं होती not added in GDP GDP में एड नहीं होती यह एक non-professional activity होती है यह इसके एग्जामपल की बात करूं इसके एक्जामपल में क्या आगा जैसे jak some teacher है वो अपने ही बच्चे को पढ़ा रही है अपने एपक्ने वह अपने बच्चे के लिए ही कुख कर रही है खाना इसको हम नॉन एकनोमिक आक्टिविटी का वापस डेफिनेशन पर हैंगे एकॉनमी क्या होता है एकॉनमी का मतलब होता है जहां पर एकनोमिक आक्टिविटी को प्रोवाइड किया जाए एक ऐसा एन्वायरमेंट स्चेन पर इसे कफ़े हैं और इकनोमिक क्या है जहां पर इससों जो लिये जाते हैं वह जर्च लिया जाते हैं और इकनोमिक के अक्टिविटी को जो एन्वायरमेंट facilitate करता है उसे हम कहते हैं उसे हम कहते हैं कि यह economy हो दिए clear हो गया चलिए आप आगे बात करेंगे type of economy economy कितने तरह की होती है तो सबसे पहले type of economies में first is micro economy micro economy मतलब जो किसी individual से related हो जो किसी individual household से related हो किसी individual firm या company से related हो उसे हम micro economic कहते हैं तो micro सबसे समझ में आ रहा है माइक्रो मींस small small और individual unit जहां पर individual unit consider हो रहा है उसे हम माइक्रो कहते हैं यह सौरी मैंने यहां लिख दिया यह इसको बाप एक सेकेट उसको हम micro कहते है तो small या किसी individual unit की जहां पर बात होती है डिस is called as micro economy उसे हम micro economy कहते हैं जैसे माल लीजे कोई व्यक्ति कोवेड की वैक्सीन लगवाने जा रहा है कोई एक फैमिली है पांच छे लोगों की आठ लोगों की वह कोवेड की वैक्सीन लगवाने जा रही है या एक फर्म है एक कंपनी है उसने अपने सब्सक्राइबिर यह कोवेड के का क्यांडा समयल इसको इंचनल किया exist को इ 되지 जैसे countrywide vaccination camp चला है countrywide RT-PCR test हो रहे हैं this is macro economy इसे हम macro economy कहते हैं वहीं मीजोगनॉमी क्या होता है मीजोगनॉमी कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच का है और मीजोगनॉमी में थोड़ा सा personal relationship जैसे setup होता है इसे मान लीजिए एक family है यह family है यह a है इसके तीन सन है x y z फिर x y z के दो बच्चे है o और r y के दो बच्चे है t और q तो यह हम कहते हैं कि inter relationship जो families में होता है communities में होता है ठीक है जो आपके groups में होता है this is called as मीजोगनॉमी तो मीजोगनॉमी क्या है where there is a kind of a relationship setup between the family community or between the friends this is called as मीजोगनॉमी तो जैसे मान लीजिए पांच फ्रेंड्स हैं पांच फ्रेंड्स ने कोई अपनी एक स्टार्ट अप चलाया तो उसका मीजोगनॉमी में का मतलब होता है liberal मतलब इसाब समझ में आ रहा होगा आपको कि liberal का मतलब होता है जहां पर जहां पर individual thought को individual skill को individual ownership को individual attention जिसकी हम बात करते हैं इसकॉल इस लिब्रेलिजम का मतलब क्या होता है तो सेट फ्री लिब्रेल का क्या मतलब होता है तो सेट फ्री संथिंग तो लिब्रेलिजम जो है ये एक पॉलेटिकल फिलोसफी है यहां पर मेसिकली मतलब होता है कि individual freedom को प्रमोट करना religious choices को प्रमोट करना life of an individual property ownership these all are considered as liberal इन सबका हम liberal कहते हैं और यह बहुत आज भी आज भी almost 99% countries में इस liberalism की respect होती है नियो लिब्रेलिजम क्या है यह economic term है यह बात करता है free trade के बारे में privatization के बारे में यह बात करता है liberalization के बारे में यह बात करता है globalization के बारे में यह बात करता है जो ट्रेड में restrictions होती है उसको remove किया जाए जो unnecessary के licensing system है quotas आप लगाते हो इन सबको हटाया जाए यह एक समय में बहुत popular था लेकिन आप क्योंकि पूरा world ही अपने आप में liberalize हो चुका है free trade पर फोकस रने लग गया है प्राइविटाइजेशन को अल्मोस्ट सब जगे अब एक और एक और पॉर्चुनिटी मिनने लग गई है तो अब दिश्विटी हुई अलग अलग consensus हुई है जहां पर एकनामी के बारे में जहां पर एकनामी डवलक्मेंट हुआ है उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Washington वाशिंग्टन कंसेंस जो है इसका मेन अब्जेक्टिव था कि जो लाटन अमेरिकन कंट्रीज है वहां पर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हैंडल करने की तो इन्होंने सब इसमें सबसे पहले यह टर्म किस ने दिया यह जॉन विल्यमसन ने इन्होंने यह कहा कि सब्सक्राइब करें उनको सब्सक्राइब करें उनको सब्सक्राइब करें उस वजह से चोटे-चोटे देश हैं उनकी पूरी एकोनोमी खतम हो जाती है तो ऐसी एकोनोमी इसको वापस से stability प्रोवाइड करना उनको क्राइसिस से उभारने के लिए यह वाशिंग्टन गंसेस होती है तो इसमें का आप क्या का कि immediate financial help दी जाए immediate reconstruction किया जाए इमिजेटली उनकी एकनोमी को री स्ट्रक्चर किया जाए उसके लिए इन्होंने यह वाशिंटन कंसेस बनाई लेकिन इसके भी कुछ आर्गुमेंट्स थे यह कहा गया कि यह शौट टर्म के लिए तो ठीक है इमिजेट रिलीफ तो आपको प्रोवाइट कर देगा लेकिन व ओड़ाल एजुकेशन सिस्टम को जोई आपने साल भर के लिए ठीक है एजुकेशनल एड देदी हेल्ट एड देदी आपने फूड प्रोवाइट कर दिया बट वट अबाउट लॉंग तम लाइक एम्प्लाइमेंट नहीं मिल रहां के यूथ को यह मैल नूटरीशन की प् और रेमो ने इन्हों ने यह बोला जो डैंग यॉपिंग थे जिन्होंने एकनॉमिक डवलप्मेंट के बारे में बात करी चायना के उसी के सजस्पिनों ने बोला कि यह एंटी वॉशिंग्टन सब्सक्राइब करने के लिए लगातार इनोवेशन पर ध्यान देना पड़ेगा लगातार एक्सपरिमेंटेशन करने पड़ेंगे ताकि लॉंग टर्म में विच चेंजिंग नेचर आप थिंग्स हम उसे हिसाब से काम कर पाएं आज अगर मान लीजिए येमिन में को एजुकेट करके उनको नौकरियां देनी है किस तरह से हमें महां पर मैल नूट्रीशन की प्रॉब्लम को दूर करना है उसके लिए हमें इनोवेशन करने पड़ेंगे फिर इन्होंने कहा कि ग्रोथ जो है वो डिस्ट्रिब्यूटेव ग्रोथ होनी चाहिए ग्रोष डिस और जो अच्छे आइडियास जो फॉरन कंट्रीज अडॉट कर रहे हैं उनको भी अडॉट करना इस विजिंग कंसेंस फिर हम बात करते हैं सैंटाग सैंटियागो कंसेंस सैंटियागो कंसेंस जो है इसका में मॉडल था कि हमें एकनोमिक डवलप्मेंट नहीं सोशल पॉलिस्टिक डवलप्मेंट में कैटेगराईज नहीं होगा देखो एकनोमिक डवलप्मेंट में जनरली कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं एकनोमिक डवलप्मेंट में आप क्या आती है कि आपने इंफ्रस्ट्रॉक्चर डवलप कर दिया इंफ्रस्ट्रॉक्चर डवलप कर दिया, that's fine, ठीक है, उसके लावा आपने inequality को कहीं न कहीं कम किया, चलो यह अच्छी बाते हैं सारी, लेकिन social development is again very important, social development में आपके कौन-कौन सी चीज़े आएंगी, social development मतलब जहां पर आपका health sector भेटर हो, ठीक है, जहां पर आप education के बारे में आप बात कर रहे हो, जहां पर आप poverty के बारे में बात कर रहे हो, जहां पर आप malnutrition के बारे में बात कर रहे हो, so this is all very important, यह सब चीज़ें बहुत important है, इसी को हम social development क्याते हैं, तो जब economic development होगा, social development होगा, तभी inclusive growth होगी, तभी inclusive development होगा, so this is called as Santiago consensus, चलिए, अब हम बात करेंगे, जो economies world में exist करती है, सबसे पहले हम बात करेंगे, capitalist economy, यह मुझे जो picture है, बहुत अच्छी लगती है, इस picture में देख आप, क्या कर रखा है, कि यह chariot है, ठीक है, यह regulated market है, मदब सरकार ने इसको regulate कर रखा है, तो यहां क्या, government ने हर चीज़ को control कर रखा है, लेकिन जैसे ही, जैसे ही सरकार का control हटता है, तो market जो है, market जो तेजी से भागता है, demands अपला है, अलग तरीके से fluctuate होती है, तो घोड़ा जो है, यहां पर तेज दौरता है, और जो chariot है, वो पीछे ही रह जाता है, तो यह this is regulated and unregulated, तो capitalist economy को पहले समझते हैं, होती क्या है, capitalist economy मतलब वो economy जिसमें individual control, individual control जादा हो, गवर्मेंट का interference minimum हो, जहां पर government का interference minimum हो, और जो factors of production है, factors of production हैं हमारे चार होते हैं, land, labor, capital और entrepreneur, यह हमारे चार factors of production है, factors of production मतलब कहीं पर भी जो production होगा, तो आपको यह चार चीज़ों की ज़रुत पड़ेगी, जैसे आज मालो, आप अपना खुकप manufacturing unit लगाते हो, आप कपड़े की manufacturing unit लगाते हो, या गाड़ियों की manufacturing unit लगाते हो, इस लेबर, फिर आपको लोन भी चाहिए होगा, मशीन ने खरीदने के लिए, इस capital और फिर प्रॉफिट फाइनली entrepreneur, लेंड पे आप क्या पे करते हो, लेंड पे आप पे करते हो, रेंट, लेबर के लिए पे पे करते हो, वेजिस, इस capital के लिए पे करते हो, इंट्रेस्ट, और entrepreneurs जो है, उनको पे करते हो, प्रॉफिट, तो यहां पे factor of production जो है, वो individual head में रहते हैं, मतलब individual जो होता है, वो control करता है, factors of production को, so capitalist economy में क्या होता है, capitalist economy में free trade को promote किया जाता है, यहां पे government interference काम होता है, यहां पे labor market भी flexible है, आपको जिसको रखना है, आप उसको रख सकते हैं, जो आपको लग रहा है कि capable नहीं है, या अच्छे से काम नहीं कर रहा है, उसका fire कर सकते हो, यहां आपके पास freedom है ownership की, आप जहां से चाहें, वहां से investment ले सकते हो, जहां से च capitalist economy, ठीक है, next बात करेंगे socialist economy की, socialist economy मतलब जहां पे government control जादा हो, जहां factor of production जो है, वो government के द्वारा decide हो, तो यहां पे क्या होगा, factor of production जो है, वो government के द्वारा determine होता है, दूसरा यहां पर labor norms, जो labor norms हैं, वो काफी tight होता है, मतलब ऐसे किसी को नहीं कि आपने निकाल दिया, जो मर्जी में है, ऐसा नहीं होता, यहां prices भी government controlled होती है, और यहां private individuals को मौका मिलता है, लेकिन overall जो control है, वो government का जाधा रहता है, तो this is socialist economy, एक समय पे रशिया में यह होता था, USSR में यह होता था, एक समय पे चैना में भी यह काफी ज़्यादा था, लेकिन अब almost segregated है, रशिया में है यह अभी भी, लेकिन comparatively जो पहले रशिया में होता है, उस सब काफी कम है, next है mixed economy, mixed economy system का मतल जब क्या है, जहां पर government और private दोनों मिलकर काम करें, आप यह देखो यहां पर यह शेफ है, यह private में red sauce मिला रहा है, और public में जो भी ग्रीन sauce मिला रहा है, और noodles बना रहा है, तो यहां पर क्या होता है, mixed economy में private और public दोनों मिलकर काम करते हैं, सरकार जो होती है, उसके पास और बाकी समय privatization किया जाता है, यहां पर भी government का control, regulation होता है, जब उसको लगता है कि privatization जादा हो रहा है, और welfare mechanism कम हो रहा है, देन वहां पर government का control increase हो जाता है, तो आप यह समझो, capitalist economy में profit is important, socialist economy में welfare is important, और mixed economy में दोनों चीज़ है, profit और welfare दोनों होता है, तो यहां पर सरकार पूरा छूट देती है private companies को, कि आप अपना खुद का business start करिए, आप prices को determine कर सकते हैं, आप अपने profit mechanism को determine कर सकते हैं, लेकिन काफी सारे, काफी सारे mechanism में ऐसे होता है, जहां पर government का strict control होता है, जहां पर foreign direct investment, विदेशी निवेश जो हता है, उसके उपर भी restrictions लगाई जाती है कि इतने percent से जादा नहीं हो सकता, या मान लीजे, सरकार अपने लिए, अपने specifically अपने लिए कुछ sectors reserve कर सकती है, जैसे भारत में आप तो पता है, atomic energy है, atomic energy है, परमानू उडजा जिसको हम कहते हैं, उसके अलावाद defense है, railways भी है, लेकिन अब कुछ जगवे इसका privatization start हो गय तो भारत mixed economy का perfect example है, भारत mixed economy का perfect example है, इसे हम कहते है mixed economic system, उसके लावा next आता है हमारा open economy और closed economy, open economy और closed economy में क्या difference है, open economy basically means जहाँ पे आप export imports करते हो, जहाँ पे foreign investment बढ़ता है, जहाँ पे आप production करते हो foreign countries में export करने के लिए, जहाँ पे विदेशी कंपनिया भारत में आती ह भारत की जो कंपनिया है, वो विदेशी उनमें निवेश करती है, this is called as open economy, open economy मतलब आपने अपनी economy को open कर दिया है, closed economy मतलब जहाँ पर आप within the resources of the country, country के ही resources का इस्तेमाल करके काम कर रहे हूं, this is called as closed economy, तो closed economy में problem क्या होती है कि you have to depend only on your domestic resources, अब अगर मान लीजे कल को को जाया है, या कोई human made problem हो जाया, जिसके वज़े से आपकी economy survive नहीं कर पा ली, then in that case ये problem बहुत बढ़ सकती है, तो भारत ने 1991 में अपनी economy को open किया था, विदेशी निवेश को बढ़ाया था, खेर इसको हम अलग से पढ़ेंगे, जब economic reforms की बारे में बात करेंगे, इसको LPG reforms भी कहते हैं, तो I think आपको समझ में आ गया होगा, open economy का मतलब वो economy जो अपनी economy open करती है, जहां पर विदेशी बच्चे भारत आते हैं, भारत के बच्चे बहार जाते हैं, विदेशी कल्चर भारत में आता है, भारत का कल्चर बहार जाएगा, ठीक है, जहां पर विदेशी इकनामी क्या होती है, behavioral economy मतलब the behavior of an individual, जहां पर individual का जो behavior होता है, वो determine करता है चीज़ों को उसका हम behavioral economy कहते हैं, अब behavioral economy में हर individual का एक अलग mindset हो सकता है, हर individual की अलग thinking हो सकती है, हर individual का एक अलग behavior हो सकता है, कि वो किस तरह से चीज़ों को approach करे, जैसे आज मान लीजे कोई particular individual ह उसके लिए हो सकता है, growth बहुत matter करता हो, कोई individual है, उसके लिए हो सकता है, satisfaction, psychological satisfaction बहुत important होता है, तो behavioral economic मतलब जो effect को study करे, जो study करे किन किन चीज़ों को, emotional aspects को, emotional aspects को, cultural और social factors को, cultural and social factors को, जहां पर, जहां पर, कहीं ना कहीं, psychological, psychological decisions बहुत matter करे, इसे हम behavioral economy कहते हैं, तो behavioral economy में सबसे important यह होता है, कि आप किनी चीज़ों को किस तरह से perceive कर रहे हो, आप चीज़ों को कैसे perceive कर रहे हो, तो आपका क्या thinking approach है, that is called as behavioral economy, फिर एक चीज़ और बहुत important जो आज कल चल रही है, that is green economy, यह भी बहुत important चल रही है, जैसे green economy का क्या मतलब है, आप हम सब जानते हैं, कि भारत ने अपनी economic system में एक लक्ष रिखक है, faster inclusive growth, यह हमारा लक्ष है, लेकिन उसमें अब एक and sustainable growth, मतलब आप यह देखो कि अगर कोई ऐसी economy है, जहां पर growth तो हो रही है, जबर्दस growth हो रही है, profit बच्छा हो रहा है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन वहाँ पर environment damage बहुत हो रहा है, तो क्या होगा, लोगों की बिमारियां, लोगों को बिमारियां बहुत हो रही है, environment climate change क वैसे कभी बहुत गर्मी पढ़ रही है, बे मौसम बढ़ साथ हो रही है, ठंड बहुत पढ़ रही है, तो वो country production तो अच्छा कर रही है, लेकिन वहाँ के लोग खुश नहीं, ठीक है, लोग बिमार जादा है, फोटे चोटे बच्चों में ऐस्तमा की problem डवलप हो रही है, इसका मतलब जहाँ पर carbon emission कम हो, जहाँ पर resources का इस्तमाल ठीक तरीके से हो, जहाँ पर आप जो environment concerns है, उनको ध्यान में रखते वे काम करें, that is called as green economy, तो green economy का मतलब है, जो environmentally inclusive economy होती है, मतलब growth, plus development, growth, plus development, plus inclusivity, plus sustainability, इसको हम कहते हैं, green economy, इसको हम consider करते हैं, green economy, तो green economy का मतलब एक ऐसी economy, जहाँ पर sustainable development के उपर ध्यान दिया जाया, that is called as green economy, जैसा आपको पता होगा, बूटान ने, बूटान ने अपनी जो GDP है, जो बूटान अपनी GDP कंसिडर करता है, वो gross national happiness पर कंसिडर करता है, कि वहां के लोग कितना happy है, इस पर based होती है उनकी GDP, और यह बहुत अच्छा parameter है, आप एक बार example, तो लोग कि एक country है, जिसने मान लोग कि उसके economy को जो projections है, उसके profit बहुत अच्छा है, उसका production बहुत अच्छा है, लेकिन उसने क्या कर रखा है, उसके यहाँ पर, उसके यहाँ पर problem क्या हो रही है, कि वहाँ पर old age population ज़्यादा है, लोग बिमार बहुत ज़्यादा हो रहे है, इन सब चीज़ों को, ecological factors जो है, वहाँ पर कही न कहीं बहुत damage हो रहे है, so this is green economy, तो green economy जो है, यह 6 pillars पे काम करती है, green economy 6 pillars पे काम करती है, सबसे पहले climate change, resource saving, तीसरा circular economy, उसके लावा environment protection, environment protection, उसके लावा, और क्या है, water conservation, water conservation, और natural disaster prevention, natural disaster prevention, इन sectors पे यह focus करता है, इन sectors पे यह focus करता है, कि जो green economy है, वो इन ही चीज़ों के उपर, इन ही चीज़ों के उपर focus करके काम करती है, ठीक है, तो इस तरह से green economy को लेकर बहुत सारी countries जो है, वो अपनी तरफ से बहतर काम करती है, इसी के लिए global green economy index भी बनाया, कौन कौन सी जोigner कंट्रीज है वो green economy को प्रआमोट करते हैं ग्रीन economy के लिए specific effort ले रही है उसी इसाब से ranks भी दी जाती है तो भारत भी उस ranking में आता है खिर इनकी current rankings तो अभी तक नहीं आई है जब मतलब हमारे यहां पर green economy को लेकर continuous efforts हैं वो लगातार नहीं किये जा रहे हैं तो यह green economy का now we will proceed to the third video which talk about the sectors of Indian economy बहुत important chapter है बहुत important topic है अलग-अलग sectors of economy के उपर बात करेंगे इस पर कई बार questions पूछे भी जा चुके हैं that's a very very important question बहुत important topic भी यह है तो discuss करते हैं start करते हैं हमारे topic को that is on sectors of Indian economy तो सबसे पहले अगर हम classify करें अगर हमारी हम economy को कि अलग-अलग sectors को classify करें तो basically तीन sectors पर किसका classification होता है पहला on the basis of activity or nature second on the basis of work condition and third on the basis of asset ownership तो अगर मैं बात करूं on the basis of activity nature to activity nature के basis में पांच तरह सेग्रिगेट कर सकते हैं primary sector secondary sector tertiary sector quaternary sector or primary activity on the basis of work condition organized or unorganized sector और on the basis of asset ownership we have public sector and private sector तो अब एक-एक को अराम से हम लोग पढ़ेंगे तो आप एले इस image को देखिए आपको समझ में आप फ्राइमरी सेक्टर को आप देखोगे तो प्राइमरी सेक्टर कहीना करें थोड़ा सा एक्री कल्चर और natural activity natural extraction तो प्राइमरी अक्टिविटी में जब देखोगी कि यह फार्मर है यह ट्रैक्कर से से खेती कर रहा है सेकेंटरी सेक्टर जो है इस से जुड़ा हुआ है तो इहां देखोगी कि न होड़ेश से जुड़ा वह संखेंज माँद चीज मैं चीजना गद्रेब्डेशनिय अधे याइन प्राइमरी सेक्टर आप देखी रहे हुँगे इस इमिज में कि प्राइमरी सेक्टर वह सेक्टर है जो एग्रीकल्चर से या नाच्रल अक्टिविटी से से ऐस मुझा सेक्टर ये वह सेक्टर है जो एग्रीकल्चर या नाच्र सेटेट ऐसाउसेट है । एकके और एनिया जिएटेटेड विढ्ठ ओ एग्री इंवर्चर और जहां प्राइमरी सेक्टर में इंक्लूड करते हैं इसके एक्जामपल क्या है और बेसिकली प्राइमरी सेक्टर है उसका में काम होता है extraction of natural resources और the production of raw material यह मैं एक लाइन और लिग देता हूं यहां पर that is again very important कि यहां पर extraction of extraction of natural resources extraction of natural resources natural resources का extraction होता है and use as raw material raw material की तरह इसको इस्तमाल इसका किया जाता है ठीक है अब इसके अगर हम बात करें कि इसके examples क्या हो सकते हैं so what are the different type of examples of this particular primary sector तो dairy है agriculture है ठीक है fishery है fishery है poultry है these all are the examples of primary sector जो primary sector में काम करते हैं जो लोग primary sector में काम करते हैं basically किसान है या जो भी लोग यहां पर काम करते हैं इसको हम कहते हैं red collar job यह considered होता है as a red collar job actually different अलग-अलग sectors है इसमें अलग-अलग collar jobs के नाम से भी यह जाना जाता है तो जो primary sector है वह एक red collar job ठीक है it is associated with red collar job क्योंकि इसमें basically red collar job का इस्तमाल इसलिए किया गया है क्योंकि यह कहीं ना कहीं outdoor nature की वज़े से outdoor nature of work है इसलिए इसके लिए red collar job वह है जहां पर manufacturing होती है ठीक है जहां पर raw material को इस्तमाल करके finished goods में convert किया जाता है तो उसको हम क्याते हैं उसको हम क्याते है secondary sector तो here raw material raw material converted into finished goods raw material को हम finished goods में convert करते हैं that is secondary sector उसको हम secondary sector कहते हैं और यहां पर यहां पर basically जो इसको भी हम इसको भी हम further classify कर सकते हैं दो पार्ट में एक होती है हमारी heavy industry एक होती है हमारी heavy industry heavy industry में कौन-कौन सी चीज़ आएंगी steel, chemical, automotive, steel हुआ आपका chemical हुआ यह आपके हो गए heavy industry यह आपके classify हो गए heavy industry वही light industry में कौन सी चीज़ आएंगी light industry में आपकी कौन-कौन सी चीज़ आएंगी light industry में आपका आएगा food cosmetics food हुआ, cosmetics हुए these come under the light industry यह आपके light industry में आते हैं जो workers यहां पर associate होते हैं एक जो workers यहां पर associate होते हैं उनको हम कहता है blue collar job जो एक डवलपमेंट में secondary sector का role बहुत important जो भी सब्सक chromosome होता है secondary sector clear हो गई बात तीसरा हमारा आ गया tertiary sector tertiary sector वो sector होता है जहां पर goods generally produced नहीं होते जहां पर services दी जाती है यह कौन सा ऐसा sector है जहां पर services provide करी जाए that is called as tertiary sector यहां पर production of goods नहीं होते यहां पर basically आप final consumers को final consumers को services अटषरी सेक्टर करना आफ इसके मफल क्या है इसप्रेंफ यो इंशरेंस मेंटिंग हुआ इन्शरेंस हुआ और उसके अलावब और क्या कैसे कह सकते हैं तूरिजम हुआ तूरिजम हुआ यहां पर काम करने वाले लोगों को यहां पर काम करने वाले लोगों को white-collared जॉप कहा जाता है जो लोग यहां काम करते हैं उन्हें white-collared job workers कहा जाता है so this is tertiary sector और service sector अब हम बात करेंगे चौथा quarter nary activity quarter nary activity मतलब वो activity जो जहां पर research and development हो जहाँ पर knowledge sharing हो that is called as quaternery activity तो quaternery activity कौन सी हो जहाँ पर intellectual चीज़ों के बारे में discussion हो ठीक है यहाँ पर knowledge knowledge research innovation innovation intellectualsie intellectualsie यह सारी चीज़ें यहाँ पर discuss होती है कि इसको हम कहते हैं quarternery sector यहाँ पर basically यहाँ पर basically services को improve the quality of services जो services है उसकी quality को भैतर करने के लिए यहाँ पर काम किये जाते हैं इसके एक्जाम्पल हुए आपके जैसे टीचर्स टीचर्स साइंटेस्ट टीचर्स साइंटेस्ट उसके अलावा जैसे आपके lawyers they are the people who are associated with quaternery activity and last is quinary sector सेक्टर मतलब वह सेक्टर जहाँ पर top decisions लिए जाते हैं the sector where top decision making associated हो जहाँ पर top decision making associated हो उसे हम क्विनेरी सेक्टर कहते हैं सब्सक्राइब जहां पर आप पूरी तरह से पूरी तरह से decisions लेते हैं ठीक है आप वहाँ पर नई technology का इस्तमाल करते हैं वहाँ पर आपका फोकस होता है किसी चीज़ को नए तरीके से प्रेजेंट करना तो इस इसको हम क्याते हैं really it either क्यारिस की सब्सक्राइब वहठος बबारत में रोल अवडिसे 성्टर इन एक्नामी की अगर मैं बात करूं तो देखे इसमें दो चीज़ें मिश्ट इंपॉर्टन ए एक broadcasting एक तो होता है employment के basis पे एक तो है employment के basis पे और एक है GDP के basis पर अगर मैं बात करूं तो सबसे जादा employment प्रॉइमेंट करता है सेक्टर that is agriculture भारत में जो सबसे जादा employment प्रॉइमेंट करता है वो sector एग्रिकल्च वह सब्सक्राइब करता है वो है हमारा सर्विस सेक्टर तो अगर आप देखोगे कि भारत के कंटेक्स्ट में सबसे ज्यादा employment कौन सा सेक्टर प्रोवाइट करता है तो इस एग्री कल्चर और वहीं अगर मैं बात करूं जी डीपी देट कंट्रिबुशन में सब सब्सब्सब्स wine जो करता है तिब अब बात करते हैं नेक्स्ट बात कर extraordinary और्गनाइज सेक्टर की what is organized sector on the basis of work condition यह वो सेक्टर होता है जहां पर employment conditions regular होती है और rules and regulation के साब से चलती है तो यह एक वो सिस्टम है जहां पर employment conditions are regular and governed by rules and regulations के हिसाब से वर्क करें उसे हम क्याते है और्गनाइज सेक्टर तो जितने भी हमारे बैंकिंग है टेली कम्यूनिकेशन है यह माली इंशॉरेंस इंडस्ट्री गवर्मेंट पी एस्यूस हैं दे ओल आर्गनाइज सेक्टर वहीं अगर मैं बात करूं अनॉर्गनाइज सेक्टर की तो यह जनरली नॉन कंटिनिवस है दूसरी बात आर्गनाइज सेक्टर अब मैं जा आपको एक बार इनके बीच में ےरस और समझादेता हूँ what is the difference between organized and unorganized sector तो इनके बीच का जो difference है पहले एक बार हम समझ लेते है organized और unorganized के बीच में difference किया है तो यह हम table बना लेते है basis organized और unorganized तेखे, organized sector सबसे पहली बात तो rules and regulations bound by bound by rules and regulation यह rules and regulation से binded होते है ठीक है, not bound not bound nature यह continuous होते है they are continuous in nature non-continuous कभी काम हो भी सकता है कभी काम नहीं भी हो सकता wages या salary fixed इनके fixed होते है monthly salary fixed होती है इनके temporary होती है इनके temporary होती है चौती चीज benefits इनके बेनेफिट्स बहुत सारे है और टाइम करने पर एक्स्ट्रा वेज़ेस एक्स्ट्रा वेज़ेस पॉर ओवर टाइम नके यहां पर ऐसा कुछ नहीं होता है भाउएबाइबाइबाइबाइबाइबाइब पे प्राइवेट सेक्टर पबलिक सेक्टराइब प्राइवेट सेक्टर पबलिक जहां कि यहां चमर्नाम से समझ में आ और जो कहीं नख़ी पूड़ाँ लगाँ है तो इसको भी देख लेता है alarm most of the sectors most of the sector is controlled by government is controlled by government सरकार के द्वारा ये controlled होता है सरकार के द्वारा ये controlled होता है and government provide and government provide services here government यहाँ पर services provide करती है ठीक है they work for welfare यहाँ पर काम जो होता है welfare के लिए किया जाता है example जैसे आपका sale है, steel authority of India limited है gail है, gas authority of India limited है these are the example of public sector वहीं अगर मैं private sector की बात करूँ तो यहाँ जो ownership होती है जो ownership होती है ownership rest with rest with individual with individual here the main motive here the main motive is to earn profit is to earn profit here is to earn profit profit कमाना यहाँ पर main activity होता है और यहाँ पर यहाँ पर business expansion जो है बिजनेस इनोवेशन और एक्सपैंशन इस मोटिव बिजनेस एक्सपैंशन और इनोवेशन इस मोटिव ठीक है तो इस इस पब्लिक और प्राइवेट शेक्टर इनके बीच में डिफरेंस और देख लेते हैं इनके बीच का डिफरेंस क्या है वह भी देख लेता है इंक बार प्राइवेट और प्राइवेट इस सबसे पहले ownership ओनर्शिप प्राइवेट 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 में government यहाँ पर individual या group of individual जहाँ पर मोटेफ प्रॉफिट का होता है यहां पर मोटे welfare का होता है तीसरी चीज़ यहां पर यहां पर labor norms जो labor norms होते हैं वो employees या labor favorable होते हैं यहां पर skill based होते है मतलब आप जिसके पास skill होगी उसी को काम मिलेगा जिसके पास skill नहीं होगी उसको यहां पर निकाला भी जा सकता है चौथी चीज़ यहां पर क्या है चौथी चीज़ यहां पर क्या काम होती है अगर मैं बात करूँ efficiency के basis पे तो efficiency comparatively public में less होती है यहां पर extreme superb होती है superb efficiency यह excellent efficiency उसके अलावा बाकी तो और थीक है expertise नाम से अलग अलग हो सकते है अब आज कल एक चीज़ और चल रही है पीपी मोड का मतलब क्या होता है जहां पर public private और public private partnership पे काम हो इसको भी बत पर समझे लेते हैं what is this ppp mode यह ppp mode क्या है what is this ppp mode तो ppp mode का मतलब होता है public प्लस private जहां दोनों एक साथ काम करें अब मैं इसको थोड़ा सा आपको इसके advantages भी बता देता हूं ताकि आपको पिल्कुल clarity हो जाए कि यह ppp mode है क्या तो यह ppp mode है क्या देखे पहले इसके advantages समझते है ppp के advantage सबसे पहला advantage तो है यहां पर welfare भी होगा और यहां पर profit motive भी होगा तो दोनों government वालों के पास अच्छा fund है फिर यहां पर skilled workforce यहां पर skilled workforce काम करेगी जो private companies अपने साथ लेकर आएंगी फिर यहां पर investment investment भी अच्छा होगा investment is also good अच्छा investment होगा यहां पर जिससे projects और भेतर होंगे फिर यहां पर noc clearances noc clearances जो है अराम से मिल जाएंगी भी government भी इस काम में involved है पाधवा transfer of venture जहां पर सरकार को लग रहा होगा कि हमारे लिए loss making venture है सरकार उसको profit sector में convert कर सकता है with the help of PPP उसके लावा better market बेटर रीच प्राइवेट वालों के लिए better रीच हो सकती है क्योंकि इसमें coverage उनका ज्यादा बढ़ सकता है इससे उनका profit basis भी बढ़ सकता है इसी कुछ नुकसान भी है जैसे project बीच में रुख गया कई बार सरकार को लग रहा है कि यह profitable नहीं हो रहा तो सरकार ने हाथ we will start with new chapter that is poverty for Indian economy very important from exam perspective बहुत important चाप्टर है इकनॉमिक प्रस्पेक्टिव से काफी important है तो आप सबसे पहले पुछा सकता है कि गरीबी यानि poverty का मतलब क्या होता है what is poverty तो poverty का simple सा मतलब है जब किसी व्यक्ति के पास इतने resources भी नहीँ हो कि वह अपने minimum standard of living जो है उसको पूरी कर पाए मतलब एक ऐसी situation एक ऐसा scenario जहां किसी व्यक्ति या किसी community के पास इतना पैसा भी नहीँ हो इतने financial resources भी नहीं हो कि वह अपने minimum standard of living को है डाउट कर पाए तो मिनिम्म सेंट अफ लिविंग का मतलब यहां पर सिंपल सी वात है रोटी कपड़ा और मकान हो गया कि जब व्यक्ति के पास इतना पैसा भी नहीं हूं कि वह अफॉर्ड कर पाए फूर्ड क्लोथिंग और शेल्टर तो हम कह सकते हैं कि ही इस पूर फूर्ड क्लोथिंग और शेल्टर जब अफॉर्ड ना कर पाए तो अगर देखा जाए 2011 का हमारा सेंसस हुआ था उसके अकॉर्डिंग 21.9 परसेंट अब इंडियन पॉपुलेशन लेविंग बिलो दा पावर्टी लाइन तो आज दस साल बात भी और ग्यारा साल पावर्टी लाइन जो है इंटरनाशनल पावर्टी लाइन जो है दाट इस 1.90 पर परसन पर दे अगर कोई व्यक्ती 1.90 डॉलर पर पर संपर दे से कम की इंकम अर्ण करता है तो ही इस कंसिरेड अपूर्ड तो इंटरनाशनल पावर्टी लाइन में जो पावर्टी की तो अगर देखा जाए ओर आल वर्ल्ड के वर्कर्स में तो भारत की आठ प्रतिशत जनता आज भी 1.90 डॉलर पर पर व्यक्ति के नीचे अपना जीवन एक्जिस्ट कर रही है अब आप सब पूछा चाहे कि पवर्टी कितने तरह की होती है तो पवर्टी जनरली दो तरह की होती है फिर्स्ट इस एपसलीट पवर्टी और सेकेंड रिलेटेफ पवर्टी तो एपसलीट पवर्टी का मतलब है कोई व्यक्ति अगर 1.90 डॉलर पर पर संट पर डे से कम पर जीवन या अपन कर रहा है तो इस हम एपसलीट पवर्टी कहींगे इस एनिपर्शन अनिंग लेस देन 1.90 डॉलर पर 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 डे से कंसिडरेट अज एपसलीट पूर वहीं अगर मैं बात करू रिलेटेफ पूर की तो यह होता है इन कंपारिजन टू संगा एक एक्जाम्प पाम की फैमिले यह दो व्यक्ति है ओलेफ एपामगी ठीक है अब जो यह ओलेव है इसकी फैमिली में जिसे यह husband wife है और दो बच्चे है अब जिसने suppose करें दिवाली का function आता है या Christmas आता है या New Year आता है अब Olive की family अपने बच्चों को नए कप्ड़ देती है अपने बच्चों को वहीं Palmy की family भी अपने बच्चों को न्यू आता है लेकिन उलेव की family यह बोलती है कि दिवाली के बाद we will go for a tour of India, हम भारत जाएंगे यह भूमने जाएंगे कहीं पे या हम कहीं जाएंगे लेकिन Palm की Family ये Afford नहीं कर सकती Olive की Family में बच्चे जो हैं अलग-अलग Classes भी ले रहे हैं जैसे Yoga Classes ले रहे हैं Swimming Classes ले रहे हैं Aerobics की Classes ले रहे हैं वहीं Palm की Family ये Afford नहीं कर सकती तो अब देखा जाए तो Palm की Family Olive की Family के Comparison में Relatively Poor है Relatively Poor लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Palm की Family Absolute Poor है Palm की Family Absolute Poor नहीं है क्योंकि वह अपनी Family में Husband, Wife और जो उनके दो बच्चे हैं वह अराम से $1.90 per person per day से उपर अर्ण करते हैं Food, Clothing, Shelter जो है इनके पास है So they are not considered as an Absolute Poor लेकिन Olive की Family के Comparison में Palm की जो Family है It is Relatively Poor So Relative Poor का मतलब होता है In Relation to Someone तो अब वो तो कुछ भी हो सकता है जिसा अगर मैं आज अपने आपको अमिताब बच्चन जी से कंपेर करें I am relatively poor from अमिताब बच्चन अमिताब बच्चन जी अगर माली जी अपने आपको Bill Gates से कंपेर करें So he is relatively poor than in comparison to Bill Gates Bill Gates अगर अपने आपको जाओ बच्चन से कंपेर करें So he is relatively poor in comparison to that So Relative Poverty तो comparison के basis पे होती है So यह difference होता है Absolute Poverty और Relative Poverty के बीच में अगर हम बात करें कि भारत में Poverty in India in context of historical perspective भारत की context में अगर Poverty की बात करें तो क्या भारत शुरुआत से गरीब था जी नहीं भारत शुरुआत से गरीब नहीं था बलकि भारत को तो सोने की चड़िया कहा जाता था Golden Sparrow कहा जाता था लेकिन पहले Slave Dynasty, Khilji, Tuglaks फिर Mughal Dynasty में तो after औरंजेव जादा हुए जो ब्रिटिश हर्स ने 300 साल भारत को रूल किया इन सब में भारत को एक Golden Sparrow से एक Wingless Bird में Convert कर दिया एक ऐसा पक्षी जो उड़ नहीं सकता एक ऐसा पक्षी जो अब दूसरे पर dependent है तो historical perspective में इंडिया शुरुआत से गरीब नहीं था इंडिया को गरीब इन्होंने करा कैसे गरीब किया इन्होंने इंडियन एकनॉमी को raw material economy में Convert कर दिया इंडियन एकनॉमी को एक raw material economy में Convert कर दिया इसको मैं आपको और अच्छे से समझाऊंगा नेक्स लाइड में तो historical perspective में पहले मुगल्स उससे पहले slave dynasty खिलजी तुगलक देन आफ्टर आपके मुगल्स ने और फिर ब्रिटिश ने भारत को काफी जतल लूटा और इसके कारण भारत गरीब होता गया और फिर independence के बाद से लेके और जब तक हमने एकनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं किये उस बीच में हमने तीन विश्टीन हमने वार्स जहले 62 में चाइना से 65 में पाकिस्तान से 71 में फिर पाकिस्तान से उसके अलावा हमारी एकनॉमिक कंडिशन भी काफी अच्छी नहीं थी विक सब्सक्राइब हमारे जॉब्स प्रियेट नहीं होती तो इसको एक एक करके समझेंगे और यही हमारा बेस बनेगा सबसे पहली बात तो भारत की जनसंक्या आप सब जानते हैं काफी जादा है तो यह हूज पॉपुलेशन की वजह थे विस अपिशन की वर्टी नहीं भारत में जहीं जो लोग से वेल्डी है रिच है वह तो रिसॉर्स का ऑफोर्ड कर सकते हैं लेकिन जो गरीब हैं वो resources को afford नहीं कर सकते इसलिए तक divide between rich and poor is huge Second limited resources हमारे हाँ जो resources हैं बहुत limited है तेकि resources में दो बाते हैं पहली बात तो यह है कि हमारे हाँ पे कुछ underutilized resources है underutilized resources है कुछ resources तो underutilized है उनका इस्तमाल ही नहीं किया गया है कई जगों पे resources का over utilization है तो underutilization और over utilization यह दोनों तकलीव है underutilization के वैसे क्या होता है resources का इस्तमाल प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता resources का extract करने की technology आपके पास नहीं है और जो आप resources को extract कर चुके हो जिन resources का आप इस्तमाल कर रहे हो अगर उसका over utilization हो जाएगा तो problem क्या होगी की resources जो है वो जो wealthy लोग हैं वही afford गर पाएगे इसे rich और poor divide काफी बढ़ जाएगा तीसरा है हमारे यहां weak institutions हमारे यहां आज भी भारत का जो education system है वो theoretical based जाद है ठीक है और तो theoretical based education system की वैसे हमारे यहां पे vocational training हमारे यहां vocational training और practical education vocational training और practical education बहुत कम प्रोवाइड करी जाती है बहुत कम प्रोवाइड करी जाती है so this is the main reason of poverty in India अब आप एक बात समझिए हमारे यहां जो knowledge base है हमारे यहां जो knowledge base है वो क्या है हमारे यहां knowledge base basically theoretical जादा है हमारे यहां पे आज भी percentage system जो है वो applied करता है है colleges universities में वहीं जो foreign companies अगर भारत आती है तो वह यह ठीक है obviously they will consider कि आपके 10th 12th में कितने percent है आपके graduation कहां से हुआ है and that's it लेकिन वह आपके practical exposure को जादा count करती है वह आपके यह देखती है कि आपके पास certification किस किस चीज़ का है आपने vocational training कौन कौन से ले रखिए आपका practical experience कितना है so this is the reason that we are lacking in this particular field चौती problem है corruption यह तो खेर आप सब जानते ही है यह तो हमारे यह बर्थ से ही सिखा दे जाता किसी छोटे बच्चे को बोलोगे कि बिटा प्लीज रिमोट देता I'll give you a toffee बिटा प्लीज यह गला काम कर दो मैं आपको चौकलेट दूँगा तो corruption तो हमें बच्चपन से सिखा दिया जाता है और यही corruption बच्चपन से चलता चलता जब आदमी भुड़ापे तक आता है कि जो actual fruits हैं जैसे मान लीजिए सरकार ने एक हजार करोड की policy launch करी अब उसमें से 800 करोड तो पता चला कि इदर उदर चला गया बिचारे जो actual गरीबों के लिए policy launch की तो उनके लिए 100 करोड तक ही पहुँचा उनके बास और देश्टी बेसे लोगों को रोजगार नहीं मिलता है और और लास्ट कोलोणियल पास को समझा चुक्क हूँ कि इन्हों स्पिनिश एकनॉमी को रो में इसको समझाते हैं कैसे देखिए सपोर्थ करिए यह टॉम है टॉम एक ब्रिटिश ब्रिटिश मेनिफेक्चरर है ब्रिटिश कंपनी का ओनर है अब यह भारत आता है यह इंडिया आता है और एक किसान से मिलता है और उस फारमर को यह कहता है कि भाया मुझे आप 500 किलो 500 किलो कॉटन दे दो यह किसान 500 किलो कॉटन मान लिजए 1 किलो 20 रुपए की भी है एक किलो बीस रुपए की है तो पांसो किलो उसको उसने दस हजार रुपए उसकिसान को दे दी है ठीक है अब ये पांसो किलो जो कॉटन है ये लेकर चला गया ये ब्रिटेंड वहां पे इसने इसके शर्ट्स बनाएं और वहां पे जो एम्प्लॉयमेंट दिया पे एम्प्लॉयमेंट भी किसी को दे रहे है ब्रिटिश्न लेबर дов दे रहे श्रट्स बनाये और शर्ट्स बनाके यह भारत युंडिया ली और इंड़िया में यह हर श्रटपो संच अचैश्र्ट को यह बेच रहा है 500 रुपए में यह को और पांसो किलो से इसने, माले लिजे, 20 शिर्ट को ये 500 रुपए में बेच रहा है, या माल लो 15 deuts में बेच रहा है और 20 शिर्ट इसने बना लिए तो इसको profit कितने का हुआ 30,000 रुपे और इसकी कोस्ट कितनी इंकर हुई दस अजार रुपे तो यह होता है फिनिश गूड एकनों भारत ने दस अजार रुपे लगा है लेकिन भारत से कमा कितने रहे को बात करेंगे पुवरटी ट्राप का मतलब मतलब है नतलब क्या होता है जाल तो जाल में आप कैसे फस्ते हो जब जब आप education आप कम होगी तो आपको employment नहीं मिलेगा तो आपको salaries नहीं मिलेंगी आप सेविंग नहीं कर पाऊगे आप investment नहीं कर पाऊगे और जब सेविंग नहीं कर पाऊगे तो economic growth कम हो जाएगा इसको मैं और simplify कर देता हूँ आपके लिए ताकि आपको और simply समझ नहीं आ जाए देखो सबसे पहले क्या है low education कि आपकी education कम है इससे क्या हो रहा है low income जब आपकी income कम है तो obvious ही बात है low saving जब आपकी saving कम है तो obvious सी बात है low investment जब आप investment कम करोगे दाट means low capital formation और जब low capital formation होगा that means low growth so this is how it is related यह आपस में little low education low literacy means low income low income means low saving low saving means low investment low investment means low capital formation और जब low capital formation हो रहा है इसका मतलब low growth so this is called as poverty trap अब हम समझते हैं poverty estimation भारत में अलग-अलग committees appoint करी गई और उन committees ने बताया कि भारत में poverty को मापने का poverty मापी भी तो जाए कि कितनी poverty है आपके देश में उसको हम कैसे करेंगे तो उसके लिए अलग-अलग committees बनाई गई सबसे पहले सबसे पहली जो committee भारत में बनाई गई थी वो थी डांडेकर एंड रत डांडेकर एंड रत यह पहली committee थी जो independence के बाद poverty estimation के लिए बनाई गई थी लेकिन इनके estimates इतने accurate नहीं थे इसलिए भारत सरकार ने उसको इतना तवज्जो नहीं दिया अगर हम formally कहें जिसकी acceptance बहुत ज़्यदा accept किया गया जो हम यह कहें गई formal system of poverty drive किया गया वो थी वाय के अलाग committee अब यह वाय के अलाग committee क्या थी 1971 में 1979 में बनी थी इन्होंने poverty estimation के लिए इन्होंने poverty estimation के लिए calorie based norm रखा calorie based norm का मतलब है कि calorie के हिसाब से अगर कोई व्यक्ति गाउं में रहता है कोई व्यक्ति गाउं में रह रह रहा है और अगर वह 2400 calorie 2400 calorie per day से कम consume कर रहा है तो वह गरीब है अर्बन एरिया में इन्होंने इस calorie नाम को रखा 2100 अगर कोई व्यक्ति 2100 calorie से कम consume कर रहा है प्रति दिन तो गरीब है गाउं में इस लिए रखा क्यों अगर से कम अगर कोई व्यक्ति जीवन यापन कर रहा है तो ही स्कॉल्ड एस रूरल पूर और 2100 calorie से कम consume कर रहा है और फिर 1993 में एक और कमिटी बने गए लाकड़ा वाला कमिटी लाकड़ा वाला कमिटी ने कहीं ना कहीं calorie limits को तो include कर रहा ही करा उसके अलावा health और education, household, consumer expenditure इनको भी इनको भी इन्होंने include किया और इन्होंने दो परामेटर निकाले दो परामेटर क्या निकाले एक तो निकाला consumer price index industrial workers और consumer price index agricultural laborer इन्होंने ये बोला कि जो price workers pay कर रहे है that is called as consumer price index जो actual price consumer pay कर रहा है for workers और जो actual price agricultural laborers पे कर रहे है उसके basis पे poverty estimation किया जाए तो पर capita प्रतिव्यक्ति जो consumption expenditure workers कर रहे है और प्रतिव्यक्ति जो consumption expenditure agriculture labor कर रहा है उसके basis पे इन्होंने formula derive किया लेकिन ये इतना successful ये भी नहीं हुआ जो next important type जो बहुत successful रहा आप तर अलाग कमिटी के that is tendulkar methodology ये बहुत important है tendulkar नाम वैसे भी बहुत जबरदस हर जगे काम होता है इसे नाम का इन्होंने ये बोला कि ठीक है nutritional outcome calorie based norm हम रखेंगे हम health को इसमें include करेंगे education को include करेंगे electricity को करेंगे transport को करेंगे क्योंकि ये सब essential चीजों में include हो गया है तो इन्होंने बोला कि अगर प्रतिव्यक्ति 272 band अगर 27 रुपय से कम खर्च कर रहा है और 33 से कम खर्च कर पा रहा है अर्बन एरियार्याज में तो वह गरीब हैं क्योंकि urban एरिया इसलिए urban areas का limit ज्यादा रखा है तो टेंडूलकर methodology बात करती है specific amount next जो आया that is most important in the present times वो था रंग राजन committee रंग राजन committee ने थोड़ा सा और टेंडूलकर methodology को expand किया इन्होंने इसमें calorie based norm रखा education, clothing, convince, house rent, behavior related expenditure क्योंकि इन्होंने कहा कि with time candle कर methodology 2005 में आई थी उस समय वर्ल्ड में internet technology आ चुकी थी लेकिन उतने expansion भी नहीं थी लेकिन 2011 के बाद से वर्ल्ड में एक innovation, AI, artificial intelligence और भी बहुत सारी चीज़ों में development was standard of living और बहतर होता जा रहा था तो इन्होंने उस limit को बढ़ाया और इन्होंने का 32 rupees per day for rural area and 47 rupees per day in urban area अगर इस से कम कोई व्यक्ति कमा रहा है तो he is considered as poor और यह इन्होंने estimate किया 2011-12 के prices के basis पर इस रंग राजन committee on poverty फिर अगर हम बात करें कि भारत में poverty elevation program इतने effective क्यों नहीं सरकार ने अलग-अलग poverty elevation program चला रखें तो भारत में इसी क्या problem हो जाती है कि हमारे यहां पर poverty elevation program सितने effective नहीं what are the reasons behind that तो उन reasons को हम समझते हैं कि सबसे पहले reason क्या है सबसे पहले reason तो corruption है कि आप जानते ही हो corruption इतना जादा है कि सरकार अगर 100 करोड की कोई scheme launch करती है तो 10 करोड पहुंचता है गरीब तक दूसरा huge population जन संक्या इतनी ज्यादा है कि हमारे यहां पे हमारे यहां पे particular population तक हर व्यक्ति तक यह चीज़ पहुंचनी पाती तीसरी problem है तीसरी जो बड़ी problem है वो है vote bank politics जिस साल चुनाव होते हैं उस साल तो सरकार काफी schemes launch करती है अलग-अलग राज्यों में जैसे चुनाव खतम policy के उपर भी सरकार की ढहलाई चालो जाती है effective monitoring या control नहीं है सरकार कोई scheme launch करी अब उसके पर effective control नहीं है launch तो कर दी monitoring ही नहीं हो रही उसकी ना उसको time for time देखा चारा है ना राज्य सरकारों से बात करी जा रही है न एक और इसमे effective cooperation सरकार और केंडर सरकार और राज्य सरकार के बीच में effective cooperation नहीं है किसी भी policy को launch करते वक्त राजय सरकार जब भी कोई नाका में होती है केंदर सरकार के उपड़ डालती है केंदर सरकार राजय सरकार के माथे डाल देती है effective cooperation is again a big problem फिर policy stopped with change in government जैसे ही सरकार बदली policy बंद हो गई या policy में नया कुछ जोड दिया ठीक है duplication एक ही policy अलग-अलग नाम से चल रही है duplication भी हो रहा है so these are the reasons for ineffectiveness of poverty elevation program in India अब हम बात करेंगे sustainable development goals ये भी बहुत important है देखिए इसकी शुरुआत क्यासे होती है मैं बहुत को समझाता हूँ साल 2000 में United Nations इसका नाम स्टार्ट के इसका नाम था millennium development goal 15 साल तक का target था कि बहुत सारे targets इसमें बनाए गए और ये कहा गया कि इन targets को achieve करना चीए इसलिए इसका नाम दिया millennium development goal लेकिन 2015 में काफी सारे targets achieve नहीं हुए और कुछ खामिया भी थी millennium development goal इसलिए सरकार ने 2015 से 2030 तक अब स्टार्ट किया है यूएन में स्टार्ट किया है यूएन में स्टार्ट किया है और इसमें 17 targets रखें जो countries को पूरे करने चाहिए binding नहीं है countries के ओपर बाध्य नहीं है देश लेकिन अगर वो इन 17 targets को जितने पूरे कर पाएं उतना ही उनकी country के लिए अच्छा है तो इसमें अलग अलग targets तो इसमें no poverty गरीबी नहीं होनी चाहिए zero hunger, भुकमरी जो है उसको zero करना है good health, quality education, gender equality, clean water, affordable energy, decent work, industry innovation, inequality को खतम करना है sustainability को promote करना है उसके लावक climate action को भेतर करना है, life below water में oxygen demand continuous हैनी चाहिए, life on land भेतर हो, pollution कम हो, peace रहे और partnership रहे देशों के बीच में तो this is the target of SDG अब भारत ने यही SDG इंडिया में भी apply किया कि ठीक है, foreign में तो जो चल रहा है हम इंडिया में भी अपने states की भी इसमें performances देखेंगे तो states की performances देखने के लिए, भारत ने SDG index with states, first states launch किया, उसमें भारत ने भी 17 goals थे, जो UN वाले ही रखे, इंडिया की currently SDG rank जो है, 120 with a score of 60 points, अब तो यह 66 हो गया, अभी recent economic survey आया था, उसमें इंडिया का score 66 हो गया है, ठीक है और Finland, Sweden and Denmark top 3 में, इसमें actually भारत सरकार ने score तैकर रखे है, 0 से 100 के बीच में, मतलब जितना जबा अच्छा score आप करोगे, उतना ही बहतर आप SDG index को perform कर रहे हो, तो इसमें अलग-अलग 4 category बना रखे है, aspirant, performer, front runner और achiever, फिलाल भारत का कोई भी राज्य, achiever stage पे नहीं है, न तो अगर देखा जाए, कि कौन-कौन से राज्यों ने top किया है, और कौन-कौन इसमें भेतर perform कर रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ, केरला और चंदीगड ने इसमें top किया है, तो अगर top state की बात करें, तो केरला states में top पे है, obviously literacy 100% है इसलिए, और UT में चंदीगड इसमें top किया है, Union Territories में चंदीगड ने इसमें top किया, केरला ने states में top किया है, वहीं अगर मैं बात करूं, बिहार, जारकण और आसाम, आर दो वर्स्ट परफोर्मर्स है, बिहार, जारकण और असाम जो हैं, ये वर्स्ट परफोर्मर्स है, ठीक है, इस समय भारत के, इस समय भारत के around काफी सारे काफी सारे राज्ये ऐसे हैं जो SDG इंडेक्स में काफी अच्छा perform कर रहे हैं और front runner stage हैं मतलब भारत के 22 राज्ये इस समय front runner की post पे हैं भारत के जो 22 states हैं वो इस समय front runner की post पे हैं ठीक है तो 22 राज्ये अभी प्रेंट रनर की पोस्ट पे हैं मतलब काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो अगर देखा जाए तो केरला और चंदिगर्थ भहतरीन परफॉर्म करने और बाकी राज्य भी लगे हुए है कि अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूफ करने के लिए तो जितना भैतर आप काम चाप्टर्स ऑफ एकनोमी डाट इस अनेंप्लोइमेंट अनेंप्लोइमेंट इन इंडिया आज हम यह पढ़ेंगे तो प्रिलिम्स 2022 के लिए यह टॉपिक भी काफी इंपोर्टेंट है इन कंटेक्स ऑफ स्टाटिक पोर्शन और इस पर भी काफी क्वेशन पूछे जाते ह भारत के संधर में बहुत बड़ा मुद्दा है और जो जो भी रूलिंग पार्टी इस भारत में होती है उसके उपर स्पेसेफिक लिए इस चीज़ का सबसे ज्यादा एक प्रेशर होता है कि हम एम्प्लोइमेंट अपॉर्चनिटी इस कैसे क्रियेट करें चाए बीजेपी इस बात करें तो अने इंप्लोइमेंट एक ऐसा मुद्दा है जो अभी तक उस लेवल पर सौल नहीं हुआ है जिस लेवल पर बाकी चीज़ों को भारत ने ठीक किया जैसे फूट सेक्यूरेटी भारत फूट सेक्यूरेटी में काफी अच्छा अच्छे लेवल भारत ने का समझ करके एक्सपोर्ट भारत पूर सेक्रेटी में लुगन अग spatतेश में बहुत सेटि न्अ को सवद्वात बूचा काम हुए इन्फ्रेषटिव पि आको यह एक ऐसा मुदा है जिसमें भारत अभी काफी लाट कर रहा और उसका सीधर और सीधर रीजन यह एक हमारे हम सेक्टर जो है हमारा वो काफी वीक है और यही एक बहुत बड़ा रीजन है जिसके वह से भारत में इंप्लाइमेंट काफी है अपार्ट पॉपिलेशन भी एक बहुत बड़ा रीजन है उन सब को हम आगे पढ़ेंगे इंडिया चलिए आगे बात करते हैं सबसे पहले वाट अगर आप सब पूछा जाए कोई देफिनेशन पूछे कि अने इंप्लाइमेंट के डिया से आप क्या समझते हो तो अनेप्लाइमेंट मतलब एक सिंपल टी डेफिनेशन है कोई व्यक्ति जो क्काम करने को इच्छुक है लेकिन उसको नौकरी नहीं मिल पा रही है और वो वेज रेट पर भी काम करने को तेयार जैसे एक एक्जाम्पल लेते हैं पहले में डेफिनेशन को वापस क्लारिफाय कर जाता हूं अनेप्लोइमेंट is a situation in which a person who is willing to work at the existing wage rate does not get the job इसको हम अनेप्लोइमेंट कहते हैं तो आप समझने की कोशिश करना बहुत सिंपल जी डेफिनेशन में कि unemployment है क्या होता क्या है unemployment unemployment से हम समझते क्या है तो जैसे माल लो कि यह व्यक्ति है जिसका नाम है राज ठीक है यह राज जो है यह graduate है यह graduate है और यह कहीं पर नौकरी करने को इच्छो के यह नौकरी करना चाता है और जिस शेत्र में यह नौकरी करना चाता है उसके लिए 10,000 रुपए पर मन्त दिये जाते हैं and he is agree to work on 10,000 रुपीज पर मन लेकिन प्रॉब्लम यह है कि राज को graduation करने के बावजूद भी नौकरी नहीं मिल पारी है तो इसको हम कहेंगे unemployment situation तो unemployment एक ऐसी situation है जहां पर जो व्यक्ति चाहता है काम करना और वह इसमें सबसे important होता है कि एक तो वह willing to work हो वह चाहता हो काम करना सबसे important और उसके लावा existing wage rate पे existing wage rate मतलब जो wage rate है उस पर यह काम करना चाहता है जैसे अगर कोई 10,000 रुपए 15,000 रुपए existing wage rate उस पर यह काम करना चाहता है लेकिन उसको जॉप नहीं मिल रही है इस इस situation को हम क्याते हैं unemployment situation this is the situation of unemployment अब अगर आप से पूचा जाए कि national statistics office जो है MN MOSPI के अंडर उसने उसने categorize कर रखा है कि वह हूँ इस employed who is unemployed unemployed उसके business पे तो national statistics office under MOSPI ministry of statistics and program implementation define employment and unemployment on the following activity status employee कौन होंगे और unemployed कौन होंगे तो यह specify कर रखा है तो working व्यक्ति working व्यक्ति कौन होगा जो भी किसी economic activity में engaged मैं आपको समझा चुका हूँ कि economic activity क्या होती है जहां पर goods का या services का production होता है जहां पर exchange होता है जहां अनीका involvement होता है that is called as working तो जो व्यक्ति working है जो काम कर रहा है ठीक है जो किसी economic activity में engaged है उसे हम employed कहेंगे we call that person as employed person वहीं अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो नौकरी ढूंड रहा है और वो काम करने को इच्छुब भी है और existing wage rate पे काम करना भी चाहता है लेकिन उसको नौकरी नहीं मिल रही है उसे हम कहेंगे unemployed उसे हम कहेंगे unemployed और कोई ऐसा व्यक्ति है जो ना तो काम करना चाहता है नहीं काम करने के इच्छुख है नीदर seeking नौर available for work उसे हम कहेंगे उसे उना तो हम employed कहेंगे नहीं unemployed कहेंगे क्यों क्योंकि एक तो वह available नहीं है काम करने के लिए दूसरा नहीं उसके इच्छा है काम करने की तो दाट कॉल डाट परसें नीदर एज एंप्लोईड और अनएंप्लोई मेंट रेट कैसे निकलती है थे अटिवाइट का सिंपल सा फॉर्मोला होता है unemployed workers divided by total labor force into 100 unemployment rate का अगर हमें निकालना हो कि how to find unemployment rate तो unemployed workers कितने हैं देश में divided by total labor force कितनी है into 100 तो उससे हम unemployment rate country का identify कर सकते हैं अब measure of unemployment unemployment को measure करने के लिए भी अलग-अलग तरीके हैं सबसे पहले है usual status unemployment usual status unemployment का मतलब है कि जो व्यक्ति जादा तर बेरोजगार रहे हैं इसका मतलब वो सारे व्यक्ति जो साल भर में साल भर में majority part में unemployed रहते हों मतलब out of 365 days हम अगर ये बात कहें कि out of 365 more than 300 days more than 300 days वो unemployed रहते हों इसे हम कहेंगे usual status unemployed तो जो ऐसे व्यक्ति होता है हैं जो 300 से जादा दिन unemployed रहते हों वी कॉल डाज usual status unemployed वहीं अगर मैं बात करूँ weekly status unemployed तो weekly status unemployed का क्या मतलब हुआ weekly status unemployed का मतलब हुआ जो व्यक्ति पूरे हफ्ते में पूरे हफ्ते में अगर एक घंटे भी उसको नौकरी मिल रही है जैसे एक example लेते हैं पूरा एक हफ्ता मतलब Monday to Monday to Sunday ये एक हफ्ता हो गया अब इस Monday to Sunday में seven days में अगर उस व्यक्ति को एक घंटा भी वन आर भी उसको कोई नौकरी मिल रही है जौब मिल रही है तो he is called as weekly status employed लेकिन अगर उसको एक घंटे भी साथ दिन में जौब नहीं मिल रही है तो उसको unemployed कहेंगे उसे हम unemployed कहेंगे next is current daily status unemployment current daily status unemployment का मतलब जब employment का सर्वे हुआ जब employment का सर्वे हो रहा है और उस सर्वे में यह पता चलता है कि वह व्यक्ति पिछले एक हफते से उसको एक घंटे की भी नौकरी नहीं मिली है तो उसको unemployed कहेंगे मैं वापस repeat कर रहा हूं आपके लिए सबसे पहले usual status unemployment usual status unemployment का मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो सब्सक्राइब के लिए उसको एक घंटे भी नौकरी मिल रही है तो तो एंप्लोईट कहला है लेकिन अगर उसको हफते में एक घंटे भी नौकरी नहीं मिली है सब्सक्राइब का मतलब जिस दिन उस पर्टिकुलर एरिया में employment का सर्वे हो रहा है और उस सर्वे से साथ दिन पहले ठीक है प्रिसीडिंग सेवन डेज में उसको एक घंटे की नौकरी नहीं मिलती है तो वी कॉल डाट करेंट डेली स्टेटस अनिप्लोई अब अगर हम आपसे बात करें कि क्या है यह तो आपको दिखी रहे डिफ्रेक्टिव इंवेस्ट्मेंट टेक्निलोजिकल पवर्टी मैं आपको कुछ और इसमें से मैं आपको कुछ और स्पेसिफाइब भी कर देता हूं कि और क्या क्या में रीजन स यह ऐसे अनिप्लोईमेंट चैनली तुमें अको स्पेसिफाइब कर देता हूंति अपड़ा अब रंचास्था को और टाको दक्रॉजिब आफ फिना मिन इनुक्व भौ आदर जोकारन सी यूज़ पॉपिलेशिंट भारत की जन शंक्या काफिशादा है दूसरा प्रॉब् इंस्सीट्ट्टा भारत में जो ट्रेनिंग इंस्ट्ट्ट्ट्स हैं यद प्रैक्टिकल इंस्ट्ट्ट्ट्स हैं इनकी बहुत कमी है जिसके वज़ए से एक्षोल स्केल्ट चाही गोता है वह नहीं मिलें पाता है चौथी प्रॉबलम है श्करप्षन सरकार बहुत सारी policies launch करती है लेकिन उसका पैसा जो होता है वो actual policy में जाता नहीं है और even favorism का भी बहुत बड़ा problem है इंडिया इंडिया में favorism या approach की भी बहुत दिक्कत है अरे वो मेरा चाचा का लड़का है जो है उसके नौकरी लगवा दीजेगा विधायक जी ने phone कर दिय ठीके तो इस लीज़ा मेजर प्रॉब्लम फिर हमारे यहां पर सरकार जो budget है budget allocation जो unemployment पर करती है वो काफी कम है इस वेरी लेस वो काफी कम है जो budget allocation सरकार के द्वारा किया जाता है अपार्ट फॉम दाट डिपेंड लाक ओफ मैनिफ्रेक्ट्रिंग सेक्टर लाक ओफ इंडस्ट्रीज बारत में इंडस्ट्रीज की काफी कमी है और चौथा प्रॉब्लम इस माइग्रेशन गाओं से शहरों में लोग मा का जाता है दूसरा है लाक of skill स्कल्ट हमारे आपर लोगों में इतनी स्कल्ट नहीं है इतनी एडवांस्ट ट्रेणिंग उनकी नहीं हो रखे होती है तीसरा हमारे वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टूट्स काफी कम है और अगर हम बात करें कि वह द्रॉप अथ कॉश्य सब्सक लोग चोरी चकारी करेंगे लोग गलत करीके से पैसा कमाने की कोशिश करेंगे उनको इपनी फैमिली को सस्टेन करना है दूसरा प्रब्लम है कि भारत की और प्रतिसपरद्णा वाली जो एक आपके अंदर एक फारइट देने वाली एक इमेज होती है वर्ल लेवल पर वो कम होती है इससे सोशल अंड्रेस्ट इससे प्रोटेस्ट बहुत होता है बच्चे जिनको नौकरी नहीं मिल रे होती है फिर वह प्रोटेस्ट करते हैं स्ट् लिए निकालते हैं उसके लाव लोग स्टेंड आफ लिविंग इससे लोग सेंड आफ लिविंग भी हो जाता है उसके पीछे रीजन है कि अगर व्यक्ति को नौकरी नहीं मिलेगी तो ऑवियस सी बात है वह कमाएगा क्या कहा कहा क्या खाएगा किस जगर पर रहेगा तो उसक से प्रोग्राम्स लॉंच करने पड़ते हैं ताकि unemployment की लेवल को कम किया जा सके तो इस अगर हम आपसे बात करें कि टाइपस ऑफ अनिम्प्लॉयमेंट कौन कौन से हैं वाटर डिफरेंट टाइपस ऑफ अनिम्प्लॉयमेंट तो सबसे पहले आता है फ्रिक्शनल अनिम्प इसका नाम है यह एक्स कंपनी में काम कर रहा है और य कंपनी में य करता है वाइक कंपनी इसको कहती है कि ठीक है हम दो महीने बाद आपकी जॉइनिंग दे कर gitने हैं एक नहीं क् सब्सक्राइब कंपनी में क्सप्स्क्राइब है लेकिन आप्सक मिलने और तक इसक य कंपनी की नौकरी काव कर रहा है तो दिस इस इस फ्रेक्शनल अनिम्प्लय इसका एक और रीजन भी हो सकता है कि अगर मान लीज़े एक्स कंपनी रहूल को फायर कर दिया एक्स कंपनी तरहीं और जो है वाई कंपनी में अप्लाए कर रहा और जितने टाइम तर उसको नौकरी नहीं मिलती है बिसे स् Structural Unemployment Structural Unemployment का मतलब है जब किसी व्यक्ति को व्यक्ति इसलिए बेरोजगार है क्योंकि उसके पास required skills नहीं है उसकाम को करने की जैसे माल लीजिए आज कोई company है ठीक है वो यह बोलती है कि हमें हमें employees चाहिए लेकिन employees जो है minimum graduate होने चाहिए अब माल लीजिए यह दोनों जो बच्चे है आर और एम यह दोनों graduate नहीं है सिर्फ ट्वेल्थ पास है तो अब इनके बास skill है नहीं है तो यह कैसे इनको नौकरी मिलेगी इसको हम कहते हैं स्ट्रक्शल अनिम्प्लाइमेंट तीसरा है साइक्लिकल अनिम्प्लाइमेंट मतलब देखे ग्रोथ की साइकल जो होती है वह इस तरह से चलती है जैसे एक टाइम आएगा बूम का उसके बाद में थोड़ी ग्रोथ डिप करेगी फिर आपका आ जाएगा लॉस का टाइम मतलब जब आपकी एकनौमी पूरी तरह से डिप्रेस्ट होगी फिर वापस से आपकी एकनौमी ग्रो करना शुरू करेगी तो साइक्लिकल अनिम्प्लाइमेंट का मतलब है जब कोविड की वज़े से काफी सारी लॉकडाउन लग गया काफी साही जगहों पर मद इंडस्ट्री बंद हो गई अब उस वज़े से क्या है यह एक डिप्रेशन का टाइम प्लेड है इससे लोगों की नौक दिया चले गई लेकिन जब सरकार ने नए-नए स्कीम्स लॉंच कर जाए जैसे वह सीजन ओवर हो जाए वह आपस अंप्लाइड हो जाए जैसे आपने देखा होगा रक्षा बंदन आता है तो काफी सारे जो यह स्मॉल यूनिट्स है राखी बनाने का काम करते हैं लेकिन जैसे रक्षा बंदन हो जाता है पूरा तो लोगों को फिर वो लोग वापस अंप्लाइड जाते हैं यह आपने देखा होगा कई बार यह जो शादियों में बैंड बाजे वाले होते हैं पर्टिकुलर सीजन इंक जब शादियों को होता है तो काफी सई चल रहा होता है लेकिन जब पर्टिकुलर ली जून जुलाई से लेके और नमेंबर तक स्कुलर अंपलाइड इसको हम क्याते हैं सीजनल अनिप्लाइमन नेक्स्ट है वल्नरेबल एंपलाइमेंट वल्नरेबल एंपलाइमेंट का शिंपल सा मतलब है कि जब एकनॉमी में कोच चेंज हो रहे है और उन चैंजिस की वज़े से व्यक्ति की नौकरी चले गई तो उस यहां पर एडिक्वेट सेलिटेशन नहीं है यह विमेंस के लिए वहां पर सेफ एंवायरमेंट नहीं है तो उसको हम वल्नरेबल यह वहां पर माल लीजिए बहुत ज़्यादा अत्याचार होता है बार सतरा सतरा गंटे काम कर वारें साथो दिन काम कर वारें इस व्ल्नरेबल एंप्लाइम्ट अनिप्लाइम्ट आप समझी चुक्क होंगे माल लीजिए पहले जब व्यक्ति पेपर पेंपर काम कर रहा है तो लोगों को नौकरियां भूब मिलती थी पोस्ट ऑफिस में अब जब हर चीज मेल पे हो गई है काफी सारी चीज़ें जो है वो डिरेक्टली टेक्नलोजी पर आ गई है तो ऐसे लोगों की फिर नौकरियां चले जाती है अगर मैं बात करूं टाइप ऑफ सेक्टर करता है देन सेकेंडरी सेक्टर और देन प्राइमरी सेक्टर ठीक है तो सेकेंडरी सेक्टर इन टरम्स ऑफ ओक्यूपेशनल स्रक्चर 15 परसेंट है और इन टरम्स ऑफ इन टरम्स ऑफ आपका जो सेक्टर शेयर है उसमें सेकेंड नंबर पर तो अब आप यह देख प्रिलिम्स में पूछ लिया गया था एक बार अनेंप्लोइमेंट ट्राप का मतलब होता है एक ऐसी सिच्वेशन जब व्यक्ति कुछ नहीं कर रहा है तो वह जादा अच्छे से रह पार है राधर देनागर वह जॉब करता तो अब आपको मैं एक ग्जैंपल देता हूं यह टॉम नाम का एक बंदा है इसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है इसके चार बच्चे अब यूएस की सरकार ने टॉम को क्या कर रखा है टॉम को उन्हें अलाउंस देते हैं ठीक है अनिम्प्लोइमेंट बेनेफिट्स देते हैं क्योंकि अपने बच्चों को पाल रहा है लेकिन इसने क्या किया इसके पिताजी इसके लिए एक मकान छोड़के गए डेली में राजिंद्र नजर में और इसको रेंट पर दे दिया और उस रेंट से यह साल का महीने का एक लाख रुपय कमा रहा है तो अब रजत को पता है कि अगर मैं नौकरी करूंगा तो मुझे से 10,000 रुपय मिलेंगे और यहां मुझे रेंट की इंकम से एक लाख मिल रहा है तो राधर देन की वह नौकरी करे वह आराम से रेंट से इंकम उठाएगा फर्दर इंवेस्ट कर देगा जहां पर ना कुछ करने से आपको ज्यादा फायदा मिल रहा है राधर देन आप कु गठाएगा और 17 वे मिनिस्टर ऑफ स्टैस्टिक्स और प्रोग्राम इंप्लिमेंटेशिन ने स्टार्ट किया कि हमें यह सरवे करना है कि कितने लोग एंप्लॉइड और कितने लोग अने उन्प्लॉइड है तो इन्होंने यह देखा कि 2020 भारत में अनेम्प्लॉइमेंट के समय से काफी जगा राइस कर गई और इसी के लिए इंटरनाशनल लेबर स्टैंडर्ड ने फॉर की पिलर्स बताए कि जिसको अडॉप्ट करकर आप अनिम्प्लॉयमेंट की सिच्वेशन को फेस कर सकते हैं देखिए अनिम्प्लॉयमेंट सिर्फ भारत में नहीं था अनिम् बंद हो गया था इंडर्स बंद हो गई थी इसी लिए इंटरनाशनल लेबर स्टैंडर्स ने कुछ सेट गाइडलाइन दी और उन सेट गाइडलाइन पर इन्होंने क्या कहा इन्होंने कहा ठीक है विए विए गिविंग यूव फोर पिलर्स टॉ वर्क फॉर सबसे पहले स्ट्युमुलेट protection for all समाज के विभिन तमगों के जितने भी तरह के जो लोग हैं उन सब के लिए social protection करना होगा for insurance for providing them a kind of a regular sort of income उसके लावा हमें employees को रिटेन करना है यह बहुत important है ताकि ऐसा नहीं हो कि बिचारे लोग जो हैं वो मौकिनों के लिए दरबदर भठक रहे हूं उसके लावा tax relief भी हम दे सकते हैं tax rate सो कुछ का हम कर सकते हैं extension कर सकते हैं tax income tax return भणने का so this is pillar 2 pillar 3 नो ने बोला protect workers in workplace discrimination उनके साथ ना हो health services उनने प्रोवाइड की जाए उन्हें paid leave दी जाए उन्हें और भी benefits दिये जाएं जिसकी वज़ेसे वो अपनी family और खुद को sustain पर कर पाए इस difficult time उसके अलावा इन्होंने बोला कि जितना ज़्यदा हो सके social dialogue solutions होने चाहिए लोग आपस में बात करने चाहिए ठीक है employers को employees की problems को समझना चाहिए ठीक है सरकार को भी employers को tax relief देना चाहिए कि जो इस बड़े संकट से हम बाहर निकल पाएं informal employment क्या होते हैं इसको मैं आपको थुरह सा बता चुका हूं ऐसे कि informal employment मतलब जो regulated नहीं हो जहां पर fix timing ना हो जहां पर fix cost ना हो जहां पर कोई specific income ना हो जहां पर overtime करने पर कुछ extra benefit ना मिलते हो जहां पर health services नहीं लेकिन यह बहुत important है यह बहुत important इसलिए क्योंकि एकनोमी की backbone है कि आज भारत में हर व्यक्ति पड़ा लिखा नहीं है उनके लिए तो informal employment बहुत ज़ादा important है तो इसके लिए क्योंकि यह employment में contribute करता है earning में contribute करता है और यह forward और backward linkage भी provide करता है forward और backward linkage का मतलब होता है कि यह जो goods बनाते हैं वो as a raw material काम आते है formal employees के लिए जैसे मान लीजिए कि एक कोई व्यक्ति है वो sugar cane crush करने का काम करता है ठीक है गन्य काटने का काम करता है अब उन गन्य काटके वो किसी industry को देता है जहां से वो उसके उसके वो juices बनाते हैं या packed cans बनाते हैं तो यह forward and backward linkage इसको भी setup करता है so that's why the informal employment importance is huge in the Indian economy लेकिर इनकी भी कुछ समस्यां है वो समस्यां आपको पता ही होंगी lack of finance lack of protection ठीक है lack of adequate return large-scale unemployment उसके लाब अगर मान लीजिए कुछ loan लेकर अपना कुछ start भी करना चाहें तो यह interest नहीं पे कर पाते हैं इसके लगाता है इनको फर बहार चरता जाता है food insecurity बहुत है so these are the issues that they are facing चलिए अब बात कर लेते हैं skill development की तो भारत में skill development is the key to success मैं कई बार अपने classes में बताता भी हूंगे जीस कि आप freebies मत दीजिए आप लोगों को freebies मत दीजिए आप लोगों को loan माफी मत करिए अगर आप ऐसे करते हो तो एक ताप उनको crippled बनाते हो ठीक है दूसरी आप अपने economy को तोड़ते हो और तीसरा आप अपने banking sectors को को पोशित कर लेते हो तो important यह है कि आप जितना ज्यादा अपने यूथ को train करोगे आप जितना ज्यादा अपने यूथ के लिए self training institute सेट अप करेंगे vocational institute सेट अप करेंगे जितने उनके अंदर competence बढ़ाएंगे उनकी ability enhance करेंगे उनका experience करेंगे उतना ही वह employment create इंडिया में खुद भी कर सकते हैं और दूसरा जो विदेशी कंपनिया भारत आती है या जो भारत की कंपनिया जो चाहती है यह अच्छे से इनकों नौकरी मिल जाए उनके लिए और असानी हो जाती है तो इसमें जो की finding हुई थी 2020 की रिपोर्ट में उसमें यह कहा कि भारत में employment में female employment काफी increase हो रहा है लेकिन इसके साथ साथ में इन्होंने यह बात भी कही कि जो इस पर्मनेंट जगे पर नहीं है अपनी सर्विस अलग अलग जगहों पर देते हैं उनका शेयर भी इतनौमी में बढ़ा है उसके अलावा अगर जो employer है employer पाँच चीजों पर सबस्यादा फोकस कर रहे है आज के टाइम पर वह है डोमेन नॉलेज कि आपका नॉलेज बेस कितना है उस पर्टिकुलर सेक्टर का आप कित्ती जल्दी हो जाते हो environment में तीसरा आपकी learning ability मतलब कितना सीखना चाहते हो इस पर डिपेंड करता है आपका positive attitude और interpersonal skill अगर इन पाँच चीजों को आप अच्छे से specify करते हो अच्छे से अपने अपने अडाप्ट कर लेते हो तो employers आपको नौकरी देने के लिए बिल्कुल नहीं जा रहे है ठीक है लेकिन भारत में skill development को लेकर भी काफी सारे issues है पहली problem तो है कि काफी सारे norms है procedures है काफी सारे paperworks है यह एक बहुत बढ़ी दिक्कत है दूसरा formal education की साथ इसका integration नहीं है भारत में आज भी education वो theoretical पढ़ाई जाती है इसके डवलप्मेंट के practical training ज़रूरी है practical education ज़रूरी है experiences in the laboratory is बहुत important है वो भारत में है नहीं फिर wage difference बहुत ज़्याद है काम को लेकर area को लेकर region को लेकर तो these are the major issues with skill development in India अब सरकार ने इसके लिए अलग-अलग steps ली है जैसे integrated rural development program सरकार ने उनने स्वस्थी में setup किया था ताकि ग्रामी इन लोगों को नौकरिया मिल सके फिर tribal youth के लिए भी सरकार ने काम किया था इसी के साथ सरकार ने जो सबसदा focus किया वो किया प्रधान मंत्री कोशल विकास योजना में सरकार ने का कि इन्देन youth जो है इनको जित्तियदा में skill training प्रोवाइड करें है उतना ही बहतर employment opportunities यह दूसरों को प्रदान कर सकते हैं फिर सरकार ने startup scheme शुरू करी ताकि जो देश में छोटे-छोटे-छोटे-छोटे जो इन लोग जिनके पास financially इतना पैसा नहीं लेकिन आइडियास अच्छे हैं सरकार startup India scheme start करेगी वह सरकार को अपने ideas share करेंगे और सरकार को इसका में objective था कि भाई SCST borrowers जो है women's इनको preference दी जाए और loan दिया जाए 10 लाग से एक करोड का ताकि यह अपना खुद का venture setup कर सके SCST community में development हो सके और women entrepreneurs भी country में अच्छे अच्छे level पे develop हो पाए so this is stand up India scheme फिर उसके अलावा सरकार ने बताई चुका हूं प्रतानमंत्री कोशल विकास जोना संकल्व scheme जोइन करी कि skill training activities प्रवाइड की जाएंगी जो industries में skill requirement है वो skill training डवलप करी जाए इस strive में सरकार ने कहा कि हमें industrial clusters बना करने पड़ेंगे जो industrial training provide कर पाएं industrial guidelines generate कर पाएं industrial directions दे पाएं these all are the steps that are taken by the government उसके लावा वर्ल एकनॉमिक पोरम ने एक re-skilling revolution start किया था उसका मेन objective था कि एक billion लोगों को विश्व के एक billion लोगों को बहतर education दी जाए skill development उनका किया जाए उनको jobs provide की जाए 2030 तक भारत ने इस mission को join कर लिया था कि वंदे भारत mission से जो भारती ये बाहर नौकरी करते थे जब वो भारत आए because of covid तो उनके लिए भी employment opportunity generate की जाए क्योंकि वो लोग skill based है experienced हैं तो उनके लिए और नौकरियां produce करी जाएं जो भारत में industries काम कर रही है foreign companies जो भारत में काम कर रही है उन skilled workers को वहां पर नौकरी दी जाए उनके लिए innovation camp स्टार्ट किया जाए online courses free में स्टार्ट किया जाए उन्हें certified किया जाए और उस certificate को देखकर they can get more jobs through in the foreign companies as well as in Indian companies इसी में सरकार ने संकल प्रोग्राम स्टार्ट किया था with the help of ministry of skill development and entrepreneurship ताकि इसमें सबसे पहले चीज़ करी गई कि भाई आपको डिजिटल और फाइनेंशल लिटरेसी प्रोवाइड की जाएगा जब आपका पूर्स पूरा हो जाएगा आपको certificate मिलेगा उसके लाव 500 रुपीज भी दिये जाएंगे और यह ग्राम पंचायत लेवल से ही इसको डवलप किया जाना क्योंकि रूरल यूथ वह है जो सबसे ज़्यदा सफर करता है because of unemployment उनके भैतरी के लिए यह बहुत important था कि उनको prior learning की recognition दी जाए अपार्टम नाट दीन द्याल उपादिया ग्रामीन कॉशल ले उजना ग्रामीन जो यूथ है बिट्वीन फिट्वीन तू थाटी फाइफ यह और सी एस्टी विमेन ट्राइबल ग्रॉप्स पी डबलुडी जो है उनके लिए 45 यह तक उनको उनके लिए employment उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाए और जब माइग्रेशन होता है गाउं से अर्बन एरिया उसको हम रोक पाए वह व्यक्ति अपने गाउं में ही रहे वहीं पर एम्प्लाइमेंट अपॉर्चनिटी जनरेट करें खुद के लिए और बाकी लोगों के लिए तेन 2018 में एक सोलर का एम्प्लाइमेंट मिलेगा जो यह लगाने का काम करेंगे इसके लावा कुछ रिपेरेंस करना है उसका काम भी गाउं के लोग ही करेंगे मन्रेगा के थूरू इसको लिंक कर दिया गया था इससे तीन चार अब्जेक्टिव पूर होगे एक तो ग्रीन एकनोमी बनेगी दूसरा इलेक्टरिशिटी सेव होगी तीसरा एम्प्लाइमेंट जनरेट होगा चौती चीज गाउं में जो बिजली की समस्या है उससे काफी हट तक निजात मिल पाईगी मन्रे का तो आप सब जांते हैं सौ दिनका एंप्लीएमेंट एक त्यासमें इस में दूमिन है अगर नौकरी नहीं मिल पाते है और इनक्नाव मेंड्यटेश इसमें नौकरी मिलती है वर्ल्ड का लार्जेस्ट इम्प्लीमेंट गारेंटी प्रोग्राम है गिनिईस भूक आ और स्ट्रॉंग करता है मतलब अगर आपसे यह कहा जाए कि सबसे इंपॉर्टेट्ट चाप्टर में कौन सा है तो यह वह चाप्टर है हमें किसी भी चीज़ के पढ़ाई स्टार्ट करते हैं तो हमें एक समझाया जाता है कि वह यहीं चाप्टर एक जीडीपी क्या है प्रटेंट है यह exam point of use है तो सबसे पहले चीज़ हमारे दिमाग में आती है कि economic growth का क्या मतलब है हम सिधा-सिदा बोलते था एकनोमिक ग्रोथ का हम जब country में development हो रहा है जी नहीं economic growth और development में बहुत अंतर है economic growth का simple सा मतलब है जब country में production of goods and services increase हो रहा हो इसे हम economic growth कहते हैं मतलब आपकी country में goods and services बढ़ रहे हैं production उनका बढ़ रहा है that is called as economic growth इसमें और एक चीज़ वे include होती है मतलब country में income base बढ़ रहा हो country में income base बढ़ रहा हो employment opportunity बढ़ रही हो इसे हम economic growth में count करते हैं लेकिन अब आप बोलेंगे सर फिर economic growth में अगर आप development शामिल नहीं कर रहे तो यह कैसे possible है अब मैं आपको इसका reason भी देता हूं एक example लेते हैं जेपान का जेपान की economic growth जेपान की जो economic growth है वो continuously बढ़ रही है वह अच्छी भी है काफी भैतरीन है developed country है जेपान तो उसका economic growth काफी अच्छ है लेकिन वहां पर वहां पर development इस context में नहीं है कि वहां पर health issues बहुत हैं क्यों health issues हैं क्यों वहां old age population जादा है वहां पर old age population जादा है वहां पर pollution काफी जादा है ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि जरूरी नहीं है कि किसी country में economic growth हो रहा हो तो वहां पर development बाकी sectors में भी हो रहा हूं मतलब अगर आज मैं भारत की बात करूं तो भारत में GDP तो इंक्रीज हो रही है तो economic growth तो बहुत अच्छा हो रहा है लेकिन भारत में sanitation की problem है भारत में health issues बहुत है बारत में illiteracy बहुत है भारत में environment problems बहुत है भारत में regional inequality बहुत है तो हम यह कह नहीं सकते कि economic growth होने पर development होता ही होता है यह जरूरी नहीं है ठीक है यह जरूरी नहीं है मतलब economic growth minus development भी पॉसिबल है ठीक है तो economic growth और economic development को अब interchange मत कर यह economic growth का simple सा मतलब होता है जब goods and services का production बढ़ जाए जब income base increase हो जाए जब आपकी country में GDP में बढ़ोतरी हो जाए उससे हम economic growth कहते हैं अब यह GDP क्या होता है GDP में जोद्री कैसे होती है इन सब को हम बाद में समझेंगे अर्थिक सुधार जो आपकी country में हो रहे हो उसको हम economic growth कहते हैं अगर हम आपसे पूछें कि कौन कौन से ऐसे factors हैं जिसकी वज़े से economic growth होता है तो factors सबसे पहले आता है human resource human resource कैसे जितने आपकी country में skilled labor होगी जितने आपकी country में literate population होगी उतनी जादा economic growth बढ़ने के chances होगे क्योंकि जो skilled labor होगी आपकी जो workforce होगी अगर वो competent होगी committed होगी literate होगी तो उससे भैतर क्या होगा उससे भैतर यह हो जाएगा कि आपकी country में wastage कम होगा production में add-on होगा तो मानलियस अंसाधन जितना आपके देश में भैतर होगा उतना ही आपकी देश में economic growth बढ़ने के chances हो जाते हैं तो human resource is directly related to economic growth better human resource turn out to better skilled skilled labor and turn out turn out to be better factor which led to economic growth in overall country इसी लिए economic growth बहुत जड़ा important dependent होती है human resource के उपर next important factor है next important factor है that is infrastructure development अब infrastructure में काफी सारी चीज़ें आती हैं infrastructure में आपके railways आते हैं infrastructure में आपके ports आते हैं infrastructure में आपका airways आता है यह भी economic growth की read की हटी है जितना भैतर infrastructure उतना ज्यादा economic growth आज suppose करिए आपने कोई goods बनाए गुजरात में अब आपको उसको अरुनाचल प्रदेश भेजना है through road ठीक है अगर वह मान लिए पांच दिन लग रहे हैं साथ दिन लग रहे है रोड टूटी वी है समय पे goods पहुंच नहीं रहे लेकिन अगर मान लिए traffic congestion जादा है रोड की हालत खराब है तो उस वज़े से क्या होगा goods टाइम पर पहुंच नहीं पाएंगे तो कहीं न कहीं growth hamper होगी railways, railways क्यों important है क्योंकि कुछ ऐसे routes होते हैं जो long routes होते हैं जहां पर आपको bulk तुम्हें goods send करने होते हैं तो railway is the best option to send the goods लेकिन भारत ने problem क्या है भारत ने issue यह है कि freight train और passenger train दोनों same track पर रन करती है अब passenger train की average speed है वो 50 से 60 के बीच में होती है और passenger train है उनकी speed around जो अच्छी trains है वो 100 के आसपस तक रन करती है या 90 से 100 के बीच में रन करती है तो अब problem क्या है कि obviously पहला जो clearance होती हो आप passenger train को देते हो इस वज़े से जो आपकी freight train है वो delay होती है लेट होती है पहुंचाने में time लगता है उनको और उसके अलावा signal clearances नहीं मिलते है जिसकी वज़े से goods की जो timely delivery है वो hamper होती है देन पोर्ट्स पोर्ट्स में भी जो turnaround time है वो भारत में काफी जाता है turnaround time का मतलब होता है यसे कोई जहाज भारत से Middle East जा रहा है अब जित्ती दिर में Middle East पहुंचेगा वहां से वापस जब वह इंडिया आएगा that is called is turnaround time अब turnaround time इंडिया में more than two days है यह भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आप developed countries में स्पेशली सिंगापूर के बात करो तो वहां के turnaround time एक दिन का है तो जितना strong turnaround time होगा उतना जल्दी goods पहुंचेंगे और ship तो is the most cheapest form waterways is the most cheapest form of transport bulk quantity जा सकती है और उसके अलावा safe mode रहता है एक तो port congestion is also a big problem in India infrastructure development जो है वो जितना ज्यादा बहतर होगा airways जितनी आपके flight connectivity होगी एक जगह से दूसरी जगह पर उतना जदा दो बात important है एक तो है resources की availability और दूसरा है resources का utilization अगर आपके देश में resource available है तो बहुत अच्छी बात है वही संसाधन जितने आपके पास उपलब्ध होंगे उतना बहतर है लेकिन अगर आपके देश में संसाधन उपलब्ध है और उन संसाधनों का इस्तमाल आप नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास उस तरह की technology नहीं है जो उन resources को extract कर पाए तो फिर वो किसी काम का नहीं है एशिया और एफ्रिका में प्रॉब्लम यही है कि हां resources तो भरपूर मात्रा में लेकिन technology नहीं है उन resources को extract करने की वह एक तो यह बात हो आपके country में वेस्टन राजस्तान में अब आपके पास में लेकिन आपके पास technology नहीं है उनको extract करने की तो फिर वो एक negative चीज है दूसरी चीज होती है utilization चलिए आपके पास resources भी available है अब आपने resources को extract भी कर लिया लेकिन आपके country में over utilization हो रहा है resources का तो then again सा problem क्योंकि फिर हो क्या होगा over utilization की बज़े से resources limited है scars है committed कम resources है तो future generation के लिए resources बचते ही नहीं है तो important क्या है important यह है कि resources का optimum utilization होना चाहिए resources का optimum utilization होना चाहिए जितना सही तरीके साफ resources का इस्तेमाल करोगे उतना ही बहतर आपकी economic recover होगी उतना ही बहतर आपकी economic growth होगी तो availability एक अलग बात है utilization एक अलग बात है और एक optimum utilization सबसे बहतरी है चौती चीज आगई population growth population growth का भी direct relation economic growth से कैसे जितनी जितनी भैतरीन आपकी demographic dividend होगा जितना भैतरीन आपका demographic dividend होगा उतना जादा economic growth के chances बढ़ेंगे अब demographic dividend का क्या मतलब होता है जिस country में youth population जादा हो जिस country में young blood जादा हो अब भारत fortunate है कि यहाँ पर youth population population world में सबसे जादा है तो जहां पर youth population होगी obviously वहाँ energized youth होगा अगर उस energized youth को आपने सही direction में put on कर दिया उसको सही direction में channelize कर दिया तो क्या होगा resources का इस्तमाल सही से होगा employment opportunities create होगी development होगा income बढ़ेगी saving बढ़ेगी investment बढ़ेंगे foreign countries आपकी country में interested होगी लेकिन वहीं अगर आज मान लीजे कि आपकी country में economic growth तो अच्छा हो रहा है लेकिन आपकी जो population old age वाली जाद है अब old age population obviously they lack energy in comparison in comparison to what the young population has so this create this create a kind of problem for a country like Europe country for countries like in Europe or for Japan clear होगे बात यहां पे next is advancement in technology जितनी भेहतरीन technology उतने भेहतरीन resources का utilization अब आप इस बात को भी बहुत ध्यान से समझाओ इस बात को बहुत ध्यान से समझने का क्या मतलब है मैं आपको यह भी बहुत ध्यान से समझाता हूं जिस country में technology जिस country में technology भेहतर है उस country का development तय है कैसे तय है कैसे important है यह समझते हैं देखो आगर आज आपकी technology better है आपके पास technology बहतर है आप technology का सही तरीके से इस्तमाल कर सकते हो तो उतना ही जादा पटाफट से production कर सकते हो गुद्स का लेता है पांच घंटे सुडान उनी गुड्स को बनाने में लेता है दो दिन ठीक है येमन उनी गुड्स को बनाने में लेता है साथ दिन तो आप देखो कि यही difference होता है डवलप और डवलपिंग कंट्री तो जितनी ज़्यादा एडवांस्मेंट होगा टेक्नोलोजी में जितना ज़्यादा आप अपने आपको एक्विप कर लोगे लेटेस्ट टेक्नोलोजी से उतना बहतर एकनॉमिक ग्रोथ होगा तो आपको पता है डवलप्ड कंट्री और डवलपिंग कंट्री को के बेसेज में जो डिफरेंस है वह इन चार बेसिस पर एजुकेशन एजुकेशन को मैं जोड़ूंगा स्किल के साथ में दूसरा टेक्नोलोजी तीसरा इंफ्रस्ट्रक्चर और चौहता रिसोर्सिस का यूटिलाइजेशन इस बेसिस पर ही कंट्री में डिसाइड हो जाता है कि कौन सी कंट्री तो आप कंपेर कर लो यूएस इंडिया और सुदान को इन चार पैरामेटर पर आपको समझ में आ जाएगा कौन सी कंट्री डवलप्ड है कौन सी कंट्री डवलपिंग है और कौन सी कंट्री अंडर डवलप्ड है तो इस आदा फैक्टर्स विच इंफ्लूएंस एकनोमिक अब हम नेक्स्ट बात करेंगे एकनोमिक ग्रोथ और डवलप्मेंट में तो देखें एकनोमिक ग्रोथ का सिंपल सा मतलब होता है अगर लोग खुश नहीं है तो वह कंट्री डवलप्र अब एक बात ध्यान से समझेए आज जैसे मैं एक एक्जाम्पल लूँ भारत की जीडीपी बढ़ रही है लेकिन भारत में सैनिटेशन की प्रॉब्लम है भारत में डिसेबिलिटी की प्रॉब्लम जाद है इनिक्वैलिटी की प्रॉब्लम जाद है भारत में हैपिनेस नहीं है एन्वायरमेंट डामेज ब होता है 6% 8% like this economic development हमेशा qualitative basis पर होता है कि quality of life को कैसी जी रहे हैं लोगों का standard कैसा है लोगों की health कैसी education कैसा standard of living कैसा है that is qualitative economic growth हमेशा uni dimensional है एक direction में move करता है it always move in one direction economic development multi-dimensional है इसमें सिर्फ economic growth नहीं आती इसमें sanitation भी आता है इसमें health भी आती है इसमें आपका standard of living भी आता है environment भी आता है economic growth बिना development के नहीं हो मतलब हो सकता है कि economic growth हो जालेकि development नहीं हो आपकी country में जबरदस्त growth हो रही है लेकिन pollution भी बहुत हो रहा है environment damage बहुत हो रहा है sanitation की problem आ रही है that can happen लेकिन economic development growth के बिना नहीं हो सकती आज अगर आपको development कराना है आप चाहते हो कि education अच्छा हो आप चाहते हो awareness हो, sanitation हो, health हो तो बिना पैसों के ये बिना growth के ये possible नहीं है economic growth के indicators है real GDP, real per capita income, etc ये सब क्या होते हैं इसको हम समझेंगे थोगे time बात economic development के indicators है human development index, physical quality of life index इसको भी हम समझेंगे in further lecture अब बात कर लेते हैं GDP की तो GDP क्या है, सकल घरेल उत्पात क्या है बहुत सुना होगा आपने, मेरे मूँ से आपने कई बार आप सुन लिया होगा GDP होता क्या है, GDP का मतलब है all final goods and services all final goods and services that are produced that are produced in our country that are produced in our country during a financial year during a financial year it is called as GDP इसे हम GDP कहते हैं तो अब देखो, यहाँ पर तीन कॉम्पोनेंट बहुत इंपोर्टेंट है तीन कॉम्पोनेंट कौन कौन से हैं भाईया देख लेते हैं पहले सबसे पहली चीज़ तो final goods and services मतलब यहाँ पर intermediate और raw material की तो कोई जगे ही नहीं है सिर्फ और सिर्फ final goods को count किया जाएगा दूसरा produced in our country हमारे देश में उसका production होना चाहिए उसका production का होना चाहिए? हमारे देश में होना चाहिए during a financial year financial year में उसका production होना चाहिए तो पहली चीज़ तो यहाँ final हो गया दूसरा produced in our country तीसरा during a financial year financial year क्या होता है? financial year होता है आपका एक अपरेल से लेके 31 March तक मतलब वो वस्तुय या सेवाए जो भारत में जिनका उत्पादन भारत में हो रहा हो एक आर्थिक वर्ष में उसे हम सकल घरेलू उत्पाद क्याते हैं एक आर्थिक वर्ष मतलब एक अपरेल से 31 March तक अब इसमें एक चीज़ important है अब बहुत सरे ब्चेप बूले है जो प्राइमरी सेक्टर चाहती है उसको प्राइमरी एगरी कल्चर सेक्टर है वहां से लकडी आती है तेवे सेक्टर क्या करता है, इस बैट की पैकिंग करता है, पिनिशनिंग करता एऐ, इस बैट को लेबल करता है, ठीक है, इस बैट पे ब्रैंदिंग करता है, पाइनली ये बैट ready to sale है, तो ये जो ready to sale वाली component है इसी को हम GDP में count करते हैं इसका मतलब वो जो लकडी का component था और जो बैट वहाँ बन रहा है वो already इसमें शामिल होता है यह मैं आपको समझाऊंगा भी कि यह कैसे शामिल होता है इसको भी हम समझेंगे लेकिन अभी के लिए आप बस यह समझिए कि जो फाइनल गुड है कि जो बिल्कुल इस्तमाल करने के लिए तयार है उसी को हम GDP में count करते हैं और वो हमारे देश में बनना चाहिए मतलब फॉरन से आयवा गुड हमारी GDP में count नहीं होता सिमिलर्ली फॉरंस आयवी कोई income भी है वो भी GDP में count नहीं होती उसको कहां count होती है इसको भी समझेंगे और एक बात और प्रेडियूज हुई हो current market price पे उसे हम nominal GDP कहते हैं जैसा आपने cricket बैट बनाया जन्वरी 2022 में अब जन्वरी 2022 में अपने cricket बैट बनाया तो जिस दिन आप उस बैट को बनाकर बेच रहे हो that is called as nominal GDP current market price कितनी है उसकी 15 जन्वरी 18 जन्वरी को that is nominal GDP real GDP का क्या मतलब होता है कि हमने first January को ही decide कर लिया कि हमें साल भर में 1000 बैट बनाने और एक बैट को हम 2000 रुपे में बेचेंगे considering the cost of लकडी, the cost of wood, consisting the cost of labeling, packing, finishing, gripping, everything तो इसमें हमने एक predetermined price बना ली that is called as real GDP, तो nominal GDP में क्या होता है कि हम current market price के हिसाब से valuation करते है वही real GDP में हम क्या करते है हम यह सोचते हैं कि साल भर में लकडी की cost में कितना change हो सकता है packing की cost में कितना change हो सकता है, labor cost में कितना turnaround हो सकता है इसे हम real GDP कहते है nominal GDP में inflation को count नहीं किया ज़ता अभी inflation क्या होता है अभी के लिए आप simple समझिए inflation का मतलब होता है rise in price बस अभी आप यह समझो inflation का मतलब होता है rise in price मैं आपको simple से language में और समझा जेता हूँ जैसे मान लीजिए कि आज मेरी दादी माने आज मेरी दादी माने मेरे birthday पे मुझे 1000 रुपई दिए मेरी grand mother ने मेरे birthday पे मुझे 1,000 रुपीज दिए अब यह 1,000 रुपीज में आज मैं for example 4 burgers खा सकता हूँ एक example है आज इस 1000 रुपई में मैं 4 burger खा सकता हूँ मैंने इस 1000 रुपई को अपने पर्स में रखा, यह मुझे दादी मान ने दिया 2022 में, आज मैंने 1000 रुपए को अपने पर्स में रखा और 2027 में वापस मैंने इस 1000 रुपए को सोचा कि अब मैं आज इसके बर्गर खाऊंगा, तो उस समय हो सकता है जो बर्गर में raw material यूज होता हो, बन यूज होता है, चीज यूज होता है टोमाटो, अनियन, जो भी यूज होता है हो सकता है उस समय उनकी प्राइज बढ़ जाए और मैं सिर्फ दो ही बर्गर कंस्यूम करता हूँ तो money की जो value होती है with time lose होती जाती है this is called as inflation तो अब nominal GDP में आप inflation को count नहीं करते हो वही real GDP में आप inflation को adjust करते हो इसलिए जब मैंने ये compute किया कि मुझे साल 2022 में 1000 बैट बेचने है 1000 रुपे प्रती बैट के तो मैंने उसमें inflation cost को adjust कर रखा है कि लकडी की price हो सकता है future में बढ़ जाए labor cost future में बढ़ जाए जो packing material होता है वो future में बढ़ जाए that is called as real GDP लेकिन nominal GDP में आप inflation count नहीं करते आप सिर्फ ये सोचते हो कि आज की price कितनी है उसके basis में मैं इस बैट को बेच दूँगा that is nominal GDP nominal GDP हमेशा current base price पे होती है real GDP हमेशा base price पे होती है value of GDP nominal GDP में हमेशा जादा होती है क्योंकि इसमें current prices को count किया जाता है real GDP हमेशा less होती है क्योंकि इसमें आप forecast करते हो आने वाले समय में base year को consider करते है nominal GDP quarter के comparison में help करती है कि जैसे आज first quarter है जनवरी से मार्च for example यह वैस तो पहला quarter जो होता है अपरेल से जून होता है आपने अपरेल से जून में देखा कि nominal GDP 6% है आपने फिर जुलाई से लेके September तक देखा जो second quarter है उसमें GDP 8% हो गई तो यह nominal GDP आपने small time basis पे करते है real GDP हमेशा count होती है year by year कि 2020 में हमारी growth 6% थी 2021 में 7% है तो यहाँ पे आप year को compare करते हो with base year base year मतलब एक वो साल जो standard year होता है उसके basis पे आप चीज़ों को count करते हैं देखिए एक बहुत important चीज़ है यह भी मैं आपको समझा होता हूँ base year का मतलब क्या होता है एक ऐसा साल जो one of the most stable year हो भारत में फिलाल जो base year है वो 2011 बारा ले रखा है 2011 बारा एक ऐसा base year है जो एक stable year है जहाँ पे भारत ने growth देखिए जहाँ पे भारत में growth हुई है जहाँ पे कोई ऐसा detrimental effect नहीं हुआ ऐसी कोई खराब चीज़ नहीं हुई जिसने economic को पूरी तरह से तोड़ दिया हूँ तो 2011 बारा के basis पे जब हम 2021 बारा को compare करेंगे उसको हम कहते हैं real GDP क्यों हम यह देखेंगे कि 2011 बारा में अगर हमारी growth rate 7% है और आज 2022 में हमारी growth rate 9% है तो मतलब real GDP में improvement हुआ है वही nominal GDP में base year से कोई मतलब नहीं होता सिर्फ और current year के basis पे count की जाती है ध्यान रखिए का base year कभी भी base year कभी भी वो साल नहीं लिया जाएगा जो unstable हो जैसे 2020 को कभी भी base year नहीं लेंगे क्योंकि उस समय covid था situation बहुत खराब थी तो base year हमेशे एक stable year लिया जाता है और उसके basis पे आपकी GDP में comparison होता है कि अच्छा ठीक है मतलब 2011-12 में हमारी GDP 7% थी अब उसके comparison में 2021 में कितना GDP में improvement हुआ है that is turn out to be real GDP nominal GDP से economic growth का projection इतने भैदर तरीके से नहीं हो सकता क्योंकि ये current basis पे आज suppose करें 2022 में आपके economy अच्छा काम कर रही है सरकार ने नई-नई policy launch कर दी क्योंकि election year है UP में तो सरकार ने आत्मनिरवर भारत में package बढ़ा दिया, मन्रेगा में package बढ़ा दिया तो आपकी growth बढ़ गई ठीक है, आपके employment बढ़ गया नया कोई financial package launch नहीं करा तो हो सकता है 2023 में हो सकता है 2023 में आपकी economy एकदम से गिड़ जाए हो सकता है 2023 में आपकी economy एकदम से गिड़ जाए तो nominal GDP में आप projections नहीं कर सकते इसलिए nominal GDP is not a good measure to measure the GDP or to measure the development status of your country but real GDP is always a good indicator क्योंकि इसमें आप base year को लेकर चलते हो आप यह determine करते हो कि अच्छा base year में इतना development हुआ है और current year में current year में मैं base year से जब compare कर रहा हूं तो इतना improvement हो रहा है मतलब 2011 बारह में अगर मेरी economy में 7% ग्रोथ थी और 2022 में मेरी country में 5% ग्रोथ है तो अगर आज अपनी economic growth को देखूं तो comparatively कम है हो सकता है हो सकता है 2020 में मेरी growth 4% हुई हो और 2021 में मेरी growth 5% है देखा जा तो nominal GDP तो मेरी increase हुई है 4% से 5% हुई है लेकिन अगर मैं अपने आपको compare करूं 2011-12 से real GDP से तो मेरी GDP में गिरावट है तो यही लोगों को समझ में नहीं आता अब क्या होता है जो government होती है वो यह बोलती है हमने 9% growth अचीव कर रहे हम 14% growth अचीव कर रहे अरे भाईया पहले यह तो देखो कि 14% growth real पे है रहे है nominal पे अब दिपता क्या है सरकार अकबार में क्या आता है भारत की जो GDP है वो 9% पहुंच गई क्या यह 9% सच वाली है जी नहीं यह 9% सिर्फ उस साल की है आप किसी भी quarter में किसी भी साल में आप 10-15 scheme launch कर दो आप employment program लाँच कर दो आप मंद्रेगा में पैसा बढ़ा दो आप आत्म निर्वर भारत में 3-4 करोड और डाल दो आप उस महीने की growth बढ़ जाएगी लेकिन जब आप अपनी growth को compare करोगे साल 2011-2012 की growth से तब आपको वास्विक्ता का पता चलेगा कि अच्छा तो जब मैं real GDP से compare कर रहा हूँ base year से compare कर रहा हूँ तो तो मेरी economic growth कुछ होई नहीं दे यही concept आम लोग नहीं समझ पाते हैं और यह समझते हैं लोग लड़ते हैं इस बात पर कि देखो current government ने तो 9% growth थी पुरानी government के time पर सिर्फ 6% growth थी बहिया पहले यह देखो कि पुरानी government की 6% growth किस के comparison में थी और current government की जो growth है वो किस के comparison में जब यह doubt आपको clear हो जाएगा तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि actually country में growth सच वाली हो रही है या nominal तो nominal कहीं न कहीं एक artificial growth को बताता है और real GDP जो है वो वास्तविक्ता की जो आपकी GDP है उसको show करता है I hope आपको nominal और real GDP काफि अच्छे से समझ में आप आ गया होगा अब हम बात करेंगे next है gross national product GNP क्या होता है GNP का मतलब होता है अब देखो यहाँ पर अंतर क्या है यहाँ पर एक शब्द जुड़ गया national national का मतलब है कि इसमें हम क्या include हो गया income from net factor income from abroad net factor income from abroad यह इसमें add हो गया है अब आपको यह समझना है देखिए मेरे को निकालना है GNP मुझे क्या count करना है मुझे निकालना है GNP और मेरे पास available है GDP अब मुझे GDP से GNP निकालना है तो वह मैं कैसे निकालना है अब आपको यहाँ दो चीज़ें ध्यान रखने है एक तो यहाँ पर देखो एक शब्द common है पी यहाँ पर भी है जी यहाँ पर भी है gross यहाँ पर भी है फरक सिर्फ हो रहा है domestic और national का बहुत ध्यान से समझना है दोस्तों यह चीज़ नहीं समझ में आती है लोगों को यहाँ लिखा है gross national product और इससे पहले जो हमने पढ़ा था वो था gross domestic product फरक क्या है दोनों में फरक है सिर्फ domestic और national का तो domestic से अगर मुझे national में जाना है domestic से मुझे national में जाना है तो मुझे net factor income from abroad को जोड़ना पढ़ेगा GDP के अंदर तो GNP कैसे निकलती है जब GDP में आप जोड़ देते हो net factor income from abroad मतलब अगर आज सपोस करो मैं शुभम अमेरिका को मैं अमेरिका में cricket का बैट बेच रहूँ मैं अमेरिका में cricket का बैट बेच रहूँ और अमेरिका के लोग मुझे पर इंडियन करेंसी में एक इंडियन करेंसी में एक लाख रुपए दे रहे हैं यह दस लाख रुपए दे रहे हैं तो यह मेरी इंकम है यह मेरी इंकम है और अगर मान लीजिए मैं अमेरिका से मैं अमेरिका से टी-शेट्स खरीद रहाँ हूं मैं अमेरिका से टी-शेट्स खरीद रहाँ और मैं पचास हजार रुपए अमेरिका को दे रहा हूं तो मेरी net factor income from abroad हो जाएगी 50,000 तो यह इसमें जड़ जाता है यह GDP में जब जुड़ जाएगा तो हमारा निकलेगा Gross National Product तो यह Net Factor Income From Abroad जो होता है यह Net होता है Net मतलब यह Calculate करके आता है Net Factor Income From Abroad Minus Net Factor Income To Abroad वापस रिपीट करूँगा मैं इस Concept को आपके लिए जब आप GNP निकालते हो तो GNP निकालने के लिए Adjust क्या करते हो NFIA Minus NFPA Net Factor Income From Abroad Minus Net Factor Income To Abroad आज मैंने अगर अमेरिका को Cricket Bat बेचा है और अमेरिका ने उसके लिए मुझे एक लाख रुपे दिये है तो वो मेरी Income है तो वो तो मेरा आजाएगा Income From Abroad में लेकिन आज अगर मैं अमेरिका से T-Shirts खरीद रहा हूं तो वो मैं पैसा अमेरिका को दे रहा हूं तो वो इस Income में से Minus हो जाएगा और जो Adjusted आएगा उसको हम कहते है Net Factor Income From Abroad अब इसमें ये भी हो सकता है कि मैं Cricket Bat बेच रहा हूं उसके लिए मुझे 10,000 रुपए मिल रहे है और मैं T-Shirts जो खरीद रहा हूं अमेरिका से उसके लिए मैं 20,000 रुपए दे रहा हूं तो यहाँ पर फिर ये Minus हो जाएगा GDP Minus 20,000 तो ये होता है आपका GNP अब आप बात कर लेते हैं GDP और GNP में क्या अंतर है What is the difference between GDP and GNP तो GDP होता है Value of all final goods and services Produced in a domestic territory In a specified time period That is financial year और इसमें क्या होता है Value of all finished goods and services Owned by a country's resident Over a period of time मतलब जो अब owned करके Income भी इसमें include होती है Method of calculation अभी हम छोड़ रहे है Method of calculation यह हम आपको बाद में बताएंगे Produced by whom Produced by कौन करता है India में जो produce हो रहे है एक बात और ध्यान लखेगा GDP में कि जैसे मानलो कोई foreign company का बंदा है Microsoft है Microsoft के अगर का office अगर इंडिया में और वो यहाँ पर कोई production कर रहे है तो वो भी GDP में count होगा वो भी GDP में count होगा क्यों क्योंकि goods कहां produce हो रहे है goods produce हो रहे है इंडिया यह ध्यान रखे का बहुत important बात है अगर Microsoft के जो employees है वो इंडिया में आके goods बना रहे है तो वो भी हमारी GDP में count होगा That too is counted in our GDP वहीं GNP में क्या होता है कि जो भारत के बाहर बन रहे है जो भारत के बाहर बन रहे है या जो भारतिये लोग बाहर बना रहे है वो GNP में count होगा तो GDP में income from abroad को include नहीं करते GNP में इसको include किया जाता है Next है आपका NNP NNP से पहले एक बार NDP नहीं है अब यह net domestic product क्या है इसको भी समझे लेते है What is this net domestic product अगर मुझे GDP से net domestic product निकालना है मेरे पास GDP गिवन है और मुझे निकालना है net domestic product तो वो कैसे निकालेंगे GDP NDP NNP हम बात में समझेंगे पहले यह समझे लेते हैं अब देखो यहाँ पे PP सेम है DD सेम है मतलब यहाँ भी domestic है और GDP में भी domestic है तो यहाँ income from abroad से कोई मतलब नहीं है यहाँ difference है gross और net का अब अगर gross और net का difference है gross और net का difference है तो अगर हमें gross से net की तरफ move करना है तो हमें depreciation को हटाना होता है अब यह depreciation क्या होता है मुलाहस क्या होता है इसको हम समझते हैं आज आपने कोई गाड़ी खरी दी आज आपने कोई गाड़ी खरी दी उसकी कॉस्ट है 15 लाख रुपे अब 2 साल बाद आप उस गाड़ी को बेचना चाहते हो तो क्या आपको 15 लाख रुपे मिल जाएंगे पूरे जी नहीं आपको उसके 10 लाख रुपे या 11 लाख रुपे आप 12 लाख रुपे मिलेंगे तो ये डेप्रिसियेशन जो होता है इसको हमको हटाना होता है तो क्याल्कुलेट एंडी पी अगर हमें net domestic product निकालना है तो हमें depreciation को हटाना होगा वहीं अगर हमें net national product निकालना है NNP निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे अब आप इस बात को बहुत दिहाज समझना ये हमारे सामने GDP है और हमें निकालना है NNP अब क्या करेंगे अब तो यहां देखो दो component में change है तो P और P तो same है यहां GD और यहां NN तो पहले तो domestic से national पे जाना है domestic से national पे जाना है तो domestic से national पे जाने के लिए हमें NFIA को add करना होगा और NFTA को minus करना होगा वहीं अगर हमें gross से net पे जाना है तो हमें depreciation को minus करना होगा अब मैं आपको एक पूरा question दिखा रहा हूँ एक पूरा question दे रहा हूँ और उससे मैं आपको समझाओंगा कि यह कैसे निकालते है GDP, GNP यह सब कैसे निकाली गाती है और इसके साथ ही factor cost और market price का concept मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए देखो factor cost क्या है factor cost factor cost मतलब वो cost जो factory की होती है जो factory की होती है factory में जुणने वाली चार तरह की cost होती है land, labor, capital और entrepreneur आज अगर आज suppose करो टाटा की कोई गाड़ी है टाटा की गाड़ी है harrier ले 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 लेदे टाटा की गाड़ी है harrier ये भारत में produce होनी है मालोई भारत में produce हो रही है तो सबसे पहले इसके लिए land चाहिए होगा जहाँ पे आप factory डालोगे land क्यों चाहिए होगा जहाँ पे आप factory डालोगे इस land के लिए आपको pay करना होता है rent अगर टाटा ने वहाँ पे उसको rent पे लिया है तो उस land के लिए उनको इसका rent पे करना होगा फिर factory आपने डाल दी, factory बना दी अब उस factory में क्या कबूतरों से तो ना काम करा होगे आप किस से काम करा होगे, labor से तो labor को आप क्या देते हो, wages फिर labor भी आगई, factory भी लगा दी, लेकि labor काम किस पे करेगा, labor काम करेगा machines पे, तो machines के लिए आपको चाहिए होगा capital आपको loan चाहिए होगा, भई machine लगाओगे करोणों रुपे की, तो loan लेके लगाओगे और loan के लिए आपको पे करना होता है interest, और कोई इतनी महनत करेगा, तो उसको profit भी तो लेगा, तो entrepreneur को मिलता है profit, भई रतन टाटा जी इतनी महनत कर रहे हैं, तो वो इसके बदले कुछ profit भी तो कमाएंगे, तो ये factor of production होते हैं, इनको हम कहते है factor of production, तो factor of production चार चीज़ों से बनते हैं, वो कौन-कौन सी है, land, labor, capital और entrepreneur, इन चार चीज़ों से आपका factor of production बनता है, land के लिए आप rent पे करते हो, labor को आप wages पे करते हो, capital के लिए आप interest पे करते हो, जो loan आप ले रहे हो, और entrepreneurs को profit देरे, तो factory cost में आपकी ये चीज़ें, लेकिन अगर मुझे factory cost से, मुझे अगर factory cost से market price पे जाना है, अगर मुझे factory cost से market price पे जाना है, तो वो मैं कैसे निकालेंगा, मिर पास factory cost है, और मुझे इस से market price पे जाना है, मतलब आपने कही बर सुना होगा आपका friend नई गाड़ी लाया नया बाइक लाया तो आप उसको बोलते हैं भाई आन रोड कितनी पड़ी तो आन रोड का क्या मतलब होता है On road का मतलब है कि Factory cost में क्या जोड़ा जाए तो Factory cost में आपको टैक्सेस को जोड़ना पड़ता है और subsidies को हटाना पड़ता है तब जाके आपकी market price निकलती है मतलब Factory cost में आप टैक्सेस को जोड़ते हो जो सरकार टैक्सेस लेती है road tax लेगी जो RTO जिसको हम कहते है road tax लेगी लेकिन अगर आपके goods ऐसे हैं जो environment को support करते हैं जो environment के लिए भेतरीन है तो सरकार उस पर आपको subsidy भी देती है सरकार उसके लिए आपको subsidy भी देती है तो factory cost में जब taxes को जोड़के subsidy को हटाया जाता है तो हमारी market price निकल क्या आती है अब मैं आपके लिए एक question दे रहा हूँ इस question को आप अच्छे से देखिए और इस question को हम solve करने की कोशिश करेंगे इस question को मैं गए practice करते हैं जैसे माल लो हमें पता है GDP हमें दे रखी है factor cost पे GDP हमें दे रखी है 1000 depreciation हमें आप से कोई question पूछेगा नहीं लेकिन आपको यह basic आना चाहिए depreciation आपको दे रखा है 200 income from abroad income from abroad आपको दे रखा है 100 income to abroad income to abroad जो आपने भार पैसा भेजा है यह है आपका 50 taxes आपको दे रखे है 100 और subsidia है आपकी 50 अब आपको निकालना क्या है आपको सबसे पहले निकालना है GNP at MP NDP at factor cost और NNP at FC इसी को हम national income भी कहते है यह NNP at FC जो है इसी को हम national income भी कहते है अब बहुत ध्यान से सुनियेगा मुझे सबसे पहले निकालना है GNP at MP देखो यहाँ पर क्या-क्या same है पहले तो यह देख लो gross gross तो यहाँ तो कोई change है नि मतलब depreciation का कोई role नहीं है अब depreciation का कोई role नहीं है क्योंकि यहाँ भी gross है यहाँ पी है पी है पी पी में तो कोई दिक्कत नहीं है यह है D और यह है N मतलब domestic से national पे जाना है देखो सबसे पहले हम लिखेंगे GDP at FC प्लस income from abroad माइनस income to abroad लेकिन यहाँ पे FC गिवन है और मुझे निकालना है MP तो मैं यहाँ पे माइनस कर दूँगा प्लस कर दूँगा टैक्स को और माइनस कर दूँगा सबसेडी को इस से मेरा निकल के आ जाएगा GDP at MP तो निकाल लो आप GDP FC कितना है 1000 प्लस income from abroad 100 तो यह हो गया आपका तो इस जी एनपी अब मुझे निकालना है NDP at FC देखो यहाँ पे DPDP सेम है सिर्फ ग्रॉस और नेट का अंतर है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा और FC FC भी सेम है तो GDP at FC माइनस डेप्रिसियेशन बस इतना सा होगा इसमें तो यह कितना हो गया 1000 माइनस 200 देट इस 800 तो मेरी NDP at FC आ गई 800 लास्ट इस NNP at FC किसमें सबसे दाशेंगे जैंगे FC FC सेम है तो यहाँ टैक्सिस का काम खतम हो गया सबसे पहले यहाँ पे होगा GDP at FC प्लस income from abroad माइनस income to abroad ठीक है माइनस depreciation तो यह कितना हो गया 1000 प्लस 100 माइनस 50 माइनस 200 तो 1100 1100 में से 50 गये 1500 1250 नहीं कितना हो गये 2500 माइनस कर तो पहले तो 1000 में से तो हो गये 700 800 अब मैं एक question और आपको दे रहा हूं आपको खुद को यह करना है मैं solve भी करूँगा लेकिन आपको वीडियो उसके लिए pause कर देना जब आप solution देखो आपके पास है NNP at FC 2000 depreciation आपके पास में है 100 taxes आपके पास में है 200 subsidy आपके पास में है 100 income from abroad आपके पास में है 200 income to abroad आपके पास है 300 अब आपको निकालना क्या है GDP at MP GNP at FC और NDP at MP यह आपको निकालना है तो अब आप इस question को करिए मैं यहापे solve कर रहा हूं जित्ती देर आप वीडियो पास कर देना फिर आप देखना क्या आपका आंसर सही आ रहा है तो पहले हम निकाल रहे है GDP at MP वो कैसे निकलेगी NNP at FC अब हमको यहाँ पे gross दे रखा है हमको यहाँ पे net दे रखा है हमको gross निकालना है तो net से gross पे जाना है तो हर चीज उल्टी हो जाएगी प्लस depreciation प्लस depreciation प्लस ITA माइनस IFA ठीक है फिर हमको यहाँ पे FC दे रखा है और हमें market price पे जाना है हमें FC दे रखा है और market price पे जाना है इसका मतलब तो simple सा हो गया FC गिवन है और market price पे जाना है तो क्या हो गया प्लस taxes माइनस subsidy यह आप कर लो यह आपका हो गया 2000 प्लस 100 प्लस 300 माइनस 200 प्लस 200 माइनस 100 तो यह तो यह दोनों cancel हो गया यहाँ पे यह दोनों cancel हो गया यह आपका आगया 2300 GDP तो आप calculate करें देख़ा आपका 2300 यह आ रहा है क्या next is GNP at FC GNP at FC क्या निकलेगा NNP at FC ठीक है NNP at FC बाकी यहाँ पे हर चीज़ सेम है सिर्फ आपको नेट से ग्रॉज जाना है तो प्लस डेपरिसियेशन यह कितना हो गया 2000 प्लस 100 यह आ गया आपका 2100 और लास्ट है आपका NDP at MP NNP FC नेट नेट सेम है तो उससे कोई मतलब भी नहीं है प्लस ITA माइनस IFA प्लस TAX माइनस सबसेडी यह हो गया 2000 प्लस 200 माइनस 300 प्लस 200 माइनस 100 तो कितना हो गया 200 और 200 400 यह तो पूरे कटका है 2000 आपका तो इस तरह से हम यह काउंट करते हैं तो आज की क्लास में हम यहीं तक पढ़ेंगे क्योंकि नहीं तो जादा हो जाएगा आप लोगों के लिए अगली क्लास में हम GDP के मेथर्स को एस्टीमेट करेंगे कि GDP कैसे निकाल ली जाती है ट्रांसफर पेइमेंट पर्चेजिंग पार पैरेटी ग्रॉस क्यापिटल फॉरमेशन GDP डिफलेटर ग्रीन जीडिपी जीडिपी और उसके लिमिटेशन क्या होती है इनको हम नेक्स लेक्टर में देखेंगे तो उमीद करता हूँ आज का लेक्टर आपको समझ में आया होगा यह हमारा इस चाप्टर का पार्ट बन था नेक्स में भी स्टांट कर दिया था जिसका पार्ट वन हम लोगों ने ही सब्सक्रास को हम सब्सक्राइब क्या होता है जीडिपी और को इस्चिमिट क्या है जीडिपी अगर हमें जीडिटेल्कौल में दिसक्रास करी थी अब जो हमारी आप आज की class है उसमें हम यह discuss करेंगे कि GDP को estimate कैसे करते हैं How to estimate GDP GDP को estimate कैसे किया जाता है That is again a very important topic बहुत important topic है यह exam point of view से क्योंकि इस पर कई बार mains में सवाल पूछ लिया जाता है Mains में इस पर सवाल आ जाता है इसलिए यह बहुत ज़्यादा important है तो आप लोग सब focus करिए और ध्यान से इसको पढ़िए that's very important again चलिए तो start करते हैं हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अलग-अलग methods कौन-कौन से है What are the different type of methods to estimate GDP GDP को estimate करने के अलग-अलग तरीके कौन से है methods कौन से है तो let's discuss them one by one सबसे पहले हम बात करेंगे income method की income method का मतलब है जैसा कि मैंने आपको कल पिछली class में बताया था कि what are the different type of factors of production चार तरह के हमारे factors of production होते हैं land एक सेक्ट हाँ तो मैंने आपको पिछली class में जैसा बताया था कि there are four factors of production land labor capital and entrepreneur यह आपके चार factors of production है तो चार factors of production जो आपके हैं इसमें land के लिए आप rent पे करते हो labor को आप wages पे करते हो capital पे interest और entrepreneurs का profit तो जब हम इन चारो income को add कर देते हैं जब हम इन चारो income को add कर देते हैं it is called as income method उसको हम income method कहते हैं when we add all these incomes we call it income method इसको हम income method कहेंगे वहीं अगर मैं बात गीए तो आपके income method हो गया income method next है आप तो expenditure method अब expenditure method में क्या होता है इसको भी बड़ देख लेते हैं expenditure method expenditure method में क्या scene है तो देखिए सबसे पहले सबसे पहले इसमें आता है consumption consumption फिर investment फिर investment फिर expenditure फिर expenditure और फिर आपका net export ये चार चीज़ें आपके expenditure में आते हैं consumption कौन करता है जो individual demand करता है जो individual consume करता है that is consumption मतलब आज अगर मैं कोई चीज़ demand कर रहा हूँ मुझे shirt चाहिए pencil चाहिए mobile चाहिए that is consumption by individual that is individual demand investment किसके द्वारा किया जाता है या इन्डिवीज़ भी जो investment करते हैं that is investment expenditure जो सरकार के द्वारा किया जाता है structure में खर्ज करती है सरकार जो policies बनाती है सरकार जो plans बनाती है यह सारे आपके expenditure में आता है और net export net export में कौन सी चीज़ हैंगी net export का मतलब export minus import export minus import that is net export expenditure method in components से बनता है expenditure method का simple सा मतलब हो गया कि जो expenditure आपके द्वारा किये गए है जो expenditure आपके द्वारा करे गए है in terms of consumption जो consumption है investment है government expenditure है और उसके अलाबा export minus import तो उसको हम लिखते कैसे हैं c plus i plus g plus x minus m plus x minus m यह हो गया आपके expenditure method इस यह expenditure method consumption plus government expenditure plus investment plus आपका net exports that is export minus import that is called as expenditure method इसको हम expenditure method करे clear होगी बात और last हमारा है that is value added method जो आखरी हमारा है that is value added method value added method अब value added method जो है इसमें हम एक example जिसको पढ़ेंगे example है कि suppose करिए कोई car manufacture की जा रही है कोई car manufacture की जा रही है तो car manufacturing में सबसे पहले सबसे पहले जो raw material है raw material है raw material फिर processed processing यह secondary stage और फिर आपका final फाइनल goods तो raw material stage पर माल लीजे कि iron को extract किया जा रहा है माल लीजे iron extract कर रहे है अब iron को extract करने के लिए आपको चारों चीज़ां चाहिए होगी land चाहिए होगा labor चाहिए होगा capital चाहिए and you need entrepreneur अब माल लीजे iron को extract करने की जो total cost आई है that is 1 lakh total cost जो iron को extract करने की आई है वो आई है 1 lakh रुप है next processing हो रही है अब आपको यहाँ पर process करने है और आपको steel बनाने है तो यहाँ पर भी वही चार चीज़े होगी land, labor, capital और entrepreneur माल लीजे इनकी total cost जो steel को बनाने में आ रही है that is 4 lakh रुपी तो इसमें 1 lakh रुपे यह वाला भी add कर दिया जाएगा जो raw material stage पर था तो यह total तिकता हो गया 5 lakh रुपे अब final goods में आपकी painting हो गई paint हुआ आपका और जिसे branding हो गई यह सर्फ final goods में आ गया अब इसमें land, labor, capital, entrepreneur इसकी total cost माल लो आती है 5 lakh रुपे 5 lakh रुपे आपकी इसमें 10 lakh रुपे आती है इसकी total cost आपकी 10 lakh रुपे आती है तो 10 lakh यह plus 5 lakh plus 1 lakh तो यह हो गई आपकी 16 lakh लेकिन हम क्या 16 lakh को अमारे GDP में count करेंगे जी नहीं क्यों? क्योंकि यह 5 lakh और 1 lakh तो पहले ही count हो चुका है इसके अंदर इसलिए value added method में से 16 lakh में से 5 lakh तो यह processing steel वाला और 1 lakh raw material वाला यह इसमें से minus हो जाएगा तो जो 10 lakh रुपे है that is the final cost of the car तो जो GDP में count होगी वो 10 lakh वाली ही count होगी इसको हम value added method इसको हम value added method कहते है तो value added method में से जो total cost है उसमें से intermediate cost को हटा दिया जाता है मैं लिख देता हूँ यहाँ पे value added method में क्या होता है value added method में total cost में से total cost minus intermediate cost total cost में से intermediate cost को हटा दिया जाता है तो total cost आपकी 16 lakh है intermediate cost आपकी 6 lakh है इसको हटा दिया तो आपका जो final goods है जो GDP में count होगा that is 10 lakh तो 10 lakh रुपय आपके GDP में count होगे so this is value added method इसको हम value added method क्याते है चलिए अब आगे बढ़ेंगे next बात करेंगे transfer payment की transfer payment का क्या मतलब होता है transfer payment का मतलब वो payment जो सरकार के द्वारा किया जाए जिसमें सरकार grant दे अनुदान दे allowances दे कोई सहायता प्रदान करे pension प्रदान करे उन लोगों को जो लोग needy है जिन लोग को जरूरत है जिनकी कोई बहुत ज़्यदा income नहीं है और अगर income है भी तो काफी कम है तो इसमें सरकार जो है जब इनको ये फायता देती है तो इसके बदले कुछ expect नहीं करती ये नहीं करती expect कि आप इसके बदले हमें goods दीजिए ये services दीजिए ये सरकार सिर्फ इस लिए देती है विए सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है लोगों न उनको चुना है कि जो गरीब तमगा है जो गरीब वर्ग है उसका भी सरकार को ध्यान रखना है transfer payment is the payment made by the government by providing grant, allowances, pension to the pensioner, widows, sick or unemployed people with little or no income जिनकी कोई such income नहीं है जिनकी बास कोई such source of income नहीं है और ये जो transfer किया जाता है ये बिना किसी exchange of goods or services के किया जाता है मतलब सरकार अगर ये कोई payment कर रही है तो इसके बदल ना तो सरकार कोई goods लेती है किसी से ना कोई services लेती है this is just a kind of a payment made by government because they have to fulfill the social responsibility as well तो इसको हम कहते हैं transfer payment next हम बात करेंगे purchasing power parity ये बहुत important है ये बहुत बहुत important है purchasing power parity का क्या मतलब होता है that is again very important आप simple सा एक चीज समझो what is purchasing power parity purchasing power parity का मतलब जो goods आज suppose करिए कि ये goods जो है ये मैं एक और सिंपल करते हैं इसको फड़ा सा रोको एक मिनट और सिंपलिफाय करते हैं आपके लिए मान लीजिए कि मैं इंडिया में हूँ अभी इंडिया इंडिया में रह रहा हूँ और मैं डी मार्ट गया खरीदा मैंने एक नाइकी का शूज खरीदा माल लो और एक और लेलो मैंने मान लीजिए और एक फॉरेंड ब्राइंड हम माल लेते हैं मैंने पेपसी की बॉटिल खरीदी अब इसकी कॉस्ट मेरे लिए आई सपोस करो 3000 रुपीज ठीक है या 3500 रुपीज इसकी कॉस्ट आई मेरे पास 3500 रुपीज अब मैं कुछ दिनों के लिए US जा रहा हूँ भूमने अपने घरवालों के साथ और वहाँ पर भी मैं एक स्टोर पे गया और वहाँ भी मैंने लेज खरीदा नाइकी का शू खरीदा और पेपसी खरीदी सेम गुड्स खरीदी और सेम कॉंटिटी वाले वो मुझे माल लीजिए वो मुझे माल लो पढ़ते हैं 50 डॉलर के वो मुझे पढ़े 50 डॉलर के ठीक है अब अगर देखा जाए और एक डॉलर अगर 70 रुपे का है तो देखा जाए तो पर्चेजिंग पार पैरिटी का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे मैं कितनी करंसी पे कर रहा हूँ यहाँ पे मैं पे कर रहा हूँ 3500 रुपीज और यहाँ पे मैं सिर्फ 50 डॉलर पे कर रहा हूँ आप समझो एक बात को आपको लगेगा तो यह है कि सर यहां पर भी तो आप 3500 पे कर रहे हो तो कि 1.70 रुपे का लेकिन currency terms में आपसे बात करूँ अगर मैं currency terms में आपसे बात करूँ तो यहां पर मैं जो इंडियन currency दे रहा हूँ 3500 in terms of unit pay कर रहा हूँ और यहां पर जो मैं currency pay कर रहा हूँ in terms of unit for dollar that is 50 only तो इसको हम कहता है purchasing power parity इसको हम क्या कहता है इसको हम कहता है purchasing power parity जिसमें हम अपनी currency, same goods, basket of goods को जब हम purchase करते हैं दूसरी country में जाके that is called as purchasing power parity तो purchasing power parity का simple सा concept क्या हो गया कि अगर हम same basket of goods को इंडिया में purchase कर रहे हैं और foreign country में कर रहे हैं तो how much currency we are paying that should be the difference between them यहां पर हम 3500 pay कर रहे हैं और वहां हम 50 dollar pay कर रहे हैं देखा जाये तो amount उतना ही है लेकिन units में देखो कि वहां पर मैं सिर्फ 50 dollar का एक note दे रहा हूँ यहां पर मैं 500 रुपए के 7 note दे रहा हूँ यह यह भी आप कह सकते हो यहां मैं इंडिया में 50 रुपए के 70 note दे रहा हूँ और वहां पर अमेरिका में मैं 50 dollar का सिर्फ एक note दे रहा हूँ इसका formula भी देख लेता है एक बार purchasing power parity का formula क्या है यह भी आपको थोड़ा और simplify करते था हूँ मैं s equals to s equals to p1 upon p2 s equals to p1 upon p2 इससे भी आपका purchasing power parity निकल जाएगा मतलब इसको अगर हम calculate करें s equals to exchange rate s equals to exchange rate of currency 1 of currency 1 to currency 2 p1 equals to p1 equals to cost of goods in currency 1 cost of goods good in currency 1 cost of good in currency 1 and p2 equals to cost of the same good cost of same good in currency 2 in currency 2 so this is called as purchasing power parity formula s equals to p1 upon p2 s equals to exchange rate of currency 1 to currency 2 p1 equal to cost of goods in currency 1 and p2 is equals to cost of same good in currency 2 इसको हम purchasing power parity कहते है ठीक है चलिए next बात करेंगे gross capital formation की gross capital formation क्या होता है यह भी कई बार पूछ ले जाता है exam में what is this gross capital formation तो देखो gross capital formation का मतलब होता है कि जो total GDP है जो total GDP आपकी country की है उसमें से कितना percentage amount investment के form में लगाया गया है that is called as gross capital formation पहले में आपको एक foot goods क Mother जादा चांट्री में तो क्या होगा में production जादा करना पड़ेगा में आगर किसी नय गोर्थ कि saving बढ़ेगी, तो obvious सी बात है कि लोग investment जादा करेंगे LIC में, health policies में अगर investment जादा करेंगे तो इससे capital form होगी क्योंकि वो amount आप loan में दे सकते हो आप आगे further invest कर सकते हो उससे capital formation बढ़ेगा और उससे total GDP जो है country की, वो increase होगी So this is called as cycle of economic development तो देखिए, gross capital formation क्या है, कि total जो आपने percentage है जो total आपका GDP है उसमें से आपने कुछ percentage जो है, वो investment के लिए अगर रखा है that is called as gross capital formation, उसे हम कहते हैं, gross capital formation, तो जितनी ज़्यादा saving होगी, जितनी ज़्यादा saving होगी, उतना ही ज़्यादा capital formation डवलप होगा, क्यों? क्योंकि उतना ही ज़्यादा investment आप कर पाओगे, ठीक है अगर आज suppose करो, मैं only IES में काम करता हूँ और मेरी अगर income है, 1,00,000 रुपे महिना, तो अगर मेरे खर्चे जो हो, 30,000 रुपे के हैं, तो मतलब है, 70,000 रुपे सेव कर रहा हूँ जितनी ज़्यादा मैं saving करूँगा, उतना ही मैं further investment कर पाऊँगा अब अगर मालो मेरी income ही 50,000 रुपे हैं, मेरे खर्चे ही 40,000 के हैं, तो मेरी saving 10,000 के होगा ही है, तो obvious सी बात है, मेरा investment कम होगा, और investment कम होगा, तो capital formation नहीं हो पाएगा, capital formation का मतलब है, कि आज suppose करो कि मैं कहीं पे invest कर रहा हूँ, मैं bank में पैसा जमा करा क्या रहा हूँ, bank उसको further loan में आगे forward कर रहा है, तो उसको हम capital formation कहते हैं, जो country में develop होती है, जैसे मैं LIC में, मैंने LIC की health policy ली, अब मैंने LIC का premium पे किया, सरकार उस amount से further investment करेगी infrastructure में, school खोलने में, sanitation में, that is called as capital formation, तो मतलब पैसे से ही पैसा बनता है, वो यहीं से निकला है, तो जितनी ज़्यादा saving, उतना ज़्यादा capital formation, उतना ज़्यादा growth sector में development, जितनी कम income, उतनी सेविंग, उतना ही कम capital formation, उतना ही कम investment, that result into lower gross capital formation, चलिए, next एक और important concept की बात कर लेते हैं, that is GDP deflator, यह भी बहुत बार exam में पूछा जाता है, कि बहुत GDP deflator क्या होता है, इसको भी समझा दो, तो GDP deflator क्या है, इसको भी हम समझ लेते हैं, GDP deflator का simple सा मतलब होता है, कि to measure the change in the price, prices में जो change किया जाता है, that is GDP deflator, तो what is GDP deflator, it measure the change in price when comparing nominal GDP to real GDP over several periods, जैसे एक example में आपके लिए लेता हूँ, एक example में आपके लिए लेता हूँ, आपको अराम से समझ में आ जाएगा यह concept, जैसे suppose करो कि कि किसी देश की nominal GDP, किसी देश की nominal GDP X है, और उसकी real GDP जो है, उसको जब आप into 100 कर दोगे, तो आपका GDP deflator निकल के आ जाएगा, मतलब कितना fluctuation है, और इसमें inflation को count कर रखा है, इसलिए, इसमें inflation को count किया गया है, इसलिए वो भैतर तरीके से निकलता है, क्योंकि आपका real GDP जो है, वो उसी के थुरू निकलेगा, वो इसी के थुरू निकलेगा, ठीक है, इसको एक बार मैं आपको और detail समझाता हूँ, एक मिनिट रुकिए, इसको मैं आपको एक example से समझाता हूँ, माल लो nominal GDP, nominal GDP जो है, एक example लेते हैं, nominal GDP आपकी है, 110, nominal GDP आपकी 110 है, 110 करोड मान लेते हैं, real GDP आपकी for example 100 करोड है, तो GDP deflator किता हुआ, GDP deflator किता हुआ, 110 upon 100 into 100, तो यह हो गया, 110, 110 का क्या मतलब है अभी हाँ पे, कि यहाँ पे, economy में inflation है, inflation है क्यों, क्योंकि जो economy में increase in price है, वो 100 के comparison में 10 गुना से ज़्यादा बढ़ गया, तो this indicates that the overall economy has undergone inflation, that is increase in price level, क्यों, क्योंकि पहले आपकी जो real GDP है, वो 100 है, ठीक है, और अब जो GDP deflator हुआ है, वो 110 का हो गया है, मतलब price level जो change हुआ है, वो 10 times जादा है, वो 10 factor से increase हो गया है, तो इसका मतलब क्या है, अगर GDP deflator 100 ही रहता, मान लीजे, यह GDP deflator 100 ही रहता, तो उसका मतलब है, कि आपके हाँ पे zero inflation है, और अगर मान लीजे, कि यह 100 से कम रहता, अगर यह 100 से कम रहता, तो इसका मतलब है, आपकी economy में deflation है, और अगर यह 100 से जादा है, इसका मतलब है, कि जितना जादा हो रहा है उतना percentage आपकी country में inflation जादा हो चुका है ठीक है तो इसको वापस एक बार मैं समझा देता हूँ हो सकता है कोई बच्चों को यह थोड़ा से confusing लग रहा हूँ कि GDP deflator क्या हो गया यह समझ में नहीं आया है क्या है यह क्या हो रहा है तो देखो आपको अच्छे से याद होगा मैंने आपको दो तरह के GDP बताई थी एक मैंने आपको बताई थी नॉमिनल GDP और एक मैंने आपको बताई थी अब क्योंकि nominal GDP जो है वो एक सटीक measure नहीं है inflation measure करने का इसलिए real GDP जो है उसी को एक perfect measure माना जाता है GDP count करने के लिए तो अगर हमें ये जानना है कि भई ये GDP deflator में होता कैसे है काम कैसे चलता है इसके लिए हमें सबसे पहले ये पढ़ना पड़ेगा कि अगर मान लीजे nominal GDP आपका 110 है real GDP 100 है अब हम GDP deflator से ये count करेंगे कि prices में कितना change आ रहा है inflation की वज़े से inflation की वज़े से prices में कितना बदला हुआ तो हमने formula लगा दिया nominal upon real into 100 तो nominal 110 real 100 into 100 तो मतलब जो GDP deflator आ रहा है वो 110 आ रहा है और हमारी जो real GDP है वो कितनी है 100 है मतलब जो change है वो 10 का change है मतलब जो inflation बढ़ रहा है वो 10 के percent के हिसाब से बढ़ रहा है 10 units के हिसाब से change हो रहा है अब अगर मान लो ये ऐसा होता एक example है nominal GDP 90, real GDP 100 और ये 100 से multiply कर दिया अब ये अगर nominal GDP deflator 90 आ रहा है इसका मतलब real GDP 100 और GDP deflator 90 आ रहा है इसका मतलब क्या है कि हमारी economy में जो deflation है मतलब deflation मतलब deflation का मतलब demand कम supply जादा वो deflation 10 units पे है मतलब कि अगर हम real GDP को nominal GDP से compare कर रहे हैं तो GDP deflator निकल कर भाहर आता है वहीं अगर मान लो कि ये real GDP 100 होती nominal GDP 100 होती और ये 100 होता इसका मतलब हमारी country में inflation इस समय 0 है जो prices है वहीं है prices में कोई change नहीं हुआ है जबी भी GDP deflator real GDP से ज्यादा होगा इसका मतलब है there is an increase in price level by 10 units इस formula के हिसाब से वहीं अगर ये 100 से कम होगा तो that means कि there is a decrease in price in comparison to real GDP अब एक concept और बहुत जदा चल रहा है बहुत जदा न्यूज में है that is green GDP green GDP का क्या concept है देखिए हर country GDP के लिए काम कर रहे है growth के लिए काम कर रहे हर country चाहती है उसकी country में उसकी economy में growth हो और अगर वह environment को damage करके GDP बढ़ रही है तो वह GDP किसी काम की नहीं है क्योंकि जितना environment damage होगा उतना ही आपके आपे health problem होगी उतना ही आपके यहाँ पर diseases की issue होगे उतना ही climate change का effect आपकी economy में पड़ेगा तो आप जितना कमा रहे हो उतना ही खर्चा वापस health में लगा दोगी एक example से मैं आपको समझाता हूँ suppose करिए कि रमेश है रमेश 100 रुपे कमाता है रमेश 100 रुपे कमाता है काम पे जाके 6 गंटे की नौकरी करता है 100 रुपे कमाता है लेकिन रमेश क्या करता है शाम को शाम को आके वही 100 रुपए जो है वो इधर उधर किसी अक्टिविटी में खर्च कर देता है तो रमेश क्या कमा रहा है कुछ कमा ही नहीं रहा तो वही सेम चीज़ है कि अगर आपके एकोनौमी में GDP मान लो 100 करोड की है लेकिन आपने पेड करती है एन्वारमेंट के लिए सजने सिग्निफिकेंट स्टेप्स नहीं लिए जा रहे है और आपके हैं पर हेल्थ प्रॉब्लम लगातार बढ़ती जा रही है लोगों में बिमारियां फैलती जा रही है तो आप कमा 100 करोड रहे हो खर्च 120 करोड रहे हो तो अब क्या कर र विए इन्वारमेंट प्रोटेक्शन रहे देन वी टर्म डउट एज अग्रीन जी टिप तब हम उसको घ्रीन जी टीप का कंसेप्ट कहते हैं तो आपको अपको घ्रीन जी टीपी का कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा अब हम बात करेंगे GDP और उसकी limitation What are the issues in GDP estimation in India GDP और उसकी limitation क्या है सबसे पहली चीज़ तो यह है कि GDP में बहुत सारी चीज़ों को record नहीं किया जा सकता जैसे अगर आप black marketing कर रहे हो बाटर transaction कर रहे हो holding कर रहे हो तो वो GDP में count नहीं हो बाटर का मतलब क्या होता है जैसे मानलो ये मैं हूँ और ये मानलो मिरा friend है राज अब मेरे पास 10 kg राईस है और राज के पास 10 kg wheat है अब मुझे wheat चाहिए और राज को rice चाहिए तो मैं राज को अपना 10 kg rice दे दूँग बाटर सिस्टम लेकिन इसमें एक problem है, इसे problem क्या है कि अगर मान लिजे, मुझे 10 kg wheat चाहिए लेकिन राज को 10 kg बाजरा चाहिए तो मेरे पास 10 kg Rice है राज को Rice चाहिए, राज को छोच बाजरा चाहिए और मेरे पास बाजरा है नहीं तो फिर यहाँ पर यह बार्टर सिस्टम फेल हो जाता है ठीक है तो बार्टर सिस्टम हो या ब्लैक मार्केटिंग हो या होडिंग हो वो GDP में काउंट नहीं होती दूसरा environment abuse अगर मालीजे आप environment को damage कर रहे हो production तो आप बहुत अबरदस कर रहे हो इंडस्ट्री लगा रहे हो फैक्ट्रियां लगा रहे हो लेकिन आप पेड़ों की कटाई कर रहे हो जंगलों को काट रहे हो वो GDP में काउंटी नहीं होता उसके लाब नॉन मार्केट प्रडक्शन माल लीजे खुद के प्राइविट कंजम्शन के लिए आप कुछ कंज्यूम कर रहे हो that is not counted in GDP मेरी मम्मी मेरे लिए खाना बना रही है ठीक है मेरे लिए खाना बना रही है तो वो GDP में काउंटी नहीं होगा क्योंकि GDP में सिर्फ वही चीज़ काउंट होती है तो वो GDP में काउंटी नहीं होगा क्योंकि वो उस गाडनिंग को उसमें गुलाब उग रहा है या उसमें सूरज मुखी का फूल उग रहा है या कुछ भी उग रहा है उसको बेच नहीं रहे वो खुद के शौक के लिए गाडनिंग कर रहे है so that is not counted in GDP उसके अलावा जो income inequality है small minority households है जो कुछ पैसा कमाते है वो बैंक में जमा करते नहीं है अपने घरमी रखते है वो भी GDP में काउंट नहीं होता क्योंकि उन्होंने जो पैसा कमाया है वो खुद के इस्तिमाल के लिए यह यूज कर रहे है production उसका करनी रहे distribution करनी रहे that is not again counted in GDP उसके अलावा depreciation of capital GDP में सबसे बड़ी चीज है कि depreciation को include नहीं किया जाता और depreciation को include करना बहुत essential है क्योंकि जो goods है उनकी value with time depreciate होती है और अगर आपने depreciated goods को include नहीं किया इसका मतलब है कि आप उस चीज की value उसी चीज पर कर रहे हो जो उसकी actual cost दी depreciation is again not counted in GDP we had discussed many topics and especially when we are talking about economic growth हमने दो lectures अभी तक उसके पढ़ लिये हैं जिसमें हमने यह जाना GDP, NDP NNP यह क्या है GDP estimation क्या होता है GDP की problems क्या है, क्या-क्या चीज़े GDP में count नहीं होती GDP deflator भी हमने पढ़ा जिसमें हमने real GDP, nominal GDP compare करके यह देखा था कि कितना increase in price होता है कितना decrease in price होता है कि तहां पे inflation नहीं होता अब हम बात करेंगे next segment में that is part 3 of this chapter जिसमें हम बात करेंगे difference between CPI and GDP deflator consumer price index का मतलब जो चीज़ें, जो चीज़ें consumer pay करते है मतलब हमें अगर कोई goods चाहिए कोई services चाहिए जिसके लिए हम price pay कर रहे है, that is called as CPI जैसे आज मैं अगर कपड़े खरीद ने रुख गया मैं अगर grocery का समान लेने गया, ठीक है so this is CPI, that means I am purchasing the goods and services, this is called as CPI WPI क्या होता है, wholesale price index मतलब जो wholesalers होते है मतलब जो actually, जो chain चलती है goods की वो chain किस तरह से चलती है पहले ये बता देता हूँ मैं आपको जो chain है वो इस तरह से चलती है जैसे factory है factory जहाँ पर समान बनता है उससे wholesalers के पास जाता है, wholesalers कौन होते है ये जिससे सबसे पहले मान लीजे जैसे luxe sabun है अब luxe sabun की एक factory होगी वहाँ से ये जो luxe sabun है जो जिससे suppose करिए महराश्टर में luxe बन रहा है तो महराश्टर के जो बड़े 3-4 wholesalers है उनके पास वो luxe sabun जाता है अब wholesalers से ये जो समान होता है ये जाता है retailers के पास जो आपके बगल में shops हैं ठीक है, गुपता जी, मिशरा जी, खंडेलवाल जी अगरवाल जी, उनके पास ये साबun जाता है और finally जाता है आपके पास as a customer तो wholesale price index मतलब जो price ये wholesalers pay करते हैं to purchase the goods that is called as WPI तो भारत में CPI और WPI as a measure होते हैं लेकिर इंडिया ने CPI को as a measure मान रखा है अपनी economic को count करने के लिए अगर हमें अपनी economic को चीज़े को count करना है तो we will count CPI as a measure to know about the growth prospect of our country चलिए ये तो बात की बात है ये वापस आएगा अभी WPI, CPI तब इस पर और discuss कर लेंगे अभी बात कर लेता है GDP deflator और CPI में क्या difference है GDP deflator में कौन-कौन सी चीज़े cover होती है इसमें सारे goods and services जो भी देश में produce होते हैं उन सब को count करते हैं मतलब देश भर में जितने भी goods produce हुए जितनी भी services produce हुई all are counted in GDP deflator लेकिन CPI में सिर्फ उन ही goods and services को include किया जाता है जिने consumers purchase करते हैं जिने आप और मैं खरीदते हैं ठीक है GDP deflator में उन सारे goods को include किया जाता है जो domestically produce हो है सिर्फ domestically produce को ही include किया जाता है लेकिन CPI में उन चीज़ों को भी include किया जाता है जो domestically और internationally produced हो और उन्हें जैसे आज suppose करें कोई जैसे शौमी का phone है iPhone है iPhone भारत में तो produce होता नहीं है शौमी का phone भारत में तो produce होता नहीं है अब लेकिन भारत के लोग Apple का phone भी खरीदते है शौमी का phone भी खरीदते है तो that is also counted in CPI CPI ठीक है तीसरी चीज़ है कि GDP deflator क्या करता है यह basket of goods to change over time as composition of GDP change जैसा अगर माल लीजिए हमारी nominal GDP और real GDP by GDP deflator क्या है आपका nominal GDP upon real GDP into 100 अगर माल लीजिए कि यह real GDP का जो base year है इसको आप change कर देते हो तो real GDP के component में change आ जाएगा तो इससे GDP deflator में भी change हो सकता है लेकिन CPI के अंदर क्या होता है यहां पर fixed basket of goods होते है कि भाई ठीक है हमने इस basket of goods में 676 items को डाला है तो that is fixed अब जो CPI measure होगा वो इनहीं goods पे measure होगा इसमें नए goods जो है वो add नहीं किये गए है it is fixed component तो this is the difference between GDP deflator and CPI वापस repeat कर रहा हूँ GDP deflator में सारे goods and services को include करते है CPI में सिर्फ उन goods को include किया जाता है जो consumers purchase करते है GDP deflator सिर्फ उन्हीं goods को शामिल करता है जो domestically भारत में बने है CPI उन सारे goods को शामिल करता है जो भारत में भी बने है इंटरनाशनली हमारे हमने बॉरो की है उसके अलावा GDP deflator जो है इसमें basket of goods change हो सकता है अगर हम real GDP के component को change करके base year बदल दे तो CPI fix basket of goods को शामिल करता है अब हम बात करेंगे next segment पे that is business cycle business cycle क्या होता है business cycle मतलब जो business का एक पूरा cycle होता है जिसमें कभी expansion होता है कभी peak होता है फिर recession आता है डिप्रेशन आता है फिर recovery होती है इन सब को हम लोग देखेंगे individually एक ही करके सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे depression की depression क्या है what is depression सबसे पहले इसके بारे में बात कर लेते हैं कि depression क्या होता है depression depression से हम क्या समझते है depression का simple सा मतलब है कि जहां पर ekognomy में जबरदस्थ जहां पर ekognomy में जबरदस्थ गिरावट आई हो that is termed as depression उसको हम कहते है depression तो इसका मतलब क्या है जब काफी ऐसा नहीं कि सिर्फ गिरावट एक महीने दो महीने की है जब यह गिरावट तीन साल से जादा की हो तो हम उसको कहते हैं depression इसको हम पढ़ लेते हैं a severe a severe and prolonged a severe and prolonged downturn in downturn in economic activity in economic activity in economic activity a extreme form of recession a extreme form of recession a extreme form of recession that last that last three plus years that last three plus year or led to or led to decline in decline in real GDP decline in real GDP at least 10% at least 10% this is called as depression इसको हम depression कहते हैं यह 1930 में एक बार आया था the great depression आपने सुना हो गया इसके बारे में जर्मनी का context भी इसमें था the great depression of 1930 तो यह होता है depression जिसका मतलब है कि economy में economy में जबर्दस तरीके के गिरावट आई है economic activity में country में किसी भी तरह के कोई demand generate नहीं हो रही है और इतना बुरा recession है कि वह तीन साल से उपड़ चला गया है जिससे जो real GDP है वो 10% तक गिर चुकी है employment नहीं है poverty बहुत ज़्यादा है ठीक है malnutrition की problem बहुत ज़्यादा है उसके अलावा economy में demand ही create नहीं हो रही that is called as depression उससे हम क्याते हैं depression next we talk about next we talk about recovery recovery is the next phase depression के बाद जो next phase है that is recovery upturn upturn in demand upturn in demand which led to which led to increase in production which led to increase in production which led to increase in production level and bring new investments bring new investments bring new investments which led to which led to rise in demand rise in demand and increases the inflation and increases the inflation it is recovery recovery मतलब जो next phase होता है next phase जो depression के बाद आता है that is recovery recovery का मतलब अब demand हलकी सी बढ़ने लग गई है demand बढ़ने लग गई है production बढ़ने लग जिससे नए नए इन्वेस्टमेंट आ रहे है और जिससे भारत की economy या किसी भी economy में demand creator या inflation generator है अब आपको मैं चीज़ समझात हो आपको बहुत धंसे रिलेट करूँगा मैं इसको अभी कोविड था कोविड था तो situation इस तरह की थी कि हमारे रिसेशन आ गया था जबरदस रिसेशन था लोगों की नौकरिया जाने लग गई बहुत प्रडक्शन बंद हो गया इंडस्ट्रिल यूनिट्स बंद हो गये लोग अपने अपने घर वापस जाने लग गए तो एकनॉम सरकार ने एक package announce किया इसका नाम था आत्म निर्भर भारत package वो package सरकार ने announce किया उससे कहीं न कहीं recovery case sign generate हुए demand generate हुई जिससे production बढ़ने लगा जिससे investment बढ़ने लगे और जिससे कहीं न कहीं economy में demand create होने लगी तो हम इसको कहते है expansionary fiscal policy सरकार के दोरा क्या किया गया सरकार के दोरा expansion किया गया और उसी को हम कहते है expansionary fiscal policy मतलब government has taken steps to do expansion सरकार की तरफ से expansion किया गया उसी को हम कहते है expansion expansion expansionary fiscal policy सरकार की तरफ से जबरदस्त expenditure हुआ उस expenditure की वजह से नएने investment सरकार नहीं करे लोगों को नौकरिया मिली जब नौक इंवेस्मेंट बढ़े नौकरिया मिली production बढ़ने लगा इससे foreign countries को भी समझ में आने लगा कि हां भारत में अभी भी scope है काफी invest करने का that is the phase of recovery उसको थार्ड is the period of boom तीसरा जो होता है that is the period of boom boom मतलब जब जबरदस तरीके से demand increase होती है जब भारत जब demand supply में difference आ जाता है जब कहीं न कहीं economy में जबरदस शूट होता है that is called as boom though that means accelerated means acceleration acceleration in demand acceleration in demand which exceeds which exceeds the production which exceeds the production and resulted into and resulted into high inflation अब बूम क्या मतलब है बूम का मतलब जहां चारों तरफ आपको दिख रहा है prosperity होगे डिमांड बढ़ रही है हर जगे पर employment की कोई कमी नहीं है नौकरियां भरबार है नौकरियों की लोगों के पास काफी पैसा है लोग demand लगातार करे जा रहे है that is called as the period of boom जैसे आपने देखा होगा दिवाली के season क्या सपास boom होता है market में क्यों क्यों क्योंकि लोग जो होते है जब demand जो है वो production से supply से जादा बढ़ जाए और जिससे inflation बढ़ जाता है हाई हो जाता है और जिससे economy में कहीं न कहीं यह situation होती है कि now the country's GDP is growing at a faster rate इसको हम क्याते है the period of boom चौथा होता है हमारा next is the fourth point fourth that is the period of economic recession चौथा होता है period of economic recession economic recession का period का मतलब क्या है जहाँ पे economic गिरना शुरू होती है वापस से economic गिरना शुरू होती है period of when economy when economy starts declining starts declining when economy starts declining there is drop in stock market drop in stock market stock market में drop होना शुरू हो जाता है increase in unemployment increase in unemployment बेरोजगारी में भड़ोत्री हो जाती है increase in unemployment apart from that apart from that decline in decline in real estate this is economic recession economic recession का मतलब जब भूम के बाद जब भूम के बाद production बहुत ज़्यादा हो जाता है बई एक तो हुगा कि बूम पीरेड में demand ज़्यादा हो रही है supply कम है अब हमने supply बहुत ज़्यादा बढ़ा दी अब जब बहुत ज़्यादा supply हो गई तो सभी लोग की demand पूरी होने लगी तो अब लोगों ने demand थोड़ा सा कम करना शुरू कर दिया इससे क्या होता है economy थोड़ा सा dip करने लग जाती क्योंकि supply होती हो डिमांड से ज़्यादा हो जाती है stock market में drop होने लग जाता है employment वापस increase हो जाता है that is decline in real estate जैसे अपके example देता हूं मान लीजिए यहाँ पर यह कार है मारूती की कार है मारूती कार है इस मारूती की कार की available कार जो है available जो गाडियां है मान लीजिए वह 1000 है ठीक है demand है 4000 गाडियों की चार हजार गाडियों की demand अवेलेबल सिर्फ 1000 गाडिया है तो मारूती ने क्या किया अपने तीन चार plants और लगा दिये है एदरबाद में लगा दिया चैन्नही में लगा दिया बैंगलॉर में लगा दिया आपके एमदाबाद में लगा दिया अब क्या हो गया available जो गाडियां है वह गई 10,000 और जो डिमांड है यहाँ पर 10,000 गाडियां available है और जो डिमांड है वो 8,000 गाडियों की है तो अब मारूती क्या करेगा फर्दर इंवेस्टमेंट नहीं करेगा क्योंकि उसको पता है कि available 10,000 गाडियां है तो they will not do further investment और जब further investment नहीं करेंगे तो अव्यस सी बात है employment generate वापस नहीं होगा So this is the period of economic recession Next आता है double dip depression Double dip depression का मतलब क्या होता है What is double dip depression Double dip depression Double dip depression से क्या समझते हैं Double dip depression मतलब a recession A recession followed by A recession followed by Short recovery A recession followed by short recovery एक ऐसा recession उसके बाद थोड़ी सी recovery हो थोड़ी सी recovery हो and followed by And followed by another recession इसका example कैसे समझ सकते हैं हम इसका example कैसे समझ सकते हैं जैसे माल लो माल लो कि एक recession चल रहा है अब उसके बाद में सरकार ने कोई package announce कर दिया उससे कुछ हलकी बहुत recovery होनी शुरू हुई उससे हलकी बहुत recovery शुरू होने लगी लेकिन जैसे ही थोड़ी बहुत recovery हुई वापस से कोई ऐसी problem आ गई जिसकी वज़े से recession फिर शुरू हो गया जैसे मैं एक example देता हूँ आपको जैसे माल लो कि भारत में recession है continuous recession है जैसे कोविड की वज़े से continuous recession था अब सरकार ने आत्म निर्भर भारत पैकेज लांच किया recovery होना शुरू हुई और इसका directly relation नहीं है यह मैं just example दे रहा हूँ कि आत्म निर्भर भारत पैकेज भारत ने अनाउंस किया recovery होने लग गई तीन-चार माई नहीं हुए थे कि वापस से second wave आ गई और वो और खतरनाक थी उससे फिर recession होने लगा फिर lockdown हो गया फिर shutdown हो गया this is double dip depression double dip depression मतलब पहले यह इस तरह से होगा पहले economy हलकी सी dip कर रही है फिर economy हलकी सी grow करी फिर it again flows down this is called as double dip depression this is double dip depression और एक और छोटा सा term होता है एक term और होता है छोटा सा that is economic slowdown The economy slowdown यह economic slowdown क्या है इसको भी देख लेते है economic slowdown मतलब जहां पर gdp की growth slow हो जाती है gdp growth slows gdp की growth slow हो जाती है but not declines but not decline gdp की growth बुद्स तो कम हो जाती है लेकिन decline नहीं करती है इसका example मैं आपको देता हूं माल लीजे January में भारत की GDP है 6.8% अब February में भारत की economy की growth होती है 7.0 March में होती है 7.1 February में होती है 7.13 अब आप देखो यहाँ पे economy कित्ते से बढ़ी है 1.2% से यहाँ पे economy कित्ते से बढ़ी 1 से यहाँ पे economy कित्ती बढ़ रही है 0.13 से तो economy की growth तो हो रही है लेकिन economy की growth हो रही है in terms of percentage वो लगातार गिर रही है So this is economic slowdown This is called as economic slowdown इसको हम कहते हैं economic slowdown This is the situation of economic slowdown तो यह 1.2 हा यहाँ पे यह 0.10 हुआ फिर यहाँ पे यह 0.3 हुआ 0.03 So this is called as economic slowdown situation इसको हम economic slowdown कहते हैं Clear हो गया? उमीद करता हूँ यहाँ तक आपको चीज़ें clear होंगी सारी Okay, next अब हम बात करेंगे types of economic recovery देखें यह भी बहुत important है और यह exam में पूछा भी गया था अभी कुछ जो mains का exam हुआ था 2021 का उसमें यह सवाल पूछा भी गया था और यह बहुत ज़दा important है इस साल prelims के लिए भी Types of economic recovery Types of economic recovery के हम बात करें तो अलग-अलग types होते हैं अलग-अलग shapes के basis पर economic recovery की बात करी गई है तो पहले तो अब इसको अच्छे से देख लो V-shape economy मतला पहले economy dip कर रही है फिर faster तरीके से grow कर रही है L-shape economy पहले economy dip कर रही है और फिर dip वाली economy stable हो गई है W-shape economy पहले economy dip कर रही है फिर grow कर रही है फिर dip कर रही है फिर grow कर रही है उसके बाद U-shape economy मतलब economy पहले dip कर रही है थोड़ी देर के लिए stable रहती है फिर वापस से grow करती है नाइक रिकावरी यह वो है जिसमें ग्रोथ बहुत जल्द स्विरू होती है पर एकनॉमी डिप करती है और फिर ग्रोथ स्टार्ट होती है इस इन बिट्वीन वी एंड यू Z shape economy पहले economy grow करती है फिर economy dip करती है फिर grow करती है तो ये कहीं थोड़ा सा एक unrealistic situation है WW shape economy grow कर रही है dip कर रही है grow, dip, grow, dip like that Square root shape square root shape का मतलब है कि पहले economy stable है फिर dip कर रही है थोड़ा सा grow करके economy stable की तरफ जा रही है and then K shape K shape मतलब एक sector में growth हो रही है और बागी sectors में dip कर रही है थोड़ा सा इसको detail पढ़ेंगे क्योंकि ये important है exam point of view से इस पर सवाल बिलकुल बनते हैं तो इसको हमें थोड़ा सा detail पढ़ना पढ़ेगा so let's start with it थोड़ा सा क्योंकि इस पर exam में question आ चुके है चलिए तो शुरू करते हैं एक एक करके इनको देखेंगे कि क्या क्या इसके अंदर cover होता है तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे Z-shaped की first of all let's talk about Z-shape economy Z-shape economy में कौन-कौन सी चीज़ें cover होती है सबसे पहले उसको देख लेता है Z-shape economy Z-shape economy Z-shape economy क्या है Z-shape economy का simple सा मतलब क्या हो गया यह एक सबसे optimistic scenario है सबसे optimistic scenario है in which economic quickly rise after economic crash most optimum most optimum most optimum most optimum economic scenario economic scenario where economy where economy recover where economy recover soon after the crash where economy rise this soon after crash crash के बाद economy जो वापस से recover करती है that is Z-shape economy next is V-shape next है हमारा V-shape economy V-shape economy V-shape economy का मतलब आप समझ में आई रहा होगा आपको कि कहीं न कहीं पहले economy dip कर रही है फिर again it growing next is V-shape economy V-shape economy में क्या होता है V-shape economy मतलब economy the economy soon regain soon regain and get back and get back to normal get back to normal this is called as V-shape economy ठीक है तो इसको हम कहेंगे V-shape economy यहाँ पर आपकी income और job permanently lost नहीं होती सिर्फ कुछ समय के लिए ऐसा लगता है कि एकनॉमी dip कर रही है बट अगेन एकनॉमी वापस से बहतर हो जाती है तीसरा है U-shaped economy U-shaped economy क्या है U-shaped economy मतलब after falling struggle after falling struggles after falling struggles for low growth rate for low growth rate for low growth rate for some time for some time economy again economy again gain मतलब कुछ समय के लिए economy पहले dip करती है फिर कुछ समय तक उसी level पर stable रहती है फिर again grow करती है that is U-shaped economy उसे हम U-shaped economy कहते हैं इसे हैं तैसरा है double W-shape W-shape मतलब double dip इसको हम कहेंगे double dip double dip या W-shaped economic recovery इसमें कहींना कहीं क्या होता है growth, fall and rise but fall again before recovery before recovering yet again पहले थोड़ी सी economy dip करती है फिर हलकी सी grow करती है फिर वापस dip करती है फिर वापस grow करती है that is w-shaped economy इसको हम क्याते हैं w-shaped economy next is l-shaped l-shaped economy l-shaped economy का मतलब क्या हुआ the worst scenario ये एक worst scenario है worst scenario in which growth after falling in which growth after falling in which growth after falling stagnant at low level stagnant at low level stagnant at low level and do not recover for long time do not recover for long time उसी position पे stable हो जाती है मतलब ये dip करी और यहीं पे continue कर रही है that is l-shaped next आपकी j-shaped j-shaped economy जे फास पाथख्टहा है एक unrealistic scenario next a good एक अन्रियलिस्टिक सिनारियो ग्रोथ एकदम से बढ़ती है ग्रोथ tut़ crashing in on on लो, from lower level, from lower level, from lower level, and stays there, यह बहुत मुश्किल है, almost impossible है, कि पहले economic growth बढ़ी, बढ़के एकदम भाही पर stable हो गई, यह बहुत almost impossible kind of situation, next है आपका K shape economy, K shape economy कहीं न कहीं आपके V और L के बीच में, K shape economy, V और L के बीच में है, तो यह थी हमारी अलग-अलग types of economic recovery, बाकी जो है, वो आप इस map में भी देख, इस photo में भी दे सकते हो, V shape, L shape, W shape, U shape, Nike shape, Z, Red, www, square root shape, square root shape में मतलब क्या हो रहा है, कि कहीं पर economy थोड़ा सा नीचे, पहले stable है, फिर नीचे गिर रही है, फिर हर गाहा से growth होके वापस stable हो रही है, that is crash वाली situation, crash से पहले की situation, तो यह अलग-अलग shapes है, economic recovery के, तो आज की class में इतना ही, अलग-अलग shapes हम ने economic recovery के पड़ी, so I hope आपको economic recovery के shapes समझ में आ गई होंगी, इस economic growth का जो last segment होगा, that is on national income, so I hope आपको class अच्छी लगी होगी, hello everyone, welcome to only IES, so in the series of prelims 2022 Indian economy, we are now discussing national income, economic growth के हमें तीन पार्ट पढ़ लिए थे, this is the last part of economic growth, that is national income, national income काफे important है, national income मतलब सम टूटल इंकम आपको सम टूटल इंकम आपको सम टूटल इंकम आपको सम टूटल इंकम करने के लिए, the formula is NNP at FC, यह हमारा formula होता है, net national product at factor cost, net national product at factor cost is the formula to compute national income, अब example ले लेते हैं माल लोग की हमको GDP at MP दे रखा है, ठीक है, that is 1000, और depreciation सपोस करिए हमको दे रखा है 200, net factor income from abroad हमको इसमें export minus import दोनों है, वो हमको 100 दे रखा है, taxes माल लीजिए हमें 200 दे रखा है, और subsidy हमको दे रखा है 100, अब हमें compute करना है national income, हमें क्या निकालना है, हमें national income निकालना है इस particular चीज से, तो national income हम कैसे निकालेंगे बहुत सिंपल है, NNP at FC हमें निकालना है, तो GDP at MP, GDP at MP, plus NFIA, net factor income from abroad, minus, हमें gross, हमें net निकालना है, minus depreciation, minus depreciation, उसके अलावा, और क्या हो जाएगा, MP हमें given है, factor cost हमें निकालना है, तो plus subsidy, minus tax, यह निकल गया आपका, 1000, plus 100, plus आपका subsidy, 100, minus tax, 200, minus depreciation, 200, तो यह आगया आपका, 100 और यह दोनों तो कटी गया, से 800 is your national income, 800 is your national income, तो national income आपकी 800 आगई, इस तरह से हम national income को compute करते हैं, this is how we can compute the national income, तो अगर definition part पर चलें, कि भई definition part पर भी इबर cover कर लें कि national income क्या होता है, कि हम समझ लेते हैं, इसको national income of a country means, means, complete value of, complete value of, of goods and services, of goods and services, produced by any country, produced by any country, produced by any country, during its financial year, during its financial year, during its financial year, hence it is the consequence, it is the consequence, of all economic activities, of all economic activities, of all economic activities, that are running in any country, that are running, in any country, that are running in any country, during the period of one year, during the period of one year, the national income is the total amount, total amount of, total amount of income, total amount of income, we get through, total amount of income, we get through, various economic activities, various economic activities, in one year, in one year, so this is called, as national income, means, complete value of goods, and services, produced by any country, during its financial year, it is the consequence, of all economic activities, that are running, in any country, during the period of one year, become, non economic activities, non economic activities, इसमें शामिल नहीं औरिजीं, non economic activities, इसमें शामिल नहीं करते, या फिर total amount of income, we get through various economic activities, in one year, is called as national income, जितनी amount of income, हमें साल भड़ से गयदर होती है, through economic activity, that is considered as a national income, इसका हम national income कहते हैं, clear होगे यहां तक, I hope यहां तक आपको सबको clear होगा कि what is national income ठीक है आगे बढ़ सकते हैं उमीद करता हूँ यहां तक आपको सबको चीज़े clear होगी this is called as national income ओके और यही national income जब factor cost पे आती है तो इसका मतलब land, labor, capital, entrepreneur की जब cost आपस को जोड़ लिया जाता है और इसी को जब हमें market price पे निकालना होता है तो हम taxes और subsidies को taxes को आड़ करके subsidies को समसे subtract कर देते हैं ठीक है चलिए अब हम बात करेंगे personal income की what is personal income पहले personal income पढ़ लेता है फिर disposable income पढ़ लेंगे personal income क्या होता है it is the total money income it is the it is the total money income it is the total money income received by individual received by individual received by individual and household and household of a country and household of a country from all possible sources from all possible sources before direct tax before direct taxes अप सुनिया personal income क्या है it is the total money income received by individual and household of a country from all possible sources before direct taxes मैं test book के लिए काम करता हूँ test book जो मुझे salary देती that is my personal income ठीक है आगर obviously उसमें tax एड़िजस्ट नहीं होना चाहिए उसमें tax adjusted नहीं होना चाहिए माल लीजे मेरा एक business है मैं उस business से कुछ income earn करता हूँ that is my personal income लेकिन उसमें taxes को भी शामिल नहीं किया जाता taxes को इसमें शामिल नहीं करते हैं तो अगर हमें personal income निकालनी है if we want to find out what is personal income अगर हमें personal income find करनी है तो वो कैसे निकलेगी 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 निकल इनको मैं आपको सब समझाओंगा यह क्या होते हैं इस तरह से पर्सनल इंकम निकलती है अब यह निकलती कैसे है कैसे इसको निकाला जाता है इसको हम लोग समझेंगे कि यह कैसे निकाली जाती है एक टर्म को हम लोग इसमें समझेंगे यह कैसे निकलती है अब अगर मैं इसमें इंडिविज्वल टर्म की बात करूँ नाशनल इंकम आप सबको समझ में आ चुका है यह वाट इस नाशनल इंकम, नाशनल इंकम मतलब जो कंट्री की टोटल इंकम है, that is NNP at FC, अब नेक्स टर्म जो आ रहा है, that is corporate income tax, अब corporate income tax हमारे लिए नया टर्म है, यह corporate income tax क्या होता है? अब इसको समझेंगे, what is this corporate income tax? तेखो, जो चीज हमें सबसे पहले इसमें याद रखनी है, वो क्या याद रखनी है? कि एक तो टोटल मनी इंकम रिसीव बाए इंडिविजिल और हाउस होल्ड और कंट्री, मतलब कोई व्यक्ति विशेश, इंडिविजिल या कोई हाउस होल् अगर इसमें हम फैक्टर इंकम, जो लैंड लेबर कैपिटल उन्त्रप्रेणियोर वाली होती है, वह वाली इंकम और ट्रांसफर पेमेंट दोनों को जोडते हैं, ट्रांसफर पेमेंट आपको पता है, जो मैंने आपको समझा है था, जो सरकार जो है, वो गरीबों को, विम पर्सनल इंकम में हम क्या शामिल करते हैं, इंकम फ्रॉम एबराट, मतलब अगर कोई व्यक्ति है, बाहर से पैसा कमा के लेकर आ रहा है, तो मैं यहाँ पर लिख जिता हूँ, पर्सनल इंकम में क्या के चीज़ा इंक्लूरेड है, इंकम earned in domestic territory, domestic territory में जो आप पैसा कमा रहे हो, वो इसके अंदर included है, ठीक है, दूसरा, income earned in foreign country, foreign country में आपने कुछ income earned करी है, वो भी इसमें included है, इसमें आपकी factor income भी included होती है, land, labor, capital वाली, उसके अलावा इसमें आपके transfer payment भी जोड़े जाते हैं, जो सरकार आपको assistance देती है, that too is included, लेकिन इसमें क्या exclude होता है, इसमें से क्या exclude होता है, इसमें से exclude होता है private income, मतलब जो private business holders को, की जो income होती है, वो इसमें शामिल नहीं होती, जैसे माल लीजिए, मैं Tata salt खरीद रहा हूँ, अब Tata salt अगर मैं खरीद रहा हूँ, तो ये जो income है, ये Tata enterprises की है, वो personal income में नहीं आएगी, वो private income में आती है, और वो मेरा क्या है, वो मेरा personal expenditure है, तो private income जो होती है, उसमें household की income और business income दोनों आती है, लेकिन personal income में सिर्फ income उसी की हम जोड़ेंगे, जो individual या household की है, ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत important है, बच्चे confused होते हैं, और क्या-क्या-क्या-क excluded है, वो भी देख लेते हैं, और इसमें क्या-क्या excluded होता है, तो देखो, मैं आपको बता दिया, private income इसमें excluded होगी, क्योंकि private income जो है, ये किस की income होती है, ये include की जाती है, जो private enterprises की, ता-ता एंटरप्राइजेस की इंकम है इसी लिए इसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे ऑल्दो पर्सनल इंकम जो होती है वह प्राइविट इंकम का एक पार्ट होती है अज टाटा जो है उनकी भी तरह यह पर्सनल इंकम ही हुई ना जो हमारे इसको हटा देते हैं दो मिनट के लिए ताकि आपको कोई कन्फूजन ना बहुत सिंपल सा कॉंसेट है कुछ भी इसमें ज़्यादा नहीं लगाना रोको इसको मैंने बिल्कुल हटा दिया है यहां से अब एक मिनट उमीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा सार कि पर्सनल इंकम में क्या क्या इंक्लूड किया जाता है अब यहां हम बात करेंगे कि इसमें एक्स्क्लूजन क्या क्या है एक्स्क्लूड इसमें क्या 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 जाता है तो देखो इंकम दो तरह की होती है पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि इंकम जो है वो दो तरह की है, income दो तरह की है, एक है private income और एक है आपकी personal income, एक है private income, एक है आपकी personal income. अब personal income में सिर्फ इतना हमें ध्यान रखना है कि इसमें individual और household की income को हम शामिल करेंगे, जो individual व्यक्ति कमा रहा है या कोई household कमा रहा है, उसको हम सिर्फ शामिल करेंगे ये बात आपको ध्यान रखेंगे लेकिन जो प्राइवेट इंकम होती है प्राइवेट इंकम में दोनों को शामिल किया जाता है जो प्राइवेट एंटरप्राइज कमाती है यसे रिलाइंस कमा रही है टाटा कमा रही है उसको भी इसमें शामिल किया जाता है और उसके अलावा जो household कमा रहे हैं उसे भी private income में शामिल किया जाता है ठीक है क्योंकि आज अगर मान लिजे रतन टाटा या टाटा कुछ कमा रहा है तो यह उनकी private enterprises है उसकी income भी इसमें शामिल की जाएगी और रतन टाटा की जो household income है वो भी इसमें शामिल की जाएगी लेकिन personal income में सिर्फ individual या उसकी household income को ही शामिल किया जाता है यहाँ पर private income को शामिल नहीं करते यह हमें ध्यान रखना है पहली बार तो exclusion इसमें क्या है सबसे पहले तो इसके अंदर corporate tax को शामिल नहीं किया जाता corporate tax का मतलब कौन सा tax वो tax जो private company जो है सरकार को देती है वो इसमें शामिल नहीं करते क्योंकि वो individuals को नहीं मिलता तो corporate tax that is paid by paid by private enterprises private enterprises to the government is not included in that जो टाटा जी टाटा है अम्मानी है जो सरकार को tax pay करते हैं वो इसमें शामिल नहीं किया दाता corporate tax बोलते हैं क्योंकि it is not received by it is not received by household यह household को नहीं मिलता it is not received by household दूसरा इसमें किस चीज को शामिल नहीं किया जाता दूसरा इसमें किस चीज को शामिल नहीं करते दूसरा जो इसमें शामिल नहीं करते that is retained earning retained earning को भी इसमें शामिल नहीं किया जाता retained earning मतलग वो income जो income that is retained by income retained by private enterprise इंकम रिटेन्ड by private enterprise जो इंकम private enterprise retain करते हैं for future expansion for future expansion and unforeseen event unforeseen event वो भी इसमें शामिल नहीं की जाती तो personal income में corporate tax को शामिल नहीं करते हैं प्राइवेट इंकम को शामिल नहीं करते हैं रिटेन अर्णिंग मतलब वह इंकम जो प्राइवेट एंटरप्राइज अपने पास रखते हैं कि लिए बढ़ाना हो that is called as Unforseen event इसका अगर हमें formula निकालना हो अगर हमें इसका formula निकालना हो personal income का तो personal income क्या हुई personal income is equals to private income private income minus corporate tax minus corporate tax minus retained earning minus retained earning एगा इस दा फॉर्मूला टू कैल्कूलेट परस्वेल इंकम यह परसनल कल्कूलेट करने का ने अग्या Pen You अब बात करेंगे डिस पॉजिबल इंकम पहले देख़ो हम नाशनल डिस पोजिफ एब इंकम तो थोड़ा of money that individual and families that individual and families have available have available for spending available for spending or saving or saving after they have paid after they have paid the taxes and received and received welfare benefits we call national disposal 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 means that you can charge the job you can charge the job you can save the job that is disposable income today I work in test book or I work in only IS or I work in other places for example 50,000 to receive 50,000 to receive welfare benefit है फ़िट भी सरकारी परफ से कोई मिल गया अब मेरे पास अपने पास खर्च करने के लिए 45,000 है तो मैं चाहूं तो 45,000 को खर्च कर सकता हूं चाहे तो इसको सेव कर सकता हूं फर फ्यूचर किसी और परफस के लिए तो this is called as disposable income इसको हम दिश्रोजेबल कर सकते हैं अब दिश्पोजेबले इनकम दो तरह की होटी है art trip of disposable ह Linda दश्रोजेबलिंगों तरह के डिस्पोजेबल इंकम होती है एक होती है हमारी पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम a personal disposable income और दूसरी होती है हमारी National Disposable Income ये दो तरह की disposable income हमारी होती है अब देखो एक example ले लेते हैं फॉर एक्जेम्पल ये राम है राम की जो income है वो 50,000 है अब इस 50,000 पे राम सपोस करिए पांच हजार का tax pay करता है tax pay करता है 5,000 रुपीज का और राम जो है वो कुछ ऐसे items भी बनाता है जो गरीब बच्चों के फायदे के लिए है या वो गरीब बच्चों को पढ़ाता भी है Saturday, Sunday को ठीक है या मान लिजिए वो जो videos हैं उनको भी पढ़ाता है कुछ इस तरह काम करता है और सरकार उसके लिए उसको पर मन एक example ले लेते हैं सरकार पर मन उसको 7,000 रुपीज का benefit देती है सरकार पर मन उसको 7,000 का benefit देती है तो ये तो minus हो जाएगा और ये plus हो जाएगा ठीक है तो इसकी total income कितने होगे 50,000 minus 5,000 plus 7,000 तो 50,000 माइनस 5,000 कितना हो गया आपका 15,000 माइनस 5,000 हो गया 45,000 और प्लस 7,000 7,000 आपका कितना हो गया 52,000 तो 52,000 देखा जाए उसकी total income है लेकिन जब हम disposable income को count करते हैं तो हम taxes की income को और जो benefit हमें सरकार के द्वारा मिले हैं इसको हटा के अपनी income count करते हैं इसको हटा के जो हमारी income है that is called as personal disposable income देखा जाए तो 7,000 रुपय उसको मिल रहे हैं लेकिन यह उसकी disposable income नहीं है क्योंकि यह उसको मिल रहे है as a benefit as a subsidy उसको मिल रहे है तो जो amount उसके पास available है for spending or saving that is 50,000 क्योंकि 7,000 रुपय को वो further अपने इस program के लिए जो video education है या बच्चों की education है उसके लिए उसने अलग से रख रखता है for further spending not in terms of his own spending for his individual and family benefits तो that is called as disposable income इसको हम disposable income क्याते हैं लेकिन इसमें एक बात और ध्यान रखनी है कि अगर मान लीजिए राम जो है वो अपने जो videos को पढ़ा रहा है या बच्चों को पढ़ा रहा है उस case में अगर सरकार उसको यह कहती है और सरकार उसको कोई benefit देती है और सरकार यह कहती है कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो हम आपको as a transfer payment यह 7000 रुपए देने तो that is added in this income तो आपको simple सा यह समझना है कि यह 50,000 रुपए राम की total income है जो राम को receive हो रही है जहां पर भी काम कर रहा है जिस private company में हो काम कर रहा है यह इसको मैं आपको लिए और simple करता हूँ suppose करो राम जो है यह टाटा में काम करता है टाटा इंडस्ट्रीज में टाटा इंडस्ट्रीज में यह काम करता है Monday to Friday इसके लिए इसको 50,000 रुपए मिलता है that is his income अब इस 50,000 में 10% tax pay करता है जो कि 5000 रुपए हो गया इसके अलावा Saturday Sunday को राम जो है इसके पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम यह हो गया इसकी पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम क्लियर हो गया तो पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम में क्या क्या चीज़ों करते हैं total income received by an individual minus taxes plus any kind of state received welfare benefit या transfer payment भी हम कह सकते है जो राम को मिल रहा है क्योंकि राम विडोज को पढ़ाता है गरीब बच्चों को पढ़ाता है तो सरकार इसको 7,000 उपर महिना देती है तो 50,000 minus 5,000 plus 7,000 that is the disposable income clear हो गया उमीद करता हूं आपको disposable income का concept आप clear होगा चलिए अब एक एक करके इनको discuss करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे personal disposable income की क्योंकि यह अभी बिल्कुल आपने पढ़ा ही पढ़ा है तो आपको यह जल्दी समझना आ जाएगा तो personal disposable income क्या है इसको पहले देख लेते हैं what is personal disposable income let's discuss this so it refers to it refers to that part of personal income that part of personal income it refers to that part of personal income which is actually available which is actually available which is actually available at the disposable at the disposal of households वो personal income जो आप actually available है आपको dispose करने के लिए मतलब ऐसी income जो आप खर्च कर सकते हो या save कर सकते हो that is personal disposable income personal disposable income it does not include it does not include personal taxes it does not include personal taxes as household as household need to pay need to pay direct taxes that is income tax house tax to government अब इसमें personal tax को include नहीं करा जाता क्योंकि यह आपको pay करना ही करना है direct tax as a income and house tax to government अब देखिए personal disposable income जो मैंने आपको definition बताई तो मैंने आपको कहा था कि इसमें tax के income को include नहीं करते राम के example मैंने आपको देता राम ने 50,000 रुपे कमाए 5000 रुपे उसको tax pay करना है तो वो इसमें include नहीं होगा क्योंकि वो dispose करने के लिए नहीं है उस 5000 रुपे को इस्तिमाल नहीं कर सकता वो 5000 रुपे उसको tax के form में सरकार को pay करने that means it is not included in personal disposable income तीसरी चीज तीसरी चीज और कैस के अंदर आईगी वो भी देख लेते हैं it does not include it does not include miscellaneous receipts miscellaneous receipts of government as these are as these are these are small compulsory payment small compulsory payment made by made by households to government to government in form of T's in form of fees और फाइन अब देखे इसमें miscellaneous receipt को भी इंक्लूड नहीं के जाता मान लीजिए आप एक ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जो government household सोसाइटी है आपको पर मन्त वहां पर maintenance expenditure देना है 200 रुपे वह भी इसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा क्यों क्योंकि वह आपको compulsorally pay करना है सरकार को in form of fees और फाइन एक एक्जाम्पल वापस दे लेते हैं राम का एक्जाम्पल में वापस लूँगा यहां पर राम की साइटी में राम रहता है वहां की वहां पर सैनिटेशन cleanliness maintenance का एक हजार रुपे ना को देना ही दे रहां यह कंपल शरी है तो राम की जो actual income है to dispose of is 44,000 तो यह राम की actual income है to dispose of that is 44,000 तो PDY आपको क्या होगा पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम क्या निकल के आ गई आपकी पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम आपकी हो गई पर्सनल डिस्पोजेबल इंकम इस इक्वाल स्टू पर्सनल इंकम माइनस पर्सनल टैक्सेस माइनस पर्सनल टैक्सेस माइनस मिस्लेनियस receipt of government जो सरकार को आपको pay करना ही करना है cleanliness maintenance services के लिए that is personal disposable income यह होती है आपकी personal disposable income अब हम बात करेंगे national disposable income की यह यहां लेकलता है national disposable income क्या होता है let's consider this also the national disposable income क्या है it refers to it refers to the income it refers to the income which is available which is available to the whole country to the whole country for disposable for disposable मतलब पूरे देश के पास available for to dispose of it include it include factor income अब प्लस ट्रांसफर इंकम फैक्टर इंकम फैक्टरी इंकम उती है लाइड लेबर कैपिटल अंत्रप्रेनियोर और ट्रांसफर इंकम दोने इंक्लूड होती है इसको हम net national disposable income भी कहते है net national disposable income भी कहा जाता है अब इसको थोड़ा सा और हम बाइफर्गेट करेंगे थोड़ा सा और इसको हम डीटेल पढ़ेंगे क्योंकि यह बहुत इंपोर्टेंट है तो नेट national disposable income net और ग्रॉस national disposable income net और ग्रॉस में क्या के इंक्लूड होता है इंक्लूड इंक्लूड एक इंक्लूड ने इंडिरिक ट्रस ने इनडिर्क ट्रॉस ने इंडिर्क ट्रॉस और ने मेंट्र यह पर्रॉस caboा from rest of world from rest of world तो आप इसके अंदर सबसे पहले किसको शामिल करते हो net indirect taxes जो आपको लोगों के द्वारा मिले गए है और net current transfers from rest of world मान लिजे आपको IMF ने कोई पैसा दिया, world bank ने कोई पैसा दिया या मान लिजे कहीं से आपको कुछ aid मिला, that is included in this particular thing इसमें आप, आप income जो आपको मिलती है from other countries, that is also included in this particular part clear हो गया, तो net disposable income का formula क्या है, net disposable income net disposable income का formula क्या हो गया, national income plus net indirect taxes plus net indirect taxes plus net current transfer net current transfer from rest of world from rest of world this is called as net disposable income इसको हम कहते हैं, net disposable income clear हो गया, इसको हम कहते हैं, net disposable income जिसमें national income plus net indirect taxes plus net current transfers from rest of world को शामिल किया जाता है I hope आपको national disposable income भी आप समझें आ गई, वहीं ये net disposable income है, gross disposable income अगर हमें निकालनी है तो depreciation उसमें से subtract कर देंगे, यह आपको पता है, चलिए अब हम आगे बात करेंगे, what is real income and what is nominal income, तो real income means inflation adjusted income, real income क्या होती है, वो income जो inflation adjusted होती है, that is called as real income, मतलब आप जब उस income को count करते हैं, हैं, by including inflation, that is called as real income, so real income means income of individual, income of individual, income of individual, income of individual or nation, or nation, after adjusting, after adjusting, for inflation, after adjusting for inflation, this is called as real income, this is real income, calculated by, calculated by, divided by nominal income, calculated by dividing nominal income, calculated by dividing nominal income by price level, तो real income मतलब जो inflation adjusted income है, that is called as real income, और ये perfect measure होती है, हमें किसी भी income को जानने के लिए, आपको एक example देता हूँ, मान लीजिए, कि मैं, मेरी income है, 50,000, ये मेरी income है, अब इस 50,000 रुपीज ये मुझे मिला है 50,000 रुपे, ठीक है, अब मैं बोलूँगा, में को 50,000 रुपे मेरी income है, जी नहीं, इस income, ये तो आपके सिर्फ nominal income है, ये तो सिर्फ आपकी nominal income है, अगर मान लो, या इसको और तो सिंप्लिफाय करते हैं, इसको और तो सिंप्लिफाय करेंगे, रुखो एक मिनिट, सपोस करो, सपोस करो, कि मेरी, मैंने आपको पहले वी शर्थ ये example दिया था, मेरी दादी माने, मुझे गिफ्ट दिया, गिफ्ट दिया 5000 रुपे as a cash, ये 5000 रुपे cash उन्होंने मुझे दि और तीन साल बाद वापस निकाला, तीन साल बाद वापस निकाला, तो उस समय ये जो 5000 है, that is just a nominal income, लेकिन इसकी जो real value है, real value जो है, वो कही न कही जो इसकी 5000 रुपे की real value है, real income है, वो उस समय depreciate हो चुकी होगी, क्यों depreciate हो चुकी होगी, तो कि अगर मेरी grand माने मुझे 5000 र रुपे से, for example, मैं 10 kg wheat खरीद सकता हूं, लेकिन 2025 में जब मैं इस 5000 रुपे को वापस बाहर निकालूंगा, तो हो सकता है, उस समय सिर्फ 8 kg wheat ही मैं खरीद पाऊं, तो that is my real income, ये मेरी real income है, जो inflation adjust करके आई है, 5000 रुपे का नोट वही है, 5000 रुपे वही दो 2000 के दो नोट और 1000 का नोट वही है, लेकिन जो उस money की value है, वो depreciate करती है, with time, तो जो real income है, जो उस समय inflation को adjust करके आई है, this is my real income, और nominal income कितनी है, 5000 रुपे ही है, जो inflation adjust करके नहीं आई है, so this is the difference between real income and nominal income, आग जो भी हमने पढ़ा है, इसको revise करना बहुत जरूरी है, तो इवर इसको revise कर लेते ह हैं पूरा, ताकि आपको हर एक concept clearly समझ में आ जाए, सबसे पहले हमने बात करी थी कि national income क्या होती है, national income का मतलब होता है, जितने भी goods and services पूरे देश में produce होते हैं, एक financial year में, through economic activities, उसे हम national income कहते हैं, या ये भी कह सकते है, total income we get through various economic activity in one year, that is national income, मतलब लेकिन उसमें economic activity होना जरूरी है, non economic activity इसमें count नहीं होगी, ये ध्यान रखेगा, इसको निकालने का formula होता है, NNP at FC, net national product at factor cost, ठीक है, फिर हम बात करेंगे, जो next हमारा है, that is, पहले हम personal income के बारे में बात कर लेते हैं, personal income क्या होती है, उसके बाद इस पर बात करेंगे, personal income मतलब वो income जो मेरी household for all possible sources before direct taxes, मतलब इसमें direct taxes को include नहीं किया जाता, इसके लिए हमें ये समझना जरूरी है, कि income दो तरह की होती है, एक होती है private income, एक होती है personal income, private income मतलब वो income जो private entrepreneurs की होती है, रतन टाटा, मुकेश, अम्बानी, इनके जो reliance, टाटा की जो income है, that is, private income, और इनकी खुद की भी आना है कि personal income निकलती कैसे, तो personal income निकालने के लिए हमें national income में से income tax, corporate income tax को हटाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें private income include नहीं होती, तो जो private companies tax pay करती है, वो इसमें शामिल नहीं होगा, उसके लावा private companies जो income retained करती है, for further expansion, और for unforeseen event, उसको भी इसमें से हटाना पड़ेगा, उस जो हमें अलग-अलग रूप से subsidy के form में सरकार से मिल सकता है, इसको जैसे मैंने बताया था, इसमें exclude क्या करते है, corporate tax, retained earning, उसको इसमें exclude कर दिया जाता है, तो this is personal income, personal income में private income में अंतर क्या है, personal income मतलब income received by household from all sources, private income means that the private sector get from other sources, personal income is narrow concept है, private income में personal income को include किया जाता है, formula आपको अब बात कर लेते हैं, disposable income की, disposable income क्या है, इसको भी देख लेता है, सबसे पहले, disposable income मतलब वो income जो dispose करने के लिए तैयार है, जिसको आप खर्च कर सकते हो, या save कर सकते हो, tax pay करने के बाद में, या किसी भी तरह का benefit receive करने के बाद में, राम की total income 50,000 रुपे मन्तली है, जो ये 7,000 रुपे सरकार की तरफ से मिलते हैं, उसको हम इसमें add कर देंगे, disposable income दो तरह की होती है, personal disposable income और national disposable income, personal disposable income कौन सी हुई, वो income जो actually available है आपके पास dispose करने के लिए, ठीक है, इसमें कौन कौन जी चीज़ों को include नहीं किया जाता, जो आप taxes pay करते हो, क्योंकि वो आप अपने इसको आप use नहीं कर सकते हैं, आपको pay करना है, उसके लावब कोई और fees and fines आपको सरकार को pay करना है, that is also not included, तो राम जे सोसाइटी में रहता है, वहाँ पे वो 1000 रुपे है, as a cleanliness, maintenance pay करता है, तो वो उसकी personal disposable income नहीं है, क्योंकि वो उसको खर्च करना ही करना है, next होती है, national disposable income, national disposable income का मतलब क्या हुआ, that particular income, जो की पूरी country के पास available है, dispose करने के लिए, इसमें आपकी national income जोड़ी जाती है, सरकार को जो taxes मिलते हैं, वो इसमें include के जाते हैं, और rest of the world से, जो आपको transfer, जो income मिलते हैं, IMF ने कुछ पैसा दे दिया, world bank ने कुछ पैसा दे दिया, या मान जीजिए, USA ने कुछ पैसा भारत को दिया है, तो that is also included in net national disposable income, net national disposable income और gross national disposable income में सिर्फ depreciation का अंतर है, ये ध्यान दखेगा, तो ये हमारी आज की class थी, उमीद करता हूँ, और real income, मैं बता देता हूँ, एक बारा, real income क्या होती है, real income मतलब वो income जो inflation को adjust करके की जाती है, inflation जब adjust करके कमाएंगे, that is real income, मेरी दादी ने मुझे 5,000 रुपे दिया, मैंने उस 5,000 रुपे का अपने पर्स में रखा, आज मैं उस 5,000 रुपे से 10 किलो चामल खरीच सकता हूँ, या यहूँ खरीच सकता हूँ, लेकिं अगर मैंने उसको अपने पर्स में रख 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 इस, so in the series of economy for prelims 2022, today we will discuss the important chapter of development and sustainability, यह exam point of view से तो important है, उसके अलावा, as a common parallelence, लोगों को इसको समझना चाहिए, जानना जरूर चाहिए, कि human development क्या होता है, sustainability क्या होती है, तो इसी के context में हम लोग आज की class को लेंगे, सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए, कि human development का मतलब क्य है, what is the meaning of human development, अगर आप से को यह पूछ ले, कि human development क्या है, तो सबसे पहले तो उसकी basic जानकारी हमारे पास होनी चाहिए, कि human development से हम समझते क्या है, what is in context of human development, So, it is the human development is defined as the process of, it is defined as the process, it is defined as the process of enlarging people's freedom, of enlarging people's freedom, Enlarging people's freedom and opportunities, and opportunities, and opportunities by improving their, by improving their, by improving their, by improving their well-being, by improving their well-being, Rather than, rather than, rather than, rather than, simply the richness of the economy, rather than simply the richness of economy, Richness of economy, in which human beings live, तो पहले हमें सबसे पहले ये समझना चाहिए, कि human development का मतलब क्या होता है, what is the meaning of human development, तो human development का simple सा मतलब है, एक ऐसा process जिससे लोगों की जीवन में, लोगों के जीवन में एक तो उन्हें आजादी मिले, आजादी के साथ साथ liberty मिले, उन्हें अफसर प्रदान किये जाएं, जिससे वो अपने जीवन की जो स्थिती है, उसको बहतर कर पाएं, रादर दिन, रादर दिन, एक एकनॉमी सिर्फ बड़े जा रही है, एकनॉमी ग्रोथ हुए जा रही है, लेकिन वहाँ पर human being का development नहीं हो रहा, तो उसे हम human development नहीं काउंट करेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया था कि development में, important यह नहीं है कि सिर्फ ग्रोथ कितनी है, अग अपसर प्रदान किये जाएं, जिससे उनकी overall lifestyle इंप्रूव हो, रादर दिन हम सिर्फ यह सोचें कि हमारी economic growth होती रहे, that is not in context of human development, तो income growth, income growth जो है, वो अपने आप में, वो अपने आप में development का एक parameter हो सकता है, लेकिन वो खुद development नहीं है, अगर आप से सिर्फ यह बोला जा development का, लेकिन वो खुद में human development नहीं है, तो अगर हम से पूछा जाए, कि human development के चार parameters क्या है, human development के four parameters कौन कौन से है, what are the four parameters of human development, first is equity, that is equality, दूसरा है, sustainability, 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 पहला हो गया, equity, दूसरा हो गया, sustainability, तीसरा हो गया, productivity, productivity, और चौथा हो गया, empowerment, यह human development के चार parameter है, equity मतलब equality for all, sustainability, जहाँ पे present generation और future generation दोनों की needs का ध्यान रखा जाए, productivity, जिसमें human productivity, economic productivity दोनों include हो, और empowerment, जहाँ पे शक्ति करण दिया जाए, यह human development के चार important parameters है, next बात कर लेते हैं, approaches to human development, human development के approaches क्या क्या है, one of the different type of approach for human development, इसमें सबसे पहले जो approach है, सबसे पहली जो approach है, जिसके बारे में हमें बात करेंगे, that is, जो first approach है, income approach, income approach क्या है, what is this income approach, income approach हम क्या समझते हैं, it is oldest approach to human development, यह oldest approach है, human development की, this is the oldest approach for human development, मतलब जो सबसे पहले, कहीं पर अगर human development की चर्चा हुई थी, तो income approach is the oldest thing, इसमें human development को directly link किया गया है, income से, human development linked to income, सीधा इसको income से link कर दिया गया है, जितनी ज्यादा income उतना ज्यादा development, ठीक है, तो level of income, level of income, level of income, level of income, reflect, reflect level of freedom, reflect level of freedom, and individual enjoy, and individual, enjoy higher level of human development, higher level of human development, तो जितनी ज्यादा income होगी, उतना ही ज्यादा development, human development होगा, this is the oldest approach of human development, next जो हमारी approach आती है, the next approach for human development is welfare approach, welfare approach के संधर्व में कौन सी चीज़ है, welfare approach मतलब, जहां पे, जहां पे human being को as a beneficiary, या as a target considered किया जाता है, जहां पे high government expenditure, जहां पे high government expenditure हो, high government expenditure on education, on education health, on education health, apart from that, amenities प्रदान की जाए, वहां पर हम welfare approach की बात करेंगे, यहां पे जो लोग है, people, people are considered, are considered, as important factor, यहां पे लोग एक important factor के रूप में काम करते हैं, और यहां पे education, health, amenities, sanitation पर पैसा सरकार ज्यादा खर्च करती है, ताकि welfare, welfare approach एक तो रिफलेक्ट हो, और यहां पे government as a welfare government declared हो, एक ऐसी सरकार के बारे में जिक्र किया जाए, जो welfare approach को आगे देखती है, तो income approach में, income as a measure of human development हो गया, welfare approach में जो आप expenditure करते हो, education, health, amenities में, that is considered as an important factor for human development, clear होगे यहां तक की बात आपको, next जो हमारी है, next जो approach हम लोग डिसक्स करेंगे, एक हम लोगों ने पढ़ लिया है, जो next approach है, that is basic need approach, तीसरे नमबर की जो हमारी approach है, income approach के बाद, और welfare approach के बाद, that is basic need approach, अब यह basic need approach क्या है, let's figure out this also, इसको सबसे पहले प्रपोस किया था, proposed by, proposed by international labor organization, proposed by international labor organization, जिसने कुछ specific basic needs पे, six basic needs पे focus किया, six basic needs पे focus किया, कौन-कौन जी basic needs थी, health, health पे, education पे, health education, food, water supply, water supply, sanitation, and housing, and housing, तो basic need approach का मतलब जोब कि छह basic needs है, उसको फुल्फिल करना human development का एक बहुत important part है, तो proposed by international labor organization, जिसने छह basic needs को focus किया, health, education, food, water supply, sanitation, and housing, इसने ये बात बोली कि कहीं न कहीं basic needs बहुत important है, तो human development से जादा इसने basic need के उपर जादा focus किया, और तो चौती है, that is capability approach, जो हमारी चौती है, that is capability approach, capability approach मतलब which approach, it is based by, it is made by Professor Amartya Sen, Professor Amartya Sen, बहुत बढ़ी economist है, Nobel laureate भी है, Professor Amartya Sen, इन्होंने ये बात बोली कि कहीं न कहीं, कहीं न कहीं human capability को enhance करना होगा, और मैं भी इस बात पर बिलकुल agree करता हूं, सड़ से, कि human capability approach को आप जितना ज़्यादा strong करोगे, जितना ज़्यादा human को skillful develop करोगे, अपने आप बाकी season develop हो जाएंगी, तो human capability approach किस से होगी, हेल्थ से, हेल्थ से, एजुकेशन से, हेल्थ से, एजुकेशन से, resources के access से, access to resources, इन सब चीजों से, इन सब चीजों से human capability approach develop होती है, तो human capability approach focus on health education and access to resource for the overall development of human being, clear होगी बात यहां तक चलिया, अब हम बात करेंगे human development index की या human development report की, तो यह ranking हर साल, हर साल कौन publish करता है, हर साल UNDP publish करता है, human development approach जो सबसे पहले coined किया था, शब्द जो सबसे पहले इस्निमाल किया था, वो किस ने किया था, वो किया था, महभूब उलहक साहब ने, पाकिस्तान ने अपने पूरे जब से पाकिस्तान बना है 1947 तक से, तब से उसने सिर्फ एक ही काम ठीक किया, कि महभूब उलहक साहब वहां पर पैदा हुए, उन्होंने ही यहां पर human development के बारे में बात करी, और यह कहा कि human development के लिए, जो basic सबसे पहले तीन चीज़े जरूरी है, that is life expectancy at birth, average education level, and standard of living. Life expectancy at birth का मतलब होता है, कि जब किसी बच्चे का नवजाज शिशू का birth होता है, तो उसकी कितनी life expectancy, मतलब living birth, जैसा गर 1000 बच्चे पैदा हुए है, उनमें से कितने life जिंदर है पाते हैं, that is life expectancy at birth, average education level को हम gross enrollment ratio भी कहते हैं, और standard of living को हम per capita income भी कहते हैं, per capita income मतलब total income divided by total population, that is standard of living, तो इन तीन components से आपका HDI बनता है, और हर साल HDI की rankings भी declare होती है, अब countries को classify किया जाता है HDI ranking के basis पे कि कौन सी country better humanly perform कर रही है, तो अगर इसका score जो है, HDI score होता है, वो 0 to 1 के बीच में होता है, मतलब जितना आप 1 के close जाओगे, उतना भैतर human development होगा, और जितना आप 1 से धूर रहेंगे, उतना कम human development है, तो देखिए, अगर मैं बात करूँ, तो 0.80 और उससे जादा है, that means very high human development, 0.70 to 0.799 high human development, 0.550 to 0.6699 medium human development, और less than 0.550 low human development, तो इस basis पे human development को classify किया जाता है, और इसी basis पे human development की rankings निकल के आती है, खीक है, तो अब अगर हम बात करें human development पे, तो जितना ज़्यदा आप 1 के closer होंगे, उतना ज़्यदा development आपका होगा, तो इंडिया की ranking की बात करें, तो इंडिया की ranking stands at 131, जो 2021 के वैसे पे जो rank थी, इंडिया की ranking जो है 131 पे, and that's a poor ranking, बहुत ही खराब ranking है, जिस हिसाब का इंडिया का status है world level पे, तो 131 इंडिया की rank है, and that is not up to the mark, up to the mark नहीं है, क्यों? क्योंकि जो ऐसा देश, जो world level पे अपने आपको बहुत बड़ा proof करने पे है अब, और कर भी रहा है, उसके 121 rank है, तो that's not sufficient, ठीक है, so that is about the rank of India in context of human development, अभी recently एक चीज़ और इसमें बहुत important add हुई है, that is planetary pressure adjusted HDI, यह बहुत important है, इसको हमको जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि यह current affairs के context में बहुत बहुत important हो जाता है, और ऐसी चीज़ें exam में पूछी भी जाती है, तो यह है planetary pressure planetary pressure HDI planetary pressure HDI का क्या मतलब है, जहां पर यह बात हो, per capita carbon emission per capita carbon emission and footprints इसको भी इसमें जोड़ा गया है, HDI के तीन component के साथ में, और यह कहीं न कहीं, बहुत important objective है, क्योंकि आपको पता है, climate change को लेकर world level पे बहुत सारी practices हो रही है, और सबसे बड़ा जो threat है, current world के लिए climate change ही है, तो planetary pressure HDI को भी इसमें जोड़ा गया है, per capita carbon emission कितना किया जाता है, उसको भी HDI में होगा, जितना कम carbon emission per capita per country होगा, उतना भैतर उसकी ranking in terms of human development reflect होगी, चलिए, अब हम बात करेंगे gender inequality index की, gender inequality index के संदर में आप फड़ासा देख लेते हैं, what is that gender inequality index, तो gender inequality index, बात करता है, inequality on the basis of gender, तो obviously आपको पता है, gender in terms of male और female के संदर में आप बात होती है, तो 5 indicators इसमें लिए गए हैं, उनसे तीन dimensions बनती है, तो 5 indicator है, maternal mortality, adolescent fertility, parliamentary representation, education attainment, secondary level and above, labour force participation, और फिर इसे 3 further dimensions बनती है, reproductive health, empowerment, labour market, and that turn out to gender inequality index, तो maternal mortality का मतलब क्या होता है, maternal mortality ratio होता है, sorry maternal mortality rate होता है, कि out of 1 lakh, out of 1 lakh, कितनी females ऐसी हैं, जिनकी during pregnancy, जब बच्चे को deliver गरना है, तब उनकी death हो गई, that is considered as maternal mortality, adolescent fertility, मतलब fertility level कितना maintain है, parliamentary representation मतलब parliament में, लोग सभा में जो 543 seats हैं, उसमें out of that parliament में, women's का कितना percentage है, education attainment secondary level 10th से उपर कितना है, labor force participation, total labor force आपकी country में कितनी है, according to your population, उस basis पे gender inequality index निकलता है, और यह 3 dimensions पे है, reproductive health, empowerment और labor market मतलब इसके भी 3 dimensions हैं, और उन 3 dimensions से फर्दर इनको classify किया गया है, reproductive health मतलब जब women's baby deliver कर रही हैं, तो उनकी reproductive health कैसी है, empowerment in terms of parliamentary representation और education attainment, और labor market labor force participation, तो इस basis पे आपका gender inequality index निकलता है, for male and female, तो usually जो इसमें top पे रहते हैं, Scandinavian देश रहते हैं, Norway, Ireland, Sweden, इसमें generally top पे रहते हैं यही देश, वहीं अगर मैं बात करूँ भारत की स्तिती, तो भारत की स्तिती यहां पर भी कोई बहुत ज़्यद अच्छी नहीं है, भारत यहां पर भी 123 वी rank पर है, according to the latest data, so this is about the gender inequality index, next हमारा है multi-dimensional poverty index, तो multi-dimensional poverty index इसमें 10 indicators को लिये है, यह HDI का थोड़ा और detailed एक तरह सा explanation है, इसमें क्या है, इसमें 3 dimensions वही हैं आपके health education living standard है, health को one-third दिया है, education को one-third दिया है, और living standards को one-third दिया है, अब इसमें scene क्या है, कि जैसे अगर health की बात करें, तो health one-third है, तो nutrition को दे रखा है इसमें one-six, और child mortality को इसमें दे रखा है one-six, फिर education one-third है, तो year of schooling को दे रखा है one-six, school attendance को दे रखा है one-six, living standard one-third है, cooking fuel को one-eighteen, sanitation को one-eighteen, drinking water को one-eighteen, electricity को one-eighteen, housing को one-eighteen, और assets को one-eighteen, total मिलाकर यह one-third बनता है, तो इससे इसको publish जो करता है वो करता है, Oxford Poverty and Human Development Initiative, जो multi-dimensional poverty index की ranking देता है, और यह एक जो HDI है, उसी के form में poverty index का एक थोड़ा बड़ा रूप है, या थोड़ा expansion है, ठीक है, that is multi-dimensional poverty index, clear हो गया यहां तक सबको, देखिए यह सारे जो data है, इन पर सवाल बहुत ज़दा बनते हैं, इसलिए मैंने इनको थोड़ा सा importantly cover किया है, और इन पर questions बनने के chances काफी ज़दा होते हैं, that's why इनको अलग से पढ़ना थोड़ा सा ज़दा ज़रूई था, अब मैं आपके लिए एक चीज़ और पढ़ा देता हूं, कि difference between gender inequality index, global gender gap index, और gender parity index, इनको और एक बार पढ़ लेते हैं, ताकि आपको और अच्छे से यह समझ में आ जाएं, चलिए, difference देख लेते हैं एक बार इन तीनों के, एक चीज़ में यहां पर आपको पहले थोड़ा सा clear भी कर दूँ, क्योंकि इन rankings में changes बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो 2021 में, 2021 में जो भारत की multi-dimensional poverty index है, उसमें इंडिया के rank है 66, वहीं अगर मैं बात करूँ के gender inequality index में, जो 2021 में इंडिया की rank है, that is 140, यह भी में पर आपको clear कर जाता हूं, ताकि कुछ confusion ना रहे, although जो latest ranking होगी, ध्यान रखेगा, वहीं आपके exam के लिए important है, वहीं आपके exam के लिए important है, यह आपको ध्यान रखना है, यह जो rank है 62, और 123 यह 2020 की ranking थी, 2021 की ranking है, that is important for your exam point of view, तो यह rankings को इबढ़ देख लेते हैं, ranking को हमने देख लिक हैं, अब एक बहुत difference देख लेते हैं, तो देखो gender inequality index, पहले बात करेंगे gender inequality index, इसके अगर हम बात करें, gender inequality index के हम बात करें, तो यह कौन देता है, by UNDP, UNDP के द्वारा यह दिया जाता है, उसके अलावा इसमें तीन dimensions होते हैं, तीन dimensions होते हैं, कौन कौन से, reproductive health, reproductive health, दूसरा empowerment, empowerment और तीसरा labor market participation, labor market participation, अब बात कर लेते हैं, global gender gap index, global gender gap, यह कौन देता है, by world economic forum, world economic forum यह देता है, इसके अब चार dimension है, चार dimension है, economy, education, economy, education, health, और political representation, political representation, तीसरा है, जेंडर पैरिटी इंडेक्स, जेंडर पैरिटी इंडेक्स, यह कौन देता है, UNESCO, यह UNESCO देता है, और इसमें बताते है, ratio of, ratio of, girls to boys, girls to boys, in primary, in primary, secondary, and, tertiary education, and, tertiary education, तो अगर आपसे mains में, कभी ऐसा question पूछ लिया जाए, कि इन तीनों में difference बताईए, तो आप यह तीनों difference भी, यह एक ऐसा chapter है, जो prelims के exam में, बहुत ज़दा important है, ऐसा नहीं है कि इसके questions, mains में नहीं पूछे जाते, लेकिन अगर मैं prelims specific बात करूँ, तो inflation एक ऐसा topic है, जो UPSC का one of the favorite topic है, और इस पे यह लोग काफी सवाल prelims के exam में पूछने हैं, इस chapter को हम लोग बहुत detail से पढ़ेंगे, इसका impact जो है, इसके लिए जो fiscal policies, monetary policies बनती हैं, वो भी हम discuss करेंगे, तो काफी important chapter है, पूरे concentration के साथ समझे इस chapter को, क्योंकि exam point of view से, यह chapter काफी काफी जदा important है, सबसे पहले हम बात करेंगे, inflation का मतलब क्या होता है, inflation का मतलब होता है, when there is sustained unchecked increase in the general price level of goods and services in an economy, अब आप बहुत ध्यान से समझेगा, इन सारे शब्दों को, क्योंकि इन सारे शब्दों में, हर एक शब्द में एक एक important बात चुकरी है, inflation is defined as a situation, inflation एक ऐसी situation है, inflation is a kind of a situation when there is sustained, sustained मतलब लगातार, sustained मतलब लगातार, ऐसा नहीं कि एक बार price rise हो गया, when there is sustained, unchecked increase in general price level of goods and services in an economy, अब आप बहुत ध्यांच समझना, पहली बात तो यहां सबसे important word जो है, that is sustained, sustained मतलब होगा continuous increase, ऐसा नहीं होगा, जैसे मालो एक बार एक किलो wheat है, अब एक किलो wheat की price मालो आज 100 रुपए है, अब एक बार इसकी price 125 रुपए हो गई, और फे 2 साल तक 135 ही चल रही है, तो यह sustained नहीं है, sustained का मतलब है लगातार price का बढ़ना, पहली बात तो होई यहां पे sustained, दूसरा शब्द है यहां पे unchecked, unchecked मतलब that is not controlled by someone, इसको control नहीं करा गया है, यह अपने आप increase हो रहा है, in the general price level, prices में increase हो रहा है, क्या है, तो inflation को हम यह कह सकते हैं, कि when demand is more than supply, it is called as inflation, अब इसको हम दोनों example जो समझेंगे, inflation में भी दो तरीके की चीज़ें हो सकती है, देखे पहली चीज तो क्या है, यह चार प्रेंट्स हैं, यह चार दोस्त हैं, A, B, C, और D, यह चार दोस्त हैं, हैं और यह चारों के पास, चारों के पास ही 100 रुपे हैं, 100 रुपी इच इन चारों के पास है, और दो बर्गर जो दो रुपे वह यह व בתkesendeel रुपी यह ही आ रहे हैं ब्लब हरएं ब्लम पर वर्गर अंड़िद रुपी पर वर्गर हैं अ अब आप भ्यान से समझना, ABCD 4 के पास 100-100 रुपए है, मतलब 4 ही 100 रुपए खर्च कर सकते हैं, और per burger is 100 रुपी, 100 रुपी का एक burger है, लेकिन यहाँ पर demand कितनी है, demand है 4 burgers की, demand कितने burgers की है, 4 burgers की demand है, supply कितने burger की है, supply दो burgers की है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब burger की जो price है, burger की जो price है, वो increase हो जाएगी, the price of burger will increase, तो यह तो क्या हो गया, this is called as inflation, इसको हम inflation कहेंगे, क्यों, 4 friends थे, ABCD, 4 के पास individually 100 रुपई अवेलेबल है, 4 ही burger खाना चाते हैं, Magdy का burger खाना चाते हैं, और Magdy के जो burger available हैं, वो 2 burger available हैं, पर burger 100 रुपी है, तो मतलब A को भी मिल सकता है, B को भी मिल सकता है, C को भी मिल सकता है, D को भी मिल सकता है, लेकिन 2 ही available है, तो क्या होगा burger की price increase हो जाएगी, एक तो यह example हो, दूसरा example मैं आपके लिए और लेता हूँ, की value of money का decrease होना, जैसे, for example, मेरी grandma है, मेरी grandma है, उन्होंने 2022 में मुझे 500 रुपीज दिये, और यह कहा, बेटा, यह आशिरवाद समझके तुम अपने पास रखलो, जो तुमारी इच्छा है, टॉफी खानी, टॉफी खालेना, अब मैं उनको कहाई समझाओं कि दादी मा मैं टॉफी नहीं खाता, अब तो मैं बड़ा हो गया हूँ, तो टॉफी खोने ना खाऊंगा, चलो, कोई बात नहीं, लेकिन दादी मा ने कहाँ कि 500 रुपीज की बेटा टॉफी खालेना, अब मैंने सोचा कि नहीं या, अभी अब मैंने क्या किया, मैंने इस पैसे को अपने पर्स में रख लिया, दो हजार चॉबिस में इस 500 रुपीज की वैल्यू में मुझे 10 चॉकलेट नहीं मिलेगी, मुझे सपोस करो 8 या 6 चॉकलेट मिलेगी, तो इसका मतलब क्या है, विट टाइम, मनी की वैल्यू जो है, वो डिक्रीज होती है, तो वैल्यू अफ मनी विल डिक्लाइन इन टर्म्स अफ प्राइसे, इसको हम इन्फलेशन कहते हैं, इसको हम इन्फलेशन कहते हैं, डिफलेशन इसका बिलकुल उल्टा है, डिफलेशन के अंदर decreases, बिल्कुल उल्टा है decreases, जैसे मान लीजें वही चार फ्रेंड है, A, B, C, D यह चारों बर्गर खाने जाते है यह चारों बर्गर खाने जाते है, लेकिन जो available burger है, supply of burger है, जो supply of burger है, वो 8 है, 8 burgers are there 8 burger available है और यह demand है 4 burger की, तो price of burger जो burger की price है price of burger falls burger की price गिड़ जाएगी, ठीक है so this is called as deflation deflation का मतलब, जब prices of goods and services decreases, it is called as deflation, अब last हमारा term रह गया, disinflation disinflation का मतलब होता है inflation, rise in price but in comparison to the previous year, prices come increase होना, जिसे example लेलते है, यह coffee है, 2019 2020 2021 और 2022 अब 2019 में suppose करो, एक किलो कॉफी आती है 100 रुपी, वन केजी कॉफी की यहाँ पर बात चल रही है एक किलो कॉफी 2019 में 100 रुपी की आती है, 2020 में इसकी price हो जाती है 110 रुपी, दो 2021 में इसकी price हो जाती है 115 रुपी, 2022 में इसकी price हो जाती है 117 रुपी तो देखो, price तो increase हो रहा है 100 से 110 हुआ, 110 से 115 हुआ 115 से 117 हुआ लेकिन जो percentage increase in price है, वो comparatively less हो रहा है, यहाँ पर 10 रुपे बड़े यहाँ पर 5 रुपे बड़े यहाँ पर 2 रुपे बड़े So this is called as disinflation कि मतलब there is a rise in price but the percentage rise in price is less in comparison to previous year So this is called as disinflation अब आप से पूछा जाएगा वई कि आप type of inflation बताओ what are the different types of inflation तो type of inflation भी अलग अलग तरीके से होते हैं अच्छा एक चीज़ और मैं आपको इसमें add कर देता हूँ भारत में inflation कौन measure करता है तो भारत में inflation जो measure करता है that is ministry of statistics and program implementation भारत में inflation कौन measure करता है inflation management is done by ministry of statistics ministry of statistics and program implementation and program implementation भारत में inflation कौन measure करता है भारत में inflation measure करता है ministry of statistics and program implementation के द्वारा ये measure की जाती है अब अगर आपसे पूछा जाए कि inflation को what are the causes of inflation what are the types of inflation या what are the causes of inflation तो types of inflation में सबसे पहले बात करेंगे on the basis of cause on the basis of cause मतलब सबसे पहले demand pull inflation demand pull आप नाम चे समझ रहे होंगे demand pull means when demand of the goods when demand of goods and services when demands of goods and services increases increases in comparison to supply in comparison to supply this is called as demand pull inflation जब किसी goods and services की demand जो है वो supply से जादा हो जाए that is called as demand pull inflation जब aggregate demand जो है aggregate supply से जादा हो जाए that is called as demand pull inflation मतलब यहां क्या हो रहा है यहां पर demand लगातार बढ़ती जा रही है अब इसके पीछे बहुत सारे reason हो सकते है जैसे depreciation of rupee rupee depreciate हो रहा है depreciation of rupee rupee यहां पर माल लो depreciate हो रहा है या और क्या हो सकता है increase in forex reserve सरकार का forex reserve बढ़ रहा है इसकी वज़े से सरकार लगातार expansion कर रही है सरकार लगातार खडचे कर रही है सरकार expenditure बढ़ा रही है increase in expenditure increase in expenditure by government increase in expenditure by government so this is these are the demand pull inflation ठीक है यह देखिए demand pull inflation के अगर आप causes देखोगे तो सबसे पहले demand pull inflation क्या होता है when aggregate demand when aggregate demand is more than aggregate supply जब aggregate demand aggregate supply से ज़ादा हो जाए we call it demand pull inflation ठीक है so this is demand pull inflation अब इसके पीछे बहुत सरे reason हो सकते है जैसे आपको एक simple सी चीज़ समझाता हूँ demand ज़ादा कब होगी demand ज़ादा कब होगी when people have more money in their hand आज suppose करो दिवाली पैसा क्या होता है कि लोग बहुत सारी shopping करते है क्योंकि लोग अपने पास पैसा बचा के रखते हैं कि दिवाली पैसा करच करेंगे ठीक है शादियों में लोग पैसा इतना बचा के क्यों रखते है क्योंकि शादियों में they want to spend more तो demand for inflation का सबसे पहला reason है when people have more money with them इससे एग्रिगेट डिमांड जो है वो इंक्रीज होता है अब एग्रिगेट डिमांड इंक्रीज होने के पीछे क्या के कारण हो सकते है सबसे पहले low unemployment rate अगर मान लीजे लोगों मैं आपको नीचे से लेके चल रहा हूं तक हो कि असानी सब चलेंगे सबसे पहले low unemployment rate अगर unemployment rate कम है इसका मतलब क्या है Employment जदा है उसके मतलब क्या है उस व्यक्ति के पास पैसा जदा होगा उसको इंकम उसको मिल रही है अगर employment जदा है उसके पास more income है MORE income है मतलब वो more expenditure कर सकता है एक example लेता है Suppose करो आज मैं हूँ, मेरा भाई है, मेरे सिस्टर है, मेरे चाचा है, हम सब employees है और हम सब के पास हमारी एक अच्छी खासी income है अब now we are doing more expenditure, that means what? कि हम demand जादा कर वे हैं तो जितना ज़्यादा employment होगा, उतनी ज़्यादा demand बड़ेगी आज suppose करो आप एक society में रहते हो, एक society में 100 लोग रहते हैं और सारे के सारे employees है, सब के साथ पास employment है, सब के पास एक अच्छी income है तो obviously they will demand more, तो अगर employment जादा होगा, तो obviously demand जादा होगी पहली बात, दूसरा depreciation of रुपी, अगर रुपी depreciate हो रहा है अगर 1.70 रुपए हो गया, फिर 1.75 रुपए हो गया, इसका मतलब क्या है, हमें, हमें अगर रुपी depreciate हो रहा है इसका मतलब क्या है, कि अगर हम export जादा करते हैं, तो हमें उसके बदले पैसा जादा मिलेगा एक example लेता है, मैं ये भी suppose करो, suppose करो कि मैं पहले, मैं पहले एक T-shirt बेच रहा था अमेरिका में, मैं अमेरिका में एक T-shirt बेच रहा था, उसके मुझे 70 रुपे मिल रहे थे, अब मैं T-shirt बेच रहा हूं तो उसके मुझे 75 रुपी मिलेंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ, अग सब्सक्राइब करो यह हूँ मैं शुभम अब सपोस्ट करो मैं 2020 ले रहा हूं यहां पर 2021 ले रहा हूं ठीक है अब अगर सपोस्ट करो मैं 10 टीशर्ट बेजता हूं मैं 10 टीशर्ट बेजता हूं USA में एक टीशेट में बेच रहा हूं सपोस करो 70 रुपी में 70 रुपी में ने एक सेट मैं 10 टीशेट में बेचता हूं और 1 डॉलर 70 रुपए आप यह मान कर चलो और मैं 1 डॉलर में बेच रहा हूं अब 2020 में तो मैं एक डॉलर में बेच रहा हूं मतलब मुझे सतर रुपे मिलेंगे I'll receive 70 अब अगर एक डॉलर 75 का हो गया तो अब मुझे कितने रुपे मिलेंगे टी-शेट बेचने के मुझे मिलेंगे 75 रुपी क्योंकि पहले एक डॉलर 70 था तो जब मैं अमेरिका में टी-शेट बेच रहा था तो मुझे 70 रुपे मिल रहे थे अब क्योंकि एक डॉलर 75 हो गया इसका मतलब मुझे 75 रुपी मिलेंगे तो एक्सपोर्ट में तो फायदा है एक्सपोर्ट में तो फायदा है अब मैं कितने दूँगा 75 रुपे तो अगर रुपी जो है अगर रुपी डेप्रीशेट हो रहा है अगर रुपी डेप्रीशेट हो रहा है या मैं लिकता हूँ कमजोर हो रहा है अगर रुपिया कमजोर है तो एक्सपोर्ट में फायदा export में फायदा और import में import में नुकसान loss import में नुकसान अगर रुपिया मजबूत if रुपी is appreciating अगर रुपिया appreciate हो रहा है तो export में नुकसान export में loss और import में फायदा import में फायदा ठीक है import में आपको फायदा होगा clear होगे ये बात तो अगर आज तो ये बात होगे और तीसरी बात होगे increase borrowing अगर मैं borrow ज़्यादा पैसे कर रहा हूँ suppose मैं borrow कर रहा हूँ मैं loan ले रहा हूँ America से ले रहा हूँ France से ले रहा हूँ ताकि मैं कोई चीज़ खरीद सको जैसे एक example है माल लीजे टाटा ने एक नई गाड़ी लॉंच करी टाटा हैरियर टाटा ने एक नई गाड़ी लॉंच करी टाटा हैरियर अब टाटा हैरियर की reviews बहुत अच्छे है सब कुछ इच्छा चल रहा है ठीक है तो लोग क्या है लोग उस गाड़ी को की डिमांड बहुत कर रहे है अब जब लोग डिमांड बहुत कर रहे है तो obviously हर व्यक्ति के पास तो इतना पैसा होगा नहीं 15-20 लाग रुपए के वो खरीद सके तो people are taking loan लोग loan ले रहे है ताकि वो क्या करें वो उस गाड़ी को खरीद सके बोरो कर सके फोर्थ है due to fiscal stimulus यह हो गया पहला चौथ है बात कर रहे है due to fiscal stimulus fiscal stimulus का मतलब है अगर सरकार expenditure ज़ादा कर रही है सरकार expansion कर रही है सरकार दबा के पैसा खर्च कर रही है infrastructure बढ़ा रही है तो हम demand ज़ादा कर रही है similarly अगर हमारी economy grow कर रही है money supply बढ़ रही है loan लेना असान है easy to take loan easy to take loan अगर loan लेना असान है अगर loan लेना असान है तो क्या होगा if it is easy to take loan that means demand will rise demand बढ़ जाएगी if it is easy to take loan demand will rise so these are the causes of demand pull inflation demand pull inflation, यह सारे demand pull inflation के causes cost भढ़ रही है आज माह आपने सुना होगा car महंगी हो रही है क्योंकि car इसलिहें महंगी हो रही है क्योंग चिप आती है semiconductor chips आती है उसकी price बढ़ रही है, raw material की price बढ़ गई, ठीक है, उसके अलावा क्या हो गया, raw material की price बढ़ गई, लोगों ने जमाख खोरी करनी है, काला बजारी करनी शुरू कर दी, जैसे माल लीजिए, प्याज है, अब लोगों ने प्याज की काला बजारी शुरू करनी शुरू कर दी, तिससे क्या ओर है, आर्टिफिशली प्राइज इंक्रीज हो रही है, तीसरा, डिफेक्टिव सप्लाइज चेन, डिफेक्टिव सप्लाइज चेन मतलब आपका ट्रांस्पोर्ट सिस्टम भाथ खराब है, इंफ्रस्ट्रक्चर खराब है, वेस्ट बैंगॉल से गुजरात यसे प्राबलम क्या हो गई, कि गुट्स टाइम पे नहीं पहुंच पा रहे है, इसके उनकी प्राइस बढ़ रही है, सरकार ने टैक्स बढ़ा दिये, तो जो चीज पहले 100 रुपय की आती थी, अब 120 रुपय की आ रही है, तो उसकी प्राइस बढ़ गई, आपकी करेंसी हो रही है, अगर आपकी करेंसी डेप्रीशेट हो रही है, अब इंपोर्ट कर रहे हो, तो आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है, तो अब इंफलेशन जादा हो गया, क्रूड ओयल में फ्लक्ट्वेशन हो रहा है, अगर पेट्रोल की प्राइस बहुत जदा बढ़ जाएगा, जैसा अगर माल लीजाज क्रूड ओयल की प्राइस इंक्रीश हो गई, तो रेलवे का जो पैसेंजर फेर है, वो इंक्रीश कर दिया जाएगा, फ्रेट जैसे जैपूर से बॉंबे को इक गोड़ साब भेज रहे हो, लेकिन पैट्रोल की प्राइस बढ़ दालें के प्राइस बढ़ गए, बहुत जदा बारिश हो गई, बाड आगी सब को दूब गया, तो प्राइस बढ़ गए, यह माल लीजिए, कीड़े लग गए, जैसा भी लोकस्ट अटाक हुआ था, आपको पता होगा, वेस्टन राजस्थान में, गुजरात में, टिड़ जाएगी, तो क्या होगा, लोन लेना महेंगा हो जाएगा, अब अगर लोन लेना महेंगा हो रहा है, तो ओव्यस सी बात है, यह सपोस करो, यह है टाटा कंपनी, अब टाटा कंपनी को अपना एक प्लांट लगाना है, अपने प्लांट लगाने, फैक्टरिया लगानी है, म इंट्रेस प्राइज अगर लोन पर बढ़ गई तो गाड़ी की जो प्राइज है कार की जो प्राइज है वह भी इंप्रीज हो जाएगी इस आपको पता होगा दिवाली के आसपास दिवाली के आसपास क्या होता है वर्कर्स के डिमांड बढ़ जाती है लोग अपने घरों में सफाइयां करवाते हैं समान की जो तरह शिफ्ट करना होता है उसके अलावा सबसे बड़ी बात एसी एसी की सर्विस जो है वो समर में उसकी सर्विस बहुत ज़्यादा जरूरत व जाए उसको हम बिल्ट इन इंफलेशन कहते हैं यह बात तीन तरह के इंफलेशन थे वापस रिपीट कर रहा हूं डिमांड पूल इंफलेशन जब एग्रिगेट डिमांड एग्रिगेट सप्लाय से ज्यादा हो जाए उसके पीछे कारण हो सकता है कि अगर लोगों के पास नौकरियां है तो वो डिमांड ज्यादा करेंगे अगर रुपी डेप्रीशेट हो रहा है तो एक्सपोर्ट करने पर एक्सपोर्ट करने पर आपको पैसा ज्यादा मिलेगा इंक्रीज बॉर्विंग अगर आप लोन लोगे और इंट्रेस्ट रेट कम है लोन लेने पर प्रेस्टेट पर तो अव्यस्ति डिमांड बढ़ जाएगी तो इस इस डिमांड पूल इंफलेशन मतलब डिमांड का इता रिलेशन नहीं है लेकिन रॉ मटिरियल की प्राइज बढ़ गई इसने प्राइज बढ़ गई होडिंग ब्लैक जुझा मार्केटिंग हो रही है काला बजारी हो यह उससे क्या हो रही है इसक्सिक्रक्ट काम हो नहीं है तो पैसा बढ़ जाएगा अगर्ण हो जाएगा तो बढ़ जाएगी चीज़ों की एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आ जाती है यह आप से एक्जाम में बिल्कुल पूछा सकता है कि वाट इस को इंफलेशन का मतलब वह जिसमें फूड और एनरजी आर्टिकल्स को इंक्लूड नहीं किया जाता है उसको इंफलेशन कहते है अब इसके पीछे मैं को इस रीजन बदाता हूं यह को इंफलेशन क्यों भारत सरकार ने इसको मेजर करना शिरू किया भारत सरकार को ऐसा लगा कि हमारा इंफलेशन बहुत जड़ा बढ़ जाता है या बहुत इंफलेशन अब इसके पीछे कारण क्या है तो जब कारण पता चला तो पता चला कि सबसे ज्यादा जो इंडिया में प्राइज इंक्रीज होती है वह होती है फूड आर्टिकल की वज़ा से और दूसरा एनर उसके साथ साथ में आपके जाब फूड प्राइज इंक्रीज होती है उनकी वज़ा से यह प्रॉब्लम होती है उनको लगा उनके सामने रिजल्टा है कि वह इंफलेशन था इसके जादा होता है तो जब उन्होंने एक काउंट किया तो उनको मज़ा आ गया यह देखके कि अरे अगर हम फूड और फ्यूल प्राइस को अलग रखें तो जो हमारे सामने कि धने क्षार स्थो फैसे इस पुरिंट क्लिया हो सुब सकते हैं के थोड़ा सा ही तकी आधा जादा करें मतलब जैसे मालो हल्का फुलका प्राइज इंक्रीज हो गया तो आर्बी चाहती है कि लोग और डिमांट करें थोड़ी सी और इंफलेशन बढ़ सकता है वी है वस्कू लाइक इसका इसका एक्जाम्पल एपको लेता हूं जैसे फॉर इंपल हाँ इसे मालो की दिवाली का एक्जाम्पल ले लते हैं दिवाली पर clothes लोग नए खरीदते हैं अब clothes obvious से पता है कि दिवाली तक लोग कपड़े ज़दा खरीदेंगे फटाके ज़दा खरीदेंगे मिठाई ज़दा खरीदेंगे तो हलकी फुल की prices increase हो गई जो shirt पहले 1000 रुपए के आती थी अब मालो 1100 की आ रही है तो हलकी फुल की price increase हो गई अब मालो 100 हलकी फुल की price increase हो गई तो RBI ने का क्या काम करते है loan जो है जो loan है जो अगर लोग loan लेना चाहें तो loan को थोड़ा सा और कम कर देते हैं interest rate ताकि लोग और demand कर सके इसको best example देता हूँ आप सब को पता है कि दिवाली से पहले धंतेरस त्योहार आता है जिसमें लोग नए नई चीज़ें खरीते हैं new car कई लोग नए घर भी खरीते हैं new house new property अब आर्वे को पता है कि यार जो अच्छा खासा व्यापारी है चोटा मोटा व्यापारी से लेके बड़े व्यापारी तक सब इसी सीजन में कमाते हैं दिवाली से new year के बीच तो उन्हें का एक काम करो लोन जो है ना उस पर जो इंट्रेस्ट आप चार्ज करते हैं बैंक्स उसको तुरह सा कम कर रहते हैं मतला हाउसिंग लोन अगर पहले 5% इंट्रेस्ट पर मिल रहा है तो अब एक काम करो साड़े 4 % इंट्रेस्ट पर दे दो ताके लोग डिमांड जादा करें ताकी कं具 ये में यह बोले की ठीक है हम थोड़ा से इंट्रेस्ट कर रहें पॉलेसीर हैं को इक्नांगी ग्रोफ सेंग嘛 तैको आउड़ा से कम उसमखर इंट्रेसateurs रखेंगे ताकर ल लोग ज़ Government इसको भी पढ़ लेते हैं अगें पेरी वरी इंपॉर्टेंट फोर एक्जाम पॉर्टेंट फूर्ट इंपॉर्ट इंपॉर्टन फूर्टेंट थे सबसे पहले बात करता है depression शब्द की यह वो वाला नहीं है कि UPSC qualified नहीं होता तो क्या होगा यह वो depression नहीं है depression का शब्द का मतलब है which is sustained which is sustained long term which is sustained long term downturn in economic activity downturn in economic activity वापस समझेंगे इसको एक ऐसी situation एक ऐसी situation जो एक तो continuous है sustained का मतलब होता है जो continuous है जो long term है काफी समय से साल बर हो गया दो साल हो गया धाई साल हो गया जिससे economy में depression है मतलब demand कम है लोगों के पास पैसा नहीं है लोग पैसा खर्च नहीं करना चाहते है क्योंकि उनको सेफ करना है क्योंकि अभी जो है पीपल नोट डिमांड ने बेस्ट एक्जाम्पल इस दूरिंग कोविट टाइम कोविट टाइम में डिप्रेशन था आपको याद हो 2008 में जो सब प्राइब क्रैसि ती दो जार आट से लेके दो हजार बारा तेरा तक जो सब प्राइम क्राइस थी दिस दा पर्फेक्ट एक्जाम्पल अव डिप्रेशन जहां पर लोगों के पास पैसा नहीं है लोग डिमांड ही नहीं करने सप्लाइए जो है वह है लेकिन लोग पीपल नोट डिमांड निंग कोविड में ऐसा ही ता काफी दोगों की नौकरिया चल यह कुक्त द इस को रहुआ अरैंड देक्ट लेक्टा रफलेशन ता रेफलेशन क्या होता है इसको भी देख लएते हैं रादल प्रक्वल्यां येरा तर अ एक्ट दुमिलेटिंग subject सुमिलेटिंग इकनोमी it is an act of stimulating economy after a period of after a period of economic slowdown after a period of economic slowdown देश में economic slowdown है देश में economic slowdown है अब सरकार कुछ step ले रही है जिससे economy में थोड़ा सा expansion हो expenditure government कर रही है जिससे लोगों को नौकरियां मिले ठीक है production जादा हो रहा है ताकि demand generate की जाए जिस इस called as reflection जैसा भी कोविड टाइम में हुआ कोविड टाइम में भारत सरकार ने एक नई policy launch करी आत्म निर्भर भारत उससे क्या हुआ लोगों को नौकरियां मिले लोगों को पैसा मिला और economy को वापस track पर लाया जा रहा है उसे हम कहते हैं रिफलेशन क्लियर हो गई इस इस कॉल्ड एस रिफलेशन क्लियर नेक्स्ट है नेक्स्ट इस स्क्यूफलेशन स्क्यूफलेशन क्या है इसको भी देख लेते हैं जहां पे जहां पे कुछ चीजों की कुछ चीजों की price rise हो जाती है बाकी चीजों की price same रहती है when there is when there is rise in price of some items when there is rise in price of some items while price of other items while price of other items remain same this is the situation of skewflation मतलब जहां पे कुछ चीजों की price increase हो रही है और बाकी चीजों की price same है जैसे दिवाली के आसपस जो मिठाई होती है उसकी prices बढ़ जाती है ठीक है उसी के आसपस जैसे आप और example ले लो कि जैसे शादियों का season होता है तो hotels की prices कुछ समय के लिए बढ़ जाती है शादियों का season होता है तो band वाले की prices थोड़ी सी बढ़ जाती है तो कुछ चीजों की prices बढ़ जाती है बाकी चीजों की prices same रहती है जैसे मान लिए कोई seasonal fruit है उसका वो particular season में ही आता है तो उसकी prices बढ़ जाती है लेकिन बागी fruits same रहते हैं This is skewflation Clear हो गया Next बात कर लेते हैं Stackflation तो मैं आपको अच्छे समझाऊँ क्योंकि यह तो बहुत important term है Next is bottleneck inflation Next है हमारा bottleneck inflation bottleneck inflation bottleneck inflation क्या है इसको भी देख लेते हैं What is bottleneck inflation bottleneck inflation मतलब इसको हम क्या कहते हैं जहाँ पे supply fall supply fall drastically drastically but demand remain same but demand remain same इसका भी best example में आपको देता हूँ जैसे देखो अभी covid था थलका सा सरकार ने covid में ढील दी थोड़ा सा lockdown खुलना शुरू हुआ और पता चल दा कि मसूरी में मसूरी है या मालो नैनी ताल है वहाँ पर tourism को allowed कर दिया है वहाँ पर tourism को allowed कर दिया है तो क्या हो गया एकदम से सारे लोग पहुंच गए मसूरी नैनी ताल भूमने तो वहाँ पर होटेल्स की जो supply थी होटेल्स जो थे वो सारे occupy हो गए या जैसे new year आता है तो लोग इदा तर भूमने चले जाता है दुबई चला जाता है कोई भूमने चले जाता है कोई कश्मीर चला जाता है दिमांड तो लगाता सेम है दिमांड बढ़ भी रही है लेकिन supply एकदम से गिर गई या इसका एक और example बहुत अच्छा हो सकता है जैसे मान लो onion की डिमांड है प्यास की डिमांड बहुत जद है एकदम से क्या हुआ कई पर मान लो जैसे किसानों ने जाम कर दिया या मान लो लोगों ने पट्रियों पर बैट गए जाके अब उससे क्या और है ट्रेन आई नहीं पारी इस जगह पे supply नहीं पहुँच पारी या मान लो जो road सेवा है road सारी टूटी भी है बस वालों ने स्ट्राइक कर दी तो supply एकदम से गिर गई this is called as bottleneck inflation ठीक है this is called as bottleneck inflation अब एक और क्या एक दो चीज़ें और है एक होता जैसे inflation tax एक और टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है that is inflation tax inflation tax का क्या मत्तल है what is inflation tax due to price rise wage increase as wage increase tax on this increase more revenue for the government क्या हुआ price increase हुई आप किसी चीज़ की price increase हो रही है wage लोग बोलेंगे भई अपने employees से सर्व जो डाल है उसके price बढ़ रहेंगे यह हूं के price बढ़ने petrol नहेंगा हो गया हमारी भी salary बढ़ाईए ठीक साब salary बढ़ा दी तो लोग जब salary बढ़ेंगे तो tax जो है लोग ज़ादा pay करेंगे government को तो government की income बढ़ जाएगी that is inflation tax example लेते हैं माल लोग एक व्यक्ती है X नाम का यह रह रहा है मुंबई में अभी इसकी salary है एक लाक रुपे महीना वन लाक रुपी पर मन्त इसकी salary है अब वहाँ पर rent की price बढ़ गई food की price बढ़ गई transport की price बढ़ गई ठीक है और उसके लाब पेट्रोल की prices बढ़ गई तो इसना अपने employee से का कि सर मेरी तंखा थोड़ी बढ़ाई जाए इसके employee ने इसको डेड़ लाक रुपे पर मन्त देना शुरू कर दिया तो पहले इसकी income बारा लाक थी अब इसकी income कितनी होगई अब इसकी income होगई अठारा लाक तो obviously ये tax ज़ादा पे करेगा अठारा लाक पे तो सरकार की income बढ़ जाएगई that is inflation tax नेक्स्ट है हमारा जो टर्म है that is inflation premium अगला जो हमारा टर्म है that is inflation premium inflation premium क्या होता है इसको भी देख लेते हैं what is inflation premium inflation premium क्या है inflation premium means जहां पे bonus brought by inflation to borrowers real interest rate nominal interest rate adjusted to inflation इसको अभी नहीं इसको यहां नहीं पढ़ेंगे इसको मैं आपको borrower और जो डेटर और क्रेटर होता है अभी इसको भूल जाओ अभी के लिए इस concept को भूल जाओ इसको इफेक्ट आफ इंफलेशन में और सही से पढ़ेंगे next है हमारी पास inflation spiral inflation spiral next जो माले टर्म दर इस inflation spiral inflation spiral sorry inflation spiral inflation spiral का मतला एक जाल जैसा इसका मतला when wage press price up when wages press price up when wages press price up prices pull wages down prices pull wages down बहुत simple सा concept है आज मेरी तनका 50,000 रुपए आज मेरी तनका 50,000 रुपए तो अब और बहुत सारे लोग की माल लो एक society है एक society वहां 100 रहते हैं 100 people रहते हैं सबकी तनका 50,000 रुपए से जादा है तो obviously वो demand जादा करेंगे अब जब वो demand जादा करेंगे तो क्या होगा demand supply से जादा हो जाएगी इससे prices increase हो जाएगी चीजों की और कुछ चीजों में prices इतनी जदा increase हो जाएगी कि उनकी जो wages है वो उतनी sufficient नहीं होगी कि उस increase price को afford कर सके वापस समझेंगे इसको वापस समझेंगे इस term को inflation spiral को sorry spiral को माल लो एक society है यहाँ पर 10 लोग रहते हैं 10 people रहते हैं यह असान ले लते हैं थोड़ा दस की जगे 5 ले लते हैं A B C D E यह 5 लोग रहते हैं A की तनका 50,000 है B की तनका 70,000 है C की तनका 80,000 है D के तनका मालो 60,000 है E की तनका मालो 90,000 है ठीक है अब यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर एक यह society पास लो रहते हैं अब इस society के मालिक ने बोला कि हमारे पास तीन flats खाली है त्री flats vacated है आप में से कोई चाहे तो इन flats को खरीद सकता है monthly जो आपको monthly जो आपको rent पे करना है या premium पे करना है वो इसका 10,000 है अब इस monthlys का 10,000 है तो यह सब afford कर सकते हैं इन पांचों ने बोला कि हमें यह flat चाहिए लेकिन अविलेबल flat तीन ही है तो अब क्या हो रहा है इस flat की price increase हो गई इस flat की price increase हो गई इतनी increase हो गई कि यहाँ पर मालो 15 लोग और आ गए इसी society में और सबकी तनका 10,000 रुपए से जाता है तो finally क्या होगा है flat की जो कीमत है वो 70,000 हो गया या मालो 90,000 हो गया अब आप वापस क्या बोलोगे अपने employee से सर कुछ पैसा बढ़ाओ ना तो वापस पैसा बढ़ जाएगा लेकिन उससे effect क्या होगा यह 60,000 हो गई इसकी 80 हो गई इसकी 90 हो गई इसकी एक लाक हो गई for example लेकिन अब जैसे वापस हो गई तीन flat है तो price लगातार बढ़ती रह कि क्या भारत इस्टाइक फ्लेशन की situation झेल रहा है इस्टाइक फ्लेशन का situation क्या होता है पहले मैं आपको यह समझा रहता हूं फिर आपको आप मुझे बताइएगा इस्टाइक फ्लेशन का मतलब है जब demand जादा है जब GDP low है और unemployment भी जादा है unemployment भी जादा है अब यह तो खरगरबडबात हो गई और economy में economy में क्या हो रहा है सरकार की जो government policies है वो भी बहुत खराब है कभी ऐसा हो सकता है कि demand जादा हो और unemployment भी हो low GDP भी हो बहुत डिमांड जादा होने से इंफ्लेशन होगा economy में growth बढ़नी चाहिए लेकिन क्या इंडिय inflation का सबसे बैस्ट example है petrol की prices increase होना कि petrol प्राइजेज इंक्रीज होना अगर petrol की प्रैजेज होना अगर पेट्रोल की डिमांड हमेशा जादा रहेगी भारत जैसे देश में तो हमेशे जादा रहनेवाली है क्योंकि population इतनी ज्यादा है अब पेट्रोल जो एंडिया में पढ़एगा विश्रीन आउनलियुटरी में आयो हो रहे हैं। कि औसक्राद नहीं को नोंब हो तो अल्टीयूं कोvin केसे प्रणीक प्रेश kon adapter यहीं है। सारकार की भी आज़ाइएट कोई पॉल सी नहीं है साथ घ्रम के ब्हुत से ख काम कर रहा हुआ है तो यह स्टक्फ्लेशन का Punch इंफ्लेशन होता है जीडीपी घटती है अनिम्प्लाइमेंट जो होता है वह बढ़ता है गवर्मेंट पॉलिसी पूर हो जाती है तो सब कुछ नेगेटिव हो रहा होता है देश के लिए अब अगर एक सवाल आप से पूछे सकता है कि भारत में करेंटली इंफ्लेशन क्यों है वाय देर इंफ्लेशन इंडिया तो देखिए सबसे पहली बार तो फूड इंफ्लेशन भारत में सबसे ज़्यादा है और खाना थो हर व्यक्ति को चाहिए सस्टेन करने के लिए तो एग्रिकल्चर डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा है गल्टी से भी बारिश थोड़ी उपर नीच हो गई कई जादा हो गई या कुछ कम हो गई तो सीधा एफेक्ट अग्रिकल्चर पर पढ़ता है उस सीधे एफेक्ट से क्या होता है काफी सारे एक जगाओं पर प्रडक्शन कम हो पाता है और बहुत बड़ा रीजन है वह बहुत बड़ा रीजन क्या है वह ब पर हेक्टेयर लांड अविलेबल जो है पर हेक्टेयर लांड अविलेबल जो है वो कम है पर हेक्टेयर अविलेबल जो लांड है वो कम है ठीक है अब पर हेक्टेयर लांड अविलेबल कम है पॉपुलेशन ज्यादा है इस वज़े से क्या हो रहा है इस वज़े से जो लांड अब क्या होता है दिए हैं फसलों पर प्रड़क्शन जलदी से यूट्रोफिकेशन की समस्य जनरेट होती है यूट्रोफिकेशन क्या होता है जब केमिकल्स जो हैं वह पानी में चले जाएं और देचल ऑसे पानी में जो oxygen है biological oxygen demand अगर गिड़ जाए तो उससे पानी में रहने वाले जो जानवर हो जाते हैं उनकी सब्वोकेशन से death हो जाती है तो यूट्रोफिकेशन क्या है यूट्रोफिकेशन प्रब्लम जब आप cœur में पानी जब जाता है शीटोगों में चलता है उससे जीओ हो जाता हissä इससे पानी में जो oxygen है वो कम हो जाता है जिससे काफी सारे जानवरों की death हो जाती है फिर global food prices पर भी बहुत जाए dependence है कुछ ऐसे prices होते हैं जो internationally determined food prices के this is again a big reason भारत import बहुत करता है pulses especially अब अगर pulses की prices हो क्योंकि pulses भारत में production produce इतनी नहीं होती उसके लिए water काफी चाहिए होता है और उसके लावा भारत में pulse produce pulses करने वाले कुछ ही स्टेट से महाराश्क्रा मध्यप्रदेश है तो जब इतना ज़्य इंपोर्ट होगा तो obviously prices जदा हो जाएंगी फिर artificial scarcity black marketing काला बजारी black marketing और holding जो है वो काफी जदा है इंडिया में थोड़ा सा भी price क्या करो जमा खोरी कर लो काला बजारी कर लो तो अपने आप चीजों की prices बढ़ जाती है अब एक और हम टॉपिक पढ़ेंगे फिर effects of inflation अच्छा अभी तो है अभी तो हमारे पास है टाइम थोड़ा सा फिलिप्स एक एकनॉमिस थे उन्होंने ये बात बोली कि inflation और unemployment में इनवर्ड रिलेशन्शिप है मैं आपको सिंपल करके समझाता हूं यह माल लो कि inflation inflation और employment के बीच में inflation और employment के बीच में direct relation है आप यह माल लो inflation और employment के बीच में direct relation है आप यह माल लो चलो direct relation कैसे है inflation और employment के बीच में यह समझ लेते हैं अगर inflation जादा होगा inflation जादा होगा तो demand जादा होगी demand जादा होगी तो production जादा करना पड़ेगा production जादा हुआ तो obviously बात है investment जादा करना पड़ेगा investment जादा हुआ तो employment जो है employees जादा चाहिए होंगे तो employment बड़ेगा this is the reason एक जैंपल लेते हैं suppose करो एक coaching institute है only is only is के पास अभी दो रूम है पर example कहीं डेली में इनके पास दो रूम का एक center है अब इस दो रूम की capacity है कि यहां पे 200 बच्चे आ सकते है master अब बताच चलता है कि शुवम सर यहां पर एकनौमी पढ़ा रहें अपने मूम यहां पर एकनौमी पढ़ा रहा है अब इकनौमी पढ़ाने की वैज़े से यहां पर काफी जदा बढ़ गई और यहां पर मानलों हो गए 800 बच्चे 800 स्टूडेंट्स हो गए अब 800 स्टूडेंट्स हो गए तो इसका मतलब क्या है डिमांड ज्यादा हो रही है तो इनको फर्दर इंवेस्टमेंट करना पड़ेगा अब इनके बास दो रूम है अब इनको six rooms और चेह रूम और चाहिए और इन 800 बच्चों को एकोमडेट करना है तो जब चेह रूम हो गए और 800 बच्चों अब 800 बच्चों को एक टीचर तो पढ़ा नहीं सकता हिस्ट्री का पॉलिटी का जेगरफी का तो आपको और टीचर चाहिए होंगे तो फिलिप सहाब यह कहते है लेकिन यह शौट रन तक सही है शौट रन तक सही है क्यों क्यों कि जैसे ही एंप्लोयमेंट बढ़ेगा वापस क्या होगा लोग डिमांड जादा करनी शुरू कर देंगे मानलो पहले पहले इंस्टिडूट्स में पढ़ाने वाले पांच ही टीचर थे तो तो ठीक है अब पांच टीचर है पर टीचर को मानलो दस किलो चावल चाहिए था तो अराम से पचास किलो चावल टोटल है चाहिए और सप्लाय जो चावल की है वह हंड्रेड केजी है मानलो ओरल मार्केट में अब क्या हो रहा है अब पंदरा टीचर हो गए पंदरा टीचर हो गए हर किसी क तो दस किलो चांवल है, मतलब अब चाहिए 150 kg चांवल, और चांवल अविलेबल कितने हैं, 100 kg चांवल अविलेबल हैं, तो क्या होगा, prices rise होनी शुरू हो जाएगी, फिर क्या होगा, prices rise होते ही, फिर supply, inflation बढ़ जाएगा, तो यह inverse relationship को शो करता है, employment और inflation की, तो philips curve, starting में तो भी बहुत successful रहा, लेकिन long run में philips curve गलत प्रूव हो गया, long run में philips curve गलत प्रूव हो गया, क्योंकि inflation और employment का direct relationship है, लेकिन short run में, जैसे ही employment बढ़ेगा, prices फिर rise हो जाएगी, फिर employment बढ़ेगा, फिर prices rise हो जाएगी, so this is the reason with philips curve, why it is not that successful, अब एक चीज़ और पढ़ लेते हैं, inflation targeting क्या होती है, inflation target मतलब क्या होता है, सरकार जो है, सरकार RBI से consult करके हर 5 साल में inflation को target करती है, जैसे currently भारत सरकार का target है, inflation को लेके 4% plus minus 2%, मतलब minimum 2% inflation होना चाहिए, और maximum 6% तक inflation जा सकता है, तो inflation जो है, minimum इस range में होना चाहिए, 2% to 6%, this is the target set by government of India, कि भाई जो inflation है हमारा, वो 2% से लेके 6% के बीच में रहे, तो हम खुश है, मतलब ऐसा भी नहीं हो जाए, कि बिल्कुल 2% से नीचे गिर जाए, वो तो फिर बहुत खतरनाक बात हो जाएगा, भी डिमांड ही नहीं है, एकनॉमी में रिसेशन आ जाएगा, वहीं, अगर 6% तक जा रहा है, तो भी सही है, कोई प्रॉब्म में लिए कि उससे जादा अगर होता है, तो इसका मतलब क्या है, प्राइस बहुत जदा राइस हो रही है, तो इसलिए, इसलिए, एक वो कर दिय रेंज बना दिया, 2% से 6% तक, clear, this is inflation targeting, अब बात कर लेते हैं, last हमारा topic है, who measure inflation in India, चलिए अपर इसको next class से लेंगे, यह थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, WPI, CPI, differences जो हमारे अलग-अलग तरीके के हैं, इनको हम next class बसंदा, तो inflation chapter का part 1 हम लोग discuss कर चुके हैं, जिसमें हमन inflation पढ़ा, deflation पढ़ा, disinflation पढ़ा, types of inflation पढ़े, on the basis of causes, on the basis of intensity, कुछ terminologies भी पढ़ी, inflation से जुरती भी, skewflation, reflation, stackflation, apart from that, inflation targeting में हमने देखा 4%, 2% से 6% के बीच में, अब अगर आप से पूचा जाए, कि who measure inflation in India, तो inflation को measure कौन करता है, तो देखिए, inflation को measure दो तरीके से किया हो सकता है, एक तो होता है, आपका wholesale price index, that is called as WPI, एक तो हमारा होता है, wholesale price index, जिसको हम कहते हैं, WPI, मैंने आपको याद हो, तो पूरा एक chain समझाया था, कि wholesale price, wholesale क्या होता है, और consumer price क्या होता है, या अगर आपको याद हो, तो मैंने आपको समझाया था, अगर आपको नहीं भ का मतलब होता है सबसे पहले सपोस करिए कि कहीं पर भी कहीं पर भी कोई गुड्स बनते हैं जिसे यह मान लो एक यह फैक्टरी में गुड्स बने इस फैक्टरी में गुड्स बने तो सबसे पहले इस फैक्टरी में गुड्स बनाए अब इस गुड्स को खरीदने वाले हो सकत है चार या पांच बड़े सेलर्स हों जिनको हम कहते हैं होल सेलर्स जो डिरेक्टली गुड्स फैक्टरी से खरीदते हैं इनको हम कहते हैं होल सेलर्स फिर जो यह होल सेलर्स होते हैं यह छोटे-छोटे रीटेलर्स को अपने goods बेचते हैं जैसे एक मालो कि यहाँ पर यह एक factory है जो soap manufacture करती है साबुन बनाती है यह factory अब यह साबुन बनाने वाली factory ने सबसे पहले wholesalers मतलब यह मालो factory जो है इंडिया के 4-5 जगों पर दिल्ली में है, बॉम्बे में, गुजरात में है चन्नाई में है, मध्यप्रदेश में अब यह factory है यह 5 जगों पर साबुन बनाती है और उस particular state में 3-4 बड़े-बड़े wholesalers हैं जो उस factory से माल खरीते हैं, goods खरीते हैं और पर छोटे-छोटे जो retailers हैं उनको यह भेजते हैं फिर यह retailers से हम प्राइसस साबुन खरीते हैं ऐसा नहीं होता है हमें माल लो 5 लक्ष घरीदने है या 5 जो हमें माल लो पीयर्स साबुन या डव साबुन खरीदने हैं तो हम सीधा फैक्टरी नहीं जाते हैं वह इसा नहीं होता हम क्या करते हैं हम हमारे रिटैलर से खरीटते हैं अगर हमें फॉल से प्राइस पे खरीते हैं अगर हम लोग डी मार्ट जा सकते हैं जाड़ होल सेलर वो एक बड़ा होल सेलर है ठीक है तो इस तरह से we can purchase तो wholesale price index की जो numbers होते हैं इसको कौन release करता है इसको release करता है Minister of Commerce and Industry भारत अपना inflation जो था पहले वो wholesale price index की basis पे नापता था कि कितने wholesalers जो हैं वो factory से goods करीद रहे हैं उसके basis पे inflation को नाप लो लेकिन 2014 में 2014 में एक बात समझ में आई या RBI को कि अगर हम WPI के basis पे inflation को count करेंगे तो उसमें एक problem क्या हो सकती है उसमें यह problem हो सकती है मान लिजे किसी wholesaler ने goods खरीद लिए लेकिन goods खरीदने के बाद में उसको consumer खरीद ही नहीं रहा तो actual consumer ने तो उसको consume ही नहीं करा ना वो तो सिर्फ बना और factory से सीधा wholesaler के पास आ गया और वहीं रखा हुआ है तो 2014 में RBI ने कहा कि नहीं अगर हमें inflation measure करना है accurate inflation जानना है demand supply के basis में तो हमें CPI के basis पे inflation count करना पड़ेगा मतलब जो end customer consumer जो खरीद रहा है उसके basis हम count करेंगे अब इसको release जिस ने किया very important यह exam point office बहुत important है तो देखिए सबसे पहली जीज़ WPI जो होता है WPI inflation किस पर measure करता है WPI inflation measure करता है total commodities जो produce हुई है जो purchase हुई है through wholesale level wholesale level वहीं CPI जो measure करता है वो retail level पे या consumer level पे goods को measure करता है published by office of economic advisor और यहाँ पर CSO के त्वारा इसकी rank इसके जो measures है वो publish होते है wholesale price index का एक और बहुत बढ़ा लेक्यूना था कि यह सिर्फ goods को measure करता है वहीं CPI जो है goods and services दोनों को count करता है this is the big difference तो wholesale में सबसे पहला transaction है तो इसमें inflation इतना accuracy के साथ नहीं आ सकता consumer price index is the final stage तो यहाँ पर पता सुर जाता है कि कि ने goods consumer खरीद रहें तो यह फाइनल स्टेज है transaction की यहाँ पर प्राइजेस पेड कॉन करता है manufacturer wholesaler और यहां consumer price index में consumer pay करता है wholesale price index में obviously commodities जादा होती है क्योंकि wholesale level पर होती है तो अव्यस बात है कि यहां पर commodities हर quantity को consume किया जाएगा retail level पर retail level पर rural basket और urban basket अलग-अलग हो सकती है यहां पर manufacturing goods को cover किया जाता है consumer price index में आपके हर तरह के जो consumer जिनको चीज़ों को पसंद करता है उनको लेता है education, transportation, recreation, housing, medicine, everything wholesale price index का जो base year है वो 2011-12 है वहीं जो CPI का जो base year है that is 2012 तो यह आपको ध्यान रखना है कि भारत पहले wholesale price index को measure करता है लेकिन CPI को अब as a data use करता है although अभी भी wholesale price index और CPI दोनों की ही rankings generate होती है एक मैं आपको और इसमें चीज़ों परता हूँ कि जो weightage है वो अलग-अलग चीज़ों से manufacturing goods का अगर मैं यहां बात करूँ manufacturing goods का जो weightage है वो सबसे जादा है वो around 65% है 65% weightage manufacturing goods का है वहीं fuel and power fuel and power जो है उसका weightage around यहां पे 14% 14% weightage जो है वो fuel and power का है और उसके लावज प्राइमरी आर्टिकल है प्राइमरी आर्टिकल मतलब जो basic raw material form में होते है प्राइमरी आर्टिकल का जो measure है वो rest of the 21% है वहीं consumer price index की बात करूँ सबसे ज़्यादा यहां food का है food का weightage सबसे ज़्यादा है that is 46% 46% food का weightage है housing housing यहां पे around 10% है मैं आपको highest वाले ही बता रहा हूं उसके अलावा mist और बाकी जैसे clothing है और आपके जो producers होते हैं जो production करते हैं उनका जो price index है that is producer price index means average change in price of goods and services because of their production this is called as producer price index मतलब जो producers price determine करते हैं उसे हम कहते है producer price index इन दोनों के बीच में difference देख लेता है सबसे पहले इनके बीच में difference देख लिया जाए WPI और PPI यह मैंने लिख दिया WPI यह मैंने लिख दिया capture price changes through bulk transactions through bulk transactions through bulk transactions bulk transactions पे prices को include किया जाता है including distribution cost distribution cost distribution cost production cost दोनों इसमें शामिल होती है मतलब bulk level पे जो prices में changes होते हैं through production जिसमें distribution cost और transportation cost दोनों या production cost इंक्रूड होती है वहीं इसमें क्या होता है PPI में क्या होता है यह देख लेते हैं PPI में कौन कौन सी चीज़ों को cover करते हैं जैबरेडरेजर चंगें प्रीस मेराख़जर के रावेजर प्री מתasto मेरेडरीश गैणिगे न प्रीस मेरेश in प्रीस से रिधर भैजरेट अ दाफ्य। प्रीजर से अर दोदेडेटर गा़ução musi आजरेटर पे वाड़वाई प्राद्opesरोग की OP टाक्स इसमें शामिल नहीं होता ये धिहान रखना है पीपी ऐई में सेकंड चीस वर इस इत्वर सेकंड डिफरेंस बिविए और टॉपी ऐई ओर पीपी ऐई में जो सेकंड डिफरेंसे वाट लुपी ऐई जो हता है डाज नौट कवर सर्वेसेस does not cover services, इसमें services को cover नहीं किया जाता वहीं CPI में PPI include services services को include करते हैं इसमें, तीसरा difference तीसरी चीज क्या है तीसरी चीज है यहाँ पे यहाँ पे trading के विसाब पे trading के हिसाब से valuation होता है weight of an item weight of an item weight of an item is calculated is calculated weight of an item is calculated on net traded value net traded value वहीं यहाँ पर क्या होता है it is derived from supply it is derived from supply, यह supply से derived होता है it is derived from supply ठीक है इसको क्वोन पब्लिश करता है इसको किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है यह भी देख लेता है published by whom it is published by office of economic advisor office of economic advisor office of economic advisor ministry of commerce and industry ministry of commerce and industry वहीं पीपी आई किसके द्वारा मेजर होता है पीपी आई को मेजर किया जाता है by Bureau of Labor Statistics Bureau of Labor Statistics के द्वारा यह मेजर किया जाता है तो simple जी बात है producer price index जो है producer के end पे count होता है जिसमें services को include करते है इसमें supply के वैसे पे producer जो है वो supply किस हिसाब से कर रहा है production किस हिसाब से कर रहा है उसके वैसे पे count किया जाता है next पढ़ेंगे PPI और CPI में क्या difference है PPI और CPI में क्या difference है इसको भी देख लेते है तो देखो ज़्यादा बड़ा नहीं है छोटा सा ही है CPI और PPI इन दोन में क्या difference है CPI जो है measure the changes measure the changes measure the changes in price level measure the changes in price level data consumer pay data consumer pay जो है consumer pay करता है PPI क्या है estimate the estimate the changes in average price estimate the changes in average price estimate the changes in average price data producer receives data producer receives जो एक producer receive करता है ठीक है तूसी चीज़ इसको हम इसको हम जो weightage होता है यह consumer के expenditure से derive होता है consumer expenditure derives the weightage consumer किन-किन चीज़ों में किन-किन चीज़ों में पैसा खर्च कर रहा है उससे CPI measure होता है PPI जो है PPI is derived PPI is derived on the basis of supply on the basis of supply तो जो PPI होता है वो derive होता है on the basis of supply तो this is the difference between CPI and PPI CPI जो होता है वो prices को measure करता है through how consumer pay PPI measure होता है कि जो producer income receive करता है उससे हम PPI measure करते है CPI consumer expenditure के through derive होता है कि भाई consumer कितना expenditure कर रहा है उसके business पे PPI derive होता है अब एक last difference और देख लेते है फिर हम effects of inflation को next class में cover करेंगे कि वो बड़ा topic और important topic है तो देखो WPI, CPI WPI CPI थोड़ा एक मिरट WPI CPI और IIP इन तीनों में क्या difference है सबसे पहले तो इन सब के base year है base year जो है वो 2011 बारा है 11 बारा है और 11 बारा है तो पहले तो base year clear होगी है अब सबसे पहले सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछू कि wholesale price index क्या क्या कवर करता है cover only goods cover only goods goods and services both goods and services both वहीं IIP क्या करता है यह 8 products को cover करता है 8 particular core industries हम बोल सकते है 8 core industries इसकी 8 core industries होती है जिनका weightage derive होता है अलग-अलग level पे जिनका अलग-अलग level पे weightage है जिसे सबसे पहले refinery products है फिर electricity है खेर मैं आपको यह IIP industries वाले chapter में और से समझा दूँगा कि किसका ज़ादा overall production में किस particular sector का weightage सबसे ज़ादा होता है जिसे refinery product का सबसे ज़ादा फिर electricity का फिर steel का फिर coal का crude oil का तो इसमें 8 core industries with different sector अलग-अलग sectors जो 8 products आपके होते है यहाँ पर उसके अलावा publish किसके दौरारा किया जाता है यह भी देख लेते हैं एक बार किये पब्लिश किसके दौरा किये जाते हैं तो देखिए published by whom तो WPI कौन पब्लिश करता है Office of Economic Advisor Office of Economic Advisor Office of Economic Advisor Ministry of Commerce and Industry इनके द्वारा यह मेजर किया जाता है CPI जो है यह अलग-अलग मिनिस्ट्री के द्वारा होता है जैसा अगर मैं बात करूं इंडस्ट्रियल वर्कर्स के विस्टिस पर तो मिनिस्ट्री वर्कर्स करेगी अगर मान लिजे इंडस्ट्री वर्कर्स की बात होगी अगर इंडस्ट्रियल वर्कर्स की बात होगी इंडस्ट्रियल वर्कर्स की बात होगी तो कौन बताएगा Ministry of Labor and Employment Ministry of Labor and Employment अगर एंडस्ट्रियल वर्कर्स की बात होगी एंडस्ट्रियल वर्कर्स की बात होगी तो कौन बताएगा Ministry of Labor and Employment सेम दोनों के लिए सेम ही है दोनों के लिए ही सेम है तीसरा मान लिजे तीसरा मान लिजे आपका Rural Urban के लिए Combined Services हैं तो NSO बताएगा तो आप सिंपल से समझीए कि अगर Industrial Workers के लिए तो Ministry of Labor and Employment Agriculture Labor के लिए तो Ministry of Labor and Employment अलग-अलग निकलता है Ministry of Urban के लिए अलग होगा तो Ministry of Labor and Employment बताता है CPI Rankings और ये कौन बताता है CSO Central Statistic Organization बताता है Index of Industrial Production वहीं अगर मैं बात करूँ तो नहां पर जो Weightage है Weightage है अगर Weightage की बात की जाए कि Weightage किसे साब से है तो वह भी देख लिए Weightage हमारा किस % है किस % है Manufacturing Products Manufacturing Products जो है इसको 64 % वेटेज है जो प्रड़क्स Manufacturer होते है ठीक है उसके लावा Fuel and Power को 13 % है Fuel and Power को 13 % है CPI में आप देख लो Food को Food को 45 % है ठीक है Housing को 10 % है Housing को 10 % है मैंने आपको High High बता दिये और IIP में IIP में Manufacturing को Around 77 % है Mining को 14 % है Around 14 % for Mining और Electricity को Around 7 % है ठीक है So this is the difference These are the differences between them यह differences है इन सब के बीच में So these are the basic difference between them Clear हो गया मैं एक रिपीट कर देता हूँ WPI Wholesale Price Index Wholesaler के लेवेल पर होता है Base Year इसका 2011 बारा है CPI जो है इसका Base Year भी 2011 बारा है IIP का भी Base Year 2011 बारा है WPI Cover Only Goods CPI Cover Goods and Services बोथ IIP जो है यह 8 Core Industries के बारे में बात करता है WPI में Manufacturing को 64 % है Fuel and Power को 13 % है CPI में Food को 45 % है Housing को 10 % है IIP को 77 % IIP मैनेफेक्टरिंग को 77 % Mining को 14 Electricity को 17 CPI और WPA को कौन इसकी WPA Index कौन देता है Office of Economic Advisor Ministry of Commerce and Industry CPI Industrial Workers Ministry of Labor and Employment Agriculture Labor Ministry of Labor and Employment IIP को Determine करता है By CSO Central Statistic Organization Clear? तो I hope यहाँ तब की चीज़ आपको समझ में आगए हुगी Difference आपको Clear होंगे चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम Next Inflationary Gap versus Deflationary Gap बहुत Simple सा Concept है आप खुद भी समझ गए होंगे अब तो हमने इतना कवर कर लिया है Inflationary Gap और Deflationary Gap में क्या difference हो सकता है What is the difference between Inflationary Gap Inflationary Gap मतलब क्या हो रहा है जब Inflation जाद है Demand जाद है इसको समप करते है Inflationary Gap और Deflationary Gap को यह होगा आपका IG Inflationary Gap यह होगा DG Deflationary Gap यहाँ पर क्या होता है When Aggregate Demand When Aggregate Demand Is more than Is more than Aggregate Supply जब Aggregate Demand Aggregate Supply से जादा हो तो उसम कहते है Inflationary Gap और यहाँ क्या होता है When Aggregate When Aggregate Demand is lower than Aggregate Supply Demand is lower than Aggregate Supply This is called as Deflationary Gap इसको हम Deflationary Gap करते है मतलब Deflation जादा है जब Supply जो है वो जादा है Demand कम है This is called as Deflationary Gap यहाँ पर Over Employment होता है लोगों के पास बहुत नौकरियां होती है इसलिए वो Demand जदा करते है यहाँ पर क्या होता है Under Employment लोगों के पास नौकरियां नहीं है इसलिए वो विचारे Demand नहीं कर रहे करना चाहिए क्योंकि ऑल्डेटे इंफ्लेशन जाधा है अगर सरकार ज़्याधा खड़ करीगी तो लोगों को एंप्लोईमेंट जधा मिलेगा लोगों को एंप्लोईमेंट जाता मेले सकते बिचारे सरकार जब employment create करेगी infrastructure create करेगी फैक्टरियां बनाएगी तो लोगों को नौकरियां मिलेगी और अपने आप डिमांड लोग करने लग जाएंगे clear हो गई बात यहां तक next point interest rate interest rate need to be high banks से जो interest हम लेते हैं उसको जाधा रखना पड़ेगा उसको जाधा रखना पड़ेगा क्यों जाधा रखना पड़ेगा ताकि लोगों को loan सस्ते में ना मिले अगर लोगों को loan सस्ते में मिलेगा तो अल्रेडी लोगों के पास पैसा है अल्रेडी डिमांड जाधा कर रहे हैं अगर interest rate भी कम हो गई तो लोग लोग loan लेने पहुंजेंगे एक एक्सेंपल समझाएंगे इसको माल लीजे क्रेटा गाड़ी है अब क्रेटा गाड़ी के लिए demand है सौ लोगों की demand supply सिर्फ 50 की है supply सिर्फ 50 गाड़ियों की है मतलब सौ लोग demand गर रहे हैं क्रेटा की और available सिर्फ 50 है अब पता चला इन सौ में से बीस लोग तो ऐसे हैं या असी लोग तो ऐसे हैं जिनके पास cash है जिनके पास cash है अभी चाहें अभी खरीद रहे हैं लेकिन 20 लोग ऐसे हैं 20 people are those 20 लोग ऐसे हैं जो लोन लेके खरीदना चाहते हैं जो गाड़ी को लोन लेके खरीदना चाहते हैं अब देखो, पता है कि क्रेटा अविलेबल 50 है, सप्लाइ 50 है, डिमांड 100 है, और 80 लोग ऐसे हैं, जिनके अपास कैश अविलेबल है, अभी चाहें तो अभी गाड़ी खरीद लें, अब 80 लोगों में जब 50 सप्लाइ है, और अगर 20 लोग जब लोन लेने पहुंच गए, उनक अब अगर मानली जब काड़ लोन को आज परसंट कर देते हैं, नौ परसंट कर देते हैं, तो यह बोलेंगे नहीं आर लोन बहुत महंगा है, अभी नहीं लेंगे, बाद में लेंगे गाड़ी, तो इससे क्या होगा, अटलीस देमांड थोड़ी बहुत कम होगी, डिजी मे अब मानली इसमें से 20 लोग चाहते हैं, लोन से गाड़ी खरीदना, तो उनको लोन भाईया कम इंट्रेस्ट पर दो, ताकि वो गाड़ी खरीदने के लिए लोन तो लें, तो इससे कॉड़ एस देफलेशनरी गाब, और चौथा है, टैक्स को यहाँ पर बढ़ाना चाहिए टैक्स को बढ़ाना क्यों चाहिए? ताकि लोग ज़ादा टैक्स पे करें, उनके पास खुद के पास कम पैसा हो, जितना ज़ादा लोग टैक्स ज़ादा पे करेंगे, उनके पास कम पैसा होगा, उतना ही भेतर गवर्रमेंट के पास income होगी, demand कम होगी, वहीं यहाँ पर ग अब जब डिमांड जदा है सप्लाइस से तो अविसली प्राइज लगातार बढ़ रही है और एक लेवल ऐसा आजाएगा जब प्राइज आकाश चूरी होंगी गैलोपिंग हाइपर इंफलेशन होगा प्राइज इतने जदा हो जाएंगे कि आम आदमी अफॉर्ड नहीं कर दाल चामली अफॉर्ड नहीं कर पा रहा आदमी यहूं बाजरा मक्का यह वह अफॉर्ड नहीं कर भा रहा तो इससे क्या होगा एक तो आपके यहां पर जो आम आदमी जो लोवर स्ट्रेटा का पीपल है उसके वह उसी तो बैंड बच जाएगी दूसरी प्रॉब्लम क्या पर थे मैं इंवेस्टमेंट नहीं होंगे वह अटना इंफलेशन है इतना भेंकरन इंफलेशन है कि लोगों के पास में अवे़लेबल सफलाई नहीं है तो इंवेस्टमेंट कैसे कड़ेंगे तीसरी चीश्व क्या होगा य सअब इसे अधंवार्य वाफ इंहरूस impact करे जा कम हो जाएगा और आप export करनी पारे हो क्योंकि आपकी एकनोमी में do पॉरी नहीं और भारत में इप्सपोर्ट करना पड जाएगा इससे आपके इंपोर्ट बढ़ेंगे और एक्सपोर्ट कम हो जाएगा इससे आप क्या external sector में problem आ जाएगी fiscal imbalance हो जाएगा सरकार को government को loan ज़्यादा लेना पड़ेगा government को loan लेना पड़ेगा demand इतनी ज़्यादा है इकनॉमी में चौती चीज क्या है चौती problem यह हो जाएगी internationally country की international presence है वो खराब हो जाएगी क्योंकि इतनी ज़्यादा inflation है लोग investing नहीं करेंगे आपकी एकनॉमी में तो इससे foreign rate investment भी कम हो जाएगा so persistent high inflation is always bad for economy अब हमें control कैसे करना चाहिए inflation control ऐसे करना चाहिए कि एक तो एक सरकार expenditure कम कर दे expenditure सरकार कम करेगी मतलब जब सरकार expenditure को करेगी तो लोगों के पास पैसा कम जाएगा employment कम होगा जब employment कम होगा तो अपने आप demand कम हो जाएगी दूसरा सरकार tax rate increase कर देगी तो लोगों के पास पैसा खुद के पास कम होगा और सरकार को tax जदा पे करेंगे उल्टा चलेगा बागी समय deflation में विल्कुल उल्टा हो जाएगा interest rate बढ़ा दो interest rate बढ़ा दो लोग loan कम लेंगे जब लोग loan कम लेंगे तो अपने आप demand कम हो जाएगी वह deflation में उल्टा हो जाएगा so these are the measures to control inflation other measures क्या है कि हमें black marketing और hoarding नहीं करनी है हमें buffer stock रखना है माल लीजे इस साल 2021 में आपके आपे 1000 kg गेहू produce हुआ चलिए बहुत अच्छी बात है इसको store कर लो क्या पता आने वाले सालों में कैसी बारिश हो नहीं हो कुछ पता नहीं है ना हम तो उमीद यह करेंगे touchwood की हर साल मौनसून अच्छा हो लेकिन कैन नहीं सकते तो 2021 में अगर आपके हाँ bumper production हुआ है तो buffer stock maintain रखो ताकि future में prices increase नहीं हो जाए price increase क्यों होती है क्योंकि demand supply से जद हो जाती है अगर आपके buffer stock है आप माल लो भारत में 2021 में 500 kg ही wheat चाहिए और आपके हाँ produce हो रहा है 1000 kg तो अब अराम से 500 kg को store करो क्योंकि आगे आने वाले सालों का कुछ क्या है नहीं सकते है तो buffer stock maintain करो black marketing मत करो holding मत करो काला बजारी मत करो exports मत करो अभी के लिए क्योंकि आपके demand खुद किया तो पूरी होरी नहीं है अब export और कर रहे हो फिर inflation ज्यादा बढ़ जाएगा so these are the measures to control inflation अब आखरी सवाल है क्या inflation हमेशा खराब होता है एकनौमी के लिए तो जी नहीं creeping inflation is always good creeping inflation हमेशा होना चाहिए is always needed थोड़ा बहुत inflation जरूरी है अगर demand होगी इंफलेशन में क्या demand बढ़ती है demand होगी तभी production बढ़ेगा production बढ़ेगा तभी further employment बढ़ेगा वोई coaching वाले example समझे लो employment बढ़ेगा तो अव्यसी बात है लोगों के पैसा होगा तो वो save करेंगे कुछ पैसा saving होगी save करेंगे तो कुछ further invest भी करेंगे जब invest करेंगे तो economy में capital formation होगा loan के form में जब capital formation increase हो जाएगा तो economy में GDP increase हो जाएगी persistent inflation हलका फलका inflation ज़रूर होना चाहिए economy में इसलिए हमने 2% वाला range रख रख का है 2-6% this is in this particular class next class में effects of inflation पढ़ेंगे और उसके बाद में कुछ छोटी मोटे चीज़ां और inflation से जोड़ी भी उनको हम cover करेंगे that's all from my side thank you so much and please do take care of your health जैसा हमने inflation के context में समझा था बहुत important chapter था inflation तो उसी के साथ में मैंने money and monetary policy सोचा कि उसी के बाद में ले लिया जाए क्योंकि ये दोनों कही न कहीं थोड़े से link हो जाते हैं और इसी के जस्वाद हम fiscal policy स्टार्ट कर देंगे तो money and monetary policy के context में अगर हम बात करें तो ये एक बहुत important chapter है और अगर मैं prelims point of view से बात करूँ अगर मैं आपके exam में prelims point of view से बात करूँ तो सबसे ज़्यादा questions जो prelims में आते हैं सबसे ज़्यादा questions जो prelims में आते हैं वो money and monetary policy से ही आते हैं तो बहुत important chapter है बहुत ज़्यादा importance है इस chapter के prelims और means दोनों में और अगर आप economic questions civils के prelims में देखेंगे तो काफी सवाल आपको directly money and monetary policy से नजर आएंगे तो अगर यह दो सब definition है कि it is a medium of exchange और यह सब लेकिन money वो चीज़ें जिससे दुनिया चलती है money वो चीज़ें जो सबसे इंपोर्टेंट है जिसके बिना survival करना almost impossible है तो what is money? money is a medium of exchange acceptable to all parties money क्या है? money एक medium of exchange है जो कि सारी parties को acceptable होता है whatever the parties are, they all accept money तो money किस form में हो सकता है? money currency के form में हो सकता है, coin के form में हो सकता है मतलब एक ऐसा medium जिसे आज अगर suppose करीए मैं कुछ लेने जाता हूँ, market जाता हूँ मुझे bottle खरीदनी है, मुझे माल लीजे laptop खरीदना है, computer खरीदना है मुझे अगर गाड़ी खरीदनी है तो मैं गाड़ी कैसे खरीदना, laptop कैसे खरीदना, मुझे कुछ देना पड़ेगा उसके लिए तो वो चीज क्या हो सकती, क्या मैं कोई कागज का टुपड़ा दे दूँ चल जाएगा क्या मैं कोई steel का बरतन दे दूँ चल जाएगा नहीं, मुझे कोई ऐसी चीज देनी होगी, जो acceptable है जो acceptable in the sense, जो हर जगे जिसकी value है जिसको हर जगे accept किया जाता है, जो हर जगह पर parties लेने को तयार हो, मतलब अगर मैं मॉल में जाओं तो मैं मॉल में कपड़े करीच सकता हूं उससे अगर माल लीजे मैं किसी दुकान पर जाओं, मुझे कुछ fruits लेने है, तो मैं fruits ले सकता हूं so money is a medium of exchange medium of exchange का मतलब simple सा क्या है medium of exchange means anything which can buy any goods or services कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी चीज जो goods and services को खरीद सके, that is called as medium of exchange what is medium of exchange? it means any instrument which can be used to buy any goods and services it is called as medium of exchange अब किसी भी चीज के पीछ acceptability कैसे होती है acceptability तब होगी, जब guarantee होगी जिसे आज अगर माल लीजे कि आपको कपड़े खरीबने जाने है और आप एक कागज के ओपर लिख कर देता हो 1000 रुपय है, तो क्या वो accept हो जाएगा? नहीं, उसके पीछे कोई guarantee दे अगर आपने भारत की currency देखी हो note देखा हो, तो वहाँ पर लिखा होता है RBI governor लिखते है, मैं धारक को वचन देता हूँ इस पैसे guarantee होती है अगर आप कभी भी भारत की currency को देखोगे तो वहाँ पर specifically ये चीज लिखी वी है I promise to pay the bearer the sum of 200 rupees तो बिना इस guarantee के अगर ये guarantee ना हो, तो वह जो कागज का टुकड़ा है, जिस पर 2000 लिखा है 200 लिखा है, 500 लिखा है, 100 लिखा है उसकी कोई value नहीं है तो there must be a guarantee behind that instrument और उस money की कुछ value होनी चीए और वो value quantified हो मतलब ऐसे नहीं कि आपने उस value पर लिख दिया आपने उस value पर लिख दिया प्रिया का प्यार, तो प्रिया का प्यार जो है वो value नहीं है उस money की उस money की value के पीछे उपर लिखा होगा 1000 लुपए, 2000 लुपए, 5000 लुपए और वो numbers में होना चीए जिसको हम quantify कर सकें, जिसको हम count कर सकें अगर आप भारत में बात करो तो रुपी जो हमारा note है ऐसे हर currency, हर किसी country का अपना खुद का currency होता है मैं specifically रुपी की अगर बात करूं तो रुपी, it is a medium of exchange रुपी जो है, वो एक medium of exchange है उसके अलावा, रुपी जो है वो कही ना कहीं, RBA के जो governor है वो promise करते है BRR को कि भाई, ये जो है ये रुपी मैं आपको देता हूँ और हर रुपी के उपर monetary value 10 रुपे, 5 रुपे, 20 रुपे, 50 रुपे, 100 रुपे, 500 रुपे, 2000 रुपे and so on तो this is the definition of money इसको हम money के definition कहते है अब आप सब पूछेंगे भाई, what is fiat money तो fiat money मतलब एक ऐसी money जो कि law के द्वारा governed हो एक जैसे रुपी is a fiat money dollar is a fiat money तो fiat money means money which have which is actually legal tender which is issued by the government of that particular country जिसकी कोई value हो, जिसकी कोई वर्थ हो that is called as that is called as fiat money तो fiat money का क्या मतलब हुआ, it is this, it is a it is a legal tendered money it is a legal tendered money it is a legal tendered money which have which have which have specific specific value and it is and it is issued by issued by the government of that of a country जिसको government के द्वारा इशू किया गया हो जिसकी कोई value है जिसकी कोई legal intrinsic value है और जिसको सरकार के द्वारा इशू किया गया हो that is called as fiat money उसे हम fiat money क्याते हैं clear हो गया इसे हम कहेंगे fiat money next is fiduciary money fiduciary money का money का मतलब क्या है जो trust के basis पर accept की जा सके the money which get accepted money which get accepted money which get accepted due to mutual trust due to mutual trust between the parties between the parties example example check demand draft etc इसे हम कहते हैं fiduciary money जो किसी mutual trust पर accept की जा सके जैसे आज एकर मान लीजिए मैं गाड़ी खरीबने गया अब मेरे पास readily cash available नहीं है मेरे पास अभी cash नहीं है कि मैं उस गाड़ी को purchase करने के लिए cash ले पाऊ या Hyundai company को वह check दिया है तो मैंने उनको ये right दिया है मैंने उनको ये right दिया है कि वह उस check को मेरे bank में ले जाके उससे money निकलवा सकते हैं withdraw करवा सकते हैं अपने account में transfer करवा सकते हैं तो जो अब जिसे मेरे पास देखो cash नहीं है तो हो सकता है मारूती वाले बोलते हैं कि भई हमको तो cash चाहिए आप cash में pay करो लेकिन अगर मारूती वालों के बीच में और मेरे बीच में trust है कि मैं आपको check issue कर रहा हूँ या मैं आपको demand draft issue कर रहा हूँ इसको आप रखिए और इसके बदले इसके बदले commodity money commodity आप समझी रहे होंगे मतलब जिसके जो कई जो किसी form में हो जैसे natural form में हो जैसे metal हुआ या मान लिजे जैसे कोई precious metal हुआ gold हुआ that is commodity money so it is a it is a kind of a precious thing it is a kind of precious metal it is a kind of precious metal it is a kind of precious metal like silver gold silver gold metal silver gold apart from that barley beads etc ठीक है which derive its value from it derive its value from it derive its value from intrinsic value intrinsic value of commodity जो commodity है उसकी value से ये value अपनी डिराइव करता है मतलब जो अपनी commodity ली है जैसे gold है metal है copper है उससे अपनी ये value डिराइव करता है that is called as commodity money आज जब हम लोग market जाते हैं तो हम सुनते हैं कि बही गोल्ड का भाव इतना चल रहा है ये क्या है that is commodity money मतलब जो अपनी value से अपनी demand supply से अपनी value generate करता है that is called as commodity money ठीक है अब हम बात करेंगे next that is legal tender legal tender क्या होता है इसको देखेंगे तो legal tender क्या है what is legal tender इसको भी देख लेते हैं it is a coin और a bank note it is a coin और bank note ये coin है it is a coin or bank note it is a coin or bank note that is legally acceptable that is legally acceptable that is legally acceptable and help to and help to purchase any commodity purchase any commodity or discharge of debt or discharge of debt or any obligation or any obligation this is called as legal tender मतलब कोई सिक्का या कोई bank note जो कि legally acceptable है और किसी चीज़ को purchase करने में मदद करे या अपनी आपकी कोई debt है उधारी है उसको pay off करने में मदद करे या आपकी कोई obligation है तीक है उसको pay off करने में मदद करे तो लेगल टेंडर मने तो भारत में अगर मैं बात करें तो लीगल स्टोंडर क्या है इस फाल टॉक बाऌओ तार्त जीग टेंडर मनी इन कंत जोन कीज़ किसी भारत में मीरण ओवे करेंげ India under section 6 of coinage act 2011 and banknotes issued by RBI and issued by RBI all are considered as legal tender इसमें एक बात आपको ध्यान रखनी है जो बहुत जदा important है एक बात का आपको ध्यान रखना है जो यहां काफी जदा important है वो क्या है 1 rupee note is signed by is signed by Finance Secretary of India 1 rupee का जो note होता है उसको sign करते है Finance Secretary of India 1 rupee के अलावा जितने भी note है उन सब पर RBI के governor का sign होता है लेकिन जो 1 rupee का note होता है उसको sign किया जाता है Finance Secretary के द्वारा बात जेकर णेशने टेकरडा है लेकर्सांड़ रंग छिवा का थी तजा लाग भा जाग ऑना बात रभांग यह वांदा yapt्नी व Peanut का जिवे जैने प्राइवा का र थीरिवा तंसे लिवांगे स्वी नेंग रीव fragments or coin issued, cannot be refused, cannot be refused by any citizen of the country, by any citizen of the country, for settlement of, for settlement of, any kind of transaction. अगर किसी भी तरह की कोई currency issue करी गई या कोई sick का issue किया गया, तो उसे कोई भी citizen ये कहके refuse नहीं कर सकता कि मैं तो इसको नहीं ले रहा, ठीक है, मैं तो इसको नहीं ले रहा, जैसा अगर आप मान दो आज किसी shop पे गए, आपने उसको का भी या 100 रुपे के chips दे दो, और वो काई ठीक है, उसने आपको 100 रुपे के chips दे दिये, अब आपने उसको 50 रुपे का note दिया और 50 रुपे के सिक्क दे दिये, लेकिन वो यह नहीं बोल सकते कि क्या बोलते कि मैं सिख्य को accept नहीं करूँगा अगर कोई ऐसे बोलता है तो आप उसको यह बता सकते हैं कि भाईया यह legal tender है ठीक है clear हो गई भारत में भारत में in India in India coins are having coins are having limited legal tender अधा सिख्य एक limit तक ही issue किये जा सकते है limited legal tender while currency notes while currency notes currency notes are having are having unlimited legal tender currency notes का unlimited legal tender है यह भी आपको ध्यान रखनी हुआ सिख्कों का limited legal tender है लेकिन जो currency notes है उनका unlimited legal tender है मतलब currency notes कितने भी issue किये जा सकते है clear होगे यह बात यहां तक यहां तक कोई doubt है कोई question नहीं होना चाहिए बहुत simple language में हमने इसको समझा है अब बात करेंगे sources of money supply money supply के sources क्या क्या है देखें money supply क्या क्या कर मैं sources की बात करूँ तो सबसे पहले तो RBI है सबसे पहले तो RBI है तो RBI के पास सिर्फ only has the authority RBI only has the authority to print currency notes to print currency notes under RBI act 1934 under RBI act 1934 सिर्फ RBI यह पास यह authority है कि वो currency notes को print कर सकता है under RBI act 1934 clear हो गई B point B point इसमें है RBI can print RBI can print notes of different denomination notes of different denomination from rupees 2 from rupees 2 up to rupees 2,000 अभी तक तो फिलाल 2000 is the maximum note ठीक है उसके बाद all the bank notes issued by RBI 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 are backed up by asset are backed up by assets by assets such as such as gold such as gold government securities and foreign currency assets इसको मैं अभी यहां नहीं समझाऊंगा इसको जब मैं external sector वाला chapter पढ़ेंगे तब हम समझेंगे अभी यहां नहीं समझेंगे इसको नहीं तो इस chapter का purpose कतम हो जाएगा यह जो हम समझेंगे यह अभी नहीं यह हम समझेंगे कब यह हम समझेंगे जब हम लोग external sector of India के बारे में discussion करेंगे तो अभी आपको सित्ता ध्यान रखना है कि जितने भी bank notes RBI issue करता है वो सारे backed up है किस-किस से gold से government securities से उसके अलावा उसके अलावा foreign currency assets है यह आपको ध्यान रखना है ठीक है चलिए next और एक तो यह तो RBI हो गया दूसरा कौन issue करता है दूसरा issue करती है government दूसरा issue कौन करता है दूसरा issue करता है government government क्या करता है issue 1 rupee note and coin issue 1 rupee note note and coins of different denomination coins of different denomination ठीक है clear हो गई बात चलिए अब अब बात कर लेते हैं कि भारत में currency press है कहां कहां पे भारत में जो currency press है वो कहां कहां पे है तो देखिए currency press जो पहली currency press है वो है security printing and minting corporation of india security printing and minting corporation of india and minting corporation of india limited यह है नासिक और देवास पे नासिक और देवास में तो यह है दूसरी हमारी जो है second जो हमारी है वो कहां पे है second जो हमारी है वो है भारतिय reserve bank भारतिय reserve bank note मुद्रन private limited note मुद्रन private limited यह हमारी कहां कहां पे है यह हमारी है भी चीज़ खरीद नहीं है ले नहीं है तो money can be used as a medium of exchange money can also be measured through value money को हम value से भी measure कर सकते हैं 5 रुपे, 10 रुपे, 50 रुपे, 100 रुपे, 500 रुपे the money can be easily stored हम purse में, गुल्लक में bank account में कहीं पर भी इसको store कर सकते हैं और money can be used as a standard of deferred payment also आज मैं check issue करके यह बोल सकता हूँ कि अभी वेपास readily cash available नहीं है, मेरे account में पैसा है मैं आपको check issue कर रहा हूँ आप इसको bank में जाके and cash कर वा लीजेगा और आपको check मिल जाएगा so सबसे पहले अगर medium of exchange की बात करूँ तो इससे पहले एक system चला करता था जिसको हम कहते हैं बाटर system अब बाटर system में क्या होता है मैं आपको यह समझा देता हूँ जिसे मालो यह x है, यह y है x के पास 10 kg चावल है और y के पास 10 kg wheat है अब x को wheat चाहिए और y को rice चाहिए तो x ने y को अपना rice दिया और y ने x को अपना wheat दे दिया this is बाटर system commodity का exchange हो जाता है लेकिन बाटर system में सबसे बड़ी दिक्कत है दो, बलकि तीन मालो तीन सबसे बड़ी दिक्कत है सबसे पहली दिक्कत है बाटर system में आपको commodity मिलेगी तो आपको storage चाहिए अब अगर मुझे 10 kilo rice चाहिए तो मुझे store चाहिए उसको रखने के लिए 50 kilo rice चाहिए 50 kilo चावल है 100 kilo गेहु है उसको रखने के लिए I need a space सबसे पहली problem दूसरा माल लीजिए x के पास 10 kilo rice है और y के पास माल लीजिए 50 kilo wheat है अब यहाँ पर exchange ही नहीं हो सकता क्योंकि इसको सिर्फ 10 kilo मिल रहा है इसको 50 kilo मिल रहा है तो यह numbers की भी एक problem हो सकती है तीसरी सबसे बड़ी problem है जो है double coincidence of want double coincidence of want x तो चाहता है wheat लेना लेकिन y को rice नहीं चाहिए y बोलेगा मुझे तो बार्ड ले चाहिए x को wheat चाहिए जो कि y के पास है लेकिन y को rice नहीं चाहिए y को तो बार्ड ले चाहिए तो अब x के पास बार्ड ले है यह नहीं तो बार्टर सिस्टम कैसे होगा तो money जो है as a medium of exchange उसमें double coincidence of want की जरूरती हट गई मुझे mobile लेना है तो जरूरी नहीं है mobile shopkeeper को मेरे हद से कुछ और चाहिए मैं सीधा mobile के 10,000-15,000 रुपे उसको दूँगा वो मुझे mobile phone लाकर दे देगा ऐसा नहीं है कि अगर मैं उससे mobile phone लूँगा तो उसको भी मेरी कोई चीज चाहिए उसको मेरे shoes चाहिए मेरे cap चाहिए या मेरे goggles चाहिए कोई जरूरत नहीं है so it eliminates the double coincidence want दूसरा unit of account unit of account का मतनलब जिसका आप measure कर सको आज अगर मान लीजे मुझे मैं कपड़े लेने जाता हूँ या मैं bottle खरीदने चाहता हूँ उसकी value है 500 रुपए तो आपने quantify कैसे करी और उसके बराबर की value मैं दूँगा कैसा अगर 500 रुपए वो बोलता है कि इस bottle की कीमत 500 रुपए तो मैं ये तो ना 150 kg चामल दिया हूँगा ये बोलगे कि भईया ये 500 रुपए के बराबर हो गए नहीं तो कुछ ऐसा unit of account चाहिए जिससे हम अपने profit count कर सकें हम हमारे income count कर सकें हमारे expenses count कर सकें जितनी उधारी जितना debt हमने लिया है उसको हम count कर सकें तो वो सिर्फ और सिर्फ हो सकता है money के माधियम से ठीक है तीसीच is store of value money can be used to store the things as well money से आप store कर सकते हो store करने के लिए what you want अगर आज जैसे मान लीजे है मेरे पास 50,000 रुपए में को salary मिलती है अब मैं उसको अपने bank account में जमा करवा सकता हूँ मैं अपने purse में उसको रख सकता हूँ अगर बाटर सिस्टम की आप बात करोगे तो you need a particular space to store that amount so this is again the important function of money और deferred payment तो मैं आपको बताई चुका हूँ जैसे अगर आज मुझे मान लीजे 10,000,000 रुपए की जरूरत है तो मैं ये बोल सकता हूँ कि मैं बस अभी cash नहीं है अफ्र मंधली पे करते रहते है so it can be used as a standard of deferred payment also अब अगर बात करें purchasing power of money की तो purchasing power of money का क्या मतलब है कि amount of goods जैसे मैं आपको पढ़ा चुका हूँ purchasing power parity कि one unit of money जो purchase कर पाए goods and services को that is called as purchasing power of money अब जैसे आज suppose करो मैं 100 रुपीज में 100 रुपीज में मान लीजे 2 बर्गर खरीद सकता हूँ और अमेरिका में अमेरिका में मान लीजे मैं जाता हूँ तो वहाँ पर मुझे उसके ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे क्यों क्योंकि रुपी जो है वो weaker है dollar के comparison तो I need to pay more money to buy to buy burger in America अगर मान लीजे आज मैं अमेरिका जाता हूँ और वहाँ पर मुझे दो burger खरीदने और वो burger खरीदने के लिए मुझे extra रुपी पे करना है क्योंकि मुझे dollar में पे करना है उसके लिए dollar के comparison में रुपी कमज़ोर है तो मेरी money की deterioration हो रही है मेरी money की deterioration हो रही है clear हो गया तो अगर आज जैसे suppose करूँ मैं McDonald's जाता हूँ India में मुझे McDonald's जाना है मैं सीधा 100 रुपे का note दूँगा और मुझे 2 burger देतेगा लेकिन अगर मुझे यही 100 रुपे यही 2 burger अमेरिका में खाने तो मुझे इसके लिए dollar लेना पड़ेगा तो वो बोलेगा इसकी जो value है वो है $2 तो मुझे उसके लिए अपनी currency जादा पे करनी पड़ेगी तो अगर मुझे माल लो जाँ अमेरिका में यही 2 burger आ रहे है $2 के $1.70 रुपे का है तो मैं I am paying 140 rupees there तो देखा जाता है मैं अपनी currency के 140 unit दे रहा हूँ वही American currency के सिर्फ 2 unit मुझे उसके बदले मिल रहे है So that means कि मेरी currency की value lesser है in comparison to American dollar हम जब अभी बाली गया था घूमने तो बाली गया घूमने तो वहाँ पर मैंने खाना order किया तो खाना जो order किया मैंने ने मेरा Bill आया धाई 1,500,000 एंडोनेशन रूपी का अब धाई 2,500,000 एंडोनेशन रूपी का जब मैंने बिल देखा खाना १ॐ इतना मेहंगा खाना कैसे खा लिया तब पता चला एक रुपय भारत का एक रुपय इंडोनेशन रुपी के 200 रुपए के बराबर है तो आप सुचो कितनी डिट्योरेटिंग करेंसी है वागी और अगर आप अमेरिका का देखो तो एक डॉलर में एक डॉलर के आप 14,000 इंडोनेशन रुपी ले सकते हो तो this is called as purchasing power of money demand for money, demand for money कब भढ़ सकती है, कम हो सकती है जितना ज़्यादा आप transaction cash में करोगे तो आपको money के demand बढ़ेगी जितनी ज़्यादा आप value पे, जैसे मैं मुझे 5,000 रुपे देने है 10,000 रुपे देने है, तो मुझे cash की requirement ज़्यादा होगी जितना कम आप cashless transaction करोगे पे टीम से पे करोगे, भारत पे से पे करोगे, या Google पे से पे करोगे तो you don't require money, you don't require numbers, cash नहीं चाहिए आपको वहीं अगर speculative motive है, तो वो depend करता है कि market का perception कैसा है जैसे अगर मैं cash लेकर गया, और मुझे मान लीजिए मैं 15-20, पहली दुकान पर गया, महाँ मैंने burger खरीदा, दूसरी दुकान पर गया, महाँ मैंने pizza खरीदा, तीसरी दुकान पर गया, महाँ मैंने गाड़ी खरीदी, चौछी दुकान पर गया, महाँ मैंने कपड़े खरीदे So, the value of transaction also determines the number of money. So, पहले पार्ट में हमने यह जाना, money क्या होता है, types of money क्या है, fiat money, commodity money. Apart from that, हमने money क्या functions को समझा, बाट system की problems को देखा. अब हम बात करेंगे आज के class में supply of money. यह बहुत important concept है. UPSC का one of the favorite topic है, यह money supply. और इस पर काफी questions आते भी हैं, even 2021 का जो prelims था, उसमें money multiplier के उपर question था. So, this is very very important topic. इसको आप लोग ध्यान से समझेगा. सबसे पहले बात करते हैं, money supply की. Money supply का simple सा मतलब होता है, total stock of money in circulation among the public at a particular point of time is called as money supply. Money supply का simple सा मतलब है, कि जो total money circulation में है, जो total money circulation में है, लोगों के पास में at a particular point of time, it is called as money supply. आज जैसे मान दीज़े, भारत की जो जनता है, उसके पास total money circulation में और जो लोगों के पास है, that is called as money supply. तो इसमें हम लोग सबसे पहले कुछ basics को समझते हैं, फिर मैं आपको formula से समझाऊंगा कि money supply को count कैसे किया जाता है and how it is determined. तो currency, जिस आपको पता है, currency में coin and paper currency दोनों आता है, भारत में जो minting का right है, वो government के पास है और एक रुपए के नोट जो होते हैं, वो RBA के तरह print किये जाते हैं, अब deposit money क्या मतलब, deposit money दो तरह की होती है, deposit money मतलब जो money हम deposit करवाते हैं, bank में, तो deposit money में दो तरह की चीज़ हो demand deposit एक होता है, time deposit, demand deposit का simple सा मतलब है, जो money हमने bank में deposit कराया, हम उसको कभी भी demand कर सकते हैं, कभी भी withdraw कर सकते हैं, ठीक है, जिस आगर मान लीजे, आज मैंने अपने bank में, मुझे salary मिली 50,000 रुपए, मिझे saving bank account में वो पैसा जमाए, अब मैं उस 50,000 रुपए को कभी भी withdraw सकता हूँ, ठीक है, I can withdraw it anytime, क्योंकि वो demand deposit है, वही time deposit क्या होता है, time deposit का simple सा मतलब है, कि उसका fixed period होता है, एक fixed period होता है, fixed maturity होती है, उसके basis पे आप उसको withdraw करते हो, या उसके maturity period और होने के बाद आपको amount मिलता है, जैसे FD है, RD है, certificate of deposit है, etc. तो अब हम लोग money supply को समझेंगे कि what is this money supply, ये money supply होता कैसे है, ये सारे जो concept होते है, M0, M1, M2, ये सब चीज़ें क्या है, इसको हम लोग समझेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, M0 क्या है, what is M0, तो M0 को हम कहते है, reserve money, M0, M0 को हम क्या कहते है, reserve money, reserve money, reserve money का मतलब है, currency in circulation, currency in circulation, plus bankers deposit with RBI, plus bankers deposit with RBI, bankers deposit with RBI, plus other deposits with RBI, plus other deposit with RBI, बहुत ध्यान साब समझेंगे, बहुत easy concept है, generally अगर आप NCRT में देखो गया, और कई लोग इसको unnecessary complicate करते हैं, बहुत simple सा process है, M0 को हम क्याते हैं, इसका एक और नाम है, high powered money, इसको हम एक चीज़ और नाम से जानता है, अगर आप से कोई question में पूछे, कि which M0 is also known as, या आप से high powered money, पूछे कि high powered money कौन है, M0 है, M1 है, M2 है, तो M0 is high powered money, अब मैं आपको समझाता हूँ M0 का concept है क्या, M0 का simple सा मतलब है currency and circulation, मतलब जो circulate कर दी गई है, RBI के त्वारा, that is M0, banks deposit with RBI, जो banks होते हैं, हमारे SBI है, Punjab National Bank है, commercial और आपके bank of paroda है, यह अपने deposits का कुछ percentage banks में रखवाते हैं, जिसे हम cash reserve ratio कहते हैं, वापस repeat कर रहा हूँ, जितने में हमारे यह commercial banks हैं, चाहिए SBI है, Punjab National Bank है, आपका bank of paroda है, यह अपने deposits का कुछ percentage RBI के पास रखवाते हैं, उसे हम कहते हैं cash reserve ratio, वो क्यों रखवाया जाता है, वो हम बाद में देखेंगे, क्योंकि जब हम CRR पढ़ेंगे, अभी के लिए आप यह समझेए कि हाँ, जो कुछ पैसा commercial banks RBI के पास रखवाते हैं, तीसरी चीज़ है, other deposits with RBI, other deposit with RBI का मतलब हुआ, जैसे मान लीजे, भारत सरकार को, मान लो भारत सरकार को, एक करोड रुपए चाहिए, अब भारत सरकार ने RBI से बोला, कि भाई हमको एक करोड रुपए दे दीजिए, RBI भारत सरकार को एक करोड रुपए दे तो देगा, लेकिन कुछ लेगा भी तो, उसके बदले में, उसके कोई share या securities हमको दे दीजिए, आप हमसे एक करोड रुपए ले लो, जब आपके पास पैसा वापस आ जाए, तो वो पैसा आप हमें वापस दे देना, हाँ, आपके shares आपको वापस दे देंगे, मैं इसको थोड़ा सा और simplify करता हूँ, जैपुर से डेली हमें एक highway बनाना है, हमें एक national highway बनाना है, अब इसकी cost आरी है, मान लीजिए, 100 करोड रुपए, अब भारत सरकार ने RBI से 100 करोड रुपए ले लिए, RBI ने भारत सरकार को 100 करोड रुपए दे भी दिये, अब भारत सरकार अगर 100 करोड RBI से लेगी, तो क कोई भी जैसे sale है, Steel Authority of India Limited या gail है, Gas Authority of India Limited, इसका मान लो 10% shares जो है, उनको bonds में convert कर दिया, या securities में convert कर दिया, और वो पैसा जो है, मुझे 10% bonds है, वो RBI के पास रखवा दिये, और RBI ने 100 करोड रुपए इनको दे दिये, अब मान लो जैसे toll tax से रिसीव हुआ, toll tax से भारत सर सरकार ने toll tax से 100 करोड रुपए कमाए, RBI को दे दिये, with interest, 105 करोड मान लो, 106 करोड मान लो, जितने भी interest पे दिया है, वो RBI को पैसा दे दिये, RBI ने वापस है, जो shares थे, sale के, अकेल के, वो भारत सरकार को वापस दे दिये, so this is called as M0, M0 क्या हुआ, M0 means the currency in circulation, plus banks deposit with RBI, plus other deposit with R RBI, it is called as M0, इसे हम M0 क्याते है, M0 is the high-powered money, तीन चीज़ा आ गई, currency in circulation, जो currency circulation में है, दूसरा banks deposit with RBI, जो commercial banks RBI के पास पैसा रखवाते हैं, और तीसरा other deposit with RBI, जो other deposit with RBI का मतलब, जो government जो है, अपने shares and securities, जो RBI के पास रखवाती है, all are included in money supply, यह सब money supply के पार्ट है, यहां तक उमीद करता हूँ, आपको बिल्कुल समझ में अच्छे से आ गया होगा, अब हम बात करेंगे, जो next concept है, that is M1, M1 क्या होता है, इसको हम समझेंगे, what is the meaning of M1, M1 क्या है, M1 का मतलब है, currency with public, plus demand deposit with banking system, currency with public, plus demand deposit with banks, plus demand deposits with bank, अब एक example लेते हैं, माल लीजिए, माल लीजिए कि एक बंदा है, इसका नाम है अजय, इस अजय को सरकार ने salary पे करी 100 रुपे, यह government officer है, इसको salary मिली 100 रुपे, अब 100 रुपे इसको salary मिली, तो अब यह 100 रुपे के दो काम कर सकता है 100 रुपे से, या तो पूरे के पूरे 100 रुपे खुद के पास रख ले, bank में कुछ भी जमा ना करा है, या मान लो bank में खुद के पास कुछ ना रखे, सारा पैसा bank में जमा करवा दे या मान लो 50 रुपए खुद के पास रखे और 50 रुपए bank में जमा करा दे तो इधर भी M100 हुआ, ये भी M100 हुआ, ये भी M100 हुआ This is called as M1, currency with public, मतलब जितना पैसा अजय के पास है प्लस जितना पैसा उसने bank में जमा करवाया है, that is called as M1, उसे हम M1 कहते है अब एक example से और समझेंगे इसको, मान लो अजय ने, अजय ने bank में, SBI में 100 रुपीज जमा करवा दिये अब SBI के पास में 100 रुपीज किस के हैं, अजय के हैं अब SBI जो है, मान लो ये राहुल को, राहुल SBI के पास आता है और कहता है मुझे लोन चाहिए तो SBI कहेगा, ठीके राहुल हम तुम्हें लोन दे देंगे, लेकिन SBI पूरे 100 रुपीज का लोन नहीं दे सकता SBI पूरे 100 रुपीज का लोन नहीं दे सकता, क्योंकि SBI को कुछ परसंटेज अमाउंट आफ डिपॉजिट कुछ परसंटेज अमाउंट आफ डिपॉजिट जो है, वो RBI के पास रखवाना पड़ता है, जो मैंने अभी आपको बताया, CRR तो सपोस करो, SBI ने 4 रुपे, 4 रुपीज RBI के पास रखवा दिये 4 रुपीज RBI के पास रखवा दिये अब SBI ने राहुल को लोन दिया 96 रुपीज का, 96 रुपीज का लोन SBI ने राहुल को दे दिया राहुल ने क्या किया, राहुल ने अपने बेटे को, अपने बेटे रौनित को ये 96 रुपीज दिये और कहा जाओ बेटा पार्टी करो आस तुमारी birthday रॉनित समझदार था उसने का पार्टी वाटी तो होती रहेगी मैं काम करता हूँ इस 96 रुपीज को ICICI बैंक में जमा करवा देता हूँ तो रॉनित ने इस 96 रुपीज को ICICI बैंक में जमा करवा दिया अब आप मुझे बताओ कि M1 कितना होना चाहिए, क्या M100 होगा, क्या M196 होगा, या M10 होगा, अब आप मुझे बताओ, थोड़ दिमाग लगाओ, M1 कितना होना चाहिए, तो इसका correct answer है M1 होगा 196, क्यों? क्योंकि 100 रुपीज जो अजय ने SBI में जमा करवाए, वो 100 रुपीज वो कभी भी borrow कर सकता है, कभी भी SBI से ले सकता है, तो 100 रुपीज तो ये वाले, प्लस 96 रुपीज जो Ronit ने ICICI Bank में जमा करवाए हैं, हैं ये वही 100 रुपीज, ये वही 100 हैं जो अजय वाले थे, लेकि की multiply होने के भी तो कुछ limit होगी तो that is called as money multiplier, उस concept का money multiplier कहते हैं, उमीद करता हूँ पहला आपको यह समझ में आ गया हो, तो M1 currency with public plus demand deposit with bank, that is called as M1, तो यहां पर 100 रुपी जो अजय को मिले, अजय ने bank में जमा कराए, तो वो M1 उस समय 100 है, क्योंकि अजय ने bank में जमा करा है, अपने पास कुछ नहीं रखता, अब SBI को कुछ पैसा RBI में रखवाना पड़ता है, as a CRR, तो SBI ने 4 रुपे RBI के पास रखवा दिया, वो percentage होता है कि भई CRR का rate कितना चल रहा है, अगर CRR का rate 4% है, तो 4 रुपे रखवाएगा, 6% है, तो 6 रुपे रखवाएगा, 8% है, तो 8 रुपे रखवाएगा, तो जितना पैसा SBI के पास रखवाया है, that is called as reserve, CR, अब 96 रुपीज SBI लोन में चला सकता है, SBI ने 96 रुपीज राहूल को दिये कि भई तुम्हें लोन दे रहे हैं, तुम्हें लोन चाहिए, चाहिए था, राहूल ने 96 रुपे रॉनित को दे दिये, रॉनित ने 96 रुपीज वापस आई से इसे बैंक में जमा करा दिये, अब रॉनित जब चाहे जब 96 रुपी विड समझ में आ गया होगा, ठीक है, so that is called as M1, इसे हम M1 कहते हैं, अब एक concept इसके साथ ही पढ़ लेते हैं, कि what is money multiplier, money जो है, ऐसे कितनी बार multiply हो सकता है, money जो है, इस तरह से कितनी बार multiply हो सकता है, उसकी कोई limit भी तो होगी, कि money आपस में कितनी बार ऐसे multiply कर सकता है, तो पहले तो हमें money multiplier के बारे में एक चीज़ समझनी है, कि what is the meaning of money multiplier, it measure, it measure the amount of money, the amount of money, it measure the amount of money, bank are able to create, bank are able to create in form of deposit, in form of deposit, in form of deposit, with every unit of money, with every unit of money, with every unit of money, इसे हम क्याते हैं, money multiplier, अब इसका मैं आपको समझाता हूँ कि यह होता कैसे, यह होता कैसे है, कैसे निकलता है, कैसे इसको countify किया जाता है, ठीक है, अब इसका हम लोग detail तरीके से समझेंगे, जैसे मान लीजिए, कि CRR, CRR और ये multiplier, अगर CRR का rate मान लीजिए 10% है, तो यह कितना हो गया, 1 upon 10, तो multiplier हो गया 10x, अगर CRR का rate 5% है, तो यह हो गया 1 by 20, तो multiplier हो गया 20x, अगर CRR का rate 4% है, तो multiplier हो गया 1 by 25, तो multiplier हो गया 25 by x, तो अगर मान लीजिए, आप 100 रुपीज की यहां पर बात कर रहे हो, अगर आप यहां पर बात जो है, वो 100 रुपीज की कर रहे हो, तो 100 रुपीज के context में यहां पर कितना हो जाएगा? 10 into 100 that is 1000, 20, अगर CRR 5% है, तो that is 20 into 100 that is 2000, अगर CRR 4% है,25 into 100 that is 2500, इतनी बार money आपस में multiply हो सकता है, ठीक है? इतनी बार money आपस में multiply हो सकता है तो X मतलब जो भी amount है हमने 100 रुपीस उस example में लिया था तो 10 into 100 मतलब 1,000 तो 100 रुपीस से जो multiply हो सकता है amount अगर CRR 10% है तो वो 1,000 पहुंचेगा अगर CRR का rate 5% है तो ये 2,000 तक पहुंच सकता है अगर CRR का rate 4% है तो 2500 तक money multiplier पहुंच सकता है अब जो next आता है यहाँ पर हमने क्या क्या पढ़ लिया हमने M0 पढ़ लिया हमने M1 पढ़ लिया अब हम पढ़ेंगे M2, M3, M4 M2, M3, M4 क्या होता है सबसे पहले हम देखेंगे what is M2 M2 क्या है M2 का simple सा concept है M1 M1 plus M1 plus deposits with deposit with saving deposit with post office saving bank plus saving deposit with post office with post office यह क्या है इसको समझते है M1 तो आपको पता ही है अब जैसे यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि क्या नाम था है बंदे का उस officer का अजय अजय को 100 रुपीज दिये है सरकार ने salary अजय को 100 रुपी salary मिल रही है अब अजय एक दिन ऐसी शाम को अपने घर पे लॉन में चाय पी रहा था तो अजय ने क्या किया M2 में M2 किसे निकला M1 अजय ने 20 रुपए खुद के पास रखे 40 रुपए बैंक में जमा करा है और 40 रुपए saving deposit में जमा करा दिये पोस्ट ऑफिस के So this is M2 20 रुपए उसने खुद के पास रखे 40 रुपए बैंक में जमा करा है और 40 रुपए उसने saving deposit जो पोस्ट ऑफिस का है उसमें जमा करा है Third आता है M3 M3 क्या है? What is M3? M3 का concept भी same है same concept M3 भी What is M3? M3 is equals to M1 plus time deposit time deposit with banking system Time deposit with banking system अब अजय को किसी दिन उसके एक friend ने भोला अजय अब तुम 25-26 साल का हो गया है दिरे दिरे पैसे जोड़ना शुरू कर तेरी शादी के लिए तो अजय ने का ठीक है यार तू सही कह रहा है तो अजय ने वही 100 रुपए अजय को salary मिलती थी 20 रुपए अजय ने खुद के पास रखे 40 रुपए commercial bank में saving deposit करा कि मान लोग इस पैसे को मैं कभी भी जमा करा सकता हूँ और 40 रुपए उसने time deposit FD के form में SBI में जमा करवाती है अपने future के लिए मतलब इस 40 रुपए को अजय जब चाहे जब नहीं निकाल सकता इसका कोई time period होगा FD का उसको interest मिलेगा that is called as M3 अब वापस मैं आपको ध्यान से समझार हो जेखो M1 तो simple सा है खुद के पास पैसा और bank के पास पैसा that is M1 M2 मतलब खुद के पास पैसा bank में पैसा या post office में saving deposit में पैसा जिसको आप कभी भी निकाल सकते हो M3 क्या हुआ M1 खुद के पास पैसा bank के पास पैसा प्लस time deposit with banking system इसमें post office नहीं आता इसमें post office नहीं आता this is M3 and last is M4 M4 का मतलब क्या है what is included in M4 M3 plus time deposit with post office time deposit with post office this is M4 मतलब यहां पर M3 हो गया M1 हो गया plus यह वाला हो गया plus time deposit with post office मतलब अजय ने 20 रुपए खुद के पास रखे cash के form में 30 रुपए bank में जमा करा दिया saving deposit of bank plus 30 रुपए उसने time deposit with bank करे FD करवा दी 30 रुपए की FD करवा दी और final 20 रुपए time deposit with post office तो यह हो गया हमारा M4 अब इसमें सबसे popular जो है जो सबसे ज़्यदा popular जो है that is M3 M3 is the most popular in this इसमें मैं लिक्वा जाता हूँ it is the most popular M1 को हम कहते है narrow money M1 को हम क्या कहते है इसको हम कहते है narrow money अगर मैं liquidity की बात करूँ अगर मैं liquidity की बात करूँ तरलता की बात करूँ तो सबसे ज़्यदा liquid है M1 क्यों इसको आप कभी भी विड्रू कर सकते हो कभी भी खुद के साथ लेके चल सकते हो फिर है M2 फिर है M3 और फिर है M4 M4 सबसे कम liquid है मतलब यह सबसे लंबे समय के लिए होता है इसमें frequently आप पैसा विड्रू नहीं कर सकते M4 is the least liquid in overall banking system ठीक है तो यह हो गया M1, M2, M3, M4 अब आप M1 is the most liquid, M4 is the least liquid M1, M2 को narrow money भी कहते है M3, M4 को broad money कहते है M3 जो है वो सबसे common होता है और इसी को aggregate monetary resource भी कहा जाता है यह भी आपसे question में पूच सकते है यह aggregate monetary resource क्या होता है what is this aggregate monetary resource जो सबसे जादा इस्तेमाल होता है that is aggregate monetary resource clear है यहां तक उमीद करता हूँ यहां तक कि supply of money आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा चले अब next पढ़ेंगे velocity of money circulation यह भी थोड़ा से important term है और कई बार पूच लिया जाता है कि what is velocity of money circulation so what is my velocity of money circulation it is the measurement of it is the measurement of average rate it is the measurement of average rate at which money is exchanged at which money is exchanged at which money is exchanged in an economy in an economy during a given time period during a given time period क्या है यह समझ तह है it is the measurement of average rate at which money is exchanged in an economy during a given time period आपने एक time period ले लिया और हमने यह देखा कि कितनी जल्दी money का exchange हो रहा है कितनी जल्दी money transfer हो रही है एक हाथ से दूसरे हाथ में that is velocity of money circulation इसका formula है velocity of money का जो formula है that is GDP upon money supply GDP upon money supply is the formula of money circulation velocity ठीक है जितनी ज़्यदा GDP बढ़ेगी उतनी ज़्यदा velocity of money circulation बढ़ेगा जितना ज़्यदा inflation बढ़ेगा उतना ही ज़्यदा velocity of money circulation बढ़ेगा money circulation समझ गए ना कि एक हाथ से दूसरे हाथ में जो currency का transfer होता है that is money circulation ठीक है तो जितना ज़्यदा GDP बढ़ेगा उतना ज़्यदा money circulation बढ़ेगा जितना ज़्यदा inflation बढ़ेगा उतना ज़्यदा ये बढ़ेगी ठीक है तो कहीं ना कहीं velocity of money high कहा होगा developing countries की case में low income countries के case में it increases velocity of money circulation GDP के case में increase होगा और उसके अलावा, during growth या boom period, कोई boom period आया, सब कुछ भैतर हो रहा है, उस समय ये increase होगा. So this is the meaning of velocity of money circulation. अब कुछ important terms हैं, जो इनी जीजों से related हैं, तो उनको भी साथ में देख लेते हैं, फिर हम लोग RBI पे चलेंगे. ठीक है, कुछ important terminology हैं, उनको भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि उन पर कई बार questions पूछ लिए जाते हैं, तो एक बार फटा फट सा उनको भी discuss कर लेते हैं. सबसे पहले हैं हमारे सामने, currency deposit ratio, the very first one is, currency deposit ratio, currency deposit ratio क्या है? it is the ratio of money, it is the ratio of money, it is the ratio of money held by public, held by public, it is the ratio of money held by public in currency, it is the ratio of money held by public in currency, that they hold, that they hold, in bank deposit, in bank deposit. क्या है, समझाते हैं आपको, इसका मतलब, इसका मतलब है, ratio of money held by public in currency, that they hold in bank deposit. जितना पैसा, एक अनुपात लगा लिया जाए, कि कितना पैसा लोगों के पास होता है, और कितना amount, वो bank में deposit करते हैं, that is called as currency deposit ratio, उसे हम क्याते है, currency deposit ratio, जितना पैसा लोगों के पास खुद के पास है, और उसके अनुपात में कितना पैसा वो bank में जमा करा रहे हैं, that is currency deposit ratio. नेक्स बात करेंगे, जो नेक्स टर्म है हमारे सामने, that is reserve deposit ratio, अब reserve deposit ratio क्या है, इसको भी देख लेते हैं, proportion of total deposit, commercial bank, commercial bank, kept as a reserve, kept as reserve, जैसे 1000 रुपे मैंने जमा करवाए bank में, और bank ने उसका 10% जो है, वो RBI में उसको जमा कराना है, that is reserve deposit ratio, मतलब total deposit जितने आए हैं, जितने लोगों ने जमा कराएं, उसका, उसमें से कुछ percentage, reserve form में आपको bank में जमा करवाना है, that is called as reserve deposit, चीक है, clear होगया reserve deposit ratio, तीसरा, तीसरा जो है, that is liquidity coverage ratio, तीसरा जो term है, that is liquidity coverage ratio, लिक्विडिटी coverage ratio, ये तुरा से light चल रहा है, इसको change करते हैं, liquidity coverage ratio क्या है, requirement where, requirement, where bank must hold, requirement where bank must hold, an amount of, an amount of, high quality liquid assets, high quality liquid assets, to fund outflow for 30 days, to have enough fund, to have enough fund, for cash outflow of 30 days, for cash outflow of 30 days, समझाते हैं आपको ये क्या चीज़ है, liquidity coverage ratio का मतलब है, कि एक bank के पास इतने liquid assets होने चाहिए, इतना पैसा होना चाहिए, कि आने वाले 30 दिनों में, जितना loan उससे लिया जाए, या जितना उससे banks में, RBI के पास जिम्मा कर रहा है, उत्ता पैसा उसके पास हो, समझाते हैं वापिस, मान लीजिया आज SBI है, SBI आज जैसे मान लीजिये 25 जनवरी है, 25 जनवरी से लेके 25 फरवरी तक का इतना पैसा, इतना पैसा SBA के पास होना चाहिए इतना फंड उसके पास cash में होना चाहिए जो वो अपने ग्राहकों को दे सके ATM में डाल सके That is called as liquidity coverage ratio उसको हम कहते है liquidity coverage ratio Next जो term है Next जो term है That is liquidity trap Liquidity trap अब liquidity trap क्या है इसको भी देख लेते हैं वेरन वेर Expansionary monetary policy Where Expansionary monetary policy Where Expansionary monetary policy Become ineffective Become ineffective Become ineffective Due to Due to Recession Where People want to Where people want to Save more Rather Rather Doing expenditure अब आप इसको भी समझाते हैं देखो माल लो एक situation चल रही है जहाँ पर supply demand से जादा है एक situation है जहाँ पर supply demand से जादा है जहाँ पर recession है अब recession की situation है अब एसे में सरकार सोच रही है कि हमें काम करते हैं demand को create करते हैं अब demand कैसे create करेंगे loan को सस्ता कर दो loan पर जो interest pay करना होता है उसको सस्ता कर दो अलग अलग expenditures करो reserve जो रखवाना परता है commercial banks को RBI के पास उसको कम कर दो ताकि जादा से जदा loan जो है वो लोगों त पहुंच पाए अब ऐसे करने के बाद भी ऐसे करने के बाद भी recession continue रहता है लोग जो होते हैं वो सोचते हैं नहीं यार भया मैं अभी loan नहीं ले रहा अभी नौकरी पानी का कुछ पता नहीं है अभी ये भी नहीं पता कि कब तक कोरोना जैसी बिमारी रहेगी अभी तो recession ह मैं अपने पैसा बचा के रखता हूँ और खडचे कम करता हूँ इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं इसे हम कहते हैं the situation of liquidity trap I hope liquidity trap आपको clear होगा ठीक है ठीक है clear है next is paradox of thrift ये क्या होता है ये terms आपसे prelims में बिलकुल पूछी जा सकती है इसलिए मैं इनको बहुत specific तरीके से पढ़ा रहा हूँ next is paradox of thrift अब paradox of thrift क्या है इसको भी समझ लेते हैं when individual when an individual when an individual try to try to save more during recession when an individual try to save more during recession which led to which led to fall in aggregate demand fall in aggregate demand hence low growth जब कोई व्यक्ति ये सोचे कि भाया जितना जदा save करोगे जितना जदा बचत करोगे उतना ही बहतर है इस समय तो इस क्लास में हम Central Bank RBI उसके functions features उसकी policies को पढ़ेंगे that's all from my side thank you all of you do take care of your health that's it we are discussing the monetary policy RBI and all so banking system को हम लोग पढ़ रहे थे जिसमें हमने basics एक बार पढ़ लिये हैं कि Central Bank के बारे में किसे हर जगे पर जरूरी नहीं है उसका नाम RBI यह हो अमेरिका में RBI प्रिना उसका नाम होगा तो Central Bank is the Apex Banking and Financial Institution in any country कोई भी देश जिसमें सबसे बड़ा banking और Financial Institution जो होता है उसे हम Central Bank कहते हैं मतलब चाहें Central Bank के उसका नाम है Reserve Bank of India भारत का जो Reserve Bank of India उसका मेन फंक्शन क्या है वो करन्सी करता है मनी सप्लाय कंट्रोल करता है एक्ट असब को समझेंगे फॉरेक्स इस विजर्व को मैनेज करता है एंड अपार्ट फॉम दाट जो हाई पावर मनी जो मैं आपको बता चुका हूं जिसमें टोटल लाइबिलिटी ऑस सेंट्रल बैंक जो सेंट्रल बैंक की टोटल लाइबिलिटी होती है ताट इस करन से विद पबलिक एंड कमेर्शिल बैंक एंड डेपॉजट हैंड बाइब गवर्मेंट आफ इंडिया और कमेर्शिल बैंक पे तार भी इसको हम डिसकुस कर चुके वाट इस हाई पावर्ड मनी स्टार्ट करेंगे सबसे पहले आरवे जो स्टार्ट हुआ सबसे पहले एक कमिशन अपॉइंट किया गया था एक कमिशन अपॉइंट किया गया जिसका में ऑब्जेक्टिव यह था कि भारत में एक रिजर्व बैंक आफ इंडिया बनाया जाए उसके लिए आरवे आइंट पास किया गया 1934 में और फाइनली रिजर्व बैंक को फिंडिया जो स्टैब्लिश किया गया इस एपरिल 1935 ठीक है इनीशली इसका जो ऑफिस था वह कैलकटा में सेट अप किया गया लेकिन 1937 में इसको बॉंबे ट्रांसफर कर दिया गया ध्यान रखेगा आरवी जो था जब वह स्टार्ट हुआ था वजब प्राइवेट बैंक चालू हुआ था नॉट एज गवर्मेंट ओंड बैंक यह बहुत लोगों को शायद नहीं पता देखो जैसे लिखाव अब यह कि ओरिजनली एक प्राइवेट ओंड बैंक था फिर 1949 में आफ्टर इंडिपेंडेंस इसको करते हैं तो आर भी की कॉमपोजिशन में देखें तो बोड रचे होते जोगे चार साल के लिए पॉंट किया जाते हैं बॉड में अर्व के चार डेप्यूटी गवर्मेंट बहुते हैं दो फाइन्स मिनिस्ट्री के रिप्रेजेंटेंटेटिफ और चार डेकटर जो लोकल हैं मुंबई कोलकता चेन नहीं और न्यूडेली वहाँ से होते हैं अब तो मॉनेटरी पॉलेसी कमिटी बनने को इसकी रेलिवेंस इत्ती कम इत्ती बहुत कम हो गई है उसको हम और बाद में डिसक्स करेंगे तो जो आर बेका एक्जिक्टिव हैड होता है दाट इस गवर्नर गवर्नर के साथ में चार डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं जो उनको असिस्ट करते हैं पहला गवर्नर जो आर्भी आई का था दाट वाज ऑस्बॉर्ण स्मिथ एक फॉर्णर थे और जो पहले इंडियन गवर्नर बने उनका नाम ता सीडी देश्मोग की वाज़ इंडि के बारे में जाना अब हम इंडिवीज्वली एक एक करके और बेएक के फंक्शन के बारे में डिसक्स करेंगे यह बहुत इंपॉर्टेंट है नहीं चलेगा तो एक करके सारे फंक्शन के बारे में बात चीछ शुरू करते हैं तो वह और दे में फंक्शन सबसे पहले इड़ा मॉनिटरी अथोरिटी आरभी एक मॉनिटरी अथोरिटी यह वेरी फिर्स फंक्शन इसको गयों कि मैं थोड़ा से स्पेसिफाइड ली डिटेल्ट पढ़ाऊंगा लिए म कि मॉनिटरी अथोरिटी के संधर में अगर बात करें कि वाइड़ मॉनिटरी अथोरिटी तो इट इस इस्वाइले इड़ फॉर्मियोलेट इंप्लीमेंट ऊकिन्ट है इंप्राइड के यह सब्षिए का फॉन्ट करना इसके अलावन मेंटेन प्राइस स्टे न हमेंटेन फ्रेंटेश्ट इस प्रॉस्त मैंटेन प्राइस थे चाह annéeे रीज़ प्राइश बारिटी मेनें सीम्पल सी दो बात आगा इंपलिसी ऑनेटेटैच को बनाना इंपलिमेंट करना उसको रिव्यू करना और प्राइश stability रखना with growth. That is the meaning of monetary authority. Second, जो second example है, second important objective है, that is regulator and supervisor of financial system. Regulator and supervisor, regulator and supervisor of the financial system. जो financial system होते हैं, उसको regulate करना और supervise करना. This is again the major function. मतलब सबसे पहली चीज़ तो जो depositors है, depositors के interest को protect करना. आज जैसे जो पैसा जिन लोगों ने deposit करा है, उनके interest को protect करना यह सबसे बड़ा function है. दूसरा जो सबसे बड़ा function है, that is regulate and supervise, regulate and supervise. non banking financial companies regulate and Tan supervise, the non banking financial companies regulate and Supervisor non banking financial companies. उसके लावा, regulation and and supervision of bank, regulation and supervision of banks, regulation and supervision of banks under Banking Regulation Act of 1949, Act of 1949, उसके अलावा और क्या है? बैंकिंग, ओपरेशन और फाइनिशल सिस्टम्स के फॉर्मेशन का काम करना करो मैं का ज tutor बार्न क due lookर आर लेशना सर्थक्र उसके बार्न काम कर्सूलोष ट सेट अस्तर उ स्तरू् हर sewer क् और बांकिंग, टॉर्मेशन काम कर ते कर दिएपक्शन नंद ऑ्प्राइकी आ पर दिए To be yes यह है रैगो इका है मैं पैसा इन्ट कर जमां करा उनके इंट्रेस्ट को प्रिटट करना हाम जबोलेट को सुपरर्वाइब कर से कर सुपर्टो हैं नन-स मैंने दोटािँ प्रेट करना ने की यह इसमेड करना उसके लावाब बांकिन रिगुलेशिंट एक्ट में रेजिस्टर्ड है अर्बे के साथ उनको रेगुलेट करना उनको सुपरवाइज करना उसके लावा बैंकिंग अपरेशन को किस तरह से करना उनके स्टैंडर्स त्या करना और फैनेंशल सिस्टम को कैसे रन करना है उसको भी बताना तीसरा important function थर्ड important function is, manage, manage foreign exchange, manage foreign exchange, यह बहुत important है, इसको मैं तुरह सा detail समझाऊँगा आपको और, manage foreign exchange, foreign exchange को manage करना, it's a very important thing, ठीक है, to manage the, manage foreign exchange management act, foreign exchange management act, manage foreign exchange management act of 1999, apart from that, facilitate external trade and payment, facilitate external trade and payment, external trade and payment को facilitate करना, apart from that, promote, develop and maintain, promote, develop and maintain foreign exchange market, maintain foreign exchange market, अब मैं आपको एक बार यह समझाता हूँ कि यह काम कैसे करते हैं, देखो, यह example और interesting example, आपको मज़ा आएगा इसमें, example कैसे है, क्या है, इसमें क्या किया जाता है, यह मैं आपको समझाता हूँ, suppose करो, भारत सरकार ने, भारत सरकार ने एक announcement किया, कि 1st, 2nd और 3rd February को इंडिया में free medical camp है, प्री medical camp है भारत में, एक, दो और तीन फरवरी को, और यह free medical camp पूरी दुनिया के लिए है, ठीक है, अब US है के लोग इंडिया आते हैं, A, B और C, यह तीनों US के रहने वाले हैं, किनों इंडिया आते हैं, अब A, बोल रहा है कि मुझे इंडिया आना है, और मैं अपने 1000 dollar को convert करना चाहता हूं, रुपी में, और उसके लिए मैं एक डॉलर के, I am take, 70 रुपए लेने को तयार हूं, जो कि standard चल रहा है, जो कि standard चल रहा है, B बोल रहा है, मुझे भी 1000 dollar चाहिए, मुझे भी रुपी में convert करना और मैं, एक डॉलर के 68 रुपीज लेने को तयार हूं, C बोल रहा है, मुझे भी डॉलर चाहिए, कि हम Indians को 2 night stay free दे रहे हैं, Maldiv में, अब क्या हो रहा है, यहाँ पे X, Y और Z, X, Y, Z कह रहे हैं, बोल रहे हैं, कि हमें Maldiv जाना है, और हमें dollar चाहिए, और X कह रहा है, मैं 1 dollar के 70 रुपए देने को लेने को तयार हूं, Y बोल रहा है, मैं 1 dollar के 75 रुपए देने को तयार हूं, बस मुझे dollar दे दो, Z बोल रहा है, मैं 1 dollar के 80 रुपए देने को तयार हूं, बस मुझे dollar चाहिए, अब दोनों situation में, इस situation में क्या हो रहा है, रुपी जो है, वो weak हो रहा है, और dollar जो है वो strong हो रहा है ठीक है अब इन दोनों situation में RBI role में आती है पहली situation में situation 1 situation 2 situation 1 में RBI क्या करेगी extra dollar market में डालेगी और जो rupee है extra dollar market में डालेगी नहीं सारी extra rupee market में डालेगी और dollar को suck कर लेगी situation 1 में क्या करेगी RBI रुपी extra मार्केट में डालेगी क्यों कि रुपी की demand बढ़ रही और dollar को ले लेगी situation 2 में क्या है रुपी बहुत कमजोर हो रहा है तो रुपी कमजोर हो रहा है और सबको डॉलर चाहिए तो RBI extra dollar मार्केट में डालेगी और रुपी को सक कर लेगी ताकि जो रुपी और dollar का जो difference है वो जादा ना हो जाए so this is how RBI promote develop and maintain foreign exchange market I hope यह clear हो गया होगा आपको थर्ड बात करेंगे जो थर्ड हमारा component है तर तीर हमने पढ़ लिए चौथ है issue of currency for this issue of currency issue of currency RBI currency or coins we issue करता है आपको मैं बता ही चुका हूं RBI has the sole right RBI has the sole right RBI has the sole right to issue currency in India to issue currency in India RBI के पास sole right है कि वो currency issue कर सकता है भारत में दूसरा important चीज दूसरा important चीज दूसरा important चीज इडिस्ट्रॉए currency and coin not fit for circulation और इडिस्ट्रॉए करंसी और coin इडिस्ट्रॉए करंसी और coin नाट फिट फॉर circulation जो करंसी और कॉइन circulation के लिए ठीक नहीं है उसको यह destroy भी कर सकता है ठीक है अपार्ट फ्रॉम दाट मेंटेन करंसी फ्लो इन दा economy economy में करंसी फ्लो को भी मेंटेन करता है यह जब रुपी की डिमांड जाद हो रही है तो एक्स्टा रुपी डाल दिया जाए जब रुपी की डिमांड नहीं है या इंफलेशन हो रहा है तो एक्स्टा रुपी प्लक कर लिया जाए इस तरह से देखें इस दा करंसी अपार्ट फ्रम दाट और क्या क्या फंक्शन है उनको भी देख लेते हैं इसके अलावा इसके इस प्रमोट दा फाइनशल इंटूजन यह तो इससे देखें और मिया पहले बैंकर टुद बैंक पहले जो बहुत इंपॉर्टेंट वालें उसको देख लेते हैं बैंकर टुद बैंक बैंकर टुद बैंक का मतलब क्या हुआ चितने भी कमर्शल बैंक से अगर उन्हें पैसा चाहिए होता है तो आरबिया इस देवन हो प्रोवाइड देम मनी इट मेंटें बैंक अकाउंट ओफ इट मेंटें बैंक अकाउंट ओफ आल शिडियूल कमर्शल बैंक्स of all scheduled to commercial banks and also act as lender of last resort ये question prelims में आया था इस बार lender of last resort का मतलब जब किसी commercial bank के पास सारे option खतम हो जाएं जब किसी commercial bank के पास सारे option खतम हो जाए अपने आपको डेट से बाहर निकानने के लिए अपने आपको कर्ज से बाहर निकानने के लिए तो इस ओनली डार्वी आई who will assist him who will keep them out who will try to pull them out of that that debt trap इसलिए इसको कहा जाता है lender of last resort और लास्ट बैंकर टू गवर्मेंट बैंकर टू गवर्मेंट में कौन-कौन से पॉइंट आएंगे सब्सक्राइब बैंकर टू गवर्मेंट का मतलब अगर सरकार को लॉन चाहिए सरकार को लून चाहिए कुछ डवलपमेंट करवाना है этटो प्रोवाइड दा मनी टू दफोंट प्रोवाइड it provide money it provide money to the government it provide money to the government and also and also and also manages public debt and also manage public debt so these are the major functions these are the main functions of RBI उसके लावा बहुत सारे technological function ATM provide करता है यह आपको mobile banking देता है, internet banking देता है उसके लावा यह financial inclusion भी promote करता है जिससे आपकी saving जो है वो channelize हो सके jam trinity वो इतने कर अभी important नहीं है जो most important चीज़े है वो हमने आपर discuss कर ली है चले अब कुछ important summary जो RBI से related है उसे एक बार पढ़ लेते हैं क्योंकि कई बार क्या होता है इन पर छोटे-छोटे questions बन जाते है तो सबसे पहले हम governor of RBI के बारे में जान लेते हैं governor of RBI के context में क्योंकि क्या होता है यह बहुत छोटी-छोटी से information है बहुत static है although लेकिन इन पर questions आ जाते हैं तो देखिए appointment of governor की अगर बात करें कि RBI के जो गवर्णर है इनका appointment किसके द्वारा किया जाता है appointment was done after the proposal after the proposal after the proposal made by made by financial sector financial sector regulatory appointment search committee by financial अजिश्य सेक्टर regulatory customs सर्च कमिंटी कि सर्च कमिंटी कि हैड़ेट बाइड क्याबिनेट सेकेट्री अजिकर्णर का chain होता है वह किसके दोारा होता है वो होता है जो proposal made made दिया जाता है वाआ Financial sector Regulatory appointment search committee जिसको Head करते हैं क्याविनेट skulle ठीखेटरी ठीक है उसके अलावा उसके अलावा जो governor और deputy governor है जो governor और deputy governor है They are eligible for reappointment how they are eligible और रिपलोगने निकर रिपॉइंट सीкая जाता है उसके अलावा इनको रिमूइब ग्वरणमेंट कि द्वारे किया या जा है रिमूवट बाय केंट्र दूसरा minimum reserve system of RBI, RBI का minimum reserve system कितना होना चाहिए, minimum reserve system of RBI, minimum reserve system of RBI, RBI का minimum reserve system कितना होना चाहिए, that is 200 करोड, मतलब कितना minimum reserve RBI को carry करना चाहिए, तो minimum reserve जो है, वो gold में, gold का होना चाहिए, 200 करोड का, minimum value of government held by gold is, gold का 200 करोड का valuation, जो कि around 115 करोड है, 115 करोड, जिसमें से 115 करोड जो है, वो रुपी फॉर्म में होना चाहिए, वो रुपी फॉर्म में होना चाहिए, और उसके अलावा 85 करोड जो है, वो foreign currency में होना चाहिए, foreign currency में होना चाहिए, यह minimum reserve है, मैं वापस explain कर दता हूँ इसको, minimum value of government held gold of rupees 200 करोड, 200 करोड का तो gold, जिसका valuation around 115 करोड रुपे का हो, नी सारी, 200 करोड का gold जिसमें से 115 करोड जो है, वो रुपी फॉर्म में होने चाहिए, और 85 करोड जो है, वो foreign currencies में होना चाहिए, ठीक है, next जो आता है, that is subsidies of RBI, इस पे भी सवाल बन जाता है कई बार, what are the subsidies of RBI, तो RBI के subsidies कौन सी है, subsidies of RBI, इस पे भी कई बार, question बन सकता है और बनता भी है, सबसे पहले, deposit insurance and credit guarantee corporation, deposit insurance, deposit insurance and credit guarantee corporation, credit guarantee corporation, this is the first one, इसके एलावा, Indian Financial Technology and Allied Services, second is Indian Financial, Indian Financial Technology and Allied Services, Technology and Allied Services, TSRA, Reserve Bank Information Technology Private Limited, Reserve Bank Information Technology Private Limited, Technology Private Limited, Technology Private Limited, and fourth one is, भारतिया, रिजर्व नोट मुद्रन प्राइवेट लिमिटेड, भारतिया, रिजर्व बैंक, रिजर्व बैंक, नोट मुद्रन प्राइवेट लिमिटेड, नोट मुद्रन प्राइवेट लिमिटेड, भारतिया, भारतिया, रिजर्व बैंक, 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 र इसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि आर्बे के जो इंकम और एक्सपेंडिचर है वह कौन-कौन से और कहां से काउंट होते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंकम और एक्सपेंडिचर की तो आर्बे के जो इंकम होती है वह कहां कहां से होती है रिटर्न फ्रॉम फॉरंड करन्सी एसेट जो आर्बे ने होल्ड कर रखा उससे कोई रिटर्न आया है रिटर्न फ्रॉम फॉरंड करन्सी एसेट रिटर्न फ्रॉम फॉरंड करन्सी एसेट दूसरा तो है इन्ट्रेस्ट औन हुपी डिनोमिनेति सवाज़ां गवर्मेंट बोंड जो आरबे गव सरकार पैसे देती हैं फिर वापस उन पर इंट्रेस्ट मैं आपको बताया linking to lending to commercial banks जो commercial banks को loan दिया है उस उस पे जो आपको उस पे जो आपको interest मिलता है यह सारे income है यह सारे आपके income है expenditure क्या है? printing of currency जब currency print करते हो printing of currency दूसरा expenditure क्या है? staff का कोई expenditure या आपका administrative expenditure, staff expenditure, उसके अलावा ठीक है बाकी तो आपकी तो आपके तो नॉर्मल डेली खर्चे होते हैं, that is, ठीक है, so these are the income and expenditures of RBI, या RBI के income and expenditures हैं, next एक और institution के बारे में हमें पढ़ना चाहिए, that is deposit insurance and credit guarantee corporation, इस पर भी सवाल आ सकता है, deposit insurance, deposit insurance and credit guarantee corporation, and credit guarantee corporation, इस पर भी सवाल पूछा जा सकता है, DICG पर इसको भी पढ़ लेते हैं, तो सबसे पहले यह क्या है, it is a wholly owned subsidiary of RBI, यह RBI के एक wholly owned subsidiary है, wholly owned subsidiary of RBI, RBI के एक wholly owned subsidiary, सबसे पहले, दूसरी चीज, insurance cover जो है, deposit insurance cover, भई आपने कुछ पैसा अपने RBI में जमा, आपने जो पैसा commercial banks में जमा करा है, तो एक insurance cover provide करता है, यह रुपीस 5 lakh का, 5 lakh का insurance provide करता है, on deposits, ठीक है, इसमें कौन-कौन से banks cover होते हैं, देखो, मतलब क्या होते हैं, मैं को समझाता हूँ, हम हमारा पैसा deposit करते हैं, SBI में, Punjab National Bank में, Bank of Baroda में, ठीक है, और इसी तरह से जो bank of Baroda है, SBI है, इनको भी कुछ पैसा अपना RBI के पास deposit करना पड़ता है, तो deposit insurance cover जो यह provide करते हैं, that is of 5 lakh rupees, ठीक है, इसमें कौन-कौन से banks cover होते हैं, इसमें कौन-कौन से banks cover होते हैं, देखिए, banks कौन-कौन से covered होंगे, बैंक्स covered हैं, commercial banks, commercial banks, उसके अलावा, regional rural banks, regional rural banks, इसके अलावा, local area bank, local area bank, and cooperative bank, and cooperative bank, यह सारे इसमें covered हैं, these all are covered under it, यह सब इसमें covered हैं, ठीक है, अब चाहिए, आपके fixed deposit हो, saving हो, current हो, कुछ भी हो, सब इसमें cover होते हैं, ठीक है, कौन-कौन इसमें cover नहीं होती, कौन-कौन से चीज़ें इसमें cover नहीं होती, not covered, कौन-कौन से चीज़ें covered नहीं हैं, तो देखिए, foreign government के कोई deposit है, deposit of foreign government, विदेशी सरकार के कोई deposit है, वो इसमें covered नहीं होंगे, deposit of center and state government deposit of center and state government केंद्र और राज्य सरकारों के कुछ deposit हैं वो cover नहीं होते interbank deposit इसमें cover नहीं होंगे interbank deposit इसमें cover नहीं होते उसके अलावा deposit of state land development with the state cooperative bank है यह तो important नहीं है यह तीन चीज़ें ज़्यादा important है so these are the deposits which are not covered यह वो deposits हैं जो cover नहीं होते under this deposit insurance and credit guarantee corporation चलिए अब next बात करेंगे हम लोग types of banks in India types of banks in India के बारे में बात कर लेते हैं भारत में कितने अलग अलग तरह के banks है तो central bank reserve bank तो हम लोग पढ़ी चुके हैं उसके अलावा जो next important bank है जो next important bank है that is scheduled bank ठीक है तो सबसे पहले हम बात करेंगे type of banks in India में what first is scheduled bank scheduled bank मतलब हमने इतकर से बोले थे ना वहीं scheduled bank होना चाहिए तो जो second schedule में RBI के list होता है उसे हम scheduled bank क्याते है first is scheduled that the scheduled bank consov हुँँँँँटे नथे second should schedule listed in the 2nd schedule listed in the 2nd schedule of RBI at 1934 of RBI Act 1934 जो आर्वी एक्ट का जो 19 आर्वी एक्ट है 1934 उसके जो लिस्टेड है सेकंड शेडियूल में जितने भी बैंक्स लिस्टेड होने हम शेडियूल बैंक कहते हैं ठीक है दे आर एलिजिबल दे आर एलिजिबल फॉर लोन्स फ्रॉम आर्वी आई यह आर्वी इसे लोन ले सकते हैं अगर इनको लोन लेना है अपने एक्सपैंशन करना है यह लोन बाटना है लोगों को ठीक है इसके अलावा दे रिक्वाइड टू डेपॉजिट दे रिक्वाइड टू डेपॉजिट CRR with RBI इनको कैश रिजर्व रेशियो भी RBI के साथ रखवाना पड़ता है अपने डेपॉजिट का कुछ पर्सेंटेज इन कैश फॉर्म शिड्यूल बैंक दो तरह के होते हैं एक होता है कमर्शल बैंक एक होते हैं कमर्शल बैंक वन इस कमर्शल बैंक और दूसरे होते हैं आपके कॉपरेटिव बैंक दूसरे होते हैं आपके कॉपरेटिव बैंक एक एक करके इनको भी पढ़ेंगे सबसे पहले बात कर लेते है नॉन शेडियूल बैंक कौन से होंगे नॉन शेडियूल बैंक जो आरबे के शेडियूल में नहीं है नॉन शेडियूल बैंक नॉट लिस्टेड इन सेकंड शेडियूल जो सेकंड शेडियूल में नहीं है ठीक है इनको सियारा डेपॉजिट करने का की ज़रूरत नहीं है नॉट लिस्टेट इन सेकंड स्केडियूल सेकंड स्केडियूल में यह लिस्ट नहीं होते हैं दूसरी चीज नॉट रिक्वायर्ड टू डिपॉजिट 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 कोई जरूरत नहीं होती इनको सी यार डिपॉजिट कराने की आर बिय के पास में चीक हैं अगला है हमारे कमर्शल बैंक्स तीसरे हैं हम पब्लिक सेक्टर बैंक कौन-कौन से हो सकते हैं कमर्शल बैंक में पब्लिक सेक्टर बैंक having more than more than 50% stake जिसका गवर्मेंट के पास हो more than 50% stake with government जहां सरकार के पास 50% से ज़्यादा उनका state हो उसे हम कहते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक दूसरे हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक एक्सेज बैंक, HDFC बैंक जहां पर इंडिवीजुल के पास या ग्रुप आफ इंडिवीजुल के पास majority stake holding हो चीक है और तीसरे हमारे होते हैं foreign banks foreign banks तो यह commercial banks की ही category में आते हैं चीक है आगे बात करेंगे आगे बात करेंगे चौथा number जिसका है that is differentiated banks जो fourth number है that is differentiated banks एक सेकंड मैं process में space add कर देता हूं पहले चौथा है हमारा चौथा है हमारे differentiated banks और तेस differentiated banks को डिफरेंशेटेट बैंक में कौन-कौन से शामिल होंगे इसके अंदर कौन-कौन से include होते हैं small finance bank payment bank इसको मैं समझाओंगा भी आपको थोड़ते बात small finance bank small finance banks plus payment bank payments bank plus regional rural banks regional rural banks these are included in differentiated banks यह सारे जो है यह differentiated banks में आते हैं नेक्स्ट डवलप्मेंट बैंक है डवलप्मेंट बैंक में कौन-कौन से आते हैं कि डवलप्मेंट बैंक में नाबाद कि सिट्बी एक्जिम बैंक नाशनल हाॉसिंग बैंक दिनशनल हाउसिंग बैंक 50phr Express prec meinem पिर इंडिय를 फैनेंश काउर्प परिशन ओफ इंडिया यह सब डवलप्मेंट बैंक में आते हैं यह सब डवलप्मेंट बैंक में इन्दर हातें इस एन के टिम्ट एंडिया चीज़ है किःसरेंट इंसको इसके नाम से जाना जाता है यह एश्चीड्प इंडेट्स के नाम से जानते हैं तो यह इनेश्भसिन-टैस नंट-टैस इंडेक्स है ठीक है इंडियास फर्स्ट इंडियास फर्स्ट ऑफिशल हाउसिंग प्राइज इंडेक्स इंडियास फर्स्ट ऑफिशल हाउसिंग प्राइज इंडेक्स जो कि नैशनल हाउसिंग बैंक के द्वारा स्टार्ट किया गया है जो कि national housing बैंक के द्वारा स्टार्ट किया गया है ताकि भारत में थाकि भारत में housing price indices को specify किया जाए land prices को specify किया जाए building material को बताया जाए कि वह इसमें कौन सा building material है और rent पे जो houses मिलते हैं उनके बारे में डीटेल इनफॉर्मिशन दी जाए डाट इस रेसीडेक्स उसे हम रेसीडेक्स कहते हैं इंडिया इतने तरह के हमारे बैंक से अब इसमें नेक्स क्लास में को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि वह बहुत इंपॉर्टेंट है उसके अलावा जो डवलप्मेंट बैंक से पेमेंट बैंक से उसकी में अलग से क्लास पर देना चाहता हूं क्योंकि उस पर कई बार अब हैं एक ब्रीफ समझ लिया अब तक हम लोगों ने मनी के फीचर्स मनी के फंक्शन थोड़ा सार बीए का बेसिक्स जान लिया आर बेके फंक्शन को पढ़ लिये टाइप ऑफ बैंक में भी हमने स्टार्ट किया था शेडिवल बैंक नॉन शेडिवल बैंक कौन सो होते ह आज हम डिसक्स करेंगे कोपरेटिव बैंक स्मॉल पेमेंट बैंक कोपरेटिव बैंक और कमेर्शल बैंक में दिफरेंस स्टार्ट करते है हमारी आज की क्लास को सबसे पहले बात करेंगे कोपरेटिव बैंक के बारे में बारे में बारे में बारे में बारे में के बारे में same time the owners and the customer of their bank अब देखो, cooperative bank क्या है, जैसे मान लिजी, यह 4 लोग है, 3, 4 या 5 लोग या 6 लोग मान लोग, इन सब ने अपनी money pool किया, और एक bank start कर दिया, that is cooperative bank, ठीक है, so it belongs to its member, it belongs to its members, it belongs to its members, who are, who are at the same time, the owners and the customers of their bank, the owners and the customers of their bank, जो owner और customer दोनों है, एक ही समय पे अपने bank के, जैसे owners तो क्या है, जैसे owner है, जिए उन्होंने ओन कर रखा है, उन्होंने अपना contribution के, that's why they are owners, और customer कैसे, जैसा अगर उनको loan चाहिए, जैसे उनको शादी ब्या करवाना है, अपनी बच्चे का, या education के लिए चाहिए, या घर के लिए loan चाहिए, तो they are the customer of their bank, ठीक है, cooperative bank जो controlled होते हैं, they are controlled, they are under the dual control, of RBI and cooperative society, यह RBI और cooperative society, दोनों के under control है, दोनों के under dual control है, ठीक है, वहीं जो इसके board के members है, the board of members, board of members, are elected, are elected, with each member having one vote, with each member having one vote, जिसके board के members है, हर member के पास खुद का एक individual vote है, so board members are elected with each member having one vote, यह तो हमने पांच लोग की बात करी है, अब यह cooperative banks इतने popular हो गया है, कि इनमें काफी बड़ा system हो गया है, तो जो इसके board के members होंगे, उनको जो elect करते हैं, वो representatives करते हैं, जो cooperative members के हैं, जिनके पास voting rights है, and each member have one vote, ठीक है, क्लियर होगा यह बात यहां तक, अब cooperative banks जो है, cooperative banks जो है, इनको हमने 3-tier structure में बाठ रखता है, cooperative banks जो है, यह 3-tier structure में work करते हैं, 3-tier structure में काम करते हैं, तो 3-tier structure क्या-क्या हैं, सबसे पहले primary credit society, first is primary credit society, primary credit society, दूसरा district center cooperative bank, district center cooperative bank, district center cooperative bank, तीसरा क्या है इसमें, तीसरा है state cooperative banks, state cooperative banks, ये तीन इसके अंदर cover होते हैं, ये तीन चीज़ें इसके अंदर cover होते हैं, ठीक है, clear होगे बात यहां तक, अब हम बात करेंगे, cooperative bank और commercial banks में difference क्या है, what is the difference between cooperative bank and commercial bank, तो इसको भी ले लेते हैं एक बार, cooperative bank और commercial banks में, what is the major difference, cooperative और commercial banks, what is the major difference between both of them, एक एक करके इनको पढ़ते हैं, सबसे बहले cooperative bank जो हैं, वो governed होते हैं, cooperative societies act से, governed by, governed by cooperative societies act 1904, cooperative societies act 1904, वो है commercial banks जो governed होते हैं, they are by banking regulation act, they are governed by, they are governed by, banking regulation act, banking regulation act, of 1949, ठीक है, यह जो loans provide करते हैं, cooperative banks जो loan provide करते हैं, यह loan provide करते हैं, agriculture और allied activities की, provide loan, and allied activities, agriculture और उससे जुड़ी भी जो activities हैं, उनके लिए they will provide the loan, ठीक है, यह provide करते हैं, trade commerce and industry के लिए, commercial banks जो है, they provide loans for, trade commerce and industry, trade, commerce and industry को यह loan provide करते हैं, clear हो गई, तीसरी बात क्या है, ठीक है, यह किसको loan generally provide करते हैं, provide loan, provide loan, to the only shareholders, जिनके पास membership होती है, उस cooperative bank की, यह loan सिर्फ उनहीं को provide करते हैं, whereas they provide, they provide, loan, to anyone, जो भी banking की condition, पूरी करता है, जैसे कुछ deposits जब रखने हैं, paperwork, formality की पूरी करते हैं, जो भी सारी formality की पूरी करते हैं, they'll provide loan to them, ठीक है, यह comparatively small scale पर काम करते हैं, small scale operation होता है, इनका जो operation होता है, वो long scale, long run operation होता है, यह long run, यह long scale लेखेंगे, long run थोड़ा सख साही नहीं है, long scale operation, ठीक है, आगे की क्या बात है, आगे बात है, यह तो खैरिसमें, और उसके अलावा, यह under the supervision of, under the supervision of, state government, state government, NABAD या RBI, RBI and NABAD, state government, RBI and NABAD, और यह सीधा पर विजन होता है, का supervision of RBI, they work under the direct supervision of RBI, clear, so this is the difference between cooperative bank and commercial bank, cooperative bank और commercial bank में ये major difference है, अब बात करेंगे payment bank और small finance bank के बीच का difference, ये prelims में बहुत important हैं जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये चीज़ें, इन पर direct questions बनते हैं, और अब तो UPSC बहुत जादा इन पर questions पूछने लग गया है, payment bank, payment bank, और small finance bank, payment bank और small finance bank, payment bank जो आये थे, ये आये थे on the recommendation of, set up on the recommendation of उशा थोरत recommendation, उशा थोरत recommendation, ये set up हुए थे, उशा थोरत recommendation के basis पर, वहीं जो के small finance bank है, ये establish हुए थे on the business of, नचिकेत मोर committee, ये नचिकेत more committee की recommendation पर set up हुए थे, small finance bank, ठीके, payment bank का जो important feature है, can accept deposit, but only up to rupees 1 lakh per individual customer, can accept deposit, ये deposit accept करेंगे, can accept deposit, but only up to, but only up to rupees 1 lakh per individual customer, रुपीज 1 लाग पर इंडिवीज्वल कस्टमर एक लाग तक के ही deposit एकसेप्ट करेंगे इंडिवीज्वल कस्टमर से ठीक है ये कितने भी अमाउंट का हो सकता है एनी अमाउंट तीसरा डिफरेंस तीसरा डिफरेंस है इनके बीच में ये किसी भी तरह का लॉन नहीं देते ये लैंडिण करते है लैंडिण करते है बट अनली लैंडिण बट अनली स्मॉल बैंडिण काफी कम ये blur काफी, कम, ठीक है, चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट है, Can open small saving account, इनका खुद का एक small saving account हो सकता है, वहीं इसमें बात करें, तो ये basically small businesses को, Small businesses, MSMEs, Marginal Farmers को लोन देते हैं, Small business, MSMEs, ठीक है, उसके अलाबा, Unorganized Sectors, Unorganized Sectors को ये लोग लोन देते हैं, पाचवी चीज, पाचवी चीज क्या है, पाचवी डिफरेंस जो इनके बीच में है, that is, Allowed to issue ATM और debit card, ठीक है, ये ATM और debit cards प्रोवाइड करते हैं, They also provide ATM और debit card, इनके पास भी ATM और debit card प्रोवाइड करते हैं, Sixth है, ये credit card इशू नहीं कर सकते, Not Allowed to issue credit card, ये credit card इशू नहीं करते, अब देखो, अगर आपके exam में question आता है न, payment bank से, तो इन 6, अगर मानलो statement वाला question आता है, मानलो statement वाला question आता है payment bank से, तो इन 6 में से कोई statement ये 7 में से कोई statement होगा, ठीक है, और इसमें क्या है, इसमें क्या है, 50% of loan portfolio, 50% of loan portfolio, constitute, constitute, advance of, advance up to, 25,00,000, 50% of loan portfolio, constitute, advance up to, 25,00,000, तो यहाँ पर, यह लोग लिए उन, इतना provide कर सकते हैं, clear होगे हैं, यही बात, so this is the major difference, between payment bank, and small finance bank, payment bank, or small finance bank, बीच में, this is the major difference, तो यह अब आपको, अच्छे समझ में, आ गया होगा, इस पर कई बार questions, पूछ लिए जाते हैं, और statement वाले, जो questions हैं, वो तो बिल्कुल ही, पूछे जाएंगे, तो आप अच्छे से, इसको पढ़ लीजेगा, payment bank, or small finance bank, जो मैंने लिखवाया है, यह 6 इसमें, important points हैं, जो हमें, पता होने चाहिए, next, अब हम बात करेंगे, जो अगली चीज़ हैं, हमारी, that is, development banks, next, जो हमारी category है, that is, development banks of India, development banks of India, अब हम इनके बारे में बात करेंगे, डीटेल पढ़ेंगे इसको भी, सबसे पहले बात करेंगे, industrial finance corporation of India, industrial finance corporation of India, सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी, obviously नाम से बढ़े चल रहा है, industrial finance corporation है, तो यह loan किसको प्रोवाइट करते होंगे, so this is the first specialized institute, यह भारत का पहला specialized institute है, यह specialized institute का मतलब है, कि जो specially किसी purpose के लिए create किया गया, first specialized financial institution, first specialized financial institution, set up in, set up in 1948, जो 1948 में set up किया गया, to provide, to provide, loans to, to provide loans to, large industries, large industries of India, large industries of India, भारत में जो बड़े-बड़े उध्योग हैं, बड़े-बड़े जो उध्योग आपके इंडस्ट्रीज हैं, उनको लोन प्रोवाइट करने के लिए set up किया गया, next जो बहुत important और exam point of view से सवाल उस पूछा जा सकता है, that is NABAD, that is NABAD, National Agricultural Bank for, National Bank for Agriculture and Rural Development, यह इसका main काम है, to provide finance for agriculture and rural development, to provide finance for agriculture and rural development, इसका main काम है, agriculture और rural development के लिए, लोन प्रोवाइट करना, ठीक है, कब set up हुआ था, set up हुआ था 1982 में, established in, established in 1982, on recommendation of B. Shivraman Committee, on recommendation of B. Shivraman Committee, B. Shivraman Committee, B. Shivraman Committee, ठीक है, headquarter Mumbai में है, इसका जो headquarter है, that is in Mumbai, Mumbai में इसका headquarter है, fully owned by Government of India, fully owned by Government of India, भारत सरकार के द्वारा, यह fully owned किया जाता है, ठीक है, share capital है, इसकी 30,000 करोर, share capital is 30,000 करोर, इसकी जो share capital है, that is 30,000 करोर, clear हो गई बात, इसका main बता ही चुका हूँ में, उसके अलावा, यह भारत में self-help group को, यह एक point और इसमें add कर लेता है, that's very important, यह point और इसमें add करना बनता है, नाबाट is also known as, it is also known as, self-help group bank linkage program, self-help group bank linkage program, self-help group bank linkage program, to encourage India's bank, to encourage, to encourage India's bank, to lend to self-help groups, self-help groups को land करें, यह इसका major objective है, under नाबाट scheme, clear हो गई बात, चलिए, एक बार नाबाट के functions और देख लेते हैं, कि नाबाट के major functions क्या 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 है, छोटा ही है, जोटा बढ़ा नहीं है, major functions of नाबाट, क्या functions हैं नाबाट के, सबसे पहला function तो, regulate cooperative bank and regional rural banks, and regional rural banks, cooperative banks और regional rural banks को regulate करना, दूसरा काम है, refinance the financial institution, refinance the financial institutions, refinance the financial institutions, working in financing the rural sector, financing the rural sector, जितने भी financial institutions हैं, जो ग्रामीर शेत्रों में काम करते हैं, गाउं में काम करते हैं, उनको finance provide करना, उनको financing provide करना, तीसी चीज़े, monitoring and evaluation of projects, refinanced by it, monitoring and regulation, monitoring and regulation, or evaluation, or evaluation of projects, refinanced by it, refinanced by it. And चौती चीज़े, provide training facilities to institutions, जाघूए मिस्टेछ ं sc dudे है तra झाएव इंड्ड चूट ल्काटीज को Esse पर इंड्य डाऑ्र हें रस्टीमyड की ब्टेछ्डाओ को फिर बाख तर लेकित न मुट्टेछ क्ंट्टिम्टेंड So this is the type of banks in India ये है हमारे case में types of banking in India में Nabad के major functions Clear हो गया आपको So these all are the major functions of Nabad इसके बाद जो हमारा next है That is Exim Bank Export-Import Bank of India Next जो हमारा है That is Exim Bank Export-Import Bank of India Exim Bank ये इसको Export-Import Bank of India भी कहते है Holy owned by Government of India Holy owned By Government of India Holy owned by Government of India Established in 1982 Established in 1982 To finance To finance Facilitate Facilitate And promote And promote Foreign Trade in India And promote Foreign Trade in India So this is Exim Bank This is Exim Bank Export-Import Bank of India Next बात करेंगे हमारे National Housing Bank Next is National Housing Bank NHB National Housing Bank इसके बारे में पढ़ लेते हैं Created in 1988 Created in 1988 Under NHB Act Under National Housing Under National Housing Bank Act of 1987 It regulate It regulate It regulate Refinance It regulate, refinance Social Housing Program Social Housing Program Social Housing Program Social Housing Program And other activities And other activities Housing sector को बेसिकल प्रमोट करने क्ले National Housing Bank बनाया गया Next है हमारा Small Industrial Development Bank of India SIDB Small Small Industrial Development Bank of India Small Industrial Bank of India SIDB Nाम से बाचल रहा है किसको फाइन्स करेंगे जो छोटे लग हूती हो ठीके Provide Financing Provide Financing And Development of Provide Financing And Development of Provide Financing And Development of Micro, Small and Medium Enterprises Micro, Small and Medium Enterprises Provide Financing And Development of Micro, Small and Medium Enterprises ठीके अब जैसे प्रधान मंत्री मुद्रा योजना PM मुद्रा योजना जो स्कीम आई थी वो इन ही के द्वारा Finance की गई थी इन ही के द्वारा Finance की गई थी उसके अलावा इनका मेन objective होता है जितने भी Small scale industries है उनका Overall regulation करना Overall regulation of Small and Medium Enterprises So this is SIDB ये है काम SIDB का Clear हो गया That is SIDB आप बात करेंगे Next That is Lead Bank Scheme देखिए मैं ये जो छोटी छोटी चीज़ा आपको पढ़ा रहा हूँ इनका relevance आज से दो साल पहले तक शायद जिकना नहीं था लेकिन जब से UPSC ने कुछ questions भाई UPSC को पता है CRR, SLR, Open Market Operations ये सब पढ़के आते हैं सबको पता होता है इसलिए आज कर लोगों कुछ ऐसे questions छोटी छोटी जगों से पूशने लगए है जिनका इतना knowledge बच्चों को होता नहीं है experience को होता नहीं है और जो important भी है exam point of view से Next is Lead Bank Scheme ठीक है किसकी मेन काम क्या था मेन काम था तो प्रोवाइड रोल्स तो इंडिविज्वेज्वेड बैंक फ़र दिस्टिक्स अलॉटे तो देम अन दे रिकमेंडेशन आफ ग्याट्जिल स्टेडी ग्रूप एंड बैंकर्स कमिटी इंडिविज्वेड बैंकर्स कमेंडेशन इसका में काम था प्रोवाइड लीड रोल्स प्रोवाइड लीड रोल्स तो इंडिविज्वेड बैंक्स प्रोवाइड लीड रोल्स तो इंडिविज्वेड बैंक्स Provide lead roles to individual banks ठीक है जिसमें public प्राइबिट दोनों आते हैं For the districts allotted to them For the districts allotted to them अब हम इसके objective के बारे में बात करेंगे अब हम इसके objective के बारे में बात करेंगे objectives are very important सबसे पहला objective है To extend banking facilities To extend banking facilities To extend banking facilities To unbanked areas To unbanked areas सबसे पहला function To extend banking facilities To unbanked areas This सबसे पहला factor दूसरा To help To help in removing To help in removing Regional imbalances To help in removing regional imbalances Through credit Through credit deployment Regional imbalances को हटाना कैसे? By providing credit facilities to the different areas To identify those areas To identify those areas To identify those areas Where there are Less banks Less banks Or no banks Because of Because of Their climatic and physiographic conditions Because of their Climatic And physiographic conditions Physiographic conditions So this is the main objective Lead bank scheme Setup क्यों किया गया था इसका main objective था कि भारत में ऐसे बहुत सारे जिले हैं ऐसे बहुत सारे गाओं हैं जो अभी भी banking sector से काफी दूर हैं तो वहाँ पर financial inclusion को promote करना Financial awareness को बढ़ाने के लिए हमें वहाँ पर banks को set up करना पड़ेगा इसके के लिए यह lead bank scheme स्कीम स्टार्ट करीगी Clear? अब इसके कुछ advantages और disadvantages हैं क्या advantages और disadvantages हैं वो भी देख ले थे एक बार What are the advantages and disadvantages? Sorry तो मैं एक partition कर देता हूँ इसके advantages क्या हैं? सबसे पहली चीज तो सबसे पहली चीज तो Availability of banking facilities all over the country Availability of banking facilities Availability of banking facilities All over the country पूरे देश में banking facilities को extend करना और available कराना दूसरी चीज तो Interlinking of commercial and cooperative bank Interlinking of commercial and cooperative bank तीसरा काम क्या है? Branch expansion Branch expansion इनका main objective यह नहीं है कि लोगों के से deposits को पहले लिया जाए इनका main objective है कि पहले banking sector को पूरे देश में इतना फिला दो कि इससे financial inclusion जो है वो बहतर हो जाए तो these are the advantages इसके negatives क्या है या disadvantages क्या है? उनको भी बहुत consider कर लेते है disadvantages what are the disadvantages इनके disadvantages क्या है? सबसे पहली चीज तो duplication यही काम नाबाढ़ कर रहा है यही काम cooperative bank कर रहा है यही काम lead bank कर रहें यही काम regional bank कर रहा है तो इसे duplication हो सकता है तो अगली problem districts का allotment अब भाई districts का allotment कैसे करें? भाई उत्तर प्रदेश के जादा districts को लें बिहार के लें राजस्थान को लें तो district allotment को लेकर भी problem हो सकती है तीसरी problem है तीसरी problem है lack of coordination with other banks lack of coordination coordination की समझस्थ से की स्थिती भी develop हो सकती है between nabard and lead banks ठीक है? चौती problem क्या है? shifting in policies policies में बदलाव हो सकता है shifting in policies complexities in operation complexities in operation these all are the disadvantages of these lead banks ये सारे lead banks के major disadvantages है अब बात कर लेते हैं priority sector lending तो what is priority sector lending नाम से समझ जा रहा होगा priority sector lending मतलब जब आप किसी को lend कर रहे हो जब आप किसी को amount दे रहे हो किसी को banks जब पैसा दे रहे है तो priority किस क्यों रखी जाए? मतलब जब जब आज banks के पास 100 रुपे तो सबसे पहले उन 100 रुपे में सबसे पहले वो loan किसको देंगे that is priority sector lending तो क्या है इसके बारे में RBI mandates the banks RBI mandates the banks to lend a certain portion to lend a certain portion of their funds of their funds to specified sectors to specified sectors that is agriculture agriculture MSME MSME export credit export credit and education और उसमें और भी हो सकते हैं ठीक है clear हो गया इनका main objective होता है कि जो vulnerable section है या जो poor section है या जो weaker section है उन्हें lend सबसे पहले किया जाए because they are the one who in the need of everything ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं priority sector lending में lending की guidelines के है तो देखो 40% of 40% of total net bank credit 40% of total net bank credit 40% of total net bank credit should go to priority sector should go to priority sector total lending का जाएगा 40% प्रतीशत priority sector के लिए जाएगा उसमें से अब उसका भी classification है कि बहुँ कैसे कैसे किया जाएगा तो 10% 10% of total net bank credit 10% जो है इसका go to weaker section go to weaker section जो जो गरीब वर्ग है उसको second 18% of total net bank credit 18% of total net bank credit is go to agriculture agriculture advance और उस 18% में भी उस 18% में भी 8% इस 18% का भी 8% जो है ये कहां जाएगा ये कहां जाएगा is for small and marginal farmer small and marginal farmer जो बहुत ही गरीब किसान है उसको जाएगा इस 18% में से 8% 5% शुद गो टू 5% शुद गो टू micro enterprises जो लगू ध्योग है उनके पास में micro enterprises की पास में जाएगा 5% का इसके अलावा एक और बहुत important चीज है इस priority sector lending certificates और जो rest of the है जो जितना होगे 33, 7% जो है, वो specify कर दिया जाएगा, उस particular year में, कि जो rest of the 7% है, वो किसको दिया जा सकता है, एक इसमें बहुत important concept है, that is, priority lending, priority lending certificates, प्रायर्टी लेंडर, लेंडिंग certificates, यह क्या होता है, इसको भी उबर देख रहता है, रगुराम राजन कमिटी और फाइनेंशल सेक्टर रिफॉर्म, रिकमेंड दे इंट्रुदू इंट्रक्शन ऑफ पी एसलसी, तो रिकमेंडेट बाए, रिकमेंडेट बाए, रिकमेंड किस ने किया, इसको रिकमेंड किया, रगुराम राजन कमिटी ने, ठीक है, अब इसके हम थोड़ा सा इंडिविच्वल पढ़ लेते है, प्रायर्टी सेक्टर लेंडिंग certificates में होता क्या-क्या है, तो देखे, सबसे पहले चीज़ तो यह रगुराम राजन कमिटी ने यह इसका मेन अब्जेकिव था, इसका मेन अब्जेक्तिव था – किक्शाट इसा अ मेंगेंजम था, इसका मेействरत अमेक्शेफ था, इसका में अमेनल की सुक्त ऐसफ़ था इसका मैनल थोड इसका, और थाफ्यर्टी था сиг़ हता, और फिन अप्र नायर्त बचिंगिक्त To achieve the priority sector, lending targets and sub-targets by purchase of these instruments by purchase of these instruments in the event of shortfall, in the event of shortfall. ध्यान से समझते हैं इसको यह है क्या? It is a mechanism to enable bank to achieve the priority sector lending target and sub-target by purchase of these instruments in the event of shortfall. मतलब अगर मान लीजिये यह दो banks हैं, यह दो banks है X और Y. अब X bank ने अपने targets पूरे कर लिया और उसके अलावा उसने थोड़ा सा और खर्चा इसमें कर दिया. मतलब जैसे 40% है, मान लो इसने 45% खर्चा कर दिया priority sector lending में. तो जो extra 5% है, वो extra 5% और Y ने मान लो 35% ही किया है, तो यह extra 5% lend कर सकता है Y को. This is priority sector lending certificates. तो जिसके पास surplus है, surplus जिसके पास है, surplus banks, surplus banks, allow them, allow them to sell it, allow them to sell it to other banks, to other banks. Clear हो गया, this is PSLC, priority sector lending certificate. इसमें एक और कुछ revised guidelines में आई है, उनको भी देख लेते हैं, फटा फट से. What are the revised guidelines related to PSL? तो revised guidelines के हैं? स्टार्टप्स को, मैं आली को जोता हूँ, revised guidelines. जो start-ups है, उनको दिया जाएगा up to 50 करोड लोन. अप टू 50 करोड जो लोन है, वो start-ups को दिया जाएगा. उसके अलावा, loans for, loans for setting up, loans for setting up, compressed biogas plants, compressed biogas plants. इसके लिए भी लोन दिया जाएगा. Loans to farmers, loans to farmers, loans to farmers, for setting, for installation of solar power plant, for installation of solar power plants. और चौथी चीज़, high credit limit, high credit limit, high credit limit up to 5 करोड, up to 5 करोड, for farmers, for farmer, high credit limit up to 5 करोड, for farmers, to the farmers producer organization, to market their products at predetermined prices. तो start-ups, जो है, उनको 50 करोड का लोन दिया जाएगा, उसके अलावा, compressed biogas plants, अगर वो लगाते हैं, तो उसके लिए लोन दिया जाएगा. Loans to farmers, for installation of solar power plant, अगर solar power plant install करते हैं, तो उसके लिए लोन दिया जाएगा. और उसके अलावा, high credit limit, 5 क्रोड तक की credit limit दी जाएगी, farmers, producer organizations को, ताकि वो अपने products की proper marketing कर सकें, at predetermined prices पे. जिसा अगर उनको अपने crops की marketing करनी है, उसके लिए, if they want amount, तो वो अराम से कर सकें, at predetermined prices, जो उनने prices set की हैं. अब next हम बात करेंगे, बहुत ही important एक और topic की, that is non-banking financial institutions. NBFCs क्या होती हैं, यह भी UPSC का एक favorite topic है, जसपे हो कई बार question पूच चुके हैं. NBFCs are the company registered under Companies Act. Non-banking, मतलब जो banking activities ना perform करते हो, या हम ये कहें, जो RBI के साथ registered ना हो, उन्हें हम क्याते हैं NBFCs. They are registered, they are registered under Companies Act of 1956. Under Companies Act of 1956. यह registered है under Companies Act of 1956. ठीक है? इनके regulators कौन-कौन है? Who all are the regulators? इन्शुरेंस कम्पनीज, इन्शुरेंस कम्पनीज, जिसमें इसको regulate करा दाता है, IRDA के द्वारा, Insurance Regulatory Development Authority. अगर ये merchant banker के form में काम कर रहे हैं, अगर ये merchant bankers के form में काम कर रहे हैं, तो they are regulated by SEBI. और अगर ये micro financial institutions के form में काम कर रहे हैं, तो State Government, State Government, RBI, और NABAR. क्योंकि micro industries जो है, उनका protection बहुत important है, और वो कही ना कही वो लगो द्योग है, जो अपने आप में एक employment intensive industries है. तो वापस में बताऊंगा, अगर ये insurance company के form में काम कर रहे हैं, तो they are regulated by ADA. अगर ये as a merchant banker काम कर रहे हैं, तो they are regulated by SEBI. और अगर ये as a micro finance institution के form में काम कर रहे हैं, तो they are regulated by State Government, RBI, और NABAR. ठीक है? क्लियर होगा इनका main चीज़. बिसनेस अफ लोन एन एडवांसेस. एक्विजिशन आफ शेर स्टॉक बांस. एक्विजिशन आफ शेर स्टॉक बांस. ठीक है? उसके अलावा और क्या काम है? चिट बिसनेस, इंशुरेंस बिसनेस. इंशुरेंस बिसनेस. But does not include any institutions whose principal business is of agriculture and industry. जिसका main काम agriculture या industry का हो वो इसमें include नहीं होते हैं ठीक है अब कुछ conditions भी है इसमें इसमें कुछ conditions भी है उनको भी हम लोग पढ़ लेते हैं अच्छा से features की बात कर लो या conditions को कि यह बहुत important और prelims में question इसी में से पूछा जाता है क्या है इसमें point सबसे पहले cannot accept demand deposit cannot accept एक मुएट थीक से लिशा थे एक मुएट cannot accept cannot accept demand deposit एक तो यह demand deposits को accept नहीं करते हैं दूसरा cannot issue check drawn on itself कोई चेक इनके ओपर खुदके ओपर issue किया गया हो तो वह issue नहीं कर सकते deposit insurance facility प्रोवाइड नहीं करते डेपाज़िट इंशरेंस पैसिलिटी deposit insurance फैसिलिटी इस नॉट अवेलेबल इस नॉट अवेलेबल two depositors जिनोंने इसमें पैसा deposit कराया है । नहीं है इस पब्लिक इस उक्तर लेंडिंग के नॉम्स नोट एपलिकेबल नहीं है नॉम्स अव्प्पिल नियुकल नॉट एपलिकेBLE पब्लिक सेक्टर लेंडिंग के नॉम्स उनके उपर अपलायन नहीं है उसके अलावा CRR CRR जो होता है cash reserve ratio वो इन पे apply नहीं है मैंने बताया था आपको CRR क्या होता है does not apply उसके अलावा उसके अलावा बस यह है कहा है इसमें all बाकि ज़्यादा detail जाने की ज़रत नहीं है इतना sufficient है So these are the main features of non-banking finance company So कुछ important चीज़ इसमें भी यह भी आती है what are the systematically important NBFCs systematically important NBFCs का मतलब जिनका asset size 500 करोड या उससे ज़्यादा का हो जैसे power finance corporation limited है आपका या rule electrification corporation है these are systematically important NBFCs क्योंकि इनका asset size काफी बढ़ा है अब एक चीज़ और देख लेते हैं NBFCs और banks में difference क्या है NBFCs जो है वो banking service provide करते है without holding bank license इनको bank license hold करने की ज़रूरत नहीं है वही banks को बैंक जो है यह license organization है obviously इनको license hold करना ज़रूर ही है NBFCs जो regulated है वो companies act 2013 से regulated है banks जो regulated है they are regulated by banking regulation act of 1949 NBFCs demand deposit accept नहीं करते वही banks जो है demand deposit accept करते है NBFCs में foreign investment allowed होता है up to 100% banks में यह सर्फ 74% तक है so this is about the NBFCs आज की class काफी important थी काफी सब topics हमने आज की class में डिसकस किये so guys please do proper revision of these topics इन पे questions काफी बनने लग गए हैं we will discuss now the monetary policy अभी तक हमने काफी सारी चीज़ने इस chapter में पढ़ ली है जिसमें हमने money के functions पढ़े RBI के functions पढ़े apart from that चोटे-चोटे commercial banks है payment banks है उनके बारे में भी हमने डिसकस किया अब हम इस chapter के जो एक backbone होती है उस पर अब हम move कर रहे है first we will discuss about the monetary policy फिर monetary policy tools में आज हम qualitative instruments को पढ़ेंगे और next video में quantitative instruments को पढ़ेंगे तो आज का class बहुत important है बहुत ज़्यादा ध्यान से इसको पढ़िएगा हम लोग monetary policy के types भी पढ़ेंगे ये भी पढ़ेंगे कि monetary policy और fiscal policy में difference क्या है and so on तो start करते हैं हमारी class को सबसे पहले बात करेंगे what is monetary policy monetary policy का मतलब होता है कि जहां पर monetary policy committee जो होती है वो money supply को जो country में manage करती है और interest rate को जो manage करती है that is called as monetary policy वापस हम जहेंगे आपको देखिए अब तक क्या होता था 2016 से पहले 2016 से पहले scene यह होता था कि जो भी policies बनती थी वो policies बनाई जाती थी RBI के द्वारा regarding to monetary policy उसके बाद उर्जित पटेल committee के recommendation पे monetary policy committee set up करी गई और इस monetary policy committee में जैसे कि मैंने आपको बताया था पिछली कुछ पहले वीडियो में कि इसमें 3 plus 3 members होते है तीन member सरकार से होते हैं और तीन member RBI से होते हैं और RBI के जो governor होते हैं उनका casting vote होता है यह आपको बताया था कि monetary policy committee में तीन member RBI से होंगे तीन government से होंगे और जो RBI के governor है उनका casting vote होता है RBI के जो governor होते हैं उनका casting vote होता है ठीक है तो यह monetary policy committee जो है इसका main काम है money supply को manage करना और country में interest rate को manage करना कि वही economy में money supply हमें कितना करना है, economy में interest rates को हमें कितना रखना है all determined by monetary policy committee अब monetary policy committee का main objective क्या है कि interest rate को उपर नीचे करना regarding to very short term borrowing of money supply तो generally inflation को ध्यान में रखते वे जो interest rates में changes करे जाते हैं यह monetary policy committee के द्वारा किये जाते हैं इनका main objective होता है price stable रहे और currency के उपर trust maintain रहे so this is the main objective of monetary policy अब अगर monetary policy के हम main objectives की बात करें हम एक-एक करके इनको पढ़ेंगे भी अच्छे से सबसे पहले हम बात करेंगे minimize the rate of unemployment अब अगर आप एक चीज़ समझिए कि economy के अंदर देखो जितनी भी monetary policy या fiscal policy के जो decisions लिये जाते हैं वो inflation को ध्यान में रखके काफी ज़दा लिये जाते हैं अब इसके हमने जो पहला objective पढ़ा है वो है minimize the rate of unemployment क्या है minimize the rate of unemployment minimize the rate of unemployment this is the first objective of monetary policy अब unemployment के rate को minimize करना अगर economy में unemployment ज़ादा है एक मैं आपको simple scene समझाता हूँ अगर economy में unemployment ज़ादा है इसका मतलब क्या है इसका simple सा मतलब है कि economy में demand जो होगी वो supplier से कम होगी demand जो होगी वो supplier से कम होगी अगर economy में unemployment ज़ादा है तो क्यों हो बही आसा क्योंकि अगर unemployment जादा नहीं है स्क Самयाई ख़यका इھक रिस जाले चाहिगा। तो इसी R péles को रोखने के लिए हमें Unemployment को कम करना हुग अब Unemployment को हम कम कैसे कर सकते हैं आन्यin इंप्लाइमेंट को कब हम इस तरह से कर सकते हैं कि employment intensive program सरकार के द्वारा चलाए जाए सरकार वो programs चलाएं जिसमें employment intensive programs बढ़ाएं जिससे employment बढ़ सके जिससे economy में employment increase हो सके सरकार को वो program चलाने हैं So this is the first objective where the government need to minimize the rate of unemployment और वो कैसे कर सकते employment intensive programs को increase करके जैसे मन रेगा है और उसके लाबा प्रधान मतरी कौशल विकास योजना है यह सब चीज़ें जिनसे unemployment कम होगे employment increase होगा दूसरे इसमें objective है दूसरे इसका objective है maintain the exchange rate of currency maintain the exchange rate of currency आपको याद हो तो मैंने आपको एक example समझाया था कि अमेरिका के कुछ लोग भारत आ रहे हैं भारत में free medical camp चलाया है या भारत के लोग Maldives जा रहे हैं क्योंकि Maldives की सरकार ने दो night free कर दिया है तो उसमें क्या है अगर मान लीजिए रुपी week हो रहा है वो economy में pump किया जाएगा economy में pump किया जाएगा मतलब छोड़ा जाएगा और रुपी को absorb कर लिया जाएगा या सक कर लिया जाएगा क्यों यह इसलिए किया जाएगा ताकि जब रुपी week हो रहा हो डॉलर strong इसका मतलब क्या है डॉलर की डिमांड बढ़ रही है अगर डॉलर की डिमांड बढ़ रही है तो मॉनिट आर भी है क्या करेगी excessive डॉलर को economy में float करा देगी और रुपी को absorb कर लेगी तो अब्सार मतलब रुपी को withdraw कर लेगी नए currency प्रिंट नहीं होंगे रुपी को absorb करते ही क्या होगा रुपी की डिमांड बढ़ जाएगी और चब excessive डॉलर एकनोमी में float हो जाएगा तो डॉलर की supply भी maintain हो जाएगी तो इस इस हाओ डियार मेंटेनिंग डा एक्सेंज रेक अप करनसी तीसरा पॉइंट आता है इसमें wat determyan interest rates in 20isten rates में क्या gravy होता है जैसे मां लीज्यशन ज्यादा है एकनोमी में इनफलेशन बहुत है डिमांड बहुत ज्यादा है वही अगर इकनोमी में मालोई deflation ज्यादा है अगर इकनोमी में inflation ज्यादा है तो उस case में interest rates को कम रखा जाएं in इंट्रेस्टेट्स को जादा रखा जाएगा अगर इंफलेशन जादा है तो इंट्रेस्टेट्स को जादा रखा जाएगा और इंफलेशन अगर है तो इंट्रेस्टेट्स को कम रखा जाएगा उसके पीछे रीजन क्या है अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए कि इंफले देगी interest rates को बढ़ा दे क्यों बढ़ा देगी क्योंकि already economy में inflation इतना जादा है अगर हमने interest rate कम रखा तो लोगों के पास और loan चला जाएगा अगर लोगों के पास और loan चला जाएगा तो obviously उनके पास और income हो जाएगी और demand वो करना शुरू कर देगे तो क्या समझ में आई बात कि available क्रेटा मार्केट में 10 हैं 10 गाड़ियां available है मार्केट में और demand है 20 कार्स की अब इन 20 कार्स में से 10 कार खरीदने वाले या 5 कार खरीदने वाले तो लोग ऐसे हैं जिनके पास available cash है वो अभी जाके गाड़ी खरीद सकते हैं और 15 लोग loan लेके गाड़ी लेना चाहेंगे अब available गाड़ी 10 ही है और 5 लोगों ने खरीद ली तो 5 ही बची अब 15 लोग loan पे लेने वाले और 5 ही गाड़ी है तो interest rate को बढ़ा दिया जाएगा कि इंफलेशन होगा so this is the third point fourth point क्या है fourth है fourth है हमारे हाँ पे regulate the supply of money regulate the supply of money regulate supply of money अब देखिए regulate supply of money को हम समझते हैं अगर माल दीजे economy में inflation जादा है economy में inflation जादा है तो money supply supply of money को हम कम कर देंगे supply of money को कम कर दिया जाएगा क्यों कम कर दिया जाएगा supply of money को क्योंकि inflation जादा है demand already supply से जादा है तो money supply को भीया कम कर दो क्योंकि लोग जो है demand जादा कर रहे हैं वहीं अगर मान लीजिए deflation है, deflation है, तो money supply, supply of money जो है, इसको बढ़ा दिया जाए, क्यों? क्योंकि supply ज़्यादा है demand से, तो अगर उस case में, उस case में, अगर हम money supply को ज़्यादा बढ़ाएंगे, तो लोगों के पास पैसा होगा, और लोग demand करनी start कर देंगे, तो these are the main objective of monetary policy, यह सारे main objectives है, monetary policy के, clear होगे बात, अब बात करेंगे types of monetary policy, types of monetary policy को हम देखते हैं, now let's talk about types of monetary policy, types of monetary policy में सबसे पहले हम बात करेंगे, Expansionary monetary policy, first is, Expansionary monetary policy, Expansionary monetary policy का मतलब है, जब सरकार के तोरह expansion किया जाए, जब सरकार के तोरह expansion किया जाए, Expansion का मतलब क्या है, जब सरकार interest rate को कम रखे, lower interest rates, जब सरकार interest rates को कम कर रखे, money supply को increase कर दे, money supply को increase कर दे, this is called as Expansionary monetary policy, यह generally क्यों किया जाता है, क्योंकि हमें, पता है, एकनौमी में हमें demand को create करना है, एकनौमी में demand और supply में supply ज़ादा है, demand कम है, तो demand को create करने के लिए, हमें interest rate को कम रखना पड़ेगा, money supply को increase करना पड़ेगा, जिससे overall monetary policy में expansion हो सके, क्लियर बात हो गई, तो lower interest rate, money supply को increase करना, demand को create करना, this is expansionary monetary policy, यहाँ पर पूरी तरह से कोशिश की जाती है, कि interest rate को कम रखा जाए, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा loan purchase कर सके, money supply को increase कर सके, और demand को create कर सके, दूसरी जो हमारे सामने है, दूसरी जो हमारे सामने है, that is contractionary monetary policy, second is, contractionary, contractionary monetary policy, contractionary monetary policy का मतलब है, हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर, demand already created है, तो हमें demand को कम करना है, demand को less करना है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, interest rates को, interest rates को increase करना होगा, money supply को decrease करना होगा, money supply को decrease करना होगा, this is the main objective of contractionary monetary policy, तो contractionary monetary policy में हमें demand को less करना है, interest rate को enhance करना है, money supply को decrease करना है, so this is contractionary monetary policy, कि जहाँ पर हमें जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि already inflation ज़्यादा है, already demand ज़्यादा created है, interest rate को हमें बढ़ाना होगा, ताकि लोग कम loan ले सकें, और money supply को decrease करना पड़ेगा, ताकि लोगों के पास पैसा कम हो, so this is expansionary and contractionary monetary policy, declare हो गई बात ये, चलिए, अब आपसे question पूछो जा सकता है, कि भाई fiscal policy और monetary policy में difference क्या है, what is the difference between fiscal policy and monetary policy, तो fiscal policy जो है, वो government के spending और tax rates पे होती है, monetary policy interest rates पे होती है, fiscal policy में आप obviously tax को increase या decrease करते हो, according to demand, monetary policy में आप interest rates को increase या decrease करते हो, fiscal policy को set किया जाता है सरकार के द्वारा, monetary policy को set किया जाता है, monetary policy committee के द्वारा, fiscal policy का जो target होता है, वो employment create करने का भी हो सकता है, वो development को enhance करने के लिए भी हो सकता है, वो inflation को adjust करने के लिए भी हो सकता है लेकिन monetary policy का जो target है that is only only inflation उसके अलावा fiscal policy का fiscal policy में tax rates को change किया जाता है और monetary policy में independently वहाँ पर हाँ एक चीज़ और है fiscal policy में government का political interference हो सकता है लेकिन monetary policy is a independent process जहाँ पर किसी भी तरह का कोई government intervention नहीं होता क्योंकि monetary policy committee में माना कि उसमें तीन सरकार के representative होते है लेकिन इस्टिल वहाँ पर जो decision लिए जाते है उसमें RBI governor का casting vote होता है अब आप से एक सवाल ये भी पूछा सा सकता है कि कौन सी policy ज़्यादा effective है monetary policy ज़्यादा है या fiscal policy है तो देखो monetary policy के खुद के advantage है कि ये monetary policy committee के द्वारा तै होता है जिसमें RBI governor का casting vote होता है यहाँ पर political influence नहीं होता तो यहाँ पर जो decisions लिए जाते है यहाँ पर जो decisions लिए जाते है generally वो economy as a whole देखा जाता है वही fiscal policy में जो decisions होते है वो थोड़े से थोड़े से politically motivated होते है कि election आ रहा है तो tax rates को कम कर दिया जाए petrol के prices को कम कर दिया जाए expenditure बढ़ा दिया जाए नई नई भड़तियां बढ़ा दी जाए ताकि सरकार के पक्ष में vote करे तो fiscal policy में थोड़ा सा political influence जादा होता है तूसरी चीज fiscal policy में fiscal policy में कही न कहीं government जो है वो borrow बहुत करती है government borrowing करती है government जो है कई बार unnecessary expenditure भी करती है loan map कर दिया subsidies बढ़ा दी तो इससे कहीं न कहीं हमारे जो ex-shakr है reserves and debt है वो बढ़ जाते है तो ये एक issue है उसके लावा कहीं न कहीं कहीं न कहीं monetary policy में एक proper think tank के basis पे decision ले जाते है जहां पे हर चीज़ को analyze किया जाता है bimonthly policies announce की जाती है ताकि according to situation monetary policies में change कर दिया जाए वही fiscal policy according to the election climate भी determine की जाती है तो अगर मेरा personal opinion हो तो monetary policy ज़ादा effective है क्योंकि इंडिया में पहली बात तो loan based economy ज़ादा है दूसरी बात इंडिया monetary policy का जो think tank है वो fiscal policy बड़ा है तीसरी चीज़ monetary policy जो होती है वो obviously inflation को target करती है लेकिन inflation को target करने के साथ साथ में वो demand supply का जो balance है उसको भी maintain रखती है so this is how we can say which is more effective between monetary policy और fiscal policy अब हम पढ़ लेते है qualitative tools of monetary policy तेकि दो तरह की tools होता है एक होता है quantitative tool और एक होता है qualitative tool qualitative tool और quantitative tool में difference क्या है quantitative tool हमेशा numbers पर होता है जैसे आपने एक percentage amount CRR, SLR को reduce करते है इसको क्या होता है इसको हम समझेंगे qualitative tool में numbers की बात नहीं हो रही यहाँ पर कहीं ना कहीं quality मतलब without numbers जहाँ पर आप indirect sources से जहाँ पर आप indirect तरीके से inflation को count करने की कोशिश करते हो तो qualitative tool में सबसे पहले आता है margin requirement margin requirement क्या है पहले मैं आपको एक simple language समझा देता हूँ देखिए क्या है जैसे माल लो कि यह पंजाब national bank के है पंजाब national bank RBI के पास आता है हम आपको 100 करोड का loan देदेंगे लेकिन इसके बदले आपको कुछ margin हमारे पास amount रखवाना पड़ेगा as a collateral अब suppose करो पंजाब national bank ने 110 करोड का collateral कुछ भी रखवा दिया कोई property रखवा दिया कोई assets रखवा दिया कोई share stock bonds रखवा दिया ठीक है सब अब RBI को पता चलता है कि पंजाब national bank जो यह 100 करोड loan है यह generally उन activities में दे रहा है जो इतनी essential नहीं है वो उन activities में दे रहा है जहां पे debt बढ़ सकता है यह उन activities में पैसा ज़दा दे रहा है जो जहां पे recovery थोड़ी सी मुश्किल है अब अगली बार पंजाब national bank फिर RBI के पास आता है कि हमें 100 करोड का loan चाहिए तो RBI बोलेगा ठीक है हम लेकिन तुम्हें इस बार 130 करोड का collateral रखे जाओगे तो इन्होंने क्या कर दिया margin को बढ़ा दिया क्यों क्यों क्योंकि पंजाब national bank को ऐसा लगता है कि पंजाब national bank जो है पैसे को सही तरीके से इस्तमाल नहीं कर रहा उन activities में loan दे रहा है जहां से recovery के chances थोड़े से कम है This is called as margin requirement इसे हम margin requirement कहते है दूसरा है consumer credit regulation Consumer credit regulation का क्या मतलब है Consumer credit regulation का मतलब है कि जहाँ पर RBI commercial banks को या schedule banks को यह कहती है कि आपको जो loan देना है वो specifically arrangements के हिसाब से देना है जैसे माल लोग दो situation यह है situation 1 और यह है situation 2 अब situation 1 में माल लीजिए कि essential commodities की demand बहुत जादा है essential commodities की demand जादा है लोग जो है house ठीक है लोग जो है agriculture crops के लिए ठीक है और उसके लावा और essential चीज़ों के लिए loan लेना चाहरे है तो RBI commercial bank को यह guide करेगा RBI यह कहेगा commercial banks को कि आप loan जो है जादा loan जो है वो आप essential commodity के लिए रखिए मतलब अगर आप से कोई loan लेने आ रहा है suppose तर आपके पास 100 रुपए तो आपको 80 रुपए 80 रुपए तो essential चीज़ों के लिए देना है और 20 रुपए आपको देना है capital goods के लिए जैसे AC है, washing machine है गाड़ी के लिए कोई loan लेने आ रहा है कोई और किसी चीज़ के लिए loan लेने आ रहा है तो ये आपको इस थसाब से loan देना है अब situation 2 ये है कि essential commodities का loan पूरा हो गया है मतलब अराम से इनको loan मिल गया है अब चाहिए capital goods के लिए loan तो RBA ये कह रहा है कि ठीक है, essential commodities के लिए loan अच्छे से लोगों को मिल चुका है अब आपके पास 100 रुपे है आप 60 रुपे 60 रुपे capital goods के लिए दीजिए, बिना किसी दिक्तत के 60 रुपे आप अराम से capital goods के लिए दीजिए, बिना किसी दिक्तत के So this is consumer credit regulation Consumer credit regulation मतलब जहाँ पे पैसा जो खर्च किया जा रहा है वो according to the situation circumstances के हिसाब से खर्च किया जा रहा है So this is situation 1 and situation 2 तीसरा है credit rationing Credit rationing का मतलब है जहाँ पे RBI एक limit लगा दे RBI एक limitation सेट कर दे कि आप इससे जादा इससे जादा credit नहीं देंगे एक line सेट कर दे कि आप इससे जादा credit प्रोवाइड नहीं करेंगे This is called as credit rationing इससे जादा आप loan नहीं देंगे जैसे मान लो RBI ने कह क्या दिया एक example के form में RBI ने SBI Punjab National Bank, Bank of Baroda इन सब को ये कह दिया कि आप साल 2022 में SBI 1000 करोड से उपर का लोन नहीं देगा Punjab National Bank 800 करोड से उपर का लोन नहीं देगा ठीक है और Bank of Baroda 600 करोड से उपर का लोन नहीं देगा This is called as credit rationing इसको हम credit rationing क्याते हैं Next is control through directive Control through directive का मतलब है जहाँ पे RBI Commercial Banks को guide करता है प्यार से समझाता है Commercial Banks को guide करता है प्यार से समझाता है कि देखो बेटा loan को भहुत धंग से दिया करो सोच समझ के दिया करो पूरी history देखा करो उस व्यक्ति की जिसको तुम loan देने जा रहे हो ये check कर लो कि जिसको तुम loan दे रहे हो से recovery के chance कितने हैं So this is how RBI try to persuade try to morally guide commercial banks कि तुम्हें किस तरह से loans को देना है ऐसे नहीं कि तुमने loan दे दिया बाद में recovery नहीं हो रहा या तुमने उस sector में loan दे दिया जो already काफी weak sector है So this is how RBI give the guidelines to the commercial bank कि तुम्हें loan जो देना है वो इस basis पे देना है ठीक है And last is direct action Direct action का मतलब जहां पे RBI direct action लेगा अगर commercial bank तब भी नहीं सुतरे तब भी नहीं सुतरे तो क्या हो सकता है इनको RBI loan देना stop कर सकता है loan को reduce कर सकता है ठीक है इनके license को cancel कर सकता है license को cancel कर सकता है इने lender of last resort वाले option से हटा सकता है इस तरह से direct action लिया जा सकता है So these are the qualitative tools of RBI in terms of monetary policy चले अब next बात करेंगे monetary policy stances की monetary policy के अलग-अलग stances होते हैं उन्हें भी एक बाद discuss कर लेते हैं सबसे पहले आता है आपका accommodative stance first is accommodative accommodative stance अभी accommodative stance क्या है firstly discuss that it means RBI reduce the policy rates it means RBI reduce the policy rates reduce the policy rates reduce the policy rates to increase money supply in the economy to increase money supply in the economy to increase money supply in the economy this is accommodative stance जहां पे RBI policy rates को reduce करती है ताकि money supply को increase किया जा सके यहां पे जो policy rates है policy rates हैं उनको normally decrease किया जाता है policy rates को normally decrease किया जाता है in accommodative stance ठीक है policy rate को हम generally decrease कर देते हैं in accommodative stance clear उसके अलावा यहां पे policy is adopted when there is slow down in the economy slow down जब economy में होता है slow down in the economy जब economy में slow down होता है तब इस policy को adopt किया जाता है तब इस policy को adopt किया जाता है that is accommodative stance मतलब एक रसेसेशन है एकनॉमी में तब accommodative stance को adopt किया जाता है next is neutral stance second is neutral stance अब neutral stance में क्या क्या चीज़ें आती है neutral stance means RBI have the flexibility RBI have the flexibility RBI have the flexibility to either increase to either increase or decrease to either increase or decrease the policy rates either increase or decrease the policy rates by macroeconomic by macroeconomic conditions या तो increase कर दिया जाया या decrease कर दिया जाया पॉलिसी रेट्स को that is that is neutral stance उसे हम neutral stance कहेंगे तीसरा होता है calibrated tightening third is calibrated tightening calibrated tightening calibrated tightening calibrated tightening calibrated tightening का क्या मतलब है जहां पे inflation जादा है जहां पे RBI inflation जादा है और interest rates को बढ़ा दे it means it means RBI keep the rates constant keep the rates constant or increase the rates or increase the rates this is calibrated tightly मतलब यहां तो ना तो interest rate को कम किया जाएगा यहां तो stable रखा जाएगा यह बढ़ा दिया जाएगा ठीक है यह तब किया जाता है when there is high rate of inflation जब inflation जादा हो तब यह वाला stance लिया जाता है that is calibrated tightening इसे हम calibrated tightening कहते हैं clear हो गई बात तो these are the three stances used in monetary policy चलो अब बात करेंगे unconventional monetary tools की unconventional monetary policy tools सबसे पहले बात करेंगे zero interest rate policy इसका मतलब जब central bank short term interest rates पे zero percent interest charge करें that is zero interest rate policy it is when when central bank when central bank when central bank set its target short term interest rate set its target short term short term target short term interest rate close to zero close to zero उसे हम कहेंगे zero interest rate policy इसका main objective है कि लोगों को एक तो जो borrowing हो उस पे जादा cost पे ना करना पड़े or cheap credit available objective is objective is to promote economic activity to promote economic activity activity to promote economic activity by having by having low cost borrowing low cost borrowing low cost borrowing and cheap credit and cheap credit cheap credit given to given to firms and individual firms and individual clear हो गई बात यहां तक clear हो गई बात इसका लेकिन सबसे बड़ा जो negative है सबसे बड़ा जो negative है वह है इससे liquidity trap increase हो सकता है liquidity trap increase हो सकता है मतलब जो america में हुआ था 2008 अब क्या हुआ आपने zero interest rate policy मतलब interest rate आपने zero कर दिया अब लोगों को loan दे रहे हो कि वही लोगों को loan मिल रहा है 6 महीने के लिए 8 महीने के लिए 5 लात रुपए 6 लात रुपए 2 लात रुपए बिना किसे interest के अब इससे क्या हो रहा है आप loan इसलिए दे लो क्योंकि आपकी economy में recession है आपकी economy में demand नहीं है supply जादा है तो जब लोगों के पास पैसा आएगा लोग खर्चा करेंगे economy वापस से grow करने लग जाएगी लेकिन इससे liquidity trap की problem हो सकते है liquidity trap का मतलब है कि अगर माल लिजे ये loan recover नहीं हुआ अगर ये loan recover नहीं हुआ ये NPAs में convert हो गया non-performing assets में ये loan convert हो गया तो इससे आपकी economy की backbone टूट जाएगी आपके banks टूबने लग जाएगे जो Lehman Brothers के साथ हुआ America तो zero interest rate policy initially ठीक है कि आपने demand बढ़ाने के लिए interest rate generate कर दिया लेकिन आपको इसमें कुछ preconditions रखनी चाहिए कि इतना loan आपको वापस करना है इसमें collateral को आप जादा रख सकते हो ताकि अगर वो loan recover नहीं हो पाए तो आप अपने banks को protect कर पाए this is zero interest rate policy next is negative interest rate policy negative interest rate policy में क्या होता है जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है negative interest rate का मतलब है जहाँ पर interest rates जो है वहाँ पे उसको zero से कम रखा जाए less than zero percent ठीक है ताकि borrowing spending and investment को बढ़ाया जा सके मतलब simple जी वाद है negative interest rate policy का मतलब है जहाँ पे central bank zero से थोड़ा सा 0.5 percent आपने interest rate रख दिया 0.2 percent रख दिया objective वही होगा इसमें भी borrowing को increase किया जा सके spending को बढ़ाया जा सके investment को increase किया सके ताकि demand create की जा सके तीसरा है helicopter money यह अभी बहुत news में था कोविड के टाइम पे इसको भी देख लेते हैं एक बार हेलिकॉप्टर money क्या होता है हां तो बात करते है helicopter money क्या है सबसे पहले इस term को invent किस ने किया था इस term को invent किया था Milton Friedman किस ने invent किया इस term को इस term को invent किया Milton Friedman इन्हों ने इस term को invent किया इसका main objective था कि economy को track पे लाया जा सके एट अनकनवेंशनल monetary policy tool to bring economy back on track to bring depressed economy back on track back on track track अब इसका main objective होता है कि economy में cash को inject किया जा सके ताकि economy में वापस demand create की जा सके तो the main objective the main objective is to inject is to inject cash into an economy cash into an economy cash into a economy cash into an economy to enhance to enhance money supply to enhance इंक्रीस इस्पेंडिंग थू टाक्स कट्स थू टाक्स कट्स और बूस्ट मनी सप्लाई और बूस्ट मनी सप्लाई ठीक है को विट के टाइम पर यह काफी ज़्यादा टर्म में था में हलिकॉप्टर मनी यहां पर इसका मतलब है गवर्मेंट जो है वो फंड्स प्राइवेट से लेती है ताकि अपने डेट को कम कर सके what is financial repression it is a measure इस अमेजर बिच गर्मेंट लेट ग्युवर्म्यक्वinar। टुरीमिल्हिट मैंने जुरीन चैनल मैंने और मंध चैनल अज जाहत अजर्मिट संफ्ब पॉम्ट सेक्टर यां पॉद तोर्माद में तोर्श до smells for themselves to reduce their debt, to reduce their debt, अपने debt को कम करने के लिए, ठीक है, अब यहां पर government क्या करती है, अब जसके लिए जब बूरा बटर मैं आपर अब टो आपर, अपर्मेट बटरो, अपर्मेट, इसी यपर्मेट करती है ट लिए मिटाऊंध्द इसा zwarवль दनुपान हर बटर को San कर ला ला इस गिए इसकेटbeh giving है इसकेटिट प्रफ्र हम और इसकेटi उड्टी टो फिल्ट उन्द ड्रीज आर जा व्ली टो it led to reduce rate of inflation and as a result of it, it is called as financial repression. अदर सरकार क्या करती है? प्राइविट सेक्टर से पैसा तो लेती है ताकि हम एक्स्ट्रा खर्चे कर सके और एक्स्ट्रा खर्चे कर सके और जो हमने डेट ले रहा है भई क्या हुआ है? इंफलेशन एकनॉमी में बढ़ गया अब इंफलेशन एकनॉमी में बढ़ गया तो सरकार ने क्या किया? सरकार के देखो गेम कैसा शुरूआ पहले समझाते हैं पहले एकनॉमी में रिसेशन था अब एकनॉमी में रिसेशन था तो सरकार को कुछ एक्स्पेंडिचर करने थे सरकार को expenditure इसलिए करने थे ताकि demand create करी जा सके अब सरकार ने क्या किया सरकार ने private sector से fund borrow किया private sector से fund borrow करके सरकार ने उस पैसे को खर्च करना शुरू कर दिया अब जो सरकार ने उसको खर्च करना शुरू कर दिया तो जो सरकार का खर्चा था कम कॉस्ट पे हो गए इससे ओवराल ओवराल गवर्मेंट का ओवराल गवर्मेंट का जो expenditure है वो बढ़ गया लेकिन उस पे जो रेपरकेशन थे वो increase हो गए so this is called as financial replication clear हो गई मैं आप और simple example से समझाता हूँ क्या हुआ है क्या हुआ है एकनौमी में recession था एकनौमी में supply ज़दा थी demand कम थी अब सरकार ने उधारी ली सरकार ने उधारी ली इदर उधर से कई देशों से ली RBI से ली और सरकार ने खर्चे करने शुरू कर दिये अब सरकार को जब उधारी पर को चुकाना था तो सरकार ने कुछ फंड private sector से लेना शुरू कर दिया अब जब सरकार ने private sector से उन funds को लेना शुरू कर दिया थो private sector ने काफी कम interest पर सरकार को वो पैसा दे दिया सरकार ने अपने debts को कम कर दिये खिए इससे क्या हुआ एकनॉमी में जो इंफलेशन था वो भी कंट्रोल होगे कि अब सरकार फर्दर एक्स्पेंडिचर करेगी नहीं इससे सरकार इसके हम कहते हैं फाइनेंशल रिप्रेशन क्लियर होगे बात चलिए इससे पहले हमने money, money के features, partner system की problem, RBI, RBI के functions उसके अलावा payment banks, small banks, commercial banks, cooperative banks सब पढ़ा इसके अलावा हमने RBI के functions और RBI, monetary policy committee के qualitative tools को भी जाना अब हम बात करेंगे quantitative tool की जो इस chapter का सबसे important part है अगर कहा जाएं कि इस chapter का जो backbone है वो क्या है तो वो यही chapter है तो quantitative tool में तीन तरह की चीज़ें आती है reserve ratio, CRR, SLR, policy rate, repo rate, reverse repo, MSF, bank rate और open market operations एक एक करके इन सब को अराम से समझेंगे सबसे पहले आप से पूछा जाएगा कि भी bank rate क्या, what is the meaning of bank rate so bank rate means the rate at which RBI provide long term loans to commercial bank this is called as bank rate क्या होता है bank rate the rate at which RBI provide long term loans to the commercial bank that is called as bank rate the rate at which RBI provide long term loans to commercial banks that is bank rate, उसे हम bank rate क्याते हैं, clear होगे यह बात, चले, आगे बात करेंगे what is CRR, ठीक है what is CRR, इसको देख लेते हैं, भई CRR क्या होता है CRR का मतलब होता है कि banks को अपने deposits का कुछ पैसा cash form में RBI के पास में रखना पड़ता है that is called as CRR so CRR is cash reserve ratio, cash reserve ratio, क्या है the rate of CRR, the rate of CRR is decided by, is decided by monetary policy committee monetary policy committee is rate को determine करती है banks are required to kept, required to kept some reserves, some reserves banks are required to kept some reserves as specified by RBI as specified by RBI in cash form in cash form with RBI बतलब, banks को अपने net demand and time liability ये क्या होता है, इसको भी हम समझेंगे थोड़ी दिर बात banks को अपने reserve में से कुछ percentage cash form में RBI के पास जमा करवाना पड़ता है च्योंकि RBI ही decide करने इसपे, banks do not get, banks do not get, banks do not get, banks do not get any interest, any interest on the money, on the money deposited banks को किसी भी तरे का कोई interest इस पे नहीं मिस्टा ये धियान करते हैं this is CR next is SLR SLR मतलब, what is SLR? SLR is statutory liquid ratio SLR is statutory liquid ratio statutory liquid ratio statutory liquid ratio मतलब statutory liquid ratio मतलब प्यूंकिर को परस्ffic ऑम्यूंकिर को सजवरत थे प्यूंकिर works आपशे अपर क्यूंक्य,ूल थे ओूंकिर यूंकिर इन कैश और नॉन कैश वार्म में जादा होता है विट देंसे विट देंसे कमर्शन बैंक्स को या जो भी बैंक्स आर्वेग के द्वरा रेगुलिटर होते हैं उन्हें अपने डिपॉजिट्स का कुछ पर्सेंटेज कैश और नॉन कैश फॉर्म में अपने खुट के पास रखना पड़ता है अब आप बोलेंगे यह जरूरत क्यों है वहई क्या जरूरत है कुछ पैसा और पैसा खुट के पास रख़वाना कल को मानलो एक ऐसी सिच्वेशन हो जाए कि बैंक के पास एकदम से लोग लोन लेने आजाए है अब बैंक से बास लोन नहीं है देने के लिए या मानली स्ट्री लोन नहीं मानली जिन लोगों कने बैंक में अपना पैसा जमा कराया deposit करवा है, वो एकदम से withdraw करवाने आ जाए, या मालो कल को bank डूबने लग जाए, तो RBA इस bank को कैसे bail out करेगा, वो bail out करेगा through CRR and SLR अब CRR और SLR में difference क्या है, CRR और SLR में difference है, CRR में banks को reserve, cash में maintain करना पड़ता है, SLR में वो दोनों में कर सकता है, cash और non-cash CRR में banks को कोई return नहीं मिलता अपने deposits पे जो commercial RBA में रखवाता है, SLR को उनको interest मिलता है CRR में वो पैसा RBA के पास जमाना करवाना पड़ता है और SLR में वो अपना पैसा खुद के पास पड़ता है ये table बहुत important table है, SLR और CRR को कब increase किया जाएगा और SLR, CRR को कब decrease किया जाएगा इसको मैं आपको पहले सकते है माल लीजिए, economy में inflation जादा है economy में inflation जादा है, इसका मतलब क्या है demand supply से जादा है, अब अगर demand supply से जादा है, इसका मतलब लोगों के पास already पैसा है, अब अगर inflation जादा है, तो SLR और CRR को बढ़ा दिया जाएगा क्यों बढ़ा दिया जाएगा, अगर SLR, CRR को बढ़ाया जाएगा, इसका मतलब क्या है, कि commercial banks को जादा पैसा reserve form में रखना परेगा, एक example से मैं आपको समझाऊँगा आपको और अच्छे से ये समझ में आ जाएगा, एक example ले ले लेते हैं इसी के साथ में, ताकि आपको और अच्छे से इस पर clarity हो जाएगा, ठीक है, चैक है, एक minute, देंगे, अगर माल लीजिए, economy में inflation जादा है, और यहाँ पे inflation कम है, अब अगर inflation जादा है, इसका मतलब demand supply से जादा है, इसका मतलब supply demand से जादा है, ठीक है, अब अगर inflation जादा है, तो SLR, CRR की जो rate है, उसको बढ़ा दिया जाता है, क्यों बढ़ा दिया जाता है, ताकि commercial banks को, या जो भी banks RBI में listed है, commercial banks को जादा deposit, more deposit with RBI वो रखवास जैसे कि अगर माल लीजे, commercial banks के पास 100 रुपे, अब अगर inflation जादा है, तो अगर पहले यी 5 रुपे रखवारे थे, तो अब इनको 10 रुपे रखवाने पड़ेंगे, और ये loan के लिए 90 रुपे दे सकते, तो मतलब क्या हुआ, क्योंकि inflation जादा है, तो अब जादा reserve आपको SLR और CRR के form में रखना पड़ेगा, तो आपके पास कम पैसा होगा, loan में देने के लिए, और जब आपके पास कम पैसा होगा, loan में देने के लिए, तो obviously interest rates क्या हो जाएंगी, interest rates बढ़ जाएंगी, क्योंकि demand जादा होगी, loan, अजब demand loan की जादा होगी, supply loan की कम होगी, तो interest rates बढ़ जाएंगी, similarly अगर recession है, तो इसमें क्या होगा, कम पैसा आपको reserve में रखना पड़ेगा, जैसे 6 रुपे, और 94 रुटीज आप loan में चला सकते हैं, तो कि हाँ पर demand कम है, तो interest rates जो है, वो कम हो जाएंगी, क्योंकि loan के demand कम होगी, यही पूरा खेंगी, तो अगर SLR, CRR increase होगा, इस प्रेंग के पास पैसा वो कम रखेंगे, पैसा system में कम होगा, interest rates बढ़ जाएगा, expansion कम होगा, jobs कम होगी, purchasing power कम होगी, and so on, तो यह inflation और recession, दोनों के case में, quantitative tools की scenario रहती करेंगे, चले, आगे हम बात करेंगे, रेपोरेट, रेपोरेट मतलब, रेट अट विच कमेर्शिल बैंक प्रोवाइट, आरब प्रोवाइट लोन्स तो कमेर्शिल बैंक, प्र शॉक। लोन्स बप्रोवाइट लोन्स तो ऊच कारेंगे, रेट अच्छ टेंगे होगाईट लोन्स तो अमेशिल देटिर मतल नोन-स तो कमेंश बैंश तो कमेंशिल बैंशिल अनोन्स तो कमेंशिल बैंश धम называется term needs, for short term needs, it is called as reporate, it is called as reporate, जिस rate पे RBI commercial banks को loan provide करता है, उनकी छोटी needs को पूरी करता है, उनकी छोटी नीच को पूरी करता है, that is reporate, reverse repo, the rate at which, the rate at which commercial banks, commercial banks, park there, park there, access funds with RBI, this is reverse repo, park there, access fund with RBI, this is called as, this is called as reverse repo, मतलब अगर मान लीजिए, यह SPI है, इसे पता है कि इस साल 2022 में हमसे 1000 करोड का loan लिया जाएगा, और हमारे पास जो available deposit है, वो 1200 करोड का है, तो 200 करोड रुपे हम क्या करें, हम RBI में जमा करा दे, RBI इस पे हमको interest दे, अब RBI इस पे interest देगा, तो आप कहेंगे, RBI को loss हो सकता है, जी नहीं, अब पंजाब National Bank को पता है कि 2022 में हमसे 100, 1000 करोड का loan लिया जाएगा, और हमारे पास जो deposit हैं, वो 800 करोड के हैं, तो 200 करोड हमें RBI से borrow करना पड़ेगा, तो RBI क्या करेगी, SBI को reverse repo में मान लो 5% पे interest दे रही है, तो पंजाब National Bank को 7% पे interest देगी, और तो 2% है, वो उनका खुद का profit होगा, आज देगा, ये interest वेरी कर सकता है, मैंने सिर्फिक एग्जाप कर देगा, तो this is repo and reverse, next बहुत इंपोर्टन एक कॉंसेट, that is open market operation, ये भी बहुत इंपोर्टन और एक कई लोगों को समझ में जल्दी आता नहीं, open market operation क्या होता है, open market operation का simple सा मतलब है, purchase and sale of government securities by RBI, it is purchase and sale, purchase and sale of government securities, by RBI, जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, कि जैपर से दिल्ली तक सरकार को highway बनाने, सरकार को उसके लिए 1000 करोड रुपए चाहिए, तो सरकार क्या करती है, RBI से loan ले ले लेती है, और RBI उनसे government securities purchase कर लेती है, उनसे government securities ले ले लेती है, अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए, एकनोमी में हमें expansion करना, एकनोमी में expansion करना, यह एकनोमी में money supply को बढ़ाना है, एकनोमी में money supply को increase करना है, तो RBI क्या करेगी, RBI Moy per government securities को buy कर लेगी, RBI Moy per government securities को buy कर लेगी, और लोगों को, और money को inject कर दे, inject money, इनकनोमे, कि करदेगी कि अपनी गौबर्मेंट से अप गौबर्मेंट से क्योरозмट जो हैं वह हम आप से ले लेते हैं और आपको पैसात इस ऐसे एकस्टेंट्सना हो कांट्रैक्शन करना हो तो आरब मुधं क्या करेगी क्यों जोतारbah करेगी कि डॉबर्मेंट सट्रैंटेयरट्री इसको कर देगी क्यों सेल करेगी गवर्मेंट सेक्रेंट उसको ताक्कि जो मनी को भाहर निकारा जाएक रिमूव मनी आओ रिमूव मनी आओ कि वार कॉंटरक्षन है मतलब इंफ्लेशन ज्यादा एज धियान रखेएगा यहां पे इन्फलेशन कम है. अब जहां पे इन्फलेशन ज़ादा होगा, तुछ को न मतलब लोगों के पास पैसा है, तो RBA क्या बहुत? हम आपको सिंपलजा समझाएगे. इन्फलेशन ज़ादा है, इन्फलेशन ज़ादा है मतलब दिमांड ज़ादा है supply item. अब अगर demand जाद है मतलब लोगों के पास पैसा जादा है तभी तो लोग जादा borrow कर रहे हैं जब इस जब लोग जादा खरीदा ली कर रहे हैं क्यों लोगों के पैसा जादा है तो RBA क्या करेगी? RBA बोलेगी काम करते हैं government securities को लोगों को बेचते हैं जब लोगों को government securities बेचेंगे तो लोगों के पास जो extra पैसा है उन पैसों से लोग इन government securities को खरीब लेंगे हमारे पास पैसा आजाएगा लोगों के पास पैसा कम हो जाएगा और इससे excessive inflation को control कर लिया जाएगा money को economy से बाहर निकाल लिया जाएगा वहीं अगर recession के situation लोगों के पास पैसा नहीं है तो RBA क्या बोलेगी हम government securities जो आपके पास है वो आपसे बाय कर लेते हैं आपका पैसा वापस देते हैं आप जम के खरीदारी करो जम के demand करो और economy को recession से बाहर निकाल इसे हम open market operation के लिए इसी में operation twist भी है लेकिन इसको मैं थोड़े दिरबात समझाऊंगा आपको पहले हम कुछ और चीज समझ लिए next is marginal standing facility marginal standing facility का क्या मतलब है अगर मान लीजे कोई commercial bank या scheduled bank है उससे अगर मान लीजे पैसा चाहिए उससे अगर पैसा चाहिए और immediate basis के लिए पैसा चाहिए मतलब उसको overnight purpose के लिए overnight purpose के लिए पैसा चाहिए उसको पता लग रहा है कि कल जिन लोगों ने मेरे पास पैसा deposit करवाया था वो अपना पैसा withdraw करवाना चाहते है या मान लीजे हमारे हमारे पास situation यह ऐसे आगई कि हम debt में गा रहे हैं तो यह क्या करते हैं यह RBI से overnight basis के लिए पैसा ले लेते हैं लेकिन एक बात धियान रखेगा marginal standing facility एक penal rate है penalty लगाई जाती है RBI के द्वारा यह penal rate है तो जो repo rate होती है जितनी भी repo rate चल रही है उससे 1% higher पे 1% higher पे loan दिया जाता है RBI के द्वारा में वापस समझाता हूँ मान दीके कोई भी bank है XYZ bank है उसको यह पास चल रहा है कि कल सुभ है मेरे पास यह demand आ गई है कि जिन लोगों ने मेरे पास पैसा deposit करवाया था वो अपना पैसा withdraw करने बात है अब मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं loan के form में कैसे चलाऊंगा उसने bank को maintain कैसे करूंगा इसके लिए उन्होंने क्या किया इन्होंने penal rate लगा दी penal rate मतलब एक repo rate 1% higher दिन दो मतलब जिस rate पे repo rate मिलता है उससे 1% ज्यादा पे ये लोग rate चार्ज करें इसे हम MSF कहते है इसे हम MSF कहते हैं इसे हम MSF कहते हैं अब एक और term बहुत ज़्यादा news में है यह क्या होता है लिक्विडिटी अड़्जस्ट्मेंट फैसिलिटी जैसा नाम से पता चल रहा है लिक्विडिटी अड़्जस्ट्मेंट फैसिलिटी यहाँ पे RBI रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के साथ अड़्जस्ट्मेंट करता है मतलब RBI को लग रहा है कि भई excessive money economy में float कर रहा है inflation जादा है तो क्या कर दो loans रेपो रेट को increase कर दो और रिवर्स रेपो रेट जो है उस पे भी काम कर दो मैं आपको समझाता हूँ कैसे जैसे मान लो situation ऐसी है कि economy में inflation जादा है यह सारे inflation के खेल पे चलते है inflation जादा है मतलब demand जादा है supply का अब RBI क्या करेगा रेपो रेट को increase करते है रेपो रेट को increase करते ही क्या होगा commercial banks को loan जो है वो expensive मिलेगा high interest rate पे मिलेगा अब जब commercial banks को loan expensive मिलेगा तो obviously बात है वो customers से interest rate ज़्यादा चार्ज करेंगे customers को loan expensive मिलेगा जब customers को loan expensive मिलेगा तो obviously लोग loan कम लेंगे demand suppress हो जाएग reverse repo में क्या करेंगे reverse repo की rate को भी भढ़ा देंगे reverse repo की rate को भढ़ा देंगे इसका मतलब है अगर commercial banks जादा पैसा RBI में रखवाएंगे तो उससे उनको interest ज़्यादा मिलेगा तो जब commercial banks RBI के पास ज़्यादा पैसा रखवाएंगे इसका मतलब क्या है commercial banks के पास खुद के पास पैसा कम बचेगा लोगों को पैसा देने के लिए और जब लोगों के पास पैसा कम बचेगा लोगों को देने के लिए तो obviously loan जो है वो कम रह जाएगा देने के लिए demand जादा है, loan कम है देने के लिए so interest rates फिर बढ़ जाएंगी और इससे customers के लिए loan लेना costly हो जाएगा, loans वापस expensive हो जाएगे, this is called as liquidity adjustment facility, उल्टा ले लेते हैं, मालीज एकनॉमी में recession जादा है, supply जादा है, demand कम है, तो RBI क्या करेगा, repo rate को तो कम कर देगा, repo rate को कम करते ही, commercial banks को loan जो है सस्ता मिलने लग जाएगा, interest rate कम हो जाएगी, thus commercial banks व क्या होगा, reverse repo में, reverse repo की rate को कम कर दिया जाएगा, ताकि जादा loan, जादा loan customers को दिया जाए, rather than commercial banks उस पैसे को हमारे पास जमा करवाए, RBI के पास, उससे अच्छा है कि वो पैसे लोगों को बाते है, ताकि demand वापस करेगे, this is called as liquidity adjustment facility, LAF और MSF में difference क्या है, LAF और MSF में difference यह ह LAF में minimum bidding amount होती है, 5 करोड, MSF में minimum bidding amount एक करोड कीचती है, मतार एक करोड से उपर ही मिलता है, LAF में कोई भी RBI क्लाइन्ट है, उसको LAF facility मिल सकती है, MSF self-scheduled commercial banks को ही दिया जाता है, इसमें क्या होता है, LAF में banks अपनी government securities को sell नहीं कर सकते, लेकिन MSF में government securities को sell करके आप पैस सा निकल ले सकते हो, RBI से और overnight basis, LAF हमेशा repo rate के बराबर होती है, generally, MSF repo rate plus 1% होती है, 3% ज्यादा हो गया, that is 1%, 1% plus 1%, liquidity trap में आपको समझाए चुका हूँ, कि what is liquidity trap, अब पात करेंगे next topic, that is quantitative easing, quantitative easing को समझ लेते हैं, बहुत simple सा concept है, quantitative easing का simple सा मतलब है, it is a form of expansionary monetary policy used to stimulate an economy where interest rates are very low or zero, expansionary monetary policy का ही दूसरा नाम है, a form of, a form of expansionary monetary policy, a form of expansionary monetary policy, a form of expansionary monetary policy to stimulate an economy, to stimulate an economy, when interest rates when interest rates are very low, जब interest rates काफी कम हो और हमें economy को हम stimulate करना चाहते हैं, ताकि money supply में, money supply increase हो जाए, money supply increase हो जाए, economy में, उसके अलावा, उसके अलावा, spending जो है consumers की, spending by consumers, ये economy में increase हो जाए, उसके अलावा, उसके अलावा क्या है, उसके अलावा, सबसे बड़ी बात, economy recession से बाहर आ जाए, recession down हो जाए, that is called as quantitative easing, इसे हम क्याता है quantitative easing, next एक और term जो बहुत ज़दर news में रहता है, that is way and means advance, ये introduce करा गया था, एक अपरेल 1997 को, introduced on, introduced on, 1st April 1997, ठीक है, इस क्या होता है, it is the, it is a short term support, it is a short term support, it is a short term support, provided by RBI, provided by RBI, to center and state government, to center and state government, to enable them, to enable them, to enable them, to meet temporary mismatch, between revenue and expenditure, between revenue and expenditure, माल लीजिये, सरकार का expenditure जादा हो गया, revenue कम हो, तो short term support चाहिए, सरकार को RBI, इसे से 2000 करोण रुपे चाहिए, तो way and means, advance का मतलब होता है, किस purpose के लिए, और किस तरह से advance, दिया जाएगा, RBI के द्वारा, central state government को, ठीक है, जो limit है, जो limit है, WMA की, limit of WMA, limit of WMA, limit of WMA, mutually decided by, mutually decided by, RBI and government, RBI and government, rate of interest कितना होता है, rate of interest, जिस पे loan दिया जाता है, is same as repo rate, is same as repo rate, और इसका tenure होता है, 3 महीने के, tenure होता है, 3 months के लिए, ठीक है, लेकिन अगर मान लीजे, सरकार, सरकार WMA limit से, ज़्यादा loan लेती है, सरकार WMA limit से, ज़्यादा loan लेती है, तो उन्हें 2% का, 2% का interest rate, ठीक है, sorry, interest rate जो है, interest rate जो है, वो repo rate, plus 2% pay करना होगा, repo rate, plus 2% pay करना होगा, समझे, अगर मान लीजे, सरकार का expenditure ज़्यादा है, revenue कम है, और सरकार को अपना, जो mismatches को ठीक करना है, तो सरकार को loan चाहिए होता है, वो loan RBI provide करता है, इसकी जो limit है, कि बहुए कितना WMA के दोरा loan provide किया जाएगा, यह RBI और सरकार दोनों तै करती है, rate of interest जो होता है, WMA का, repo rate के बराबर ही होता है, इसका tenure और 3 महीने का होता है, यह 3 महीने के लिए आपको loan दिया जाएगा, अगर आप WMA के limit को cross कर देते हो, मालों decide वहाँ 500 करोड देना है, और सरकार को चाहिए 800 करोड, एकदम से demand, 300 करोड सरकार और मांग लेता है, तो इस case में repo rate प्लस 2% पे आपको interest मिलेगा, अब बात कर लेते हैं, monetary policy जो है, उसकी weakness क्या क्या है, सबसे पहले जो monetary policy की weakness क्या क्या है, इसको और एक बार देख लिएते हैं, देखें, सबसे पहले जो monetary policy की weakness है, वो यह है कि RBI का जो अब role है, the role of RBI, the role of RBI is now limited, is now limited because of MPC, MPC आने से RBI का role जो है, comparatively up-come हो गया है, to control inflation, तो इसमें तीन representative सरकार के भी हैं, दूसी चीज यह है, दूसी चीज यह है, कि इसमें, इसमें political interference थोड़ा सा बढ़ गया है, political interference, इसमें increase हो गया है, तीसरी problem, तीसरी problem यह है, कि इसमें black money जो है, black money जो है, वो कहीं न कहीं अभी भी भारत में है, black money अभी भी भारत में है, और इसमें, इसको record नहीं किया जा सकता, black money को record नहीं किया जा सकता, क्योंकि यह एक, तो नमबर cash में होता है, और इसमें transaction secret तरीके से हो सकता है ठीक है और क्या problem है और problem है कि भारत में informal informal loan बहुत चलता है informal loan बहुत popular है जिसके current जो actually में जैसे मान लीजे रमेश है रमेश अपने ताउजी से loan ले रहा है गाओं में चाचा से loan ले रहा है क्योंको लगता है bank से loan लेना difficult है, paperwork होता है, sign होता है उनको घबराट हो जाती है तो उनको लगता है सबसे best अपने चाचा से loan ले लो लेकिन उनको ये नहीं पता जिस rate पे चाचा loan दे रहे हैं वो काफी expensive है और उस पे proper recording नहीं है कल को कोई default हो जाता है अब एक छोटी चीज़ और देख लेते है monetary policy के कुछ targets है कुछ tools है जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे flexible inflation targeting framework monetary policy committee तो आप जानते ही हो monetary policy instruments आप जानते हो monetary policy process और monetary policy framework तो सबसे पहले बात करेंगे flexible inflation targeting framework तो flexible inflation targeting framework इसको introduce क्यों किया गया इसको introduce इसलिए किया गया कि inflation के target को flexible रखा जाए तो decide हुआ 4% plus minus 2% is the inflation target मता सरकार ने यह tag किया कि जो inflation target है वह 4% plus minus 2% पे रखेंगे on basis of CPI consumer price index के basis पे तो 4% plus minus 2% is the inflation targeting भारत में inflation target यह set कर रखा है 2% से 6% के बीच में नेक्स्ट है monetary policy framework monetary policy framework का main objective क्या है इसका main objective है to assess to assess the current to assess the current and evolving macro economic situation and evolving macro economic situation and modulation of liquidity and modulation of liquidity around repo rate यह जो liquidity maintain रखनी है economy में वो repo rate के according रखनी है तो अगर RBI ने repo rate अनाउंस कर दी है तो उस हिसाब से हमें liquidity maintain रखनी है inflation जादा है तो repo rate के rate increase कर दो inflation कम है तो repo rate को गिरा दो अब हमने काफी चीज़े पड़ी मनी के डेफिनिशन पड़ी मनी के फंक्शन पड़े RBI के बारे में जाना RBI के फंक्शन commercial banks cooperative banks अपार्ट फुम जाएट monetary policy को समझा monetary policy के tools को हमने समझा अब हम बात करेंगे terminology is related to banking banking से जुड़ी वी जो terms है जो बहुत ज़दा important है उनको हम यहाँ पर discuss करेंगे तो let's start with terminologies first let's start with market stabilization scheme market stabilization scheme क्या होता है इसे देख लेता है what is market stabilization scheme इसमें हम काफी सारी चीज़ों को cover करेंगे जैसे LTROT, LTROT क्या है ठीक है और जो important terms है उन्हें भी हम discuss करेंगे so first of all market stabilization scheme market stabilization scheme now what is this market stabilization scheme क्या होता है यह market stabilization scheme it is the securities issued to it is the securities issued to to suck out excess liquidity to suck out excess liquidity to suck out excess liquidity from the market from the market through through issue of securities through issue of securities like treasury bill like treasury bill like treasury bill government securities government securities on behalf of government on behalf of government the amount raised through this the amount raised through through the amount raised through MSS is you is maintained with RBI is maintained with RBI market stabilization scheme market stabilization scheme market stabilization scheme का मतलब है जो securities जो securities issue की जाती है सरकार के द्वारा ताकि जो excessive money economy में float हो रहा है क्योंकि excessive money economy में float हो रहा है इसका मतलब inflation जादा है demand जादा है अब अगर demand जादा है excessive money economy में float हो रहा है तो क्या करेंगे तो हम यह करेंगे government securities issue करेंगी और जैसे government securities issue करेंगी वह यह expect करेंगी कि लोग उन security shares bonds को खरीदें और जो excess money economy में float हो रहा है उसे उसे pull out करा जा सके और जो amount raise किया जाता है वो RBI के पास रखा जाता है सरकार के बिहाब पे So this is market stabilization scheme इसे हम market stabilization scheme कहते हैं next जो बहुत important term है that is base rate next जो बहुत important term है उसे हम कहेंगे base rate base rate क्या होता है what is base rate base rate means minimum rate set by it is the minimum rate it is the minimum rate set by Reserve Bank of India Reserve Bank of India Reserve Bank of India it is the minimum rate set by Reserve Bank of India below which below which banks are not allowed banks are not allowed banks are not allowed banks are not allowed to lend to its customers to lend to its customers क्या हुआ base rate base rate एक minimum rate होती है जो RBI के द्वारा set की जाती है जिससे कम rate पे जिससे कम rate पे banks जो हैं अपने customers को loan grant नहीं कर सकते that is called as this is called as base rate clear हो गया तो base rate का मतलब क्या हुआ कि RBI ने guideline issue कर दी कि इससे कम rate पे आप customers को loan नहीं दे सकते that is called as base rate clear next important term जो पिछली कल वाली class में भी हमने discuss किया था मतब discuss करना रहा गया था लेकिन उसका जिक्र हुआ था थोड़ा सा that is net demand and time liability net demand and time liability net demand and time liability net demand or time liability क्या है is the difference between it is the difference between it is the difference between the sum of demand the sum of demand and time liabilities and time liabilities and time liabilities of a bank and time liabilities of a bank with public or other bank with public or other bank with public or other bank and the deposit in held in and the deposit and the deposit held in form of assets held in form of assets by other bank by other bank samaj teesko. Net demand and time liability ka makhlab hai it is the difference between the sum of demand and time liability of a bank with public or other bank and the deposit held in form of asset by other bank. It is called as net demand and time liability. Matlab difference kiya jahe kiske bich mein the sum of demand kya bank demand kar raha aur kitni iski liabilities. Liabilities matlab abab ik baat ko samjhe. Sum of demand and time liabilities of a bank with public. Bank ki liability kya hai? Bank ki liability hai ki joh paesa joh paesa meinne bank me jama kira ya hai. Joh paesa meinne bank me jama kira ya hai woh bank ki liability hai. Kyunki bank ko woh paesa mujhe waapas dena hai. Aap ko mein thurna sa samjha jeta ho. Do chizay ho. Eek ho.tah hai asset. और एक होती है liability. Asset में kya चीज़े आती है? Asset मतला bank का asset kya hua? Joh bank ne loan dya. Loan given to others. Bank ने जो दूसरों को loan dya that is called as asset. वो bank का asset है. Kyunki bank को उससे return मिलेगा. Bank ki liability kya hai? Deposits made in bank. जो bank में deposit कराए गए है. That is the liability of the bank. Kyunki bank ko woh paesa waapas dena hai. So net demand and time liability kya hua? It is the difference between the sum of demand and time liabilities of a bank with public or other bank and deposit held in form of assets by the bank. Joh paesa difference kya hai sum of demand. Joh bank demand कर रहा है. और जो bank के liabilities है. मतलब जो लोगों ने deposit करा रखा है. और bank ने, मान लीजिए SBI ने पंजाब national bank से 1000 करोड का loan ले रखा है. या पैसा मांग रखा है. तो उसके पास में, उसके पास में जो SBI की ताकि जो liability है वो पंजाब national bank के form में हो गई. या मान लीजिए अगर SBI ने पंजाब national bank से 1000 करोड रुपे लिये हैं, तो उसके पास अपनी कोई चीज कोलाटरल गिरवी रखवाई होगी. तो उसे भी हम net demand and time liability में count करेंगी. तो मोटा-मोटा क्या बात हो गई? कि जो bank demand कर रहा है, जो bank demand कर रहा है मतलब जो bank ने loan के form में दिया है, और जो bank की liabilities है, उनके बीच का जो difference है that is net demand and time liability. जैसे एक example और ले ले लेते हैं माल लो जैसे 100 करोड का. अब SBI, अमिता बच्चन ने, अमिता बच्चन है, आपके सल्मान खान है, इन्होंने deposit करा रखा है SBI में 200 करोड. 200 करोड का इनका deposit है, अमिता बच्चन और सल्मान खान का SBI है. वही पंजाब National Bank ने, पंजाब National Bank ने, लोन दे रखा है SBI को माल लीजे, 300 करोड का. तो टोटल लाइबिलिटी कित्ती हो गई? टोटल लाइबिलिटी इनकी हो गई, 300 करोड तो जो पंजाब National Bank का है, 200 करोड जो अमिता बच्चन और सल्मान खान ने जमा करा रखा है, that is 500 करोड और डिमांड यह शारुखान ने जो इनसे 100 करोड ले रखा है, तो इनकी टोटल लाइबिलिटी हो गई, 400 करोड तो उमीद करता हूं आपको यह कॉंसेप्ट समझ में आ गया होगा. नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट जो इंपोर्टेंट टर्म है, that is Government Securities, Government Securities का पॉपिलर नेम है, GSAC, Government Securities का जो पॉपिलर नेम है, that is GSAC, Government Securities, Government Securities is a tradable instrument issued by Government Securities, by the Sentry Government or State Government. It is a tradable, it is a tradable instrument, instrument issued by, issued by center government, issued by center government or state government or state government. and government accept the money on behalf of it. रुख जाईगे, इसके दो पार्ट पहले करते हैं, और सिंपल, जितना सिंप्लिफाय मैं कर पाऊंगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा, कर लूँ, ताकि आपको clearly समझ में आते हैं. इसमें दो तरह की Securities होते हैं. एक तो होती है, Short Term, Short Term Government Security, Short Term Government Security, जिसकी Maturity Less Than One Year हो, Maturity of Less Than One Year, Maturity of Less Than One Year, are called as Treasury Bill, are called as Treasury Bill, घ्यान से समझेगा इस बात को. मान लीजिए कि भारत सरकार को 500 करोड रुपे चाहिए, उन्होंने Government Securities इस्यू करी, जिनकी Maturity सरफ एक साल किया, मतलब उन्होंने क्या किया, उन्होंने सेल, गेल, भेल, कोई भी है, उसके मान लीजिए 5% shares sold कर दिया, एक साल के लिए, sold मतलब government के RBI के पास रखवा दिये, और RBI से 500 करोड का amount ले लिया, और इसकी Maturity सर्क एक साल बाद है, Treasury Bill जो एक साल, मतलब government Treasury Bill इस्यू करती है, Treasury Bill इस्यू करती है, जो government की company है, जो sale है, गेल है, भेल है, government उसके जो shares होती है, उनको converge कर देती है, और उसे हम कहते है, Treasury Bill जब Maturity एक साल से कम हो, दूसरा जो टर्म है, दूसरा जो टर्म है, दाट इस, दाट इस, लॉंग टर्म जी सेट, लॉंग टर्म गवर्रमेंट सिक्यॉरिटी, जिनकी मैचॉरिटी, maturity of more than one year, जिनकी मैचॉरिटी एक साल से ज्यादा हो, उन्हें हम are called as government bond, और dated security, उसे हम कहेंगे government bonds, उसे हम कहेंगे government bond, जब एक साल से ज्यादा कि मैचॉरिटी होगी, तब उसे हम government bond कहेंगे और एक साल से कम की होगी, तो उसे treasury bill कहेंगे, ठीक है, अब इसमें एक बात आपको ध्यान जो रखनी है, treasury bills are not issued by state government, treasury bill state government issue नहीं कर सकती, उसके पीछे reason यह है, क्योंकि maturity एक साल से कम की होती है, और state government के पास enough revenue इतना generate हो नहीं पाता, कि वो एक साल में उस amount को repay कर पाएं, लेकिन हाँ, जो government bond हैं या dated securities हैं, वो बिलकुल state government issues कर सकती है, monetary policy हमने complete किया था पिछले वीडियो में, अब हम लोग fiscal policy को पढ़ेंगे, मैंने यह इसलिए साथ पढ़ा रहा हूँ, ताकि यह connect रहे, आपके दिमाज में चीज़ फिक्स हो जाए, क्योंकि यह कुछ ऐसे chapters हैं, जो economy के, economy के backbone कह लिजिए, या economy की एक body कह लिजिए, वो इनी chapter से बनता है, तो आज हम लोग fiscal policy के topics पर discuss करेंगे, तो उमीद करता हूँ, monetary policy की तरही, fiscal policy यह मैं आपको अच्छे से समझा बाऊँ, so let's start the class now, सबसे पहली चीज, fiscal का मतलब क्या है, what is the meaning of fiscal, fiscal का मतलब होता है, the word fiscal has been derived from the word fisc, which means public treasury or government fund, मतलब एक fiscal word जो है, fisc से निकला है, जिसका मतलब होता है, सरकार का खजाना, public treasury या government fund, fiscal policy कि सीछ से जुड़ी वी है, fiscal policy जुड़ी वी है, revenue and expenditure policy of the government, सरकार की जो revenue and expenditure policy है, उससे हमारी fiscal policy जुड़ी वी है, ज़धा सरकार की जो खर्चे हैं और सरकार की जो आए है, उन दोनों से जुड़ी वी है fiscal policy, ठीक है, तो fiscal policy के objective क्या है, सबसे पहले अब इसको देख लेते हैं, what are the objectives of fiscal policy, fiscal policy के जो objective है, the first one is growth, economy में growth हो, this is the first objective of fiscal policy, economic growth, economic growth is the first objective of fiscal policy, second objective is equity and, equity and, overall development, overall development, overall development of all sectors of economy, of all sectors of economy, पहला दोगे economic growth, दूसरा equity, मतलब equality, जहां पर balance, regional development हो, जहां पर सारे economic sectors हैं, उनका बराबर रूप से development हो, तीसरा is employment, third is employment, चौथा जो है, that is export promotion, export promotion, ताकि economy से export ज्यादा से ज्यादा हम कर पाएं, fifth is labor growth, labor intensive growth, labor intensive growth मतलब भारत की economy में वैसे भी demographic dividend है, youth population काफी जादा है, तो labor intensive growth का main objective है कि हमारे हां पर जो employment है, वो generate हो, और जो labor class है, उसको सही समय पर सही काम मिल सके है, and the last important one is sustainability, sustainability मतलब effective utilization of resources, sustainability का मतलब कि resources का इस तरह से इस्तिमाल, कि वो present generation की needs को fulfill करे, without damaging the needs of future generation, so these all are the objectives of fiscal policy, यह सारे fiscal policy के main objectives है, I hope it is clear to everyone, what are the objectives of fiscal policy, next let's move to the types of fiscal policy, one is expansionary fiscal policy, another is contractionary fiscal policy, and third is fiscal neutral policy, तो देखो, expansionary fiscal policy कब अपनाई जाती है, जब economy में recession होता है, जब economy में recession होता है, तब expansionary fiscal policy अब अडॉप्ट के जाती है, जब economy में inflation होता है, जब economy में inflation होता है, तो contractionary fiscal policy अडॉप्ट करे जाती है, और जब economy में balance तरीके से, सरकार जब सब कुछ थी चल रहा होता है, तो एक neutral fiscal policy होती है, तो इसको समझते है, what is expansionary fiscal policy, and what is contractionary fiscal policy with example, मैं यहाँ पर एक बार एक डिवाइट कर जाता हूँ, यह मैंने लिखा, expansionary fiscal policy, यहाँ मैंने लिखा, neutral fiscal policy, neutral fiscal policy, so these are the two types, one is expansionary fiscal policy, another is neutral fiscal policy, expansionary fiscal policy में क्या होता है, गवर्मेंट का जो tax revenue है, वो कम होता है, और government के expenditure जादा होते हैं, गवर्मेंट के expenditure जादा होते हैं, और government का tax revenue कम होता है, यह contractionary लिख देते हैं, यहाँ पर यह neutral करात लिखा है, contractionary fiscal policy, वही contractionary fiscal policy में क्या होता है, गवर्मेंट का जो tax revenue होता है, वो government जादा रखती है, और government expenditure कम करती है, गवर्मेंट जो expenditure करती है, वो कम करती है, expansionary fiscal policy के समय यूज़ होती है, inflation के समय इस्तमाल, मतलब expansionary fiscal policy जब economy में slow down है, जब economy में slow down है, जब economy में आपको कुछ ऐसी activity करना है, जिससे employment बढ़े, जिससे economy में demand increase हो, तो यहाँ पर main objective होता है, demand को increase करना, यहाँ पर main objective होता है, demand को decrease करना, demand को decrease करना, ठीक है, तो और इंफलेशन जादा है, तो demand को decrease किया जाए, अब यहाँ पर example क्या हो सकते हैं, गवर्मेंट tax rate को increase कर दे, जितना कम tax होगा, उतना ही लोगों के पास पैसा जादा होगा, और जब लोगों के पास पैसा जादा होगा, तो ऑबयस्ति वो demand जादा करेंगे, और अपने आप economy deflation या recession से बहार निकलेगे तो government tax rate को decrease कर दे government expenditure बढ़ा दे government expenditure को increase कर दे जैसे ही government expenditure increase करेगी इससे employment opportunity create होगी और क्या होगा government अपने infrastructure development करे जित्ता ज़्यदा development government करेगी packages government announce करेगी उत्तर ज़्यदा employment होगा government subsidies बढ़ाते subsidies को increase कर दे welfare programs को बढ़ाते these all come under the expansionary fiscal policy यह सब expansionary fiscal policy में आते हैं contractionary fiscal policy में सारे उल्टे हो जाएगी तो inflation जादा है तो inflation को कम करने के लिए tax बढ़ातो ताकि लोग ज़्यादा tax पे करें और लोगों के पास खुद के पास पैसा कम रह जाए government के expenditure को कम कर दो क्योंकि already demand बहुत ज़्यदा है तो लोगों के पैसा बहुत है तो unnecessary employment opportunities create करने के ज़रुरत नहीं है infrastructure ने पैसा कम लगाई है ताकि लोगों को नौकिया कम मिले welfare program को कम start करिए subsidies कम कर दीजे these all are the contractionary fiscal policy और neutral fiscal policy में क्या होता है government के spending और taxation दोनों almost बराबर होता है जितना सरकार खर्चा कर रही है उतना ही taxation का amount भी ले रही है लोगों से that is fiscal neutral policy यह fiscal neutral policy तब होता है जब economy में थोड़ा बहुत inflation maintained रहता है so this is these are the tools of fiscal policy अब बात करेंगे कि fiscal policy में expenses के component कौन-कौन से है what are the components of expenses in fiscal policy तो सब से पहले तो हैं जो सरकार के expenses कहां-कहां पर maintenance जो सरकार salaries pay करती है जो सरकार expenditure करती है सरकार loan का payment करती वह वालो सरकार ने कहीं से loan लिया है उसका repayment कर रही है wasteful expenses कर रही है unnecessary सरकार जो है loan maffy कर रही है ठीक है या फिर aci schemes launch कर रहे जस्टो गेट दवोट bank को बढ़ाने के लिए या सरकार subsidies दे रही है थीज और दा components of expenses वहीं अगर मैं बात करो component of earning क्या है सरकार को पैसा कहां-कहां से मिलता है तो tax से मिलता है borrowing जो सरकार borrow करती है उससे मिलता है सरकार जो अपनी assets को बेचती है उससे जो पैसा मिलता है और जो profits जो सरकार के सरकारी उद्यम है पी एस्यूज है पब्लिक सेक्टर अने टेकिंग्स हैं उनसे जो सरकार को profit मिलता है इस आलग components of earning अब mobilization of financial resources का मतलब है कि हमें जो हमारे पास finance available है हमारे पास जो money available है उसका हमें किस तरह से इस्तमाल करना चाहिए यह सरकार को किस तरह से इस्तमाल करना चाहिए तो सरकार को सबसे पहले तो inequality को जितना हो सके minimize करे एक balance regional development करे equitable development करे equitably growth हो this is the main objective फिर national income को increase किया जाए national income कब increase होगी national income जब increase होगी जब आपकी overall country में production होगा जबकि overall country में exports बढ़ेंगे जबकि overall country की GDP improve होईगी उसके लाबा price stability and control of inflation price stable रहे बहुत ज़्यदा fluctuation in price जो होता है वो भी एक तरह का negative sign होता है आज कोई चीज 10 रुपए के कल वो पंदा रुपए की हो गई फिर वो परसों को चीज 8 रुपए की हो गई तो price is stable रहना चाहिए ताकि आपको यह पता रहे कि long run में इस चीज की average price इतनी है फिर inflation को control रखना है control of inflation मतलब अगर inflation creeping rate पे है अगर inflation creeping rate पे है या inflation targeting जो हमारी सरकार ने कर रखी है 4% plus minus 2% तो वहां तक बिल्कुल ठीक है फिर foreign exchange earning foreign exchange earning इसलिए important है जितने ज़्यदा आप export करोगे या जितना ज़्यदा आपकी country में investment बढ़ेगा जितना आप export करोगे जितना ज़्यदा foreign investment आपकी country में बढ़ेगा उतना ही आपकी economy grow करेगी उतना ही forex reserve बढ़ने से आपकी economy strengthen होगी export जितने ज़्यदा आप अपने बढ़ाओगे जितने ज़्यदा export आपके बढ़ेंगे उतनी ज़्यदा ही forex reserve आपकी economy में आ जाएगा so this is this is the this is the meaning of mobilization of financial resources clear होगे बात यहां तक चलिए next जो है that is employment generation employment generation हमें करना है जितना ज़्यदा हम जैसे employment बढ़ेगा saving बढ़ेगी saving बढ़ते ही investment बढ़ जाएगा और investment बढ़ते ही capital formation develop होगा फिर infrastructure बढ़ने से जितना आपके infrastructure strong होगा उतनी ही जादा उतनी ही जादा आपकी country में fast movement of goods and services and transfer of people होगा उसके साथ-साथ में बहतर infrastructure से आपकी export running बढ़ेगी foreign investment भी बढ़ सकता है and balance regional development is again very important कोई ऐसा नहीं हो कि आपको सिर्फ एक area develop हो रहा है बाकी area खतम है तो balance regional development again is the key to mobilization of financial resources ठीक है clear हो गया होगा उमीद करता हूँ आपको mobilization of financial resources आगे बात करेंगे next is fiscal stimulus fiscal stimulus जैसे देखो word से समझो fiscal stimulus fiscal stimulus मतलब जहां government अपनी spending बढ़ा दे जहां government अपने खर्चे बढ़ा दे और taxes को कम करते ताकि economy को boost किया जा सके this is fiscal stimulus जैसे अभी कोविट के दौरान भारत सरकार ने आत्म निर्भर भारत package लांज किया this is the fiscal stimulus national monetize pipeline लांज करी दाड़ fiscal stimulus ठीक है national infrastructure pipeline लांज करी that is fiscal stimulus the fiscal stimulus मतलब जहां सरकार के जहां सरकार की spending बढ़ जाए और जहां सरकार taxes की rates को कम करते that is called as fiscal stimulus मतलब expenditure जो government का है वो इतना ज्यादा हो जाए कि government जो है वो चाहती है वो चाहे यह चीज़ कि जितना ज्यादा जितना ज्यादा हम development करेंगे जितना ज्यादा हम strong way से आगे बढ़ेंगे उत्तर ज्यादा हमारी economy improve होगी clear हो गए यह चीज़ that is fiscal stimulus ठीक है next is next is what is fiscal consolidation fiscal consolidation क्या होता है इसको भी देख लेते हैं what is fiscal consolidation fiscal stimulus का एक और नाम जो बहुत important है that is that is pump priming or priming the pump ठीक है तो pump priming or prime or priming the pump is also called as fiscal stimulus यह मैं एक चीज़ लिख जेता हूं that is again important fiscal stimulus fiscal stimulus is also known as is also known as pump priming or priming the pump is also known as pump priming or priming the pump or priming the pump this is called as fiscal stimulus अब बात कर लेते हैं what is fiscal consolidation fiscal consolidation क्या होता है तो fiscal consolidation देखते हैं अब what is fiscal consolidation just opposite है नाम से भी समझ में आ रहा है कि fiscal consolidation क्या होगा fiscal consolidation का जो concept है वह सबसे पहले विजय केलकर कमिटी ने दिया था तो विजय केलकर कमिटी कमिटी विजय केलकर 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 committee ने यह recommendation दिया था fiscal consolidation का तो इन्हों ने क्या कहा fiscal consolidation में इनका क्या objective था इन्हों ने सबसे पहली बात कही कि revenue side में fiscal consolidate मतलब आपको कहीं ना कहीं अपने खर्चों को अपने खर्चों को limit करना है तो revenue side में उन्हें क्या कहा कि revenue side fiscal consolidation मतलब inflation economy में ज़्यादा है तो आपको inflation economy में ज़्यादा है मतलब demand ज़्यादा है तो revenue side पे क्या होगा कि आपको tax base एक तो increase करना चाहिए tax base को increase करिए improve tax collection improve tax collection tax collection को improve करिए tax stability के उपर focus करिए tax stability के उपर focus करिए expenditure side में आपको क्या करना है एक तो cut out cut out non-essential cut out non-essential and unproductive activity and unproductive activity दूसरा क्या करना है rationalize subsidy rationalize subsidies subsidies को rationalize करना है तीसरी चीज़ क्या करना है reduce time and cost over run reduce time and cost over run unnecessary के जो आपको जो आपके time and cost उसको predict करना है subsidies को rationalize करना है और non-essential और unproductive चीज़ों को खतम करना है ठीक है तो budget नाम का कोई भी शब्द हमारे सम्विधान में नहीं है हमारे सम्विधान में जो शब्द का इस्तमाल किया जाता है that is annual financial statement अगर आप बजट को देखेंगे तो हमारे यहाँ पर budget नाम की कोई चीज़ specified नहीं है constitution में constitution में अगरे सिर्फ एक टर्म दे रखा है annual financial statement और वो annual financial statement क्या है वो annual financial statement है article 112 में annual financial statement जो है वो कहां दे रखा है वो दे रखा है article 112 में article 112 में आपको यह शब्द मिल जाएगा clear होगा इक बार तो जो budget क्या होता है budget बताता है government का estimated revenue और expenditure budget क्या बताता है budget बताता है सरकार का estimated revenue and expenditure यह सरकार का estimated revenue and expenditure कितने होगे ठीक है तो budget जो है हर साल पेश किया जाता है ठीक है पहले ऐसा होता है railway budget जो था वो अलग से पेश होता था और general budget अलग से पेश होता था लेकिन दोनों को merge कर दिया गया budget हर साल अब एक फर्वरी को ही पेश कर दिया जाता है ठीक है और उसके अलावा budget में कोई भी plan या non plan expenditure से नहीं होता budget जो होता है वो होता है किसी भी plan या non plan नहीं revenue और capital के नाम से होता है अब बाकी जो चीज़े हैं consolidated fund of India क्या है public account of India क्या है contingency fund of India क्या यह सब आप जानते हैं charge expenditure और non charge expenditure भी आप जानते हैं उसके लब ग्रांट्स जो अलग-अलग तरीकेत की होती है that too you should you all know तो यह आपको सब quality में मिल जाएगा जब आप quality पढ़ेंगे तब आप अराम समझ जाएंगे कि types of grant कौन सी होती है that too is discussed in quality clear हो गई बात चलिए तो अब हम बात करेंगे अब हम बात करेंगे next topic पर अब objective of government budget जो government budget होता है उसके objectives क्या है what are the objectives of government budget उसको अब हम लोग discuss कर लिते हैं सबसे पहली सबसे पहला जो objective है सबसे पहला जो objective है government budget का वो क्या है that is the reallocation of resources your resources है उनका ठीक तरह से allocation what is the first point that is the reallocation of resources resources का सही तरीके सिस्थमांद help to distribute resources help to distribute resources help to distribute resources while considering the social and economic condition of a country the social and economic condition of a country the social and economic condition of a country क्या मतलब हुआ इसको इसको समझते हैं देखिए जब आप जब आप बजट बनाते हो तो सबसे पहला आप यह देखते हो कि हमारे पास इतना पैसा है में इसको allocate कैसे हैं करना है जिसाज मेरे पास 100 रुपए अब मैं 100 रुपए लेकि मार्केट में गया मुझे मालूम है कि मुझे 20 रुपए की कापी रेजिस्टर खरीदना है मुझे 50 रुपए का लच करना है उसके लावा में दस रुपए का कोई पैन खरीदना है उसके लावा में दस रुपए इसी से ज रुपए संधरी। को कम करना यह क्या है, Government aims to bring Government aims to bring Government aims to bring economic equality economic equality Government aims to bring economic equality by imposing tax on by imposing tax on by imposing tax on allied class on allied class and spending the and spending the collected money spending the collected money spending the collected money on welfare of poor on welfare of poor क्या हुआ ये रिड्यूजिंग इनिक्वालिटी इन इंकमेंड गवर्मेंट को हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए कि एकनॉमिक एक्वालिटी रहे आर्थिक समानता रहे और वह आर्थिक समानता कैसे है सकती है कि जो इन पर टैक्स लगाए जाए और उस टैक्स से जो इनकम कलेक्टो वह ओर वेलफेर आफ पूर के उपर टेपर मद्द सब उनको गरीबों के लिए योजना लाई जाए जैसे अन्तोदे अन्योजना या फिर मनरेगा या फिर उजवला इस तरह की पॉलिसी इसको सरकार को लॉँज करना चाहिए त्थी स्टी चीज़ क्या है प्रिंग एकोनुमिक स्टेबिलिटी को कैसे लाइज देखियं क्टे क्या से by avoiding business fluctuations, by avoiding business fluctuations, business fluctuations को avoid करके और, और, to bring, or to bring financial stability, or to bring financial stability, or to bring financial stability, or improve the, and raise the overall investment, raise the overall investment, raise the overall investment, and saving, तो देको economic stability कैसे आ सकती है, हमें business fluctuations को avoid करना है, financial stability को promote करना है, और, overall investment, or saving को promote करना है, हमारी economy में, this is how we can bring economic stability, जित्ता जदा हो चुके business fluctuations को कम करें, कई ऐसा नहीं हो कि आभी आपकी growth हो रही है, फिर depression आ रहा है, फिर growth फिर यह वाला काम नहीं होना चाहिए, एक stable रहना चाहिए, एक स्टेबल रहना चाहिए, एक स्टेबल रहना चाहिए, एक स्टेबल रहना चाहिए, और एकनोमी में ओवरल निवेश और जो saving यह बचत है, उसे हमें लगातार maintain रखना है, financial inclusion को promote करना है, clear हो गया, चौत्था क्या है, contribute in economic growth, contribute to economic growth, economic growth की तरफ हमें लगातार contribute करना चाहिए, how we can contribute through economic growth by improving, investment and saving in the economy, and saving in the economy, investment or saving को improve करके, उसके अलावा, prepare, focus on, focus on, optimum allocation of resources, optimum allocation of resources, and apart from that, and apart from that, and apart from that, and apart from that, invest in, invest in public sector to improve economy, to improve economy, investment or saving learning, जित्ती जदा बढ़ाएंगे, और जितने धंग से resources का allocation optimum तरीके से करेंगे, और जितना जदा investment public sector करेंगे, उतना economy improve होगी, ठीक है, fifth is, reduce regional difference, reduce regional differences, जितना जदा regional differences कम होगे, जितना जदा need to be addressed, need to be addressed, regional inequality need to be addressed by promoting, by promoting industrialization, industrialization, in underdeveloped economy, in underdeveloped regions, in underdeveloped regions, clear होगी यह बात, and last is, last is manage public enterprises, manage public enterprises, जित्ते भी हमारे by promoting social welfare of the people, by promoting social welfare of people, social welfare को हम जितना promote करें, उतना भेतर है, so these are the objectives of government budget, यह सारे government budget के major objectives है, clear, चलिए, अब बात शुरू करेंगे, सबसे पहले, what is revenue budget, revenue budget क्या होता है, revenue budget का simple सा मतलब है, सरकार की revenue receipt और सरकार के revenue expenditure, this is called as revenue budget, इसे हम revenue budget कहते हैं, पतलब जो government की revenue receipt है, और जो government के revenue expenditure है, उन्हें हम revenue budget कहते हैं, अब जो सरकार की revenue receipt है, सरकार की जो revenue receipts है, यह भी दो तरीके की हैं, सरकार की जो revenue receipt है, यह भी दो तरीके की हैं, कौन-कौन सी, पहली तो है आपकी tax revenue receipt, और दूसरी है non-tax revenue receipt, tax revenue receipt मतलब जो सरकार को tax से income होती है, जो income सरकार को tax से होती है, that is tax revenue receipts, उसमें दो तरह के taxes होते हैं, one is direct tax and another is indirect tax, direct tax मतलब वो tax जिसका burden individual को bear करना पड़ता है, that is income tax corporate tax, these are the example of direct taxes, indirect tax मतलब वो tax, जिनका जो expenditure है जिनका जो burden है, वो individuals को bear नहीं करना पड़ता, वो अपना burden किसी और पर shift कर सकते है, that is excise tax custom tax, GST, all are the example of indirect tax, खेरम tax पूरा हमारा एक chapter है, उसमें से और detail discuss करेंगे, non-tax revenue में कौन कौन से चीज़ें आती है non-tax revenue में वो सारी चीज़ें आती है, जैसे जो tax income के अलावा है जो tax income के अलावा है, tax income के अलावा का मतलब क्या हुआ tax income के अलावा का मतलब हुआ, कि जो dividend के फॉर्म में, profit के फॉर्म में या fees और fine के फॉर्म में government की income होती है, that is non-tax revenue, उसे हम non-tax revenue कहते हैं चलिए, तो अब एकिक करके इन सारे components को पढ़ लेते हैं, सबसे पहले देखते है tax revenue, अगर tax revenue की में बात करूँ, तो सरकार की जो सबसे इंकम होती है, वो कहां से होती है, borrowing and other liability जो सरकार borrow करती है, ठीक है अलग-अलग देशों से, IMF World Bank से, दूसरा है, GST से फिर दूसरे number पर सरकार की सबसे इंकम होती है that is, अगर मैं एक रुपे की बात रहो तो 18 पैसे around GST से आते है corporate tax से तीसरे number पर these are the rupee come from rupee goes to, सबसे पैसे जाता है states के साथ, जो सरकार states को अपना share देती है, taxes and duties में उसमें, फिर interest payment में around 18 पैसे का payment होता है, यहाँ पर आपकोई दो चीज़ां दिख रहे होंगे, इनमें पैबर बच्चे confused होजाते है, कि what is centrally sponsored scheme and another is central sector scheme, इन दोनों में difference क्या है central sector scheme जो होती है जब कि central sector scheme होती है central sector scheme, इसमें 100% contribution जो होता है 100% contribution जो होता है, वो केंदर सरकार के द्वारा होता है, वो center government के द्वारा होता है, वहीं जो आपकी central sponsored scheme होती है centrally sponsored scheme जो होती है उसमें क्या होता है, उसमें ratio होता है, जिसे 75% center government, 25% केंदर राज्य सरकार 60% center government, 40% राज्य सरकार, so this is the difference between central sector and centrally sponsored अब हम बात करेंगे non-tax revenue, non-tax revenue में revenue receipts non-tax revenue में revenue receipts होती है, उसमें उसकी हम बात करेंगे, तो देखिए non-tax revenue में सबसे पहले जो non-tax receipt होती, that is interest received interest received interest received माल लीजिए, भारत ने, इंडिया ने बांगला देश को loan दिया, इंडिया ने बांगला देश को loan दिया, 1000 करोड का अब बांगला देश इस पर interest पे कर रहा है, माल लीजिए 10 करोड, तो यह जो interest received हुआ है, यह सरकार की revenue receipt है, it is a revenue receipt of government, clear इसी के लबा माल लीजिए इससे भारत सरकार ने, भारत सरकार ने, माल लोग गोवा सरकार को 100 करोड रुपए दिये गोवा सरकार उस पे कोई interest पे कर रही है this is also called as interest received, जो मिल रहा है सरकार को this is revenue receipt, this is revenue receipt, non-tax revenue receipt लेकिन यह non-tax revenue receipt दूसरा income from income from peace, penalties and fines income from fees, penalty fine fees कैसे, आप UPSC की fees पे करते हो, तो उसकी जो fees पे करते हो, वो भी सरकार की एक non-tax revenue receipt है आपने red light cross कर दी red light cross कर दी, आपके ओपर penalty लगेगी, ठीक है आपने late fees के साथ पैसा जमा किया, आपके ओपर fine लग सकता है या कुछ और भी, तो fees, penalty of fine से जो income हो रही होती है that is revenue receipt of non-tax form, तीसरी चीज़ है, तीसरी चीज़ है, dividend income तीसरी है, dividend income माल लीज़े, भारत सरकार के किसी public sector undertaking ने dividend declare किया, और government की उसमें share holding है, तो जो dividend क्या होता है, पहले इसका समझायता हूं, मैं what is dividend जो भी listed company होती है listed company मतलब जो stock market में NSC या BSC में listed है National Stock Exchange या Bombay Stock Exchange में जो registered है उस company, वो company को मान लो किसी साल में profit हुआ इसे ये profit हुआ, एक हजार करोड का जरूरी नहीं है, यह हर साल किया जाए जरूरी नहीं है, हर साल किया जाए लेकिन जो अच्छी कमपनियां होती है एक हजार करोड का 10% profit मदब 100 करोड का जो profit है, वो मैं अपने shareholders में distribute करूँ जिन लोगों के पास मेरी companies के shares है, मैं उनमें ये 100 करोड रुपे distribute करूँ This is called as dividend तो ये क्यों करा जाता है, ताकि एक तो company, ये show हो रहा है कि company एक अच्छी company, stable company उसकी ranking improve होती है, उसके shareholders का confidence improve होता है उससे company के share की value बढ़ती है So this is the reason why companies are giving the dividend तो dividend income जो है सरकार की, अगर मान लिए सरकार के पास किसी company के 50 share है, 100 share है 500 share है, उन पे जो dividend सरकार को मिल रहा है, सरकार की जो income हो रही है That is called as dividend income उसे हम कहेंगे dividend income, clear होगी बात यहां तक, so this is तो यह हमारे, यह हमारे कुछ major है, इसके अलावा और क्या हो सकता है मान लिज़े foreign aid मिल रहे सरकार को मान लिज़े foreign aid मिल रहे foreign aid मिल रहे मतलब क्या हुआ जैसे मान लिज़े सरकार को किसी कोई grant receive हो गया, कोई grant receive फोग गया ग्राइंट रिषाइब तु दि ग गवर्मेंट ग्राइंट रिसीफ दि गवर्मेंट जैसा गवांजी यूएस ऑने चति को पॉविड भारत ने फैल रहे वैक्सिनेशन के लिए ग्रायंट दिया 12 साल बोड के लिए दे रहे हैं, अनुदान दे रहे हैं, so this is non-tax revenue receipt, तो यह ध्यान लखेगा, this is for short term, यह सारी चीज़े short term के लिए होती है, next आ जाओ, that is revenue expenditure, revenue expenditure में जो non-tax revenue expenditure, मतलब सरकार के short term खर्चे, सरकार के short term expenses है, these are non-tax revenue expenditure, अब यह कैसे हो सकते हैं, जैसे law and order expenses, law and order को maintain करने के लिए जो सरकार खर्चे कर रही है, that is revenue expenditure of non-tax, nature, law and order के लिए, उसके लावा सरकार subsidies दे रही है, सरकार माल लिए subsidies दे रही है, it is again a revenue expenditure, सरकार subsidies दे रही है, social assistance scheme, सरकार schemes चला रही है, disabled लोगों के लिए, बुड़े लोगों के लिए, बच्चे लोगों के लिए, this is revenue expenditure, उसके लावा और क्या हो सकता है, interest paid, इंट्रेस्ट पेड माली जब भारत ने यूएसे से लोन लिया है यूएसे से भारत ने लोन लिया है एक हजार करोड का अब भारत दस करोड का इंट्रेस्ट पे कर रही है उस पे इस रेवेन्यु एक्सपेंडिचर यह रेवेन्यु एक्सपेंडिचर हो जाएगा और क्या हो सकता है, mainly तो यही होते हैं, law and order, subsidy, social assistance scheme, interest, paid, these are, these are the major, these are the major expenditure, revenue expenditure of the government, clear, अब इसमें टर्म आता है, अब इसमें टर्म आता है, that is revenue deficit, एक टर्म आती है, that is called as revenue deficit, यह revenue deficit क्या है, revenue deficit का मतलब होता है, revenue expenditure, revenue expenditure, is difference between revenue expenditure and revenue receipt, difference between revenue expenditure and revenue receipt, अगर revenue expenditure जादा है revenue receipt से, तो यह revenue deficit होगा, वहीं अगर, वहीं अगर माल लीजिए, कि revenue receipt जादा है revenue expenditure से, तो इसे हम कहेंगे revenue surplus, किसी भी इकनौमी में अगर revenue deficit जादा है, तो यह चिंता का विशे हो सकता है, यह चिंता का विशे हो सकता है, next is what is effective revenue deficit, यह शब्ध भी आपको कई बार देखने को मिलेगा, कि what is effective revenue deficit, effective revenue revenue deficit का simple सा मतलब है जहां पर अगर आपका कोई revenue deficit हुआ लेकिन अगर वो future में if any revenue deficit या फिर if any revenue expenditure, if any revenue expenditure, create an asset, create an asset, in future, it is effective revenue deficit, it is effective revenue deficit, क्या है इसको समझाते हैं आपको, माल लीजिए सरकार ने आज कोई revenue expenditure किया, सरकार ने आज कोई revenue expenditure किया, girls के girls के लिए suppose करो, सरकार ने toilets construct करें और वहाँ पे सरकार free sanitary pad दे रही है, free sanitary pad दे रही है, girls के लिए सरकार ने toilets construct करें और वहाँ पे free sanitary pads दिये जा रहे है, अच्छी quality के, तो सरकार का यह है तो revenue expenditure, लेकिन future में जाके क्या हो रहा है, इससे open notification नहीं हो रहा है, इससे environment clean रह रहा है, इससे girls को protection security मिल रही है, so this is a effective revenue deficit, है तो खर्चा, लेकिन future में आपके लिए asset create कर रहा है, future में आपके लिए एक अच्छी चीज़ create कर रहा है, this is called as effective revenue deficit, उसे हम क्याते हैं effective revenue deficit, deficit, लेकिन अब जिसे मान दो सरकार loan mafia कर रही है, अब loan mafia सरकार कर रही है, तो इससे future में कुछ अच्छा नहीं हो रहा, इससे future में कोई asset create नहीं हो रहा, बलकि future में सरकार के उपर दवाब बढ़ रहा है, सरकार के debt बढ़ रहे है, so this is not called as effective revenue deficit, उसे हम effective revenue deficit नहीं कहीं है, चलिए, आगे बढ़ते है capital receipt, capital receipt दो तरह के की होती है, एक तो होती है debt receipt और एक होती है non-debt receipt, पहले आप भी समझे रहा है, capital receipt long term nature की होती है, यह long term nature की होती है, तो अब मैं आपको बताता हूँ, पैसा debt receipt और दूसरी non-debt receipt, debt receipt मतलब वो receipt जिसको आपको वापस करना है, जैसे मान लो borrowing from foreign country, borrowing from foreign country, भारत ने अमेरिका से 1000 करोड का loan लिया, this is borrowing from foreign country, यह हमें वापस चुकाना होगा, तो यह debt receipt है, है तो पैसा तो भारत के पास आया है, long term के लिए, लेकिन यह पैसा हमें वापस चुकाना है, this is debt receipt, non-debt receipt में क्या होगा, जैसे recovery of loan, भारत सरकार ने कोई loan दिया था, वो recover हो गया, भारत ने बांगलादेश वो 500 करोड का loan दिया, बांगलादेश ने वो पैसा पूरा का पूरा principle के form में चुका दिया, या sale of asset, sale of asset, भारत सरकार ने अपनी कोई उद्यम बेच दिया, अपनी कोई PSU बेच दि, उससे जो पैसा recover हुआ, that is capital receipt, उसे हम capital receipt कहेंगे, ठीक है, उसके अलवा और क्या हो सकता है, other receipt, non-date receipt में और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है non-date receipt में, जैसे मा लिजए भारत सरकार ने किसान, विकास, पात्र लांच किये, लोगों ने इसमें invest किया, भारत सरकार ने कोई long term bonds issue करे, long term bonds issue करे, लोगों ने इन पैसों, इन bonds को खरीदा, तो ये सारे आपके होते हैं, debt and non-debt receipt, capital expenditure में क्या क्या चीज़े जाएंगी, capital expenditure मतलब सरकार के long term expenditure, सरकार के जो long term expenditure है, that is capital expenditure, मतलब loan repayment, loan repayment, भारत सरकार को कोई loan repay करना है, अमेरिका को पूरा 1000 करोड का loan repay करना है, जो लिया था, loan given, भारत सरकार ने बांगला देश को loan दिया, 100 करोड का, 500 करोड का, पाँच साल के लिए, ये भी capital expenditure है, तीसरा, infrastructure में कोई पैसा लगाया, long term के लिए dam बनाया, railway station बनाया, airport बनाया, stadium बनाया, this is capital expenditure, और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है, सरकार के कोई भी asset creating infrastructure, asset creating expenditure, जिससे सरकार के लिए, सरकार के लिए कोई asset future में बन रही है, these are the capital expenditure, यहाँ पर ऐसा कोई term नहीं होता, जैसे capital deficit या capital receipt, ऐसा कोई term नहीं होता, what is the difference between capital expenditure, revenue expenditure, capital expenditure long term के लिए होता है, revenue expenditure short term के लिए होता है, capital expenditure, जितना country capital expenditure increase करती है, उतना ही development status achieve होता है, उतना ही employment generate होता है, उतना ही developed economy होती है, revenue expenditure एक day-to-day expenditure है, that does not enhance the value of existing asset, जैसे आप salary pay कर रहे हो आप अपनी employee की, that is revenue expenditure, ठीक है, capital expenditure में physical presence होती है, dam बना रहे हो, airport बना रहे हो, revenue expenditure में इस तरह ही कोई physical presence नहीं होती है, ठीक है, revenue expenditure जो है, सरकार के income statement में आते हैं, वही capital expenditure हमेशा asset के form में generate होता है, that is very good, जितना जदा आपकी economy में capital expenditure होगा, उतना बहतर आपकी economy होती है, अब यहाँ पर तीन शब्द बहुत important है, revenue deficit तो आप समझ चुक हो, जो next important term है, that is fiscal deficit, what is fiscal deficit, fiscal deficit मतलब क्या हुआ, total expenditure, total expenditure, minus total receipt, excluding borrowing, excluding borrowing, this is fiscal deficit, total expenditure मतलब capital expenditure, plus revenue expenditure, total receipt मतलब capital receipt, plus revenue receipt, ध्यान रखिए गर, receipt में borrowing को include नहीं किया जाएगा, अगर आप अमेरिका से कुछ पैसे ले रहे हो, तो वो इस receipt में include नहीं होते हैं, तो अगर आपकी economy में fiscal deficit है, आपकी expenditure जादा है, और receipt कम है, तो उसे हम fiscal deficit कहेंगे, उल्टा है, अगर उल्टा है, तो उसे हम fiscal surplus कहेंगे, किसी भी economy के लिए, अगर fiscal deficit है, तो बहुत चिंता की जरुरत नहीं है, चिंता की बात तब है, जब आप अपने fiscal deficit को ठीक नहीं कर पा रहे हो, अगर आप अपने fiscal deficit को ठीक कर पा रहे हो, तो किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं है, clear हो गई बात यहां तक, next एक और बहुत important शब्द कई बार आ जाता है, that is primary deficit, primary deficit का मतलब क्या है, primary deficit का मतलब है, fiscal deficit, minus fiscal deficit, minus interest payment, भारत सरकार को नहीं जब अपने fiscal deficits को देखा, तो उन्हें लगा है, हमारे fiscal deficit इतने ज़्यादा क्यों आ रहे हैं, तो मालुम पड़ा कि सबसे ज़्यादा आपका जो deficit आ रहा है, आपका जो expenditure है, वो interest के payment में, तो भारत सरकार ने कहा, ठीक है, let's count our fiscal deficit without calculating interest payment, उसे नाम दिया गया, primary deficit, next जो important term आती है, that is monetized deficit, monetized deficit का मतलब क्या है, fiscal deficit, fiscal deficit, that is financed by RBI, जिस fiscal deficit को RBI ठीक कर रहा हो, उसे हम क्याते हैं, monetized deficit, जिस fiscal deficit को RBI के द्वारा ठीक कर रहा जा रहा हो, उसे हम क्याते हैं, monetized deficit, तो यह हमारी आज की class थी, जिसमें हमने fiscal deficit, revenue deficit, expenditure, government budgeting, public finance का basic देखा, today we will discuss the most important chapter, that is tax, अभी तक हम लोग economy में, economy के basics को समझ चुके हैं, economic growth, economic development, GDP, national income, in concept को समझ चुके हैं, apart from that हमने inflation पढ़ा है, monetary policy पढ़ चुके हैं, fiscal policy पढ़ चुके हैं, जो अब बहुत important chapter है, that is taxation, बहुत important chapter है यह, और directly related है fiscal policy से, तो मुझे लगा कि direct link होगा, तो इसलिए उनको आपस में साथ पढ़ाया जाएं, तो tax क्या है, tax एक ऐसा माध्यम है, जिससे government लोगों से पैसा collect करके, public services के लिए incur करती है, और ऐसी बात नहीं है कि यह tax system अभी चाल हुआ है, ancient time से, पॉर्णाने काल से ही, जो tax था, वो एक major source of revenue था, उस समय राजा महरा जाओं के लिए, चाहिए वो land tax हो, चाहिए वो commodities पर tax हो, और फिर उस tax से, उस tax से, they will incur the expenditure, उस tax से वो सारे expenditures को incur करते थे, इसी तरह से, आज कि अगर present government की बात करें, तो present government भी अलग-अलग तरह से tax charge करती है, direct taxes, indirect taxes के माध्यम से, और लोगों से पैसा इखटा करके, public services के लिए incur करती है, तो अगर देखा जाए, तो total population का, जो भारत की total population है, उसका सिर्फ 5% जनता, उसकी सिर्फ 5% जनता, income tax return file करती है, और उस 5% जनता में से, 1% जनता, जो है, 1.15% population जो है, वो actually tax pay करती है, तो overall देखा जाए, 130 करोड का सिर्फ 1% tax pay किया जाता है, मतलब around 1.3% population is actually paying taxes, तो देखा जाए, तो tax base इंडिया का काफी कम है, और इस tax base को increase करने की ज़रूरत है, देखिए, भारत में समस्यां एक नहीं है, भारत में समस्यां काफी है, अगर आज हम suppose कर यह सरकार tax की rate बढ़ा देती है, tax lab में changes कर देती है, कि ज़्यादा population cover हो जाए, तो उससे फिर protest जनता करेगी, उससे वो सरकार को अपना term repeat करने का मौका नहीं मिलेगा, कोई सरकार उसके खिलाफ vote करेगी, लोग उसके खिलाफ vote करेंगे, opposition उसको एक हतियार बनाएगा, सरकार के उपर सीधा use करने के लिए, तो इंडिया में democracy में सबसे बड़ी issue यह है, और specifically Indian democracy की problem यह है, कि अगर आपर कोई reformative step लिया जाता है, तो वो reformative step actually में reformation ना लाके, यह एक protest के form में चालो हो जाता है, इसलिए सरकार के सामने challenge ही है, कि उन्हें tax base तो increase करना है, लेकिन rate of tax वो नहीं बढ़ा सकते, अब tax base को increase करने का सबसे बहतर तरीका बस यही है, कि जो population actually जिसको tax pay करना चाहिए, वो पूरा tax pay करें और सरकार के income बढ़ें, लेकिन उसके लिए tax compliance strong होने चाहिए, strict penalty measures होने चाहिए, finding होनी चाहिए कि कौन-कौन से लोग ऐसे जो tax bracket में आते हैं, but they are not paying the taxes, then we can identify कि हाँ यह population थी, so tax pay करना चाहिए, but they are not actually paying taxes, ठीक है, तो अब simple सी बात आती कि why do we pay taxes, मैं क्यों tax pay करूँ, मैं क्यों अपने income का कुछ percentage सरकार को दूँ, मैं क्यों दे रहा हूँ, इतनी महनत से कमा रहा हूँ पैसा, इतनी सारी classes ले रहा हूँ, इतना सारा इतरा सारी महनत कर रहा हूँ, तो भई अगर आप पैसा जमानी कराओगे, तो सरकार health system को कैसे बहतर करेगी, सरकार education system को कैसे बहतर करेगी, सरकार dam, road, airport कैसे बनाएगी, सरकार defense को कैसे strong करेगी, it is the only people's money through which government get the fund and they incur it for the development activities, that's why it is necessary to pay taxes, अब tax basically 3 तरीके के होते हैं, progressive tax, progressive tax, और proportional tax, progressive tax का मतलब है, जब-जब income increase हो, tax की rate increase हो, मतलब इस अगर मान लिजाए, यह व्यक्ति है, राहुल, अगर यह 1,00,000,000 रुपे कमा रहा है, तो tax का rate है 2%, इसकी income अगर देढ़ लाग हो जाती है, तो tax slab हो गया 2.5%, इसकी income अगर धाई लाग हो जाती है, तो tax slab हो गया 4%, तो similarly progressive tax मतलब income increase होने के साथ, tax rate increase होना, regressive tax का मतलब है, with increase in income, there is decrease in tax, regressive tax मतलब एक ऐसा tax system, जहां पर इस बात पर focus किया जाता है, कि कोई व्यक्ति अगर ज़्यादा महनत कर रहा है, ज़्यादा पैसा कमा रहा है, तो उसके उपर tax कम लगाया जाए, क्यों? क्योंकि otherwise फिर वो हताश हो जाएगा, वो कहीं न कहीं, हताश होके ही सोचेगा कि वहीं मैं इतना पैसा कमा हूँ, उसके उपर ज़्यादा पैसा टैक्स में पेकर ना है, तो तो रिग्रेसिव टैक्स का में आपजेक्टिव है, तो बूस्ट दा मॉराल आफ दोस पीपल वह अर्निंग मोर हार्ड वर्क टो अर्न मनी, वहीं प्रोग्रेसिव टैक्स का मोटे भी होता है, जो अमीर हैं, जिनके पास पैसा है, जादा है, वो टैक्स जादा पैकर है, और फिर उस जादा पैसे से, उस जादा पैसे से हम लोग गरीबों को ये पैसा दे सके हैं, तो इस इस दा में अब्जेक्टिव, 3rd is proportional tax, proportional tax का मतलब है income change, same tax always, income चाहे change हो जाए, चाहे same रहे, tax हमेशा same रहता है, according to income, the proportion of tax always remains the same, so these are the major three tax distribution system, कई के बार एक चौथा system भी लोग क्या जेता है, retrospective taxes, वो ही मैं आपको बता जाता हूँ, वो होता क्या है, retrospective tax का simple सा मतलब होता है, कि जहाँ पर पुरानी तारीक से, पुरानी तारीक से government taxes system को लगा है, that is called as retrospective, जैसे मान लीजे, आज सरकार ये बोल दे, कि 5% surcharge, 5% extra tax हम पेट्रोल पे लगा रहे हैं, और जो लागू होगा 1 January 2022 है, अब 1 January 2022 तो जा चुकी है, तो इसको हम कहेंगे retrospective taxation, retrospective taxation का क्या मतलब है, कि जहाँ पर, जहाँ पर सरकार ये बोल दे, कि हम जो tax लगा रहे हैं, वो back date से start कर रहे हैं, that is retrospective, जैर ये generally measure होता नहीं है, जो आपके tax system के measure होते हैं, तीन ही होते हैं, progressive income increase, tax rate increase, regressive income increase, tax rate decrease, proportional means same amount of tax, regardless of income, that is called as proportional taxation, ठीक है, चलिए, अब एक बहुत important concept, जो prelims में कई बार tax to GDP ratio, tax to GDP ratio क्या होता है, मतलब आपकी GDP का जो है, आपकी GDP में tax का कितना percentage है, that is tax to GDP ratio, तो the size of country's tax resources in relation to its GDP, the size of, the size of country's, the size of country's tax resources the size of country's tax resources in relation to its GDP, in relation to its GDP, this is called as tax to GDP ratio, अब high tax to GDP ratio क्या होगा, हाई-tax to GDP ratio, मतलब अगर आपकी country में tax का percentage जादा है, तो वो क्या होगा, financial position of country is good, मतलब आपकी country में GDP जो है, अगर आपकी GDP मान लीजे 100 है, अब उस 100 GDP में tax का contribution 60 है, 70 है, 50 है, that means आपकी country में tax से जो income होती है, उसका contribution जादा है GDP के भढ़ने में, यह एक अच्छा साइन है, that means financial position, financial position of the country is good, country की financial position काफी अच्छी है, दूसरा, tax, tax base is wide, tax base जो है वो काफी बड़ा है, wide है, तीसरी चीज़, it reduce government's dependence, it reduce government's dependence on borrowing, सरकार की जो borrowing पर dependence है, वो इससे कही न कहीं कम होती है, this is high tax to GDP ratio, वहीं अगर मैं बात करूं, low tax to GDP ratio, low tax to GDP ratio में क्या इंपर्टन है, it means put constrain, put constrain, on the government to spend, put constrain on the government to spend, and put pressure on government and put pressure on government and put pressure on government to meet its fiscal deficit target, to meet its fiscal deficit target, this is low tax to GDP ratio, इसे हम कहीं है, low tax to GDP ratio, मतलब जो सरकार के उपर constraint लगा दे, spending के उपर, और सरकार के उपर pressure लगा दे, create कर दे, उसको अपने fiscal deficit target meet करना है, that is low tax to GDP ratio, मतलब आपकी GDP में tax का contribution काफी कम है, and that's an alarming sign, मतलब सरकार को borrowing जादा करनी पड़ेगी, government need to borrow more, government need to borrow more, सरकार को borrowing जादा करनी पड़ेगी, ठीक है, और government का जो debt है, government का जो debt है, वो increase होगा, this is tax to GDP ratio, low tax to GDP ratio, अब 3-4 बहुत important terminologies हैं, उसके बारे में बहुत डिसक्स कर लेते हैं, what is the meaning of tax incidence, tax impact, tax shifting, tax base, सबसे पहले बात करेंगे tax incidence की, what is tax incidence, tax incidence, now what is tax incidence, it is the one who actually pay taxes, it is the one who actually pay the taxes, tax burden is on the person who is paying that, tax incidence का मतलब जो व्यक्ति actually में tax pay कर रहा है, that is tax incidence, next is tax impact, tax impact का क्या मतलब है, tax impact का मतलब इस the entity on whom tax is imposed, तो entity मतलब किसी organization company, it is the entity, it is the entity on whom tax is imposed, कोई entity हो सकती है, कोई corporate हो सकता है, पर पार्टनर्शिप फर्म हो सकती है, that is tax impact, ठीक है, third is tax shifting, third is tax shifting, tax shifting का मतलब क्या होता है, when the incidence of tax differ from the impact of tax, मतलब जो tax लगना चाहिए था वो अलग है, और जितना tax होना चाहिए था, वो अलग है, when the impact of tax, when the impact of tax, differ from the, differ from the, when the incidence of tax, sorry, when the incidence of tax, differ from the impact of tax, मतलब tax जो है, tax जो है, वो पे अक्चुली करना था आपको पचास जार रुपे, और जो, अक्चुली में tax पे किया, that is 30,000 या 20,000, that is tax shifting, बाकिया आपने tax इवेड करती हा, या अवोइड कर दिया, next is tax based, मैं आपको सम्झाओंगा भी, evasion और अवोइड का मतलब या, tax based, volume of goods or services, volume of goods and services, volume of goods and services on which tax is imposed, on which tax is imposed, this is called as tax base, इसे हम tax base क्याते हैं, these all are the important terminologies, अच्छा, एक दो terms जो बहुत important है, that is tax avoidance and tax evasion, ये दोनों terms क्या हैं, आपने सुनाओ गए दोनों terms के बार साथ use होते हैं, tax avoid करना, tax avoidance मतलब not paying the tax, sorry, not paying the taxes, not paying the tax, because you had done investment, you had done investment, tax evasion का मतलब, no evasion of tax, मतलब no paying of tax, आप tax ही पे नहीं कर रहे हैं, तो अब हम लोग बात करेंगे, एक बहुत important component की, that is GST, GST क्या है, सबसे पहले चीज़ तो GST क्यों लाया गया, GST इसलिए लाया गया, क्योंकि काफी सारे taxes, काफी सारे indirect taxes थे, जैसे excise, CS, excise duty, खेर excise duties तो अभी भी है, custom duty अभी भी है, VAT है, OCTROI है, local taxes है, entry tax है, luxury taxes है, ऐसे बहुत सारे sales tax है, ऐसे बहुत सारे taxes थे, तो उन सब को subsume करके, उन सब को merge करके, एक single tax बनाया, जो पूरी country में same रहेगा, that is GST, तो ये एक destination based tax है, on consumption of goods and services, जहाँ पर goods को purchase किया जाएका, destination, तो जैसे मान लीजिए, कि आज goods बने हैं, Tamil Nadu में, लेकिन sold हो अगर राजस्थान में हुए है, तो इसका main objective क्या था, इसका main objective था, कि पहले क्या होता था, tax on tax होता था, जैसका cascading effect है, जैसे मान लीजिए, एक manufacturer है, example से मैं को समझाँगो, तो आपको अच्छे समझ आ जाएगा, ये manufacturer है, इसने मान लो, shoes बना है, अब shoes बना के, इसने tax pay किया, किसको government को, फिर ये goods जो आए, ये आए wholesaler के पास, अब wholesaler भी इसके ऊपर, tax pay कर रहा है, फिर ये आया, retailer के पास, वो भी इस पर tax pay कर रहा है, फिर ये आया, customer के पास, वो भी इस पर tax pay कर रहा है, तो ये tax on, tax on, tax on, इसको रोप कर, इसको रोप कर, एक single tax बनाया गया, जिसमें customer, individually, इद्धिविजियली फाइनली गोड्स पर टाक्स पे कर रहा है और जो होलसेलर, मैनुफट्ट्टर रीटेलर ये जो टाक्स पे कर रहे ये अपने Input Tax Credit इस पर Retain कर सकते हैं, नहीं समझ भाया और सिंपल तरीके से समझाते हैं आपको, देखिए, भारत में GST से पहले, भारत में GST से पहले Tax Structure कैसे चलता था, भारत में GST से पहले Tax Structure ऐसे चलता था, कि सबसे पहले, सबसे पहले Manufacturer है, उसने Goods बना है, अब जब उसने Goods बन इसको Tax Pay करना पड़ेगा, ठीक है, उसने Tax Pay किये, अब वो Goods किसके पास है, वो Goods है Wholesaler के पास, Wholesaler भी Tax Pay कर रहा है, क्योंकि वो जो अपने जहां पर जो Goods बना इसको इस्तमाल कर रहा है, उस पर वो Tax Pay कर रहा है, फिर Retailer भी Tax Pay कर रहा है, और End Customer भी Tax Pay कर रहा है, तो इस Practice को रोकने के लिए, इस Practice को रोकने के लिए, क्या किया गया, कि भाई, जैसा अगर मान लीजिए, ये Manufacturer है, अगर Manufacturer ने कोई Goods बनाए, कोई Goods लिए, तो सबसे पहले उसने सरकार को Tax Pay किया, जब वो Wholesaler को Goods देगा, तो जितना पैसा उसने सरकार को Tax के फॉर्म में लिया है वो पैसा वो उस Price में लगा देगा, वो जैसे मान लीजिए, अगर उसने Shoes जो है, वो 800 रुपए के उसको प्रेट, उसको उसकी Cost आई, 200 रुपए उसने Tax सरकार को Pay किया, तो अब जब वो Retailer को बेचेगा, तो वो बेचेगा 1000 रुपए में, क्यों क्योंकि 200 रुपए के ज इसमें शामिल हो चुकी है, तो वो उसको include कर लेगा, फिर Wholesaler ने जो Tax Pay किया है, Manufacturer को, वो Cost वो Retailer में जोड लेगा, और उसका जितना पैसा उसने Tax के Form में दिया है, वो Retailer को shift कर देगा, ठीक है, फिर Retailer जो है, End Customer को वो पैसा, जो Tax उसने Pay किया है, उसको Pay करके, Final Cost उसकी इसमें लिखा हो होगा, Inclusive of All Taxes, इसका मतलब है कि इसमें सारे Tax शामिल कर लिये गए हैं, और जिन जिन लोगों ने Tax Pay किया, Manufacturer ने Tax Pay किया, तो उसने किस से वसूर लिया वापस से, Wholesaler से, क्योंकि उस प्राइस को, उस Tax को उसने उस प्राइस में शामिल कर लिया, Wholesaler ने जो प्राइस पर कस्टमर को बेचा है, उसमें, फाइनल प्राइस में उस अमाउंट को जोड लिया, और कस्टमर से पैसा ले लिया, So this is called as Input Tax Credit, इसको हम क्याता है, Input Tax Credit, तो इसी को, इसी को भैतर बनाने के लिए हमने GST लिया, ताकि जो Tax on Tax on Tax है, वो फाइनली खतम हो जाए, और फाइनल टेक्सेशन जो है, वो वहाँ पे हो जहाँ पे उस गुड्स का कंजंशन हो रहा है, तो अगर माले जो गुड्स जो है, चैन्नाई में बन रहे हैं, तो चैन्नाई में, चैन्नाई की किसी कंपनी हैं, माले जो MRF ने कोई गुड्स बनाए, उसका पैसा से Tax के पर में government को दे दिया अब चेननाई से वो goods जो हैं सारे wholesalers के पास चले गए तो MRF ने जो tax सरकार को pay किया है वो उसमें wholesalers से ले लिया wholesalers जो इंडिया में मालो हर state में 10 wholesalers हैं तो 10 wholesalers ने उन goods को लिया और उन्होंने retailers को बेच दिया retailers ने उन goods को customer को बेचा तो finally जो price at the end जैसे माल लिजे मैं हूं मैं MRF का टायर खरीद रहा हूं जैपूर में तो मैं उस price को पे करूंगा जो wholesaler retailer पे कर चुकिए है clear हो गई बात ठीक है तो इसका burden of tax जो है burden of tax जो है it is to be bond by the final consumer जिसमें सारे taxes को शामिल कर लिया गया तो विजय केलकर कमेटी ने 2004 में इसका recommend क्या था कि भाई GST को भारत में लाया जाए और 101 amendment से 101 amendment से 2016 में GST का existence हुआ इसी तरह से एक GST council भी बनाए गई ताकि एक regulatory body हो जो इस पूरे GST functioning को देख पाए और यह GST council कब बनी यह बनी 15 9 2016 को as per article 279 a of the Constitution और यह constitutional body है चलिए अब हम बात करेंगे कि GST के अंदर GST के अंदर कौन-कौन से act है तो सबसे पहले है Central GST Central GST का मतलब क्या है जिस जो taxes केंद सरकार लगाती है goods और services पे उसको हम कहते है Central GST means those goods and services जिस पर केंद सरकार tax लगाती है that is CGST IGST क्या है IGST है levy and collection of tax on interstate supply of goods and services और both by the central government जो interstate देखिए CGST में तो क्या है जिसे intrastate supply हो रहा है करनाटेका के अंदर supply हो रहा है उस पे भारत सरकार ने tax लगा इंटीग्रेटीड GST में क्या हुआ इंटीग्रेटीड GST में हुआ कि जब एक स्टेट से दूसरी स्टेट जब एक स्टेट से दूसरी स्टेट में गुड्स जा रहे हैं तो उस पर जो टैक्स लगता है that is IGST और जो और जो IGST होता है वह हम interstate पर लगाते हैं करनाटेका से महराश्टर पर गया तो उस पर IGST लगेगा ठीक है क्लियर हो गए यह बात तो CGST क्या है CGST मतलब जिन गुड्स पर जो इंट्रास्ट है मतलब सिर्फ करनाटेका में घूम रहे हैं या सिर्फ राजिस्थान में घूम रहे हैं उस पर जो टैक्स लगाया जाएग हो केंद्र सरकार ने लगाया इस CGST IGST जब गुड्स राजिस्तान से महरास्थ गए तो इस पर IGST लगता है फिर Union Territories मतलब उन उन गूट्स जो इंट्रा-ई-उ-T मतलब ढब डिल्ली में गूम रहे हैं या सिर्फ चंदीगड में गूम रहे हैं उनमें जो टैक्स लगा जाता है या इस UTGST, ठीक है, then apart from that, state GST क्या है, जो state government लगाती है, जो state government लगाती है, that is SGST, जो SGST is state government taxation system, अब अगर आपसे पुछा जाए कि GST की rates क्या है, तो currently GST की चार rates है, currently GST की rates है, वो चार है, that is 5%, 12%, 18% और 28%, तो 5% की चीज़ों पर जैसे शुगर है, spices, edible oil है, 12% computers है, monitors है, spectacles है, 18% soap, hair oil इन सब पर है, 28% white goods पर है, AC refrigerator, similarly services में 5% जैसे cab services पर है, ठीक है, 12% movie ticket पर है, 18% outdoor catering, theaters में है, 28% amusement park और इन सब पर है, तो यह current rates सल रही हैं, GST, GST कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं, जो अभी भी GST के पर वियू से बाहर है, कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं, जिन पर अभी भी GST नहीं लगता है, which are the following items are draws in which GST is not applicable, तो GST किस-किस पर नहीं लगता, जैसे petroleum है, crude oil है, high speed diesel है, motor spirit petrol है, natural gas है, ATF, aviation, turbine, fuel है, यह वो चीज़ें हैं, जिन पर GST अभी applicable नहीं है, ठीक है, उसके अलावा, और कौन से हैं, जैसे fresh vegetables हैं, fresh milk है, ठीक है, meat है, इस पर अभी तक GST नहीं लगता, electricity, जो है, उस पर भी अभी तक GST नहीं लगता, goods जो आप special economic zones में दे रहे हो, उन पर भी अभी GST नहीं लगता, so these are the things on which, which is out of GST, यह तो ही, मैं इसमें और लिख देता हूँ, कौन-कौन से चीज़ें out हैं GST के, fresh vegetables, fresh vegetables, fresh milk, fresh milk, meat, cereals, they are outside the purview of GST, यह outside the purview of GST है, ठीक है, समझने आ गया, एक बर वापस रिवीजन कर लेता है, यहां तक, सबसे पहले हमने आपको बताया, कि यह applicable हुआ है, 1 July 2017 से, यह destination based tax है, जो goods and services पे लगता है, इसका main objective है, जो cascading effect है, tax on tax on tax है, उसको रोका जाए, और final burden जो है, consumer pay करे, और जिन लोगोंने tax pay कर चुके है, जैसे manufacturer tax pay कर चुका है, wholesaler tax pay कर चुका है, retailer tax pay कर चुका है, वो इस पे अपना input tax credit ले ले, मतलब manufacturer ने tax pay किया, तो वो wholesaler से recover करेगा, wholesaler ने tax pay किया, तो वो retailer से recover करेगा, रिटेलर ने जो tax पे किया, वो end customer से recover कर देगा, ठीक है, विजय केलकर committee ने recommend किया था GST को, उसके अलावा हमारे GST में 4-5 acts है, सबसे पहले है CGST, जो taxes केंदर सरकार के द्वारा लगाया जाते हैं, in intrastate supply of goods and services, जैसे महराश्टर में goods float कर रहे हैं, करनाटका में, that is CGST, IGST लग होता है, उन goods पे, जो intra-UT घूम रहे हैं, लेकिन इसमें ध्यान रखेगा, without legislature, without legislature का मतलब है, जैसे dominant due है आपका, जैसे pondicherry है आपका, ये वो UTs है, जिनमें legislature, pondicherry में तो है, dominant due है अपका, अंदुमाने निक को बारे, लक्ष्वदीप है, यहाँ पर जो tax रखता, that is UT GST, फि अगर मान लीजे, states को कोई loss हो रहा है, states को कोई loss हो रहा है, GST, तो जब GST आया, तो state taxes सारे बंद हो गए, सारे नहीं, कुछ-कुछ बंद हो गए, तो states को से loss of revenue होने लगा, तो केंद सरकार ने बुला, कि 5 साल तक, 2017 से 2022 तक, जो भी आपको loss of revenue हो है, because of removing of taxes, we will compensate you, this is GST compensation to state act और लास्ट है, state GST act, यह हर राज्य के लिए और UT के लिए जिनमें state legislature है, दिल्ली, पॉंडिचरी और कश्मी, तो यह कौन से है, यह वो taxes है, जो राज्य सरकारे लगाती है, within the states, जो goods supply होते हैं, यसा entertainment tax है, वो है अलग tax, लेकिन वो state GST का part हो जाएगा, ठीक है, उसके अला जो राज्य सरकारे tax लगाती है, on the goods and services that are floating within the state, that is state GST, GST की rates 4 है, 5%, 12%, 18%, 28%, कौन-कौन से goods ऐसे हैं, जो GST से बाहर है, पेट्रोल, high-speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine, fuel, उसके अलावा, fresh vegetable, fresh milk, meat, cereals, यह GST council डिसाइड करेगी, कि इन में से किस-किस पे GST कित्ता लगाना है, किसको include करना है, क इसको exclude करना है, अब GST council में कौन-कौन होते हैं, सबसे पहले इसमें union finance minister, जो है, वो chair person है, उसके लावा इसमें एक vice chairman होते हैं, जिसको elect किया जाता है, union revenue secretary होते हैं, ठीक है, union minister of state, revenue finance member, finance, taxation, any other minister for each state member होते हैं, chairman, central board of excise and custom, ex-officio permanent invitees, these are the composition, क्या composition आप से को पूछेगा नहीं इतना detail composition कोई पूछता नहीं है, कि भी GST composition में, GST में कौन-कौन available है, ठीक है, clear होगे यह बात, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत है, चलिए, आगे बात करेंगे GST council के बारे, GST council के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, तो देखिए, सबसे पहले article 279, article 279 जो है, वो GST council के बारे में बात करता है, 279A, ठीक है, यह constitutional body है, it is a constitutional body, यह constitutional body है, ठीक है, appointment, president के order से हुआ है, इसका main काम क्या है, make recommendation, make recommendation, make recommendation to union and state government, to union and state government, to union and state government, on issues related to GST, on issues related to GST, GST से जुड़े बें जो मुद्धे हैं, उन पर अपनी recommendation देना, ठीक है, उसके लावा और क्या है, all important decision, it takes all important decisions, it takes all important decisions, किन कौन से decisions, related to tax rates, related to tax rate, tax rate, tax exemption, tax rate, tax exemption, due date of forms, due date of forms, tax laws, tax laws, and tax deadline, एंड टेक्स डेडलाइन यह सारे रिकमेंडेशन जीस्टी काउंसल के हैं डिसीजन जो यह लोग लेते हैं डिसीजन जो इनके द्वारा लिया जाता है वह लिया जाता है थ्री फोर्थ मेंबर मेजॉरिटी ओफ ट्री फोर्थ मेंबर मेजॉरिटी ओफ ट्री फोर्थ मेंबर के द्वारा डिसीजन लिया जाता है क्लियर हो गई बात जहां तक कोरम क्या है इसके अलावा रिप्रेजेंटेटिव मैं आपको बता ही चुका हूँ ठीक कौन कौन से हैं अच्छा एक बात ध्यान रखेगा जो यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव जो केंद्र सरकार के रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके पास उनका वोटिंग शेर वन थर्ड है कि के यूनियन के जो रिप्रेजेंटेटेवत हैं उनका जो वोटेंग शेर है उनका है 2 3rd, 2 3rd voting share, यह ध्यान रखिएगा, 2 3rd voting share, clear होगा यह बात, चलिए, अब बात करेंगे, अब बात करेंगे हम लोग, 1 second, पहले GST के advantages देख लेते हैं, What are the advantages of GST, GST के advantages के हैं, सबसे पहले तो it remove the cascading effect, cascading effect of taxes को हटा दिया, free flow of input tax credit, wholesaler, manufacturer, wholesaler, retailer, retailer से, अराम से जो tax उसने पे किया है, वो ले सकता है, पूरी country में common market है, goods चाए कोई भी हो, AC अगर करनाटका में होगा, तो उस पर भी 28% है, AC चाए तमिल नाडू में को तो भी 28% है, इससे overall business efficiency improve होती हुए कि standard tax rate है, तो आपको पता है कितना tax income सरकार को मिलेगी, और कितना tax आपको actually pay करना है, ठीक है, next है, इससे international market में भी आपका एक standard बनता है, क्योंकि जब उनको पता लगा कि भाई, पूरे भारत में, इस standard rate है, तो they also, whatever, whenever they want to do investment, they knew this thing कि इतना investment भारत में करना है और इतने tax we need to pay, tax base इससे increase होगा, क्योंकि लोग टाइक्स रेट है, जो essential goods है, उन पे taxes काफी कम है, उन पे taxes काफी कम है, और वहीं अगर मैं बात करूँ कि जो non-essential या white goods है, उन पे comparatively tax rates ज्यादा है, ठीक है, वहीं अगर मैं बात करूँ कि equal distribution of taxes ने manufacturing of goods and services, चाहा, goods and services और tax rates same रखा गया है, इससे भारत की growth और GDP बढ़ेगी, क्योंकि जब लोग tax pay करेंगे, जब लोग पता है कि tax base इतना ही है and we need to pay the taxes, जब लोग tax pay करना शुरू कर देंगे, तो इससे इंडिया की growth rate बढ़ेगी, So these are the merits of GST, चलिए, एक बार अब बात कर लेते हैं, National Anti-Profiteering Authority under GST, GST के अंडर एक authority आती है, that is National Anti-Profiteering Authority, ठीक है, यह भी 2017 में बनी, इसने ये बात कही कि अगर मान लीजे सरकार के द्वारा, सरकार के द्वारा कोई tax को कम किया जा रहा है, और इसका benefit, इसका benefit manufacturers को मिल रहा है, of input tax rate का, तो यह जो reduction in tax rate है, इसकी वज़ासे जो goods की prices हैं, वो कम अगर हो रही हैं, तो वो consumer को देनी पड़ी, जैसे मान लीजे एक सरकार ने tax कम कर दिया, सरक पहले मान लो जूते हो पर tax लगता था, for example, 12%, अब सरकार ने इसको 5% पर कर दिया, अब 5% पर अगर शूस को कर दिया, तो obvious सी बात है, कि manufacturer को tax कम पे करना पड़ रहा है, wholesaler को कम पे करना पड़ रहा है, retailer को कम पे करना पड़ रहा है, तो आप final consumer क को भी कम price पर जूते को पेचोगे, अगर आप ऐसा नहीं करते, अगर आप ऐसा नहीं करते, और ये प्रॉफ, आप unfair profit charge करते हो by charging high prices, तो क्या होगा, तो उससे क्या होगा, आपके पर penalty लगेगी, अगर तब भी आप नहीं माने, तो आपका registration cancel हो जाएगा, that is NAPA, National Anti-Profiteering Authority under G GST, फिर एक Tribunal बनाया गया, GST Appellate Tribunal, इसका objective क्या था, पहली बात ये बनाया गया, कहां पर नई दिल्ली में, इसका composition, इसको preside कौल करेंगे, इसको preside करेंगे GST Appellate Tribunal के President, इसमें एक technical member होगा, जो केंद्र सरकार्स होगा, और एक technical member राज्य सरकार्स होगा, अगर मान Central States के बीच में, Central States के बीच में किसी भी तरह का dispute होता है, tax को लेकर, GST को लेकर, तो सीधा मामला GST Appellate Tribunal में जाएगा, वही अगर मान दीजे किसी consumer को case file करना है, तो पहले वो GST Tribunal में जाएगा, वहां से अगर वो खुश नहीं है, तो फिर वो GST Appellate Tribunal में जाएगा, तो य बहुत ही important चीज हो गई, केंदर और राज्यों में अगर यह चीज हो जाती है, तो सबसे पहले उसको Appellate Tribunal में लेओ, सबसे पहले उसको Appellate Tribunal में लेओ, क्योंकि यह बहुत important है, केंदर और राज्यों के बीच में dispute जो है, वो फटा-फट से सेटल होना चाहिए, वही अग कोई कंपनी या केंदर के बीच में किसी तरह का dispute है, तो पहले वो GST Tribunal में जाएगा, वहां से अगर आप खुश नहीं हो, तो फिर आप जाओगे, या पील आपको करनी है, तब GST Appellate Tribunal में जा सकते हैं, क्लियर हो गई बात यहां तक, चलिए, next बात करेंगे, next बात करेंग वो एक और चीज़ देख लेते हैं, that is again very important, let's discuss that also, ठीक है, GSTN Network, इस पर भी तक question कहा है, इतने बने नहीं है, लेकिन future में इस पर question बनने के chances है, future में इस पर question बनने के chances बिलकुल है, ठीक है, तो बात देख लेते हैं, what is GSTN Network, it is a non-profit government organization, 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 which will manage, which manage, which manage entire, which manage entire IT system, IT system of GST portal. जो भी GST का IT system है, वो GSTN के द्वारा manage किया जाता है, 100% shares, 100% shares are owned by center and state government, are owned by center and state government, इसका में जाता है, to establish, to establish, to establish a uniform interface, a uniform interface to establish a uniform interface for the tax payers for the tax payers and also create and also create a common and shared a common and shared IT infrastructure IT infrastructure between center and states between center and states ठीक है इसका में देखिए एक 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 नॉन गवर्न नॉन प्रॉफिट गवर्नमेंटल और्राइजेशन है जिसका काम है कि एंटायर IT सिस्टेम जो जी एस्टी का एंटायर IT सिस्टेम उसको मैनेज करना 100% shares किसके दौरा owned है केंद सरकार और राज्य सरकार के दौरा इसका मेन अबजेक्टिव है कि एक युनिफर्म इंटरफेस स्टाबिश किया जाए टैक्सपेर्स के लिए और एक shared IT infrastructure सेटप किया जाए ताकि एक transparency रहे ये पता चलता रहे कि किस-किस ने किस-किस ने टैक्स पे कर दिया है किस-किस कितना revenue center से state को मिल चुका है तो ये क्या-क्या handle करेगा इट विल handle invoices invoices plus various returns जित्ते लोगों ने returns file किये है invoices plus various returns plus registration registration plus payment and refund plus payment and refund ये सारी चीजें GSTIN GSTN network के द्वारा handle की जाएगे ठीक है अस्यू आल नो external sector is very important not only in terms of export growth or not only in terms of forex reserve but it also enhances the image of a country that how they are how much they are contributing to the whole world by supplying their goods by supplying their services or by supplying their technological aspects also तो external sector क्योंकि देखिए वर्ल लेवल पे उस country का यूएस का सबस्दा रस्पेक्ट क्यों है वर्ल लेवल पे इसलिए रस्पेक्ट है क्योंकि सिर्फ इसलिए नहीं कि अपनी domestic economy की needs को फुल्फिल कर देता है इसलिए क्योंकि उसका जो international market में presence है वो बहुत जाद है चायना कि क्यों respective world level पे because उसका international जो segment है international trade है उसकी presence हो felt करवा देता है तो इसी तरह से भारत का भी external sector जो है उसके बारे में आज हम बात करेंगे इस अगें very important क्योंकि काफी सारे सवाल जो है external sector पूछे जाते है FDI क्या होता है FII क्या होता है current account क्या है capital account क्या है फिर special drawing rights में general facilities specific facility यह सब से क्या होती है we all discuss today in today's class तो सबसे पहले हम class को start करेंगे Bretton Woods Conference Bretton Woods Conference क्यों बनाया गया उसके पीचे क्या reasons थे why this Bretton Woods Conference was made हुआ ये था कि 1944 1944 में जब सेकंड वल्ड वर अल्मुस्ट खतम होने के उस पर था खतम 1945 में हुआ लेकिन आफ्टर देथ आफ हिटलर हिटलर की जब टेथ हो गई तो तीन बड़े लीडेर्स थे अमेरिका, यूएस और बृतेन इन तीनों के जो लीडेर्स थे ये तीनों साथ बैठे ठीकर दूस्वेल्ड चर्चिल स्टैलिन ये साथ बैठे इन्होंने सोचा कि यार वर्ड लेवल पे अगर इस तरह का वार कभी और होता है इन्होंने सोचा कि अगर को कुछ ऐसा हो तो एक लिस देर मस्ट वी सम बॉड़ी जहां कोई ऐसे इंटरनेशनल और्मेजेशन होनी चाहिए ब fact power कंट्री है ऊसको रिकावय और सर वार नहीं सिर्फ कंट्रीज जो होते है वर से परिशान नहीं होती कंट्रीज के इंपोर्ट- ऒश्पॉर्ट में प्राबलम कंट्रीजACT के ट्रेड आंफेवरेबल होनी की वजह से यह कंट्रीज के व्ररेड़ CriliD होती है FDI कम होने से यह इन सब तीसों के वे से बैलंस आफ पेमेंट की प्रॉब्लम भी आती है तो वी नीड तो प्रोवाइट अ काइंड आफ हेल्प तो इसी के लिए इसी के लिए इसी के लिए ब्रेटन वुट कॉंफरेंस हुई नियू हैंप शायर अमेरिका में यूस में यह भी एक वांफरेंस हुई और इसमें दो और डॉनाइजेशन का बर्थ हुआ हुआ वो दो और दो और अमेजाशन का चॉंफ है एक टो थी हमारा व्ल्ट पैक वन इस वैल्ड बैंक तो आनादर इस अनादर इस IMF World Bank and IMF का birth होता है World Bank और IMF का birth होता अब World Bank और IMF के role specific क्या थे IMF का जो main objective था IMF का जो main objective था वो था balance of payment की जो problem होती है countries उसको ठीक करता अभी balance of payment क्या होता है यह आगया आएगा अभी आपसे समझेए कि IMF का काम था जो balance of payment की problem होती है उसको ठीक करना इन दोनों organization के objective अगर बात करें तो क्या थे common objective कि एक तो monetary cooperation पूरे world में monetary cooperation रहे कोई country specific क्या जिनको पुछ problem हो रही है उनको financial stability प्रोवाइड करना है international trade को facilitate करना है कोई भी ऐसी practice ना हो जिससे international trade hamper हो कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिसे international trade के लिए adverse हो फिर employment को promote करना है economic growth enhance करना है और overall world में hunger, poverty, malnutrition को कम करना है अगर हम specifically बात करें कि इन दोनों twins जिसमेना को बताया है IMF और world bank इन दोनों का set up गवा अब IMF जो है वो तो balance of payment के जो problem होता है उसको देखता है और world bank का main का में काम होता है restructure करना restructure करना economy को that is the main objective of world bank world bank के खुक्य पांच institute है मतब world bank जो है पांच institute से मिलके बनता है और वेरी फर्स्ट वन इस इंटरनाशनल बैंक पर रिकंस्ट्ट्शन इंड डवलप्मेंट का जो में अब्जेक्टिव इसका में का मतले लोन प्रोवाइड करना पर रिकंस्रॉक्ट्ट्शन डवलप्मेंट करना है सुदान में बहतर काम करवाना है माल लिजए सुदान पे बंबारी हो गई सुदान जो है वहां पे overall problem generate होती है तो how we can help them how we can help the Sudan this is how we can help them तो यह major काम होता है International Bank for Reconstruction का कि हम जो war driven country है यह ऐसी countries है जिनको बहुत ज़ादा नुकसान पहुचा है because of this whole war and all that issue उनको हम recover करवा पाए second is International Development Association IDA का main काम है और India member है IBRD का यह ध्यान रखी गा India is a member next is IDA, International Development Association International Development Association का main काम है कि loan provide करना उन countries को बहुत गरीब है जो बहुत poor countries है उनको loan provide करना या तो without interest या बहुत ही minimum interest पे loan provide करना वैसे generally loan जो provide किया जाता है वो zero interest पे किया जाता है to the most poorer countries like Sudan है, Yemen है, इस तरह के India is का भी member है यह दोनों मिलकर यह दोनों मिलकर World Bank बनाते है यह दोनों मिलकर World Bank बनाते है तीसरा है International Finance Corporation International Finance Corporation का main objective क्या है to provide loans to the private companies of lower developing economies जैसे lower development countries है जो यह least developed countries है उनकी जो private organization है private sectors है उनको investment प्रोवाइड करना उनको loan प्रोवाइड करना उन्हें advice करना उन्हें asset management के बारे में teachings देना this is the role of IFC जैसे माल लीज़े Sudan में कोई company है Sudan में कोई private company है अब Sudan के इस private company को कोई advice चाहिए ठीक है regarding to how to manage the finance regarding asset reconstruction asset restructuring apart from that advisory चाहिए investment limit investment enhancement के लिए उसे कुछ चाहिए तो they can take the help of World Bank and World Bank help them India इसका भी member then multilateral guarantee agency NIGA इसका main objective है to provide the insurance and credit risk जैसे मान लीजे कि कोई political risk हो गया जैसे अभी अमेरिका और Ukraine का Russia और Ukraine का war हुआ अब Russia और Ukraine के work वैसे political risk हो गया बहुत जदा goods जो थे जो रश्या जाने थे या Ukraine जाने थे उनकी वैसे वो काफी risk में आगे insurance cover नहीं था उनके लिए apart from that लोगों को political risk की वज़े से पूरी Ukraine की economic खतरा हो गया so this is all that is covered under this MIGA MIGA जो है India is also the member of MIGA then is international center for settlement of investment dispute investment जैसे माल लीजे Brazil ने Germany में कुछ investment किया अब उस चीज को लेकर dispute हो गया Brazil और Germany में अब उस चीज का settlement अगर करना है it is generally go for settlement of investment dispute लेकिन India is का member नहीं उसका reason यह है कि WTO आने के बाद इस particular body का कोई बहुत जोड़ा महत्पूर नहीं रहे है that's why India is not the member of this तो यह पांच जो है यह पांच जो है उसमें से यह उपर के दो मैंना भी आपको बताए IBRD और IDA they are called as World Bank और बाकी के जो यह तीन है बाकी के जो तीन है they are the World Bank Groups इन्हां World Bank Group करते है so this is about the World Bank and IFS now let's talk about external sector of India India के external sector में कौन-कौन से चीज़ां आती है export, import, foreign investment, external debt, current account, capital account, balance of debt all are the components of external debt यह आपके यह जो diagram है यह आपके लिए बहुत important है external trades में यह सारी चीज़ां आती है foreign exchange reserve के अगर बात करें कि RBI के foreign exchange reserve में कौन-कौन से चीज़ां आती है gold आता है, currency आती है, foreign currency special drawing rights आता है, यह क्या होता है मैं भी आपको समझाओंगा reserve trench उसमें आता है यह भी समझेंगे reserve trench क्या होता है इंडिया के foreign trade में क्या क्या चीज़ां आती है export, import, balance of payment में current account, capital account, reserve account, balance इसको भी समझेंगे यह क्या होता है और apart from that और भी बहुत सारी चीज़े है जो इस chapter में हम पढ़ने जा रहे सबसे पहले हम बात करेंगे forex reserve, आपसे prelims में सीधा-सीधा question पूछ जा सकता है, कि जो RBI का forex reserve होता है, उस वो क्या है, तो total foreign currencies of different country and economy possessed at a point of time it is called as foreign currency assets reserve, जितनी total foreign currency, कोई एक देश hold करता है at a point of time we called it foreign currency, assets or reserve, ठीक है, अब इस forex reserve में से currencies नहीं नहीं, gold भी आता है, special drawing rights भी आते हैं, और reserve trench भी आता है, ठीक है यह क्या होता है reserve trench, go SDR इसको बस आम मैं next वही बताने जा रहा हूँ forex reserve upper limit अब तो बीच, economic and managed foreign currency in normal times if needed पतल जिस अगर बाहन लीजे भारत का forex reserve 100 रुपे है, तो 100 रुपे तक का credit भारत पूरी दुनिया भर से ले सकता है, loan पूरी दुनिया से ले सकता है this is called as forex reserve, up to a limit upper limit, maximum limit which economy can manage foreign currency that is called as forex reserve अब हम समझते है reserve trench क्या होता है इसको पहले समझते है देखिए, दो तरह की facilities होती है दो तरह की facilities होती है first is general facility general facility second is specific facility second is specific facility general facility में कौन-कौन सी चीज़ें आती है general facility में दो चीज़ें आती है एक तो आता है trench, reserve facility reserve facility reserve facility और दूसरी आती है credit facility दूसरी आती है credit facility अब हमें बहुत ध्यान से चीज़ समझनी है होता क्या है जो भी, जो भी देश IMF का member बनना चाता है जो भी country IMF का member बनना चाती है उसके लिए दो conditions है उसके लिए दो condition है पहली condition तो ये है कि उसे world bank का member होना जरूरी है उसे world bank का member होना जरूरी है और उसे अपनी currency उसे कुछ quota कुछ quota जो है वो IMF में जमा करवाना होता है अब ये quota का मतलब क्या हुआ quota का मतलब हुआ कि अगर वो IMF का member है तो पहली condition तो ये होगई कि उसको world bank का member होना जरूरी है दूसरी condition ये होगई कि उसको अपना कुछ मना कुछ पैसा जो है वो quota form में IMF में जमा करवाना पड़ता है अब ये quota हर country के लिए अलग-अलग है हर country के लिए जो ये quota है ये quota किस basis पे होता है ये देखे जैसे आपकी GDP कितनी है उसका 50% weightage है आपकी economy कितनी open है मतलब कितना export, import आपकी economy से हो रहा है उसका 30% है economic variability, कितनी आपकी country economy stable है कितना आपकी economy में fluctuations नहीं है उसका 15% और international reserves आप कितना hold करके रखे हो इसका 5% इस basis पे ये quota decide होता है obviously America का quota सबसे जादा है क्योंकि उसके ये चारो parameter में वो topmost है ऐसे भारत का quota है, ऐसे ही Sudan का quota है अगर YMF का member है तो ऐसे Yemen का quota है, ऐसे Iran, Iraq का quota है हर country का ये quota होता है अब उस quota को हर country को अपने इन चार parameters के हिसाब से कुछ पैसा IMF में रखवाना पड़ता है अब जब IMF में आप ये पैसा रखवाते हो तो IMF आपको कुछ facility देता है हम ये बोलेंगे, countries बोलेंगी ये अगर हम IMF में पैसा रखवाते हैं तो हमें कुछ तो फायदा भी होना चाहिए नहीं क्यों क्यों रखवा है IMF में पैसा तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस quota में कि जो quota आप जबा करवाते हो इस quota में 50% of amount 50% of amount amount आप अपनी 20 में डिपॉजिट कर वाश कर ओउप वो आप गोल्ड में या अदर फॉरंड करन्सी में डिपॉजिट करवा सको मतलब अगर आज भारत को मान लेजिए IMF में हंडर्ड करोड रखवाना है तो 50% वह अपनी domestic currency में रुपया में रखवा सकती है and rest 50% वो gold या foreign reserve जो भी currency उसके पास है उसमें रखवा सकती है तो this is how we can deposit the mountain quota अब बात यह आ जाती है कि बही reserve facility क्या है और credit facility क्या है reserve facility का मतलब है अगर माल लीजिए भारत के balance of payment में कुछ problem आ जाती है भारत का balance of payment negative हो जाता है या भारत के balance of payment में बहुत issues आ जाते हैं कि वह manage नहीं हो पार है इंडियन economy manage नहीं हो पारी इंडियन economy collapse कर रही है तो जितना पैसा हमने imf में reserve के form में रखवाया है जितना पैसा हमने imf में reserve के form में रखवाया है वह 100 परसेंट वह amount जो है वह हमें मिल जाएगा in foreign currency in dollar जैसे हमने मान लीजिए 100 करोड रुपए imf में रखवाया उसमें 50 परसेंट तो हमारी 100 करोड रुपीज as a balance of payment की problem को ठीक करने के लिए चाहिए तो वह मुझे 100 करोड रुपीज पूरा का पूरा डॉलर में मिल सकते हैं पहला फाइदा तो यह दूसरा आप बोलोगे जब 100 करोड जमा करें रहेंगे अंडर क्रेड़ फैसलिटी या पूस्वाट एक्स्ट्र ट्रेड़ फैसलिटी के फॉर्म मिलते हैं अब ठीक कर लिए एक बात इस इसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके रिजर्व जो आपका रिजर्व है उसके आपने 25 परसेंट ही यूज किया है मान लिजे कि आपका रिजर्व 100 करोड का है और आपने सिर्फ 25 करोड ही उसका यूज किया है एट इस पॉल्ड ट्रेंचय यह प्रीलिमस में एक्जाइम में पूछा गया था अगर आपने छिठेंट ही से एक बात इसे सिर्फ 25 परसेंट ही इस्तमाल किया है यह पूछा जा सकता है कभी भी एक्जाइम में वह सीफ ट्रेंच अगर आपने अपने आपने harmful 25 पर्सेंट स्थमाल किया इस लिली पर जी उसके प्रावलों ठीक नहीं हो रही तो अंडर स्पेसिम्विक फैसिलिटी इस आपको गाइड करेगा I.M.F. आपको गाइड करेगा how to restructure your income क्योंकि अब आपकी एकनौमी में structuring की problem ही अब आपकी एकनौमी basics की ही problem foundation level पे ही challenge जैसे भारत के case में हुआ था 1990 में जब हमारा इतना कम हो गया था कि हमारे पास सिर्फ तीन हफ्ता का पैसा बचा था हमारे यहां बारेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस होगी तब आई-म-फ ने हमें बोला था गाइड किया था कि आपकी इकनॉमी को रिस्ट्रक्चर कीजिए आपकी इकनॉमी में फाउंडेशनल चैलेंज होत यहां तक आपको छीज है वर ग्युक्त अब इसी में एक और कॉम्वनेंट आता है यहीं इनडिया यह र्यूएस और यह औस चैलेशनलождिया माल लीजिए कि इंडिया ने ट्रेड किया यूएस के साथ इंडिया ने कुछ गुड्स मंगवाए यूएस से यूएस से कुछ गुड्स इंडिया आगे अब इंडिया को उसका पेमेंट करना है पॉर एग्जैम्पल हंड्रेड अब भारत को पेमेंट करना है 100 अब भारत यह बोलेगा आएम कोटा रखवाया है तुमने जो हमारे पास कोटा रखवाया है उस कोटा के हिसाब से हमने तुम्हें कुछ special drawing rights दिये कुछ SDR issue किये अब यह SDR कितने issue किये जाते हैं यह depend करता है कि आपने कोटा कितना रखवा है आपने कितना कोटा रिकता है जैसे माने सिद्दिया को इंडिया को मानने मिले हैं 10,000,000 gaan कि अमेरिका माने मिले है 1,000,000 मिलियन डॉलर जितना उसने कोटा रख पाया ऑस्ट्रेलिया को मान लीजे मिले हैं 55,000 मिलियन डॉलर इतने SDR आपको मिल जाएंगे जिस आप सापने कोटा रखता है इसमें एक बार बहुत ध्यान रखने की है कि special drawing right is not a currency ना तो यह currency है मतलब आप ऐसे निया आप तोचे कि मैं मुझे अना मान लीजे अमेरिका से 50 टी शेट्स चाहिए 50 बास्केट बॉल चाहिए तो मैं SDR इसू कर तो नहीं यह सिर्फ और सिर्फ balance of payment की problem के साथ साथ जो external trade के जो deficits है उनको पूरा करने के लिए इसमाल किया जाता है और इसमें सिर्फ entry होती है यह ऐसा नहीं होता कि करन्सी चले गई कहीं पर अकाउंट यूनिट्स के फॉर्म में होते हैं तो अब इंडिया को मान लीजे इंडिया के पास 10,000,000,000 के SDR पड़े हैं और इंडिया को 10,000,000,000,000 पे कट है अच्छा 1SDR की value कितने डॉलर होगी 1SDR equals to how much dollar होगा स्टार्टिंग में जब US dollar बहुत important currency थी और बाकी currency इतनी strong नहीं थी तो generally पहला ऐसा था था कि 1 dollar equal to 1SDR एक डॉलर के बराबर SDR होगा था लेकिन अब जो SDR है वो मिलके बनता है baskets of basket of currencies इस basket of currency में कौन-कौन है US dollar, dollar है pound है yen है euro है और renemby है Chinese currency renemby है इन 5 currencies के basket से मिलके आपका SDR बता है Currently अगर मैं बात करूं तो 1SDR, 1SDR somehow 1.30 dollar के बराबर है कुछ ऐसा ही ये change होता रहता है जैसे जैसे इस basket of currency में change होगा ऐसा-इस SDR की value में भी change होता रहता है ठीक है अब उस हिसाब से इंडिया को 100 million US dollar पे करने है तो 100 million US dollar के हिसाब से आप लगा लीजिए उतने SDR, उतने SDR इंडिया, US को दे देगा तो माल दीज़े फर एक्जामपल इंडिया को 110 SDR पे करने है तो इंडिया के SDR अकाउंट में से ये 110 सब्ट्राक्ट हो जाएगा और US के SDR में ये 110 million जो SDR है ये जुड़ जाएंगे ये जुड़ जाएंगे इस तरह से ये SDR काम करता है Similarly माल दीज़े जो Australia US से कुछ खरीदता है, US के पास Australian dollar नहीं है तो US अपने माल दीज़े ज़े से 10 million dollar पे कर रहा है SDR तो वो सब्ट्राक्ट हो जाएंगे और यहां पे 10 million SDR एड़ जाएंगे अगर आपके पास currency नहीं है आपके पास reserves में पैसा नहीं है तो you can pay out from your SDR अब अपने SDR से pay करके balance मैट आउट कर सका है ये काम होता है special drawing rights का I hope it is clear to everyone और SDR quarter किस पे base होता है quota base होता है इन चार parameter के आपके GDP कितनी है उसका weightage 50% होगा openness 30% economic variability 15% और international reserve 55% पांच currencies की basket इन में SDR विड्रू निकाला जाता है US dollar, euro, Chinese renminbi Japanese yen and British pound SDR ना तो currency है ना ही IMF साब claim कर सकते है ये आपका ही होता है जो IMF ने आपको दिया आज हम लोग difference पढ़ते हैं सबसे पहले current account, capital account से फिर हम need और rear पर discuss करेंगे let's start with the difference first means में आपसे ये direct question कुछा सकता है इसलिए में को लगा ये बेटर tabular form में आपको difference बता दिया जाए so this is current account this is current account and this is capital account this is capital account now what is the difference between current account and capital account current account में include क्या-क्या चीज़े होती है record import and export record import and export record import and export of visibles and invisibles पादबब अब्स रविसस पूर्द शर्विसस बीपाँ आप्या of goods and services Short Term Implication होता है Short Term Implication Short Term Implication Cover Earning and Spending प्रेल में यहां के वाले point रिक रता हूँ Cover Earning and Spending Exclude Borrowing and Lending Exclude Borrowing and Lending Exclude Borrowing and Lending अब आजाओ Capital Account की तरफ सबसे पहरे Show Capital Expenditure and Income of the Country Show Capital Expenditure And Income of Country Show Capital Expenditure and Income of the Country Show Capital Expenditure and Income of the Country इसका long term implication होता है इसमें इंक्लूट किया आ जाता है इसके components क्या है यह तो हमारा first part हो गया second part है इसके components क्या है FDI FDI FPI ठीक है उसके लाव एक्टर्नल कमर्शल बॉर्वी ठीक है apart from that RBI का Forex Reserve RBI का Forex Reserve इसके component क्या है Export इंपोर्ट इंपोर्ट ठीक है उसके लावा आपके रेमिटेंसेंस ट्रांसफर्स यह इसके component होगे ठीक है current account deficit current account deficit का formula क्या है export माइनस import प्लस net current transfer export माइनस import प्लस net current transfer इसने जोड़ा जाता है ठीक है प्लस net factor income ठीक है इसका formula ऐससच कुछ नहीं है इसके तोटल component ही होता है अगर यह आपके current account deficit में यह होता है capital account में as such कोई term specific नहीं है next अगर आप बात करें next अगर बात करें कि अगर value of goods value of goods and services value of goods and services exceeds the value of import the value of import it is surplus it is surplus वहाँ उल्टा है वहाँ पर उल्टा है ठीक है अगर inflow जादा है ठीक है money is flowing into the country but these inflow अगर माली जो borrowing के थूँ जादा है तो बार्विंग borrowing is more than lending capital account आपका negative को सकता है then apart from that convertibility fully convertible यह समझेंगे अभी convertibility क्या होता है that is fully convertible यह partial convertible है this is partial convertible तो यह है difference capital account or current account अब बात करते हैं near, rear इन सब components तब मैं आपको rather than language पहले आपको समझालता हूँ यह होता कैसे निकलता कैसे इस हम चार component पढ़ेंगे nominal exchange rate nominal exchange rate nominal effective exchange rate nominal effective exchange rate और नेक्स वाले में हम पढ़ेंगे real exchange rate real exchange rate real effective exchange rate real effective exchange rate पहले आपसे बात करेंगे nominal exchange rate nominal exchange rate nominal exchange rate मतलब आपको सिंपल साथ है 1 dollar equal to 70 rupee 1 pound is equal to 80 rupee that is called as nominal exchange rate जो market based होती है nominal effective exchange rate कैसे निकलती है nominal effective exchange rate को अकर हमें निकालने है तो जैसे एक example लेते है माल लीजिए dollar का American dollar का USA का for example USA का India में जो trade है trade है माल लीजो 60% है मैं भी इसे दो ही companies countries का example ले रहा हूं basket of countries का example हम लेते है generally USA का trade माल लीजिए 60% है और Britain का trade है वह माल लीजिए 40% that is 40% US का trade 60% है और Britain का trade 40% है तो अगर हमें नीर निकालना है नीर हमें निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे 60 upon 100 60 upon 100 into 70 plus 40 upon 100 into 80 इससे हमारा नीर निकल जाएगा 60% अमेरिका ट्रेड है और 1.70 रुपय है ब्रेटन का trade 40% है into 80 तो आप निकाल लीजिए इससे यह आ गया 42 plus 0000 plus 32 तो इस इक्वाल्स टू 474 तो इंडिया का नीर nominal effective exchange rate is 1 $ और Pound को compare करके मिलाके equals to 74 रुपय है इसे हम कहते है nominal effective exchange rate पत्तब हमने यहां क्या किया percentage of trade into जितना exchange rate चल रहा है उससे multiply कर दिया plus 40 upon 100 into 80 जितना exchange rate चल रहा है और जितना trade component है ब्रिटेन का उससे multiply कर दिया तो nominal effective exchange rate जो trade component में ब्रिटेन और Pound का relation है वो उसके हिसाब से 74 रुपी is the value that is called as need इसे हम कहते है real exchange rate कैसे निकलता है real exchange rate होता है inflation adjust करके inflation को adjust करके जो rate निकलता है that is called as real exchange rate जैसे मान लीजिए एक डॉलर सप्तर रुपए है अब हमें basket of goods basket of goods को हमें compare करना है जैसे मान लीजिए 70 into basket of goods मतलब जैसे अगर एक example लें कि अमेरिका में अमेरिका में एक basket है इस basket में जो goods है wheat, rice, pulses, fruits, vegetables सब कुछ मिलाकर मान लीजिए वहाँ पर आता है यह 50 डॉलर का इंडिया में वही चीज मान लीजिए आती है 2000 रुपीज की इंडिया में वही चीज आती है 2000 रुपीज की एक example है ठीक है इंडिया में वही चीज 2000 रुपीज की आती है तो real exchange rate कैसे निकलेगा exchange rate into the basket of goods in America and a basket of goods जो price है in India we compare that उससे हम हमारा real निकाल सकते है यह माल लीजिए यह 200 ले लेते हैं 200 ले लेते तो अब आप इसको निकाल लो कित्ता हो गया 17 to 50 यह दोनों से निकट गया that is 35 तो basket of currency जो है अगर हम same goods की लिए तो we need to pay 35 रुपीज for that तो उस basket of currencies के comparison में अगर हमारे products को देखें तो हमें 1 dollar का 35 रुपएज देना पड़ता है अगर same goods हम America में खरीते हैं और same goods इंडिया में खरीतें that is called as purchasing power parity also तो real exchange rate 1 dollar equal to 35 रुपीज को देखें वहीं अगर real effective exchange rate निकालना तो simple है आप ऐसे हर country का निकाल लिए और उसका trade percentage से multiply करती है मालीज अमेरिका का trade percentage rate 60% 60 upon 100 into 35 मालीज ब्रिटेन का 40% 40 upon 100 into मालीज आँ 20 आता है तो इस तरह से आपका real effective exchange rate निकल जाएगा trade percentage से real exchange rate को multiply करती है तो ये नीर और रीर का concept है ये बहुत जादा important है prelims के exam में तो ख्यार ये पूछा जाए गई जाएगा उसके अलावा mains के exam में भी ये आपसे पूछ सकते हैं कि नीर और रीर क्या है ठीक है ये बहुत जादा important concept है और इसके questions काफी exam में पहले भी पूछे गए है तो इसे आप बिल्कुल भी lightly मत लीजेगा this is again very important in terms of exam आपको याद है मैं economic survey में आपसे का था कि मैं इस concept का आपको बाद में बताऊंगा तो अभी अगर हम near की value निकालते हैं अगर हम near की value निकालते हैं तो वह हम निकालते हैं 6 currencies के terms पर 6 currencies के basket पर वहीं अगर हम rear की value निकालते हैं तो वह हम निकालते हैं 40 currencies की value मतलब 40 countries के trade relation के साब से ज्यान दखेगा near और rear में जो base year count होता है goods का और goods को match करने के लिए 2015-16 is the base year to match the goods and services by when we are doing the comparison ठीक है this is about near and rear यह near और rear का पूरा concept है अब हम बात करेंगे trade arrangements की trade arrangements जो हमारे अलग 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 देशों के साथ होते हैं जो trade arrangements world level पे है चलिए नाव लेट्स टॉक अबाओ trade arrangement trade arrangement की बात करते हैं सबसे कहले होता है preferential trade agreement first is preferential trade agreement PTA जिसको हम कहाते है preferential trade agreement में क्या-क्या चीज़े include होती है सबसे पहले इसमें preferential access दिया जाता है certain products को from different countries which allowed it allowed it allowed preferential access it allowed preferential access to certain products to certain products from participating countries from participating countries preferential access हम provide करते है to certain products from participating countries ठीके इसमें क्या करते है reduction of tariff reduction of tariff tariff को reduce कर देते हैं taxes को reduce कर देते हैं लेकिन abolish नहीं करते हैं मतला पूरी तरह से completely हटाते नहीं but not abolish them but not abolish them completely completely उन्हें हटाते नहीं ठीके और यहां पर क्या होता है trade barriers भी कोई इतने ज़्यादा हटते नहीं ठीके no removal of trade barriers and such पूरी बहुत जोता trade barriers हटते भी नहीं है ठीक है थोड़ा बात आप concession दे सकते हो as such भारत में PTE किस-किस के जैसे Asia Pacific Trade Agreement APTA example है इसका APTA Asia Pacific Trade Agreement यह इसका एक example हम दे सकते हैं next है हमारा GSP Generalized System of Preferences यह क्या है What is GSP? Generalized System of Preference What is this? Generalized System of Preferences यह क्या है Industrial Nations देते हैं ठीक है Granted by Industrialized Nations Industrialized Nations To Developing Countries To Developing Countries To Developing Countries Entry of Entry of Eligible Products Duty Free Entry of Eligible Products Exported by Exported by Exported by Exported By Beneficiary Countries Next Next is Next is FTA Free Trade Agreement यह अभी अभी ब्रिटेन के साथ भारत में यह किया है इसके आने के चांसे सबसे ज़ाद है Free Trade Agreement Free Trade Agreement इसमें क्या होता है इसमें क्या होता है Eliminate Tariff Import Quotas Eliminate Tariff Taxes को कम कर देना Import Quotas Restriction को बिल्कुल कि भई हम इतनी quantity आपको sell करेंगे है इतना ही हम Products आपको बेजेंगे और And Give Preference And Give Preference To Other Nation On Selected Goods Selected Goods पे आपको Preference देंगे दूसरों पे अगर आप मांग रहे हो तो पहले आपको भेजेंगे रादर दें कोई दूसरा मांग रहे है Example South Asian Free Trade Agreement भारत ना भी Britain के साथ यह किया है India Britain FTA So PTA के बाद FTA एक जड़ा Improved Stage है Next is Next is SIPA SISA and SIPA Comprehensive Economic Cooperation Agreement and Comprehensive Economic Cooperation Agreement SISA SISA में क्या होता है When countries go beyond FTA When countries Go beyond FTA And agree for Economic Integration And agree for Economic Integration यह अपनी economies को Integrate करते हैं Sir आईए Economic Integration And Extend to Capital and Human Resources Extend to Capital and Human Resources Trade में आई प्रेट में आप प्रिफरेंस दे रहे हो हमारे यहां के बच्चे पढ़ने जा रहे हैं वहां पर सीपा में आप क्या कर रहे हो Trade और Investment को Enhance कर रहे हो Trade in Services में भी बढ़ा रहे हो वहां पर Goods जादा होते हैं Trade in Services & Investment को भी आप Expand कर रहे हो Investment को भी आप बढ़ा रहे हो ठीक है Next is Custom Union Custom Union Custom Union में क्या होता है Member Countries के बीच में Member Countries के बीच में होता है कि हम Trade Barriers आपस में हटा देंगे Remove Trade Barrier Trade Barrier Among Nations Among Member Nations जैसे Petrol है अब माली जे Gulf Corporation Council है GCC इसमें आपस में ये Barriers नहीं लगाते Trade Barriers नहीं लगाते Restrictions नहीं लगाते In Importing & Exporting of Things ठीक है This is called as Custom Union इसे हम कहते है Custom Union Next is Common Market ASEAN इसका Best Example है Common Market Common Market में क्या होता है ठीक है Members Internal Trade Barriers भी नहीं लगाते Remove Trade Barriers Remove Internal Trade Barriers Internal Restrictions भी नहीं है कि आप अराम से आओ अराम से ट्रेड करो मस्तर आओ preference दो बस एक दूसरे को ठीक है उसके अलावा Common Policies Common Policies रखेंगे सबके लिए सेम होगा भई कोई ऐसे नहीं कि किसी एक को preference दे रहे ठीक है उसके अलावा Resources को अराम से Resources Can be used freely अराम से Resources को यूज करो एक दूसरे के This is Common Market ASEAN And Last is Economic Union आपका Euro Zone है European Union है Economic Union यह सबसे integrated सबसे strong होता है ठीक है यहाँ पर Common Market और Custom Union दोनो है Common Market और Custom Union दोनो हैं यहाँ पर Common Market प्लस Custom Union ठीक है Free Import Resources Same Economic Policy All Things मतलब सबसे ज़्यादा जो हो सकता है EU Is the example थोड़ा सा RCEP के बारे में बात कर लेते हैं RCEP जो है 2020 में Act में आया था Actually यह ASEAN Nations ने अपने साथ स्टार्ट किया था जो ASEAN Countries है उन्होंने यह RCEP Pact स्टार्ट किया थोड़ा सास के बारे में आप तो पहले बता देता हूं यह हुआ क्यों था क्या इसका इसन था ASEAN देश है 10 Countries है ASEAN अगर आप उन्होंने याद किरने तो उसके लिए ट्रिक है BPL TV Mimic Brunei Brunei हो गया आपका उसके लिए Philippines, Laos, Thailand, Vietnam ठीक है Myanmar Apart from that Malaysia, Cambodia और आपका South Korea Sorry ठीक है Singapore अब RCEP RCEP क्यों लेकर है RCEP इसके लेकर है ताकि इन countries के बीच में एक तो Union बन जाए बहतर strong relation हो जाए इनके बीच में और दूसरी बात यह आपस में इस दूसरे को promote करें मतलब अगर Singapore को कोई goods भेजने हों तो वो Thailand को पहले preference ते राज़दन किसी और देश को मतलब इन देशों को आपस में पहले preference ते इसमें फिर पांच देशों को और जोड़ा कि हमें किसी और के ओपर dependent ही न रहना पड़े वाइट डिपेंडेंट ऑन यॉरप वेन वी एशिया आरसल्फ है स्ट्रॉंग एकनॉमी इस अबजेक्ट है तीस परसेंट अव ग्लोबल जीडीप को यह होल्ड करते हैं और वन फोर्थ वर्ड के एक्सपोर्ट इनके द्वारा होते हैं वर्ड की हाफ पॉपुलेशन इस इस आसियान ब्लॉक में है ठीक है लार्जस रीजनल ट्रेडिंग एग्रीमेंट है अब भारत ने भारत ने इससे विड्रू क्यों किया यह आपके मेंस के एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और तो काफी टाइम हो गया है इसको लेकिन फिर भी UPSC को आदत है इन चीजों को पूछने के सबसे पहले तो भारत का इन सब के साथ unfavorable balance of trade है भारत का इन सब के साथ unfavorable balance of trade है तो उन चीजों में क्यों जाना जहां पर हमें पता है कि हमें नुकसान होने हैं दूसरा है दूसरा चीज है कि non acceptance of auto trigger mechanism non acceptance of auto trigger mechanism इसका मतलब क्या है अगर जैसे ही माल लीजिए एक level से जादा भारत में import होने लगता है इन आसियान countries से एक level से जादा अगर भारत में import होने लगता है तो इंडिया क्या कर सकती है टैरिफ बढ़ा सकती है इंडिया can impose tariff if imports crosses a threshold मतलब एक limit से जादा अगर भारत import ही करे जा रहा है इनके उपर तो अपनी domestic industries तो protect करने के लिए इंडिया इन पर tariff लगा सकती है इस बात की लोग अगेंस थे कि भी tariff ही लगा दो गए तो आप आपको वह MFN obligation बाकी देशों को भी देना होगा इंडिया यह चाहता नहीं था यह हमारे उपर है न हम किसको दें या किसको नहीं दें ठीक है अपार्ट फॉम डट सबसे बड़ी चीज इनका एक बात और थी कि जो tariffs है जो tariffs है ठीक है उनको tariffs को next 15 years में जीरो पे लेके आना है आसियान देशों के भारत इसके बिल्कुल खिलाफ था भारत ने लाएंगे तो हम तो और नुकसान होगा ठीक है तो इसलिए इंडिया इससे आउट हो गया जाड़ जाता हूं चलिए अब फटा-फट से convertibility के बारे में बात कर लेते हैं भारत में current account convertibility hundred percent allowed hundred percent allowed का क्या मतलब है कि अगर इसे मैं मान लीजिए बाहर जाता हूं current account convertibility चार चीज़ों मैं आपको पता है export import remittances transfer पहले export की बात करते हैं मैं मान लीजिए यहां से भेजता हूं hundred t-shirts hundred t-shirts के मुझे hundred dollar मिलते हैं और 70 रुपे का एक डॉलर है तो मैं मुझे अराम से hundred dollar को convert करवा सकता हूं 70 रुपीज में और 7000 रुपीज सरकार से ले सकता हूं यह तो क्या export का import मैं अगर मान लीजिए import करता हूं basketball और मैं उसके लिए मुझे pay करने 10 dollar तो मैं अपनी currency को hundred percent convertible करा सकता हूं और dollar लेके उनको दे सकता हूं मान लीजिए remittances मेरे भाया मुझे ब्रिटेन से बेजते हैं 100 dollar तो मैं 100 dollar को hundred percent convert करवा सकता हूं market rate मेरा बच्चा अमेरिका पढ़ रहा है ठीक है मैं अमेरिका जाके उससे मिलना चाहता हूं मैं को currency convert करवा नहीं है मैं बिल्कुल करवा सकता हूं hundred percent convertibility is allowed तो current account convertibility is hundred percent allowed in India भारत में current account convertibility जो है hundred percent allowed है यह बहुत important है ध्यान रखेगा current account convertibility is hundred percent allowed बहुत लोगों कोई doubt रहता है कि नहीं आर अभी नहीं करिए current account convertibility भाया hundred percent हो चुकिया आप पीछे हो इसके फायदे क्या है what are the advantages of that सबसे पहले integration of world economy इंटिग्रेशन ऑफ वर्ल्ड एकनॉमी साब इंटिग्रेट कर लेते हो अराम से वह यहां पर आ सकते हैं पैसा convert करवा सकते हैं आप तोहां पर जाए कि पैसा convert करवा सकते हैं enhance, encourage, export, increase, profits in export, exports में profit बढ़ जाएंगे तीसरी चीज़ है, import कम होगा इससे, import reduce होगा क्योंकि आपको ज्यादा पैसे पे करने है market rate पे तो आप क्यों unnecessary उतना extra pay करोगे, ठीक है, उसके लावा remittance income हमारे देश को मिलेगी remittance income हमारे देश को मिलेगी, इससे कहीं न कहीं balance of payment हमारा improve हो सकता है हम export ज्यादा करेंगे तो, balance of payment इंप्रूव हो सकता है future में और हुआ भी है इन दो सालों में ठीक है, so this is the advantage of current account converter, disadvantage highly volatile है, आपने मान लीजे export करने पर आप करने को आप तयार हो गए, 70 रुपए पर, 1 डॉलर, 70 रुपए पर, डॉलर हो गया, 60 रुपए आपको नुकसान हो रहा है foreign debt का burden बढ़ सकता है, मान लीजे आपने loan लिया आज, और loan लेने के बाद, आपने तो 60 रुपए पर लिया, वो 80 रुपए हो गया, आपको 80 रुपए साथ चुकाना पड़ेगा, इन ही चीजों का balance of trade effect पड़ सकता है ठीक है, current account convertibility हमने पढ़ लिया, advantage, disadvantage हो गए, exceptions, किन-किन चीजों में current account convertibility allowed नहीं है, betting, gambling के लिए आप current account convertibility नहीं करवा सकते, travel purpose restriction, अगर आप नेपाल गुटान जाने तो आप 10,000 डॉलर से ज़्यादा लेके नहीं जा सकते, किसी दूसरे देश में जा रहे हो तो 25,000 डॉलर ठीक है, और इंडियन रेसिजेंट धाई लाग डॉलर से ज़्यादे स्पेंड नहीं कर सकते, बाहर, capital account convertibility, capital account convertibility का मतलब है, कि fully convert हो जाए capital, मैं आज अमेरिका में property खरीद लूँ, मैं अमेरिका में घर खरीद दूँ, मैं सारा पैसा अमेरिका में एके डॉलर में convert करवा द लेते, वहाँ property खरीद लेते, तो restrictions हैं, कि आप एक limit से ज़्यादा, जैसे 750 million dollar से ज़्यादा, आप बिना approval के वहाँ पर नहीं ले जा सकते हो, सो convert नहीं करवा सकते, FII जो है limitation 24% कर रखा है Indian company में, ठीक है, public sector banks में 20% तक ही आप foreign institutional investor invest कर सकते है, NRI और PIO 10% तक ही invest कर सकते है, अब इसको लेकर एक committee appoint करी गई थी, जिसका नाम था SS Tharapur Committee, 1997 में appoint करी गई थी, इनको इसलिए appoint किया गया था, कि हम इंडिया में क्या fully capital account convertibility करवा सकते हैं, क्या, तो इन्होंने कुछ recommendations दी है, इन्होंने का अगर ये आप कर सको, और ये अगर आपकी किनौमी में हो जाए Fiscal Deficit जो आपका है, वो 4.5% तक आजाना चाहिए, और 3.5% तक 2000 में आजाना चाहिए, आज तक ही नहीं हो, फिर सरकार के, सरकार के जो debts है, उसके लिएक अलग से fund बनाया जाए, और government जो है, वो RBI के profits से, या अपने disinvestments उसको met out करें, ना कि borrowing करके, वह अगर government आज खुद R Local People, Commercial Banks कहां से borrow करेंगे, यह मैं आपको पहले समझा चुका हूँ, कि RBI के पास 100 रुपए है, RBI के पास 100 रुपए है, SBI को चाहिए 30 रुपए, Punjab National Bank को चाहिए 20 रुपए, Bank of Baroda को चाहिए 30 रुपए, ठीक है, और किसी other bank को चाहिए 20 रुपए, अब 100 रुपए में सरकार आ यह 100 रुपए के साब से था, अब बचा सर्फ 50 रुपए, 50 रुपए आप इन 4 रुपए को डिवाइड करोगे, तो इनको बचारों को लोन पैसा कम मिला, तो यह कम लोन दे पाएंगे, लोन महेंगे हो जाएंगे, इससे inflation बढ़ जाएगा, inflation तीन से पांच परसेंट तक रहना चाहिए, तीन साल के पीरिट में, यह भी पॉसिबल नहीं हो पाया, फिर इन्होंने का, NPA जो है, पबलिक सेक्टर मैंगे, उनको 5 परसेंट तक ले के आना है, 2000 तक, यह भी नहीं हो पाया, इंडिविज्वल इंवेस्टमेंट कर सकता है, दो लाक दॉलर तक पर इयर, चलो भारत सरकार ने इस पैगरी कर लिया, फिर unlimited of gold can be imported ही, तो बहुत ही भैंकर हमारे deficits वैसी बहुत जाए यह भी नहीं हो पाया, और Indian corporates 500 million dollar का investment कर सकता है, foreign company में, इसे लाओ करो, यह भी भारत स कर सकते हैं, लेकिन इसको करो तीन फेज में, वही तो पात साल में पूरा करो, ECB का जो ceiling है, उसको automatic approval पर कर दो, government approval की जरत नहीं, कितना भी आप बोरो कर सकती है, Indian company, उसको automatic पर कर दो, Indians ने का नहीं हो सकता, NRIs को allow कर दो, capital market में invest करने का, अब इसे 10% कर रखा है, इन्होंने मैं पढ़ा चुका हूँ आपको, participatory notes तो बंद कर दो, पूरी तरसे ban हो जाना चाहिए, लेकिन अभी तक completely नहीं हो पाया, इस वज़े से 2006 में भी इसको accept नहीं किया, ठीक है, चलिए, अब बात करते है, external commercial borrowing का, loan availed by Indian entity from non-president, माली जा एक Indian company, Reliance है, उसको पैसा चाहिए, उस KPO, FPO से कमा लिए, अभी भी 50 क्रोड चाहिए, the best way is foreign country से loan ले ले, कम interest पे होता है, reduced interest पे होता है, अराम से loan भी मिल जाता है, और बहुत ज़्यदा collateral भी नी रखवाना पड़ता है, लेकिन इसके कुछ positive negative, advantage के हैं, सबसे पहला advantage तो ये है, कि आप काफी सारा fund बोरो कर सकते ह इंटरेस्ट रेट्स काफी कम होती है in comparison to domestic, आपका international market में exposure हो जाता है, आपका नाम हो जाता है कि अच्छा है, रिलाइंस को funding loan जो मिल रहा है, वो अमेरिका से मिल रहा है, उसके अलावा आपको कोई ज़्यादा collateral रखवाने की ज़रुरत नहीं है, आपको अपने voting rights देने की ज़रुरत नहीं है, ठीक है, उसके अलावा अगर मान लीज़ा आपका NPA भी ज़्यादा हो जाता है, तो भी अगर आप लगातार आपके positivity अगर आपी growth है company में, इस आपके NPA हो गया मान लो कभी एक आज बात, लेकिन अगर आपकी company की growth positive है, तो कोई परेशानी की बात नही disadvantage क्या है, सबसे पहले चीज़ तो है कि इस से लेकरड एचिक लाटिट्यूड हो सकता है, हमें पता है, यार बहुत कम interest rate पे लोन मिल रहा है, लिए जाओ, लिए जाओ, लिए जाओ, आपने ले लिए लेकिन आपको pay तो करना है, pay नहीं करना है, pay नहीं करना है, आपकी company देते हैं, अगर आपकी credit rating देते हैं, आपको further loans नहीं मिलेंगे, आपको interest expenses आपके बहुत ज़्यदा हो सकते हैं, इन सब चीज़ों के ऐसे यह disadvantageous situation होगी है, FDI के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, मैं एक बहुत कर देता हूँ, 10% से आपको invest करना होता है, दूसरी ब अगर आपको investment करना है, अगर आपको investment करना है, अगर आपको सरकार के permission लेनी पड़ेगी, उससे beyond अगर आप investment नहीं कर सकते हैं, automatic route में आपको कोई दिक्तप नहीं है, सरकार से बस आपको एक form sign करना होता है, आप जितना चाहें उतना invest कर सकते हैं, अभी फिलाल, पहले एक body इसका नाम था, FIPB, Foreign Investment Promotion Board, जिससा आपको approval लेना पड़ता था, लेकिन अब जो body उसका नाम है Foreign Investment Faciliation Portal, यह prelims का question बगता है, Minister of Finance के अंडर यह आता है, यह पूरी तरह से अब FDI को monitor करता है, transparency रहे, communication रहे, जितने भी letter format, paper work है, सब इनके दौरा manage होते हैं, Guidelines यह generate करते हैं, investors के लिए, यह restrictions है, इससे अदा आप नहीं कर सकते हैं, यह यह form आपको भढ़ना है, यह attachment करना है, इतने टाइम में आपका approval लेना है, इतने टाइम में इन चीजों में FDI prohibited है, इस तरह से दे लिए grant को, Automatic FDI हम नेट पढ़ी लिए है, कौन-कौन ऐसे sector से जहां FDI prohibited है, lottery business में allowed नहीं है, gambling betting में allowed नहीं है, chit fund में allowed नहीं है, निधी company, जो cooperative companies होते हैं, उनमें allowed नहीं है, real estate में allowed नहीं है, cigar, cigarette, tobacco में allowed नहीं है, और जो government ने जिनमें restrictions लगा रखते हैं, उनमें allowed नहीं है, benefits क्या है, इ Negative क्या है, domestic industries की band बजा सकते हैं, ठीक है, उसके अलावा इनके साथ, ये unethical काम भी कर सकते हैं, जादा, मान लिजा आभी पैसा लगा रहे हैं, उस पैसे को वापस ले गए, base erosion, profit shifting, taxpayer को, यहीं नहीं है, ठीक है, उसके अलावा मान लिजे, इन्होंने पैसा जो है, इनको लग Greenfield investment, एक होता है Brownfield investment, Greenfield investment का मतलब है fresh construction करना, जैसे मुंबई में एक airport है, ठीक है, शिवाजी airport है, एक और बनाना है हमें, बिल्कुल नया, क्योंकि मुंबई में शिवाजी airport पे traffic control नहीं हो रहा है, एक और बनाना है, that is Greenfield investment, शिवाजी airport पे ही हमें कुछ further construction करके उसको expand करना ह Brownfield है, ठीक है, development effort Greenfield में बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि आप scratch से शुरू करते है, Brownfield में कम होता है, वहाँ पे आपको old system पे depend नहीं होना पड़ता है, क्योंकि सब कुछ नए होता है, Brownfield में होना पड़ता है, development time ज़्यादा लगता है Greenfield में क्योंकि शुरूआत से करते इंडिया में recent FDI करते है, आपका वापस बहुत important हो जाता है, सबसादा FDI services, computer, hardware and software में है, यह हमने economic survey में पड़ा था, Singapore topmost FDI करता है भारत में, followed by US, सबसादा FDI Gujarat में, महराष्टर में होता है in terms of state, यह आप economic survey में हैं आपको already cover करवा दिया, ठीक है, यह हमारी आज की क्लास यह हमारी स्थाला यह नहे नहीं हो झाप झाल है, यह हमाल झाल की क्या है, यह हमाले से बहुत जाल की क्या है, यह हम संदा, यह कहाँ है, इस यह हमारी से लुटख बहुत को नह ought nothin dá में चाह़ है, यह मैं है